Rich dad's guide to investing, Robert T Kiyosaki. प्रस्तावना, इस पुस्तक को पढ़कर आप क्या सीखेंगे? अमेरिका का the securities and exchange commission किसी व्यक्ति को मान्यता प्राप्त निवेशक तब मानता है जब उसके पास दो लाख डॉलर या उससे अधिक की वार्षिक आय हो, या दंपत्ति के रूप में तीन लाख डॉलर या उससे अधिक की आय हो, या दस लाख डॉलर या इससे अधिक नेटवर्थ या शुद्ध संपत्ति हो। एसईसी ने ये शर्तें इसलिए रखी है ताकि संसार के कुछ सबसे बुरे और सबसे खतरनाक निवेशों से औसत निवेशक की रक्षा हो सके। समस्या यह है कि इन्हीं शर्तों की वजह से औसत निवेशक संसार के कुछ सबसे अच्छे निवेशों से भी वंचित रह जाता है। यह भी एक कारण था जिसकी वजह से अमीर डैड औसत निवेशक को सलाह देते हैं, औसत मत बने रहो, शून्य से शुरुआत करना। यह पुस्तक 1973 में मेरे वियतनाम से लौटने से शुरू होती है। मरीन कॉर्प्स से मेरी वापसी में एक साल से भी कम समय बचा था। इसका मतलब था कि एक साल से भी कम समय में मेरे पास न तो कोई नौकरी होगी, न ही पैसा और न ही संपत्ति। तो यह पुस्तक एक ऐसे बिंदु से शुरू होती है जो आप में से कई के लिए परिचित होगा और यह शून्य से शुरुआत का बिंदु है। 1973 में मेरे पास तो बस यह सपना था कि मैं किसी दिन बहुत अमीर बनूँगा और ऐसा निवेशक बनूँगा जो अमीरों के निवेशों में निवेश कर सके। इन निवेशों के बारे में बहुत कम लोगों को पता चलता है, क्योंकि इनके बारे में वित्तीय अखबारों में कुछ नहीं छपता और निवेश दलाल इन्हें सार्वजनिक तौर पर बेचते भी नहीं है। यह पुस्तक तब शुरू होती है जब मेरे पास निवेशक बनने के एक सपने के सिवाय कुछ नहीं था और बस मेरे अमीर डैडी का मार्गदर्शन था। चाहे आपके पास निवेश करने के लिए बहुत कम पैसा हो या ढेर सारा हो, चाहे आप निवेश के बारे में बहुत कम जानते हो या बहुत ज़्यादा, यह पुस्तक आपकी दिलचस्पी के लिए है। निवेश बड़ा ही जटिल विषय है, परंतु इसे यथासंभव सरल बनाने की कोशिश की गई है। यह पुस्तक हर उस आदमी के लिए लिखी गई है जो बेहतर जानकार निवेशक बनने में रुचि रखता है, चाहे उसके पास कितना भी पैसा हो। अगर आप पहली बार निवेश पर कोई ऑडियो पुस्तक सुन रहे हैं और इस बारे में चिंतित है कि कहीं यह ज़्यादा जटिल न हो, तो चिंता छोड़ दें। आप में तो बस सीखने की इच्छा होनी चाहिए। मैं तो बस इतना चाहता हूँ कि आप खुले दिमाग से इसे शुरू से अंत तक सुन लें।
अगर पुस्तक के कुछ हिस्से आपको समझ नहीं आए तो बस शब्द ही सुन लें और अंत तक सुनते रहें। हो सकता है कि आप हर चीज़ नहीं समझ पाएँ, लेकिन इसके बावजूद पूरी पुस्तक सुनने भर से आप निवेश के बारे में उन लोगों से ज़्यादा जान पाएँगे जो वर्तमान में शेयर बाज़ार में निवेश कर रहे हैं। दरअसल पूरी पुस्तक सुनकर आप निवेश के बारे में इतना अधिक जान पाएँगे जितना वे लोग भी नहीं जानते जिन्हें निवेश संबंधी सलाह देने के लिए तनख्वाह मिलती है। यह पुस्तक सरल निवेशों से शुरू होकर परिष्कृत निवेशों तक आगे जाती है। इसमें आपको विस्तृत विवरण और जटिलता के दलदल में फंसाने की कोई कोशिश नहीं की गई है। कई मायनों में यह पुस्तक सरलता से शुरू होती है और सरल ही बनी रहती है। हालाँकि इसमें कुछ बेहद परिष्कृत निवेश रणनीतियों का उल्लेख किया गया है। यह एक अमीर व्यक्ति की कहानी है, जो एक युवा का मार्गदर्शन करता है। निवेश के अक्सर गलत समझे जाने वाले विषय को स्पष्ट करने के लिए समय समय पर तस्वीरों और रेखा चित्रों का इस्तेमाल भी किया गया है। धन का नब्बे दस का नियम। मेरे अमीर डैडी इतालवी अर्थशास्त्री विलफ्रेदो परेतो द्वारा खोजे गए अस्सी बीस के नियम की कदर करते थे, जिसे न्यूनतम प्रयास का सिद्धांत के रूप में भी जाना जाता था। लेकिन पैसे के क्षेत्र में अमीर डैडी नब्बे दस के नियम की ज़्यादा कदर करते थे, जिसका मत है कि दस प्रतिशत लोग नब्बे प्रतिशत पैसा बनाते हैं। मैं इस बारे में व्यक्तिगत तौर पर चिंतित इसलिए हूँ क्योंकि अधिकाधिक परिवार अपने भविष्य के संबल के लिए अपने निवेशों पर निर्भर है। समस्या यह है कि हालाँकि आज बहुत से लोग निवेश कर रहे हैं, लेकिन उनमें से बहुत कम सुशिक्षित या प्रशिक्षित निवेशक हैं। शेयर बाज़ार के लुढ़कने या ढहने पर सारे नए निवेशकों का क्या होगा? अमेरिका की संघीय सरकार विनाशकारी क्षति से हमारी बचत का बीमा करती है, लेकिन यह हमारे निवेशों का बीमा नहीं करती। इसलिए जब मैंने अपने अमीर डैडी से पूछा था, आप औसत निवेशक को क्या सलाह देना चाहेंगे? तो उनका जवाब था, औसत मत बने रहो। औसत कैसे न रहा जाए? निवेश के विषय के बारे में मैं बहुत जागरूक तभी बन गया था जब मेरी उम्र बस बारह साल थी। तब तक निवेश की अवधारणा दरअसल मेरे दिमाग में ही नहीं थी। मेरे दिमाग में तो निवेश के नहीं, बेसबॉल और फुटबॉल के ही विचार रहते थे। मैंने वह शब्द तो सुना था, लेकिन उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। जब तक कि मैंने खुद अपनी आँखों से यह नहीं देख लिया कि निवेश की शक्ति क्या कर सकती है।
मुझे याद है, मैं उस आदमी के साथ समुद्र तट पर टहल रहा था, जिसे मैं अपना अमीर डैडी कहता हूँ। हमारे साथ उनका बेटा माइक भी था, जो मेरा सबसे अच्छा मित्र है। अमीर डैडी ने उसी समय एक जायदाद खरीदी थी और वे मुझे तथा अपने बेटे को वही दिखाने लाए थे। हालाँकि तब मेरी उम्र बारह साल थी, लेकिन फिर भी मुझे एहसास था कि मेरे अमीर डैडी ने उस वक्त हमारे कस्बे की सबसे मूल्यवान जायदादों में से एक खरीद ली थी। उस कच्ची उम्र में भी मैं जानता था कि बालोई समुद्र तट की जायदाद सामान्य जायदाद से कहीं अधिक मूल्यवान होती है। मेरा पहला विचार था, माइक के डैडी इतनी महँगी जायदाद कैसे खरीद सकते हैं? मैं वहाँ पर खड़ा रहा और लहरें मेरे नंगे पैरों से टकराती रही। मैं उस आदमी को देख रहा था, जिसकी उम्र मेरे अमीर डैडी जितनी ही थी और जो अपने जीवन का एक बहुत बड़ा आर्थिक निवेश कर रहे थे। मुझे इस बात की हैरानी थी कि उनके पास इतनी महँगी जायदाद को खरीदने के पैसे कहाँ से आए। मुझे मालूम था कि मेरे असल डैडी उनसे कहीं अधिक कमाई करते थे, क्योंकि वे ऊँची तनख्वाह पाने वाले सरकारी अधिकारी थे और उन्हें तगड़ी तनख्वाह मिलती थी। लेकिन मैं यह भी जानता था कि मेरे असल डैडी कभी भी समुद्र तट के सामने वाली ज़मीन खरीदने का खर्च नहीं उठा सकते थे। तो फिर माइक के डैडी इस ज़मीन को कैसे खरीद सकते थे, जबकि मेरे असल डैडी नहीं खरीद सकते थे? उस वक्त मैं यह बात नहीं जानता था कि पेशेवर निवेशक के रूप में मेरा करियर उसी पल शुरू हो गया था जब मुझे निवेश शब्द की शक्ति का एहसास हुआ। अपने अमीर डैडी और उनके बेटे माइक के साथ समुद्र तट पर टहलने की उस घटना को लगभग चालीस साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी लोग मुझसे उनमें से कई सवाल पूछते हैं जो मैंने उस दिन पूछने शुरू किए थे। मेरी निवेश कक्षाओं में लोग मुझसे कमोबेश वैसे ही सवाल पूछते हैं जो मैंने अपने अमीर डैडी से पूछे थे। मसलन, पहला, अगर मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं निवेश कैसे कर सकता हूँ? दूसरा, मेरे पास निवेश करने के लिए दस हजार डॉलर है, आपके हिसाब से मुझे कहाँ निवेश करना चाहिए? तीसरा, आप किसमें निवेश करने की सलाह देते हैं, अचल संपत्ति में, म्यूचुअल फंड में या फिर शेयरों में? चौथा, क्या मैं बिना पैसों के अचल संपत्ति या शेयर खरीद सकता हूँ? पांचवा, क्या पैसे बनाने के लिए पैसों की जरूरत नहीं होती? छठा, क्या निवेश जोखिम भरा नहीं है? सातवां, कम जोखिम में आपको इतना ज्यादा फायदा कैसे हो जाता है? आठवां, क्या मैं आपके साथ निवेश कर सकता हूँ? लोग निवेश शब्द के भीतर छिपी शक्ति को समझ रहे हैं। कई लोग तो यह जानना चाहते हैं कि इस शक्ति को वे कैसे हासिल करें।
जब आप यह पुस्तक पूरी सुन लेंगे तो आपको इसमें से कई सवालों के जवाब मिल जाएँगे। अगर कुछ सवालों के जवाब यहाँ न भी मिले तो मुझे उम्मीद है कि यहाँ आपको इतनी प्रेरणा मिल जाएगी कि अपने लिए कारगर जवाब खुद खोजने के लिए आगे मेहनत करें। चालीस साल से भी अधिक समय पहले मेरे अमीर डैडी ने मेरे लिए जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ की, वह यह थी कि उन्होंने मेरे भीतर निवेश के बारे में उत्सुकता की चिंगारी भर दी। मेरी उत्सुकता तब जागी जब मुझे इस बात का एहसास हुआ कि मेरे सबसे अच्छे मित्र के डैडी, जो तनख्वाह संबंधी तुलना करने पर मेरे असल डैडी से कम पैसा बनाते थे, एक निवेश कैसे खरीद सकते थे, जिन्हें खरीदना सिर्फ़ अमीर लोगों के ही बुत्ते की बात थी। मुझे एहसास हुआ कि मेरे अमीर डैडी में एक ऐसी शक्ति थी जो मेरे असल डैडी के पास नहीं थी, और मैं भी वैसी ही शक्ति हासिल करना चाहता था। कई लोग इस शक्ति से घबराते हैं और इससे दूर ही रहते हैं, जबकि कुछ इसके शिकार बन जाते हैं। मैं इस शक्ति से दूर नहीं भागा। मैंने इसकी निंदा करते हुए ऐसी बातें नहीं कही कि अमीर लोग गरीबों का शोषण करते हैं या निवेश खतरनाक है या अमीर बनने में मेरी कोई रुचि नहीं है। इसके बजाय मैं जिज्ञासु बन गया। इस शक्ति को समझने की मेरी जिज्ञासा और इसे हासिल करने की मेरी इच्छा ही थी, जिन्हें ज्ञान और योग्यताएँ भी कहा जाता है, जिन्होंने मुझे खोजने और सीखने के आजीवन मार्ग पर अग्रसर किया। अमीर आदमी की तरह निवेश करना। हो सकता है कि यह पुस्तक आपके चाहे गए सारे तकनीकी जवाब न दे पाए, लेकिन इसका इरादा आपको यह बताना है कि कुछ सबसे अमीर स्वनिर्मित व्यक्तियों ने अपना पैसा कैसे बनाया और भारी दौलत कैसे हासिल की। बारह साल की उम्र में समुद्र तट पर खड़ा खड़ा जब मैं अपने अमीर डैडी की खरीदी जायदाद देख रहा था तो मेरा दिमाग संभावनाओं के एक ऐसे संसार के प्रति खुला जो मेरे घर में मौजूद नहीं था। मुझे एहसास हुआ कि यह पैसा नहीं था जिसने मेरे अमीर डैडी को अमीर निवेशक बनाया। मुझे एहसास हुआ कि मेरे अमीर डैडी के सोचने का तरीका मेरे असल डैडी की सोच के विपरीत था और अक्सर इसके विरोध में जाता था। मुझे एहसास हुआ कि अगर मैं अपने अमीर डैडी जैसी आर्थिक शक्ति पाना चाहता हूँ तो मुझे उनके सोचने की आदत को समझने और अपनाने की ज़रूरत है। मैं जानता था कि अगर मैं उनकी तरह सोचने लगूं तो हमेशा के लिए अमीर बन जाऊँगा। मैं यह भी जानता था कि अगर मैंने उनकी तरह सोचने की आदत नहीं डाली तो मैं कभी सचमुच अमीर नहीं बन पाऊँगा। भले ही मेरे पास कितना भी पैसा क्यों न हो। अमीर डैडी के पास उस वक्त पैसा नहीं था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने हमारे शहर की एक बहुत उपयोगी व महँगी जायदाद में निवेश कर दिया था।
मुझे भान हुआ कि दौलत का ताल्लुक बैंक में जमा पैसों से नहीं, बल्कि सोचने के तरीके से होता है। अमीर निवेशकों की यही सोचने की आदत है, जिसके बारे में मैं आपको इस पुस्तक में बताना चाहता हूँ। अमीर डैडी का जवाब। चालीस साल पहले समुद्र तट पर खड़े खड़े मैंने आखिरकार अपने अमीर डैडी से यह पूछने का साहस जुटा लिया। आप समुद्र तट वाली इस बहुत महँगी दस एकड़ ज़मीन को खरीदने का खर्च कैसे उठा सकते हैं? जबकि मेरे डैडी नहीं उठा सकते। अमीर डैडी ने तब मुझे जो जवाब दिया, उसे मैं कभी नहीं भूला। उन्होंने मेरे कंधे पर हाथ रखा और हम मुड़कर समुद्र तट पर पानी के पास टहलने लगे। अमीर डैडी तब मुझे जोश के साथ समझाने लगे कि धन और निवेश के बारे में वे क्या सोचते थे और उनके नज़रिए की बुनियादी बातें क्या थी। उनका जवाब इस बात से शुरू हुआ, मैं भी इस ज़मीन को खरीदने का खर्च नहीं उठा सकता, लेकिन मेरा व्यवसाय उठा सकता है। हम उस दिन एक घंटे तक तट पर टहलते रहे। अमीर डैडी के एक तरफ़ उनका बेटा था और दूसरी तरफ़ मैं। मेरे निवेश के सबक शुरू हो गए थे। कुछ समय पहले मैं सिडनी, ऑस्ट्रेलिया में तीन दिन का निवेश पाठ्यक्रम पढ़ा रहा था। डेढ़ दिन तक मैंने व्यवसाय बनाने के गुर और सबक सिखाई। आखिरकार एक कुंठित प्रतिभागी ने हाथ उठाया और कहा, मैं निवेश के बारे में सीखने आया हूँ। आप व्यवसाय पर इतना ज़्यादा समय क्यों लगा रहे हैं? मेरा जवाब था, इसके दो कारण हैं। पहला कारण है कि हम अंततः किसी व्यवसाय में ही निवेश करते हैं। अगर आप शेयरों में निवेश करते हैं तो आप एक व्यवसाय में निवेश कर रहे हैं। अगर आप अपार्टमेंट बिल्डिंग जैसी किसी जायदाद को खरीदते हैं तो वह इमारत भी एक व्यवसाय है। अगर आप कोई बॉन्ड खरीदते हैं, तब भी आप किसी व्यवसाय में निवेश कर रहे हैं। एक अच्छा निवेशक बनने के लिए आपको पहले व्यवसाय का अच्छा ज्ञान हासिल करना होगा। दूसरा कारण, निवेश करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि आपका व्यवसाय आपकी खातिर निवेश खरीदे। निवेश करने का सबसे बुरा तरीका अकेले व्यक्ति के रूप में निवेश करना है। औसत निवेशक व्यवसाय के बारे में बहुत कम जानता है और अक्सर अकेले व्यक्ति के रूप में निवेश करता है। इसलिए मैं निवेश पाठ्यक्रम में व्यवसाय पर इतना ज़्यादा समय लगा रहा हूँ। और इसलिए यह पुस्तक यह बताने में कुछ समय लगाएगी कि व्यवसाय कैसे बनाया जाए और किसी व्यवसाय का विश्लेषण कैसे किया जाए। व्यवसाय के ज़रिए निवेश करने पर भी मैं कुछ समय लगाऊँगा, क्योंकि अमीर डैडी ने मुझे इसी तरह निवेश करना सिखाया था, जैसा उन्होंने मुझसे चालीस साल पहले कहा था। मैं भी इस ज़मीन को खरीदने का खर्च नहीं उठा सकता, लेकिन मेरा व्यवसाय उठा सकता है।
दूसरे शब्दों में, मेरे अमीर डैडी का नियम था, मेरा व्यवसाय मेरे निवेश खरीदता है। अधिकांश लोग अमीर इसलिए नहीं है क्योंकि वे व्यवसाय के मालिक नहीं, बल्कि अकेले व्यक्तियों के रूप में निवेश करते हैं। इस पुस्तक में आप देखेंगे कि 90 प्रतिशत शेयरों के स्वामी 10 प्रतिशत लोग क्यों हैं, जिनमें से अधिकतर व्यवसाय मालिक हैं, और वे अपने व्यवसाय के माध्यम से निवेश क्यों करते हैं, और आप भी ऐसा ही कैसे कर सकते हैं। इन लोगों को मैं इस पुस्तक में नब्बे दस निवेशक कहता हूँ। जब कोर्स खत्म हुआ तो जिस व्यक्ति ने मुझसे वह सवाल पूछा था, वह समझ गया कि मैंने व्यवसाय संबंधी बातचीत में इतना ज़्यादा समय क्यों लगाया था। जैसे जैसे कोर्स आगे बढ़ा, उस व्यक्ति और पूरी कक्षा को एहसास होने लगा कि संसार में सबसे अमीर निवेशक निवेश नहीं खरीदते हैं। नब्बे दस की श्रेणी के अधिकतर निवेशक अपने निवेश खुद बनाते हैं। अमेरिका के कई अरबपतियों की उम्र तीस साल से कम है। इसका कारण यह नहीं है कि उन्होंने निवेश खरीदे थे, उन्होंने तो व्यवसाय नामक निवेश बनाए थे, जिन्हें लाखों करोड़ों लोग खरीदना चाहते हैं। लगभग हर दिन मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ, मेरे पास एक नए उत्पाद का विचार है जो करोड़ों कमा सकता है। दुर्भाग्य से इन रचनात्मक विचारों में से अधिकतर दौलत में नहीं बदल पाते हैं। इस पुस्तक का दूसरा हिस्सा इस बात पर ध्यान केंद्रित करेगा कि 10 प्रतिशत लोग अपने विचारों को करोड़ों, यहाँ तक कि अरबों डॉलर के व्यवसायों में कैसे बदल लेते हैं, जिनमें दूसरे निवेशक निवेश करना चाहते हैं। इसलिए अमीर डैडी ने मुझे यह सिखाने में इतना ज़्यादा समय लगाया कि व्यवसाय कैसे बनाया जाए। साथ ही उन्होंने यह सिखाने में भी समय लगाया कि निवेश करने के लिए व्यवसायों का विश्लेषण कैसे किया जाए। तो अगर आपके पास कोई विचार हो जो आपके ख्याल से आपको अमीर बना सकता है या आपको शायद नब्बे दस के निवेशक क्लब में भी पहुँचा सकता है, तो इस पुस्तक का दूसरा हिस्सा आप ही के लिए है। खरीदो, रोक कर रखो और प्रार्थना करो। बरसों तक अमीर डैडी ने मुझे बताया कि भिन्न भिन्न लोगों के लिए निवेश का अलग अलग अर्थ होता है। आज मैं अक्सर लोगों की ऐसी बातें सुनता हूँ। पहला, मैंने कुछ समय पहले फलां कंपनी के 500 शेयर पाँच डॉलर के भाव पर खरीदे थे। इसका भाव बढ़कर पंद्रह डॉलर पहुँच गया और मैंने सारे शेयर बेच दिए। मुझे एक सप्ताह से भी कम समय में पाँच हज़ार डॉलर का फ़ायदा हो गया। दूसरा, मेरे पति और मैं पुराने मकान खरीदते हैं, उनकी मरम्मत करते हैं और उन्हें मुनाफे पर बेच देते हैं। तीसरा, मैं कमोडिटी फ्यूचर्स के सौदे करता हूँ। चौथा, मेरे सेवानिवृत्ति खाते में दस लाख डॉलर से अधिक हैं। पांचवा, बैंक में पैसा रखने से अधिक सुरक्षित कुछ नहीं है। छठा, मेरे पास विविधतापूर्ण पोर्टफोलियो है। सातवां, मैं लंबे समय के लिए निवेश कर रहा हूँ।
जैसा अमीर डैडी ने कहा था भिन्न भिन्न लोगों के लिए निवेश का मतलब अलग अलग होता है। ऊपर बताए गए कथनों से पता चलता है कि निवेश उत्पाद और विधियाँ कई प्रकार की होती हैं। परंतु ध्यान रहे, अमीर डैडी ने इनमें से किसी भी तरीके से निवेश नहीं किया था। उनका कहना था, अधिकतर लोग निवेशक नहीं हैं। अधिकतर लोग तो स्टोरिये या जुआरी हैं। इन लोगों में खरीदो, रोक कर रखो और प्रार्थना करो की मानसिकता होती है। वे इस आशा से जीते हैं कि बाज़ार हमेशा ऊपर चढ़ता रहेगा। वे बाज़ार लुढ़कने से डरते रहते हैं। सच्चा निवेशक पैसे बनाता है, चाहे बाज़ार ऊपर चढ़े या नीचे गिरे। वे पैसे बनाते हैं, चाहे वे जीत रहे हों या हार रहे हों। औसत निवेशक ऐसा करने का तरीका नहीं जानता। इसलिए अधिकतर निवेशक औसत निवेशक होते हैं और 90 प्रतिशत वाले समूह में रहते हैं, जो केवल 10 प्रतिशत धन कमाता है। खरीदने, रोककर रखने और प्रार्थना से अधिक। अमीर डैडी का मानना था कि निवेश का मतलब खरीदने, रोक कर रखने और प्रार्थना करने से अधिक होता है। यह पुस्तक इन विषयों पर प्रकाश डालेगी। पहला, दस निवेशक नियंत्रण, जो जोखिम कम कर सकते हैं और मुनाफे को बढ़ा सकते हैं। अमीर डैडी ने कहा था, निवेश जोखिम भरा नहीं है, नियंत्रण न रहना जोखिम भरा है। दूसरा, अमीर डैडी की योजना के पाँच चरण, जो मुझे शून्य धन से बहुत सारे पैसों के निवेश तक ले गए। अमीर डैडी की योजना का पहला चरण यह था कि वे मेरे दिमाग को अमीर निवेशक बनने के लिए तैयार कर दें। जो भी आत्मविश्वास के साथ निवेश करना चाहता है, उसके लिए यह एक आसान लेकिन बहुत महत्वपूर्ण चरण है। तीसरा भिन्न भिन्न निवेशकों के लिए भिन्न भिन्न टैक्स कानून। Rich dad's cash flow quadrant पुस्तक में मैंने व्यवसाय जगत में पाए जाने वाले चार लोगों के बारे में बताया है, जो इस प्रकार है। ई का मतलब है एम्प्लाई यानी कि कर्मचारी। एस का मतलब है सेल्फ एम्प्लॉयड यानी कि स्वरोजगार या छोटा कारोबार करने वाले। बी का मतलब है बिज़नेस ओनर यानी कि व्यवसाय का मालिक। आई का अर्थ है इन्वेस्टर या निवेशक। अमीर डैडी ने मुझे बी क्वाड्रेंट से निवेशक बनने के लिए प्रोत्साहित किया, क्योंकि यहाँ से निवेश करने के लिए कर कानून बेहतर है। अमीर डैडी हमेशा कहते थे, कर कानून निष्पक्ष नहीं है, वे अमीरों द्वारा अमीरों के लिए बनाए गए हैं। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको उन्हीं कर कानूनों का लाभ लेने की ज़रूरत है, जिनका लाभ अमीर लेते हैं।
दस प्रतिशत लोग ही अधिकतम दौलत को नियंत्रित करते हैं। इसका एक कारण यह है कि केवल दस प्रतिशत ही जानते हैं कि किन कर कानूनों का इस्तेमाल किया जाए। 1943 में संघीय सरकार ने कर में कमी के सभी ज़रिए सभी कर्मचारियों के लिए बंद कर दिए। 1986 में संघीय सरकार ने एस क्वाड्रेंट के लोगों के कर में कमी के सभी ज़रिए भी बंद कर दिए, जिसमें डॉक्टर, वकील, अकाउंटेंट, इंजीनियर, आर्किटेक्ट जैसे लोग शामिल हैं। दूसरे शब्दों में, केवल 10 प्रतिशत निवेशकों के 90 प्रतिशत धन बनाने का एक कारण यह भी है कि केवल 10 प्रतिशत निवेशक ही जानते हैं कि भिन्न भिन्न कर लाभों को हासिल करने के लिए अलग अलग क्वाड्रेंट से निवेश कैसे करना है। औसत निवेशक सिर्फ़ एक ही क्वाड्रेंट से निवेश करता है। चौथा, चाहे बाज़ार ऊपर जाए या नीचे, सच्चा निवेशक पैसा क्यों और कैसे कमाएगा? पांचवा, आधारभूत निवेश और तकनीकी निवेश में फर्क। छठा, शीर्ष स्तर के निवेशकों के पाँच प्रकार। Rich dad's cash flow quadrant में मैंने निवेशकों के पाँच स्तर बताए हैं। यह पुस्तक निवेशकों के दो शीर्षस्थ स्तरों, पेशेवर और पूंजीपति को निवेशकों के निम्न प्रकार से श्रेणीबद्ध करती है। पहला, मान्यता प्राप्त निवेशक। दूसरा, योग्यता प्राप्त निवेशक। तीसरा, परिष्कृत निवेशक। चौथा, अंदरूनी निवेशक। और पांचवा, सर्वश्रेष्ठ निवेशक। इस पुस्तक के खत्म होने तक आपको पता चल जाएगा कि इनमें से प्रत्येक निवेशक के लिए कितनी योग्यता व शिक्षा की ज़रूरत होती है। सातवां, पर्याप्त पैसे न होने और बहुत ज़्यादा पैसे होने के बीच का फ़र्क। कई लोग कहते हैं, जब मैं बहुत सारा पैसा कमा लूँगा तो मेरी पैसे संबंधी समस्या खत्म हो जाएगी। उन्हें यह पता ही नहीं होता कि बहुत ज़्यादा पैसे होना भी उतनी ही बड़ी समस्या है जितनी कि पर्याप्त पैसे न होना। इस पुस्तक में आप दो तरह की धन संबंधी समस्याओं के बीच का फ़र्क सीखेंगे। एक समस्या है पर्याप्त धन न होने की समस्या। दूसरी समस्या है बहुत ज़्यादा धन होने की समस्या। बहुत कम लोगों को एहसास है कि बहुत ज़्यादा पैसे होना कितनी बड़ी समस्या की बात हो सकती है। बहुत सारा पैसा बनाने के बाद इतने सारे लोग कड़के हो जाते हैं। इसका एक कारण यह है कि वे यह जानते ही नहीं है कि बहुत ज़्यादा पैसों की समस्या से कैसे निपटा जाए। इस पुस्तक में आप सीखेंगे कि पर्याप्त पैसे न होने की समस्या के साथ कैसे शुरू किया जाए, बहुत सारा पैसा कैसे बनाया जाए और फिर बहुत ज़्यादा पैसे होने की समस्या से कैसे निपटा जाए।
दूसरे शब्दों में, यह पुस्तक आपको सिर्फ़ यही नहीं सिखाएगी कि बहुत सारा पैसा कैसे बनाना है, लेकिन इससे भी अधिक महत्वपूर्ण यह आपको यह भी सिखाएगी कि इसे अपने साथ कैसे बनाए रखना है। जैसा अमीर डैडी कहते थे, अगर आप बाद में सब कुछ गंवा दें तो फिर बहुत सारे पैसे बनाने का क्या फ़ायदा? एक शेयर दलाल मेरा मित्र है, उसने एक बार मुझसे कहा था, औसत निवेशक बाज़ार में पैसे नहीं बनाता है। मैंने बहुत सारे निवेशकों को एक साल पैसे बनाते और अगले साल उस सारे पैसे को डुबोते देखा है। आठवां, दो लाख डॉलर से अधिक कैसे बनाया जाए, जो अमीरों के निवेश में निवेश करने का न्यूनतम आमदनी स्तर है। अमीर डैडी ने मुझसे कहा था, पैसा सिर्फ़ एक दृष्टिकोण है। अगर आप सोचते हैं कि दो लाख डॉलर बड़ी भारी रकम है तो आप अमीर कैसे बन सकते हैं? अगर आप अमीर निवेशक बनना चाहते हैं तो आपको यह देखने की ज़रूरत है कि दो लाख डॉलर, जो मान्यता प्राप्त निवेशक बनने की आवश्यक शर्त है, बाल्टी में पानी की एक बूंद से ज़्यादा नहीं है। और इसलिए इस पुस्तक का पहला चरण इतना महत्वपूर्ण है। इस पुस्तक का पहला चरण अमीर निवेशक के रूप में आपको मानसिक तौर पर तैयार करता है। इसके हर अध्याय के अंत में आपके लिए एक छोटी मानसिक प्रश्नावली भी दी गई है। हालाँकि प्रश्नावली के प्रश्न सरल हैं, लेकिन उन्हें इस तरह तैयार किया गया है ताकि आप सोच विचार करें और संभवतः अपने जवाब अपने प्रियजनों को बताएँ। यही वे आत्मा को टटोलने वाले सवाल थे जो मेरे अमीर डैडी ने मुझसे पूछे थे। उन्होंने ही वे जवाब खोजने में मेरी मदद की, जिनकी मुझे तलाश थी। दूसरे शब्दों में, निवेश के विषय पर मैं जिन जवाबों की तलाश कर रहा था, उनमें से कई तो दरअसल मेरे भीतर पहले से ही मौजूद थे। कौन सी चीज़ नब्बे दस निवेशक को भिन्न बनाती है? औसत निवेशक और नब्बे दस निवेशक के बीच के मानसिक अंतर इस पुस्तक के पहले महत्वपूर्ण पहलुओं में से एक है। अमीर डैडी अक्सर कहते थे, अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो बस यह पता लगा लें कि हर कोई क्या कर रहा है और फिर उसका ठीक उल्टा कर दें। यह पुस्तक पढ़ने पर आप पाएँगे कि 90 प्रतिशत पैसा बनाने वाले 10 प्रतिशत निवेशक और 10 प्रतिशत पैसा बनाने वाले 90 प्रतिशत निवेशकों के बीच फ़र्क इस बात का नहीं होता कि वे किस चीज़ में निवेश करते हैं। फ़र्क तो यह होता है कि वे कितने अलग तरीके से सोचते हैं। मिसाल के तौर पर, पहला, अधिकतर निवेशक कहते हैं, जोखिम मत लो, अमीर निवेशक जोखिम लेता है। दूसरा, अधिकतम निवेशक कहते हैं, डाइवर्सिफाई या विकेंद्रीकरण करो, अमीर निवेशक अपने निवेशों को केंद्रित करता है। तीसरा, औसत निवेशक कर्ज को न्यूनतम करने की कोशिश करता है, अमीर निवेशक लाभकारी कर्ज को बढ़ाता है।
चौथा, औसत निवेशक खर्च कम करने की कोशिश करता है। अमीर निवेशक जानता है कि खुद को अमीर बनाने के लिए खर्च कैसे बढ़ाई जाए। पांचवा, औसत निवेशक के पास एक नौकरी होती है। अमीर निवेशक नौकरियों का सृजन करता है। छठा, औसत निवेशक कड़ी मेहनत करता है। अमीर निवेशक अधिकाधिक पैसे बनाने के लिए कम से कम काम करता है। सिक्के का दूसरा पहलू, जो इस पुस्तक को सुनने का एक अहम पहलू इस बात पर गौर करना है कि कब आपके विचार मेरे अमीर डैडी के मार्गदर्शक विचारों के लगभग विपरीत हैं। अमीर डैडी कहते थे, इतने कम लोग अमीर बनते हैं, इसका एक कारण यह है कि वे सोचने के एक ही तरीके पर अटक जाते हैं। उन्हें लगता है कि किसी चीज़ को करने या सोचने का बस एक ही तरीका होता है। अगर औसत निवेशक सोचता है, सुरक्षित तरीके से निवेश करो और जोखिम मत लो, तब अमीर निवेशक को यह भी सोचना होता है कि अपनी योग्यताओं को बेहतर कैसे बनाया जाए ताकि वह अधिक जोखिम ले सके। इस तरह की सोच को अमीर डैडी सिक्के के दोनों पहलुओं पर सोचना कहते हैं। इसके बाद वे कहते हैं, अमीर निवेशक की सोच औसत निवेशक से अधिक लचीली होती है। अमीर निवेशक की सोच औसत निवेशक से अधिक लचीली होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर, हालाँकि औसत और अमीर दोनों ही निवेशकों को सुरक्षा के बारे में सोचना होता है, लेकिन अमीर निवेशक को यह भी सोचना पड़ता है कि अधिक जोखिम कैसे लिए जाएँ। अब औसत निवेशक कर्ज कम करने के बारे में सोचता है, तब अमीर निवेशक इस बारे में सोचता है कि कर्ज को कैसे बढ़ाया जाए। जब औसत निवेशक बाज़ार लुढ़कने के डर में जीता है, तब अमीर निवेशक बाज़ार लुढ़कने की राह देखता है। हालाँकि यह औसत निवेशक को विरोधाभासी लग सकता है, लेकिन यही विरोधाभास तो है जो अमीर निवेशक को अमीर बनाता है। इस पुस्तक को सुनते समय औसत निवेशकों और अमीर निवेशकों के बीच के विरोधाभासों के बारे में जागरूक बने। जैसा अमीर डैडी कहते थे, अमीर निवेशक इस बारे में बहुत जागरूक होता है कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। औसत निवेशक सिर्फ़ एक ही पहलू को देखता है और औसत निवेशक जिस पहलू को नहीं देख पाता है, वही पहलू औसत निवेशक को औसत तथा अमीर निवेशक को अमीर बनाता है। इस पुस्तक का दूसरा हिस्सा सिक्के के दूसरे पहलू के बारे में है। क्या आप औसत निवेशक से अधिक बनना चाहते हैं? यह पुस्तक निवेश, शेयर खरीदने की जोरदार टिप्स और जादुई फार्मूलों वाली किताब से कहीं अधिक है। इसे लिखने का एक उद्देश्य आपको निवेश के विषय पर एक भिन्न दृष्टिकोण हासिल करने का अवसर देना है।
पुस्तक वियतनाम से 1973 में मेरी वापसी से शुरू होती है, जब मैंने अमीर निवेशक के रूप में निवेश करने के लिए खुद को तैयार करना शुरू किया। 1973 में अमीर डैडी ने मुझे सिखाना शुरू किया कि उनके जैसी आर्थिक शक्ति हासिल कैसे की जाए। वह शक्ति जिसके बारे में मैं 12 साल की उम्र में पहली बार जागरूक हुआ था। 40 साल पहले अपने अमीर डैडी के नवीनतम निवेश के सामने समुद्र तट पर खड़े होने पर मुझे एहसास हुआ था कि निवेश के मामले में मेरे अमीर डैडी और मेरे गरीब डैडी के बीच का फ़र्क बहुत गहरा था। उनमें सिर्फ़ इतना ही फ़र्क नहीं था कि उनके पास निवेश करने के लिए कितना पैसा था। फ़र्क तो औसत निवेशक से कहीं अधिक बनने की गहरी इच्छा का था। अगर आप में यह इच्छा है तो आगे सुनते रहें। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय एक की तरफ़, जो है, मुझे किसमें निवेश करना चाहिए? आपका दिन शुभ हो। Rich dad's guide to investing, Robert T Kiyosaki. अध्याय एक, मुझे किसमें निवेश करना चाहिए? उन्नीस में मैं वियतनाम से घर लौटा। मैं खुद को खुशकिस्मत मान रहा था, जो मुझे ईस्ट कोस्ट वाले बेस के बजाय घर के पास हवाई की छावनी में तैनात किया गया था। मरीन कॉर्प्स एयर स्टेशन में आरामदेह होने के बाद मैंने अपने मित्र माइक को फ़ोन लगाया और उसके डैडी के साथ लंच लेने का समय तय कर लिया, जिन्हें मैं अपना अमीर डैडी कहता हूँ। माइक भी बेताब था कि वह मुझे अपने नवजात शिशु और अपने नए घर को दिखाए। तय हुआ कि हम अगले शनिवार को उसके घर पर लंच लेंगे। जब माइक की लिमोजिन मटमैले स्लेटी छावनी बी ओ क्यू में मुझे लेने आई तो मुझे यह एहसास होने लगा कि 1965 में हाई स्कूल से निकलने के बाद कितना कुछ बदल गया था। वापसी पर स्वागत है, माइक ने कहा। जब मैं संगमरमर के फर्श वाले उसके सुंदर घर के प्रवेश द्वार से अंदर पहुँचा, माइक इस कान से उस कान तक मुस्कुरा रहा था और अपने सात साल के बेटे को गोद में लिए था। मुझे खुशी है कि तुम सही सलामत लौट आई। मुझे भी, मैंने जवाब दिया। जब मैंने माइक के पार चमकते नीले प्रशांत महासागर को देखा, जो उसके घर के सामने सफ़ेद बालू को छू रहा था, घर भव्य था और उष्ण देशीय एक मंजिला महल था, जिसमें हवाई की पुरानी और नई जीवन शैली की शालीनता तथा आकर्षण था। सुंदर ईरानी गलीचे थे, गमलों में ऊँचे हरे पौधे लगे थे और एक बड़ा स्विमिंग पूल था।
जिसके तीन तरफ़ उसका घर था और चौथी तरफ़ महासागर था। यह बहुत ही खुला और हवादार था। सब कुछ इतना सुंदर था कि यह टापू के शानदार जीवन की मिसाल लग रहा था। यह घर हवाई में आलीशान जीवन जीने के मेरे सपनों के अनुकूल था। मेरे बेटे जेम्स से मिलो, माइक ने कहा। ओह, मैंने चकित स्वर में कहा। मैं घर की कमाल की सुंदरता से ठगा रह गया था और तंद्रा में चला गया था। मेरा मुँह खुला रह गया होगा। मैंने कहा, कितना प्यारा बच्चा है, जैसा किसी नए बच्चे को देखने पर कहना चाहिए। लेकिन जब मैं बच्चे को देखकर तरह तरह के मुँह बना रहा था और बच्चा मुझे सूनेपन से निहार रहा था, तब भी मेरा दिमाग इस बात पर सदमे में था कि इन आठ सालों में कितना कुछ बदल गया है। मैं एक फौजी छावनी में पुराने बैरक में रह रहा था और मेरे घर में बियर पीने वाले तीन और गंदे युवा पायलट रहते थे, जबकि माइक अपनी सुंदर पत्नी तथा बेटे के साथ करोड़ों डॉलर के महल में रह रहा था। अंदर चलो, माइक ने कहा। डैडी और कॉनी लॉन में हमारी राह देख रहे हैं। लंच लाजवाब था, जो उसकी पूर्णकालिक नौकरानी ने परोसा था। वहाँ भोजन, नज़ारे और सोहबत का आनंद लेते हुए बैठे बैठे मैंने अपने मकान में रहने वाले तीन साथियों के बारे में सोचा, जो शायद उस वक्त ऑफिसर्स मेस हाल में भोजन कर रहे होंगे। चूँकि आज शनिवार था, इसलिए छावनी के लंच में शायद सब सैंडविच और एक प्याला सूप मिला होगा। आओ भगत और पुरानी यादें ताज़ा होने के बाद अमीर डैडी ने कहा, जैसा तुम देख सकते हो, माइक ने व्यवसाय से होने वाले मुनाफे के निवेश का बेहतरीन काम किया है। पिछले दो सालों में हमने इतने ज़्यादा पैसे कमाए हैं जितने कि मैंने पहले बीस सालों में भी नहीं कमाए थे। इस कहावत में काफ़ी सच्चाई है कि पहला मिलियन कमाना सबसे मुश्किल होता है। तो कारोबार अच्छा चल रहा है? मैंने पूछा और मैं आगे जानना चाहता था कि उनकी दौलत ने इतनी कमाल की छलांग कैसे लगाई। कारोबार बेहतरीन चल रहा है, अमीर डैडी ने कहा। नए सात विमान पूरे संसार से इतने सारे पर्यटकों को हवाई लाते हैं कि कारोबार का फलना फूलना तय है। लेकिन हमारी सफलता का संबंध कारोबार से कम, निवेशों से ज़्यादा है और माइक निवेशों का प्रभारी है। बधाई, मैंने माइक से कहा, बहुत अच्छे। धन्यवाद, माइक ने कहा। लेकिन सारा श्रेय मैं नहीं ले सकता। दरअसल यह सब तो डैडी के निवेश फार्मूले का कमाल है। उन्होंने इतने सालों से व्यवसाय और निवेश के बारे में हमें जो सिखाया है, मैं बस वही कर रहा हूँ। निश्चित रूप से यह कामयाब हो रहा है, मैंने कहा। मुझे इस बात पर यकीन नहीं हो रहा कि तुम शहर के सबसे अमीर इलाके में रह रहे हो।
क्या तुम्हें याद है, जब हम गरीब बच्चे थे तो अपने सर्फ बोर्ड के साथ समुद्र तट पर जाने के लिए अमीरों के घरों के बीच से दौड़ते थे? माइक हंस दिया। हाँ, मुझे याद है। और मुझे याद है कि वे कमबख्त अमीर लोग हमारे पीछे दौड़ने लगते थे। अब मैं वह कमबख्त अमीर बन गया हूँ, जो उन बच्चों के पीछे दौड़ता हूँ। तब कौन सोच सकता था कि तुम और मैं इस तरह रह रहे होंगे? माइक अचानक रुक गया। जब उसे एहसास हुआ कि उसके मुँह से क्या निकल गया था, कि जब वह इतने आलीशान बंगले में रह रहा था, तब मैं टापू के दूसरे सिरे पर भद्दी फौजी छावनी में रह रहा था। मुझे अफसोस है, माइक ने कहा। मेरा मतलब यह नहीं था। माफ़ी की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने मुस्कुराकर कहा। मैं तुम्हारी तरक्की पर खुश हूँ। तुम इतने अमीर और सफल हो गए हो, इस बात की मुझे खुशी है। तुम इसके हकदार हो, क्योंकि तुमने यह सीखने में समय लगाया कि व्यवसाय कैसे चलाया जाता है। जैसे ही मरीन कॉर्प्स के साथ मेरा अनुबंध पूरा हो जाता है, मैं छावनी से निकल आऊँगा। अमीर डैडी को माइक और मेरे बीच के तनाव का आभास हो गया। उन्होंने बीच में कहा, और माइक ने मुझसे ज़्यादा अच्छा काम किया है, मुझे उस पर गर्व है। मुझे अपने बेटे और उसकी पत्नी दोनों पर गर्व है। उनकी टीम बेहतरीन है और उन्होंने अपने पास की हर चीज़ कमाई है। रॉबर्ट, अब जब तुम युद्ध से लौट आए हो तो अब तुम्हारी बारी है। क्या मैं आपके साथ निवेश कर सकता हूँ? मैं आपके साथ निवेश करना चाहता हूँ, मैंने उत्सुकता से जवाब दिया। वियतनाम में रहते समय मैंने तकरीबन तीन हज़ार डॉलर बचा लिए हैं और इसे खर्च करने से पहले मैं इसका निवेश करना चाहता हूँ। क्या मैं आपके साथ मिलकर निवेश कर सकता हूँ? देखो, मैं तुम्हें एक अच्छे शेयर दलाल का नाम बता दूँ, अमीर डैडी ने कहा। मुझे यकीन है कि वह तुम्हें अच्छी सलाह देगा और शायद कोई जोरदार टिप भी दे दे। नहीं नहीं नहीं, मैंने कहा, मैं तो उसमें निवेश करना चाहता हूँ जिसमें आप निवेश कर रहे हैं। देखिए, आप जानते हैं कि मैं कितने लंबे समय से आप दोनों को जानता हूँ। मैं जानता हूँ कि आपके पास हमेशा कुछ न कुछ रहता है जिस पर आप काम कर रहे हो या निवेश कर रहे हो। मैं किसी शेयर दलाल के पास नहीं जाना चाहता। मैं तो आप लोगों के साथ समझौता करना चाहता हूँ। कमरे में खामोशी छा गई। जब मैंने अमीर डैडी या माइक की प्रतिक्रिया का इंतज़ार किया, खामोशी तनाव में बदल गई। नहीं, माइक बोला, डैडी और मैं कुछ नए प्रोजेक्टों में निवेश कर रहे हैं जो रोमांचक हैं, लेकिन मैं सोचता हूँ कि यह सबसे अच्छा रहेगा अगर तुम पहले हमारे किसी शेयर दलाल से मिलकर उसके साथ निवेश शुरू करो। एक बार फिर खामोशी छा गई। जो नौकरानी के टेबल साफ़ करते समय बर्तनों और गिलासों के टकराने से टूट रही थी। माइक की पत्नी कोनी अपने बच्चे को लेकर दूसरे कमरे में चली गई।
मैं समझ नहीं पाया, मैंने कहा। इस बार मैं माइक के बजाय अमीर डैडी से मुखातिब था। इतने वर्षों में जब आप दोनों अपना व्यवसाय बना रहे थे, तब मैं भी तो काम कर रहा था। लेकिन क्या हुआ? मेरी जी तोड़ मेहनत के बावजूद मेरे पास कुछ नहीं है। जैसी आपने सलाह दी थी, मैं कॉलेज गया। जहाँ जैसा आपने कहा था, हर युवक को अपने देश की खातिर लड़ना चाहिए। मैं लड़ने चला गया। अब मेरी उम्र बढ़ चुकी है और मेरे पास आखिरकार निवेश करने के लिए कुछ ही डॉलर आ गए हैं। तो फिर क्या दिक्कत है? जब मैं कहता हूँ कि मैं भी उसमें निवेश करना चाहता हूँ, जिसमें आप निवेश करते हैं तो फिर आप झिझक क्यों रहे हैं? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। यह बेरुखी क्यों? क्या आप मुझे नीचा दिखाने या दूर भगाने की कोशिश कर रहे हैं? क्या आप नहीं चाहते कि मैं भी आप जैसा अमीर बनूं? बेरुखी जैसी कोई बात नहीं है, माइक ने जवाब दिया। और हम कभी तुम्हें दूर नहीं भगाना चाहेंगे, या तुम्हें भारी दौलत से दूर नहीं रखना चाहते हैं। बात बस यह है कि अब परिस्थितियाँ अलग है। अमीर डैडी ने अपना सिर धीमी और खामोशी सहमति में हिलाया। अमीर डैडी आखिरकार बोले, हमें बहुत अच्छा लगेगा अगर तुम भी इसमें निवेश करो जिसमें हम निवेश करते हैं, लेकिन यह कानून के खिलाफ होगा। कानून के खिलाफ? मैंने तेज अविश्वास में कहा, क्या आप दोनों कोई गैरकानूनी काम कर रहे हैं? नहीं नहीं, अमीर डैडी ने हँसते हुए कहा, हम कभी कोई गैरकानूनी काम नहीं करेंगे। कानूनन अमीर बनना ही इतना आसान है कि गैरकानूनी काम करके जेल जाने का जोखिम क्यों लेना? और चूँकि हम हमेशा कानून के हिसाब से चलना चाहते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि अगर तुम हमारे साथ निवेश करते हो तो यह तुम्हारे लिए गैरकानूनी होगा, माइक ने कहा। जिसमें हम निवेश करते हैं, उसमें निवेश करना माइक और मेरे लिए गैरकानूनी नहीं है, लेकिन तुम्हारे लिए गैरकानूनी होगा। अमीर डैडी ने सारांश में बात समेटने की कोशिश की। क्यों? मैंने पूछा। क्योंकि तुम अमीर नहीं हो, माइक ने धीमे से और नरमी से कहा। हम जिसमें निवेश करते हैं, वह सिर्फ़ अमीर लोगों के लिए ही है। माइक के शब्द मेरे दिल के पार चले गए। यह मेरा सबसे अच्छा मित्र था, इसलिए मैं जानता था कि मुझसे ये शब्द कहना उसके लिए कितना मुश्किल रहा होगा। और हालाँकि उसने ये शब्द बहुत नरमी से कहे थे, लेकिन फिर भी वे मेरे दिल में चाकू की तरह चुभ गए। मुझे अब यह एहसास और भी ज़्यादा होने लगा था कि हम दोनों के बीच की आर्थिक खाई कितनी चौड़ी थी। उसके और मेरे डैडी दोनों ने ही शून्य से शुरुआत की थी।
लेकिन उसने और उसके डैडी ने भारी दौलत कमा ली थी और दूसरी ओर मेरे डैडी और मैं अब भी पटरी के दूसरे पार थे। मुझे लगा कि यह बड़ा आलीशान महल और प्यारा सफ़ेद रेतीला समुद्र तट मेरे लिए बहुत दूर था और यह दूरी मीलों से ज़्यादा बड़ी लंबी, बड़ी चीज़ में नापी जाती थी। जीवन के बारे में विचार करते हुए मैं कुर्सी पर टिक गया और मैंने अपनी बाहें आत्म अवलोकन की विचारशील मुद्रा में बाँध ली। हम दोनों ही पच्चीस साल के थे, लेकिन माइक मुझसे आर्थिक दृष्टि से कई मायनों में पच्चीस साल आगे था। मेरे असल डैडी को कमोबेश उनकी सरकारी नौकरी से निकाल दिया गया था और बावन साल की उम्र में वे शून्य से दोबारा शुरुआत कर रहे थे। और मैंने तो अभी शुरुआत भी नहीं की थी। तुम ठीक तो हो? अमीर डैडी ने धीरे से पूछा। हाँ, मैं ठीक हूँ, मैंने जवाब दिया। मैंने पूरी कोशिश की कि मैं उस चोट को छुपा लूँ, जो खुद की और अपने परिवार की दुर्दशा पर अफसोस करने से उत्पन्न हुई थी। मैं बहादुरी से मुस्कुराया और बोला, मैं तो बस कुछ गहरा चिंतन कर रहा हूँ और आत्मा को टटोल रहा हूँ। कमरे में खामोशी छा गई। कमरे में खामोशी छा गई। जब हमने लहरों की आवाज़ सुनी और हल्की हल्की ठंडी हवा सुंदर घर में बहती रही। माइक, अमीर डैडी और मैं वहाँ बैठे रहे, जबकि मैं उस संदेश और उसकी हकीकत को जज्ब करने की कोशिश कर रहा था। तो मैं आपके साथ निवेश इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि मैं अमीर नहीं हूँ, मैंने आखिरकार कहा। जब मैं अपनी बेहोशी की अवस्था से दोबारा चेतन हुआ और आप जिसमें निवेश करते हैं, अगर मैंने उसमें निवेश किया तो यह कानून के खिलाफ होगा। अमीर डैडी और माइक ने सिर हिलाया। माइक बोला, कुछ प्रकरणों में। मैंने पूछा, और यह कानून किसने बनाया? अमेरिका की संघीय सरकार ने, माइक ने जवाब दिया। अमीर डैडी ने जोड़ा एसईसी ने। एसईसी? मैंने पूछा, यह एसईसी क्या है? The securities and exchange commission. अमीर डैडी ने प्रतिक्रिया की। इसे जोसेफ कैनेडी की मार्गदर्शन में 1930 के दशक में स्थापित किया गया था, जो राष्ट्रपति जॉन कैनेडी के पिता थे। इसे क्यों स्थापित किया गया था? अमीर डैडी हंसे। इसे जनता को बेईमान सौदेबाजों, व्यापारियों, दलालों और निदेशकों से सुरक्षित रखने के लिए बनाया गया था। आप हंस क्यों रहे हैं? मैंने पूछा। यह तो अच्छी चीज़ लगती है। हाँ, यह बहुत अच्छी चीज़ थी, अमीर डैडी ने जवाब दिया और वे अब भी मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। उन्नीस सौ उनतीस के शेयर बाज़ार की भारी गिरावट से पहले कई झांसे भरे, छलपूर्ण और घटिया निवेश जनता को बेचे जा रहे थे। बहुत सारे झूठ बोले जा रहे थे और गलत जानकारी दी जा रही थी। इसलिए एसईसी को प्रहरी बनाया गया।
यह संस्था इस क्षेत्र में नियम बनाती है और उनका पालन कराती है। यह बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। एसईसी के बिना अव्यवस्था फैल जाएगी। तो फिर आप हंस क्यों रहे हैं? मैंने पूछा। क्योंकि हालाँकि इसकी वजह से जनता बुरे निवेश से तो सुरक्षित रहती है, इसी की वजह से जनता सर्वश्रेष्ठ निवेशों से भी दूर रहती है। अमीर डैडी ने थोड़े गंभीर लहजे में जवाब दिया। तो अगर एसईसी जनता को सबसे बुरे और सबसे अच्छे निवेशों से दूर रखता है तो जनता फिर कहाँ निवेश करती है? मैंने पूछा। साफ़ सुथरे निवेश में। अमीर डैडी ने जवाब दिया, वे निवेश जो एसईसी की नीतियों पर चलते हैं। इसमें क्या गलत है? मैंने पूछा। कुछ भी नहीं, अमीर डैडी ने कहा। मैं सोचता हूँ कि यह एक अच्छा विचार है। हमारे पास नियम होने चाहिए और उनका पालन भी होना चाहिए। एसईसी यह काम करती है। फिर आप हंसे क्यों? मैंने पूछा। मैं आपको बहुत सालों से जानता हूँ और मैं जानता हूँ कि आप कोई चीज़ छुपा रहे हैं जिसकी वजह से आपको हँसी आ रही है। मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया है, अमीर डैडी ने कहा। मैं इसलिए हंस रहा हूँ क्योंकि बुरे निवेशों से जनता की रक्षा करने के चक्कर में एसईसी जनता को सबसे अच्छे निवेशों से भी महरूम रखती है, जो अमीरों के और अमीर बनने का एक कारण है। मैंने कमज़ोर अंदाज में पूछा, तुम समझ गए, अमीर डैडी ने कहा। मैं इसलिए हंस रहा हूँ क्योंकि इस पूरी परिस्थिति में मुझे विडंबना नज़र आ रही है। लोग इसलिए निवेश करते हैं क्योंकि वे अमीर बनना चाहते हैं, लेकिन चूँकि वे अमीर नहीं हैं, इसलिए उन्हें ऐसे निवेश में निवेश करने की छूट नहीं है जो उन्हें अमीर बना सके। अगर आप अमीर हैं तभी आप अमीरों के निवेश में निवेश कर सकते हैं और इस तरह अमीर ज़्यादा अमीर बनते चले जाते हैं। मैं इसे विडंबना कहता हूँ। लेकिन ऐसा क्यों किया जाता है? मैंने पूछा। क्या यह अमीर लोगों से गरीब और मध्यम वर्ग की रक्षा करने के लिए किया जाता है? नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, माइक ने प्रतिक्रिया दी। मैं सोचता हूँ कि दरअसल यह गरीब और मध्यम वर्ग की खुद से रक्षा करने के लिए किया जाता है। मैंने पूछा, तुम ऐसा क्यों कहते हो? क्योंकि निवेश की दुनिया में जितने अच्छे सौदे होते हैं उससे कहीं ज़्यादा बुरे सौदे होते हैं। अगर कोई इंसान जानकार नहीं है तो सारे सौदे, चाहे वे अच्छे हों या बुरे, एक से ही नज़र आते हैं। परिष्कृत निवेशों को समझने के लिए अधिक जानकारी की ज़रूरत होती है। ऐसी स्थिति में अच्छे और बुरे निवेश में भेद करने के लिए बहुत सारी शिक्षा तथा अनुभव की ज़रूरत होती है।
परिष्कृत होने का मतलब है, आप में यह जानने की योग्यता है कि किस वजह से कोई निवेश अच्छा है और कोई निवेश खतरनाक है, और अधिकतर लोगों के पास वह शिक्षा तथा अनुभव नहीं होता। अमीर डैडी ने कहा, माइक, तुम जरा वह नवीनतम सौदा तो निकाल लाओ जिस पर हम विचार कर रहे हैं। माइक टेबल से उठकर अपने ऑफ़िस की ओर चल दिया। अंदर से वह दो इंच मोटा बाइंडर लेकर लौटा। उसमें कागज़, आंकड़े, तस्वीर और नक्शे भरे हुए थे। यह उस चीज़ का उदाहरण है जिसमें निवेश करने पर हम विचार कर रहे हैं। माइक ने बैठते हुए कहा, इसे नॉन रजिस्टर्ड सिक्योरिटीज या गैर पंजीकृत प्रतिभूति कहा जाता है। इस खास निवेश को कई बार प्राइवेट प्लेसमेंट मेमोरेंडम भी कहते हैं। जब माइक ने पन्ने पलटकर मुझे ग्राफ, चार्ट, नक्शे और लिखी इबारत के पन्ने दिखाई, जिसमें निवेश के जोखिमों और लाभों का वर्णन था तो मेरा दिमाग शून्य हो गया। जब माइक ने समझाया कि वह क्या देख रहा था और उसके हिसाब से यह एक बहुत बड़ा निवेश अवसर क्यों था तो मुझे कुछ पल्ले नहीं पड़ा और मैं उनिंदा महसूस करने लगा। अमीर डैडी समझ गए कि अपरिचित जानकारी के अति दबाव के कारण मैं परेशान हो गया। इसलिए उन्होंने माइक को रोकते हुए कहा, मैं रॉबर्ट को यह दिखाना चाहता था। फिर अमीर डैडी ने बाइंडर के सामने एक छोटे पैरे की ओर संकेत किया, जिस पर लिखा था 1933 के सिक्योरिटीज एक्ट की छूटें। उन्होंने कहा, मैं चाहता था कि तुम इसे समझ लो। मैं उस महीन इबारत को पढ़ने के लिए आगे झुका, जिधर वे उंगली से इशारा कर रहे थे। महीन इबारत में लिखा था, यह निवेश केवल मान्यता प्राप्त निवेशकों के लिए है। मान्यता प्राप्त निवेशक आमतौर पर उसे माना जाता है जिसके पास एक मिलियन डॉलर या उससे अधिक की नेटवर्थ या शुद्ध संपत्ति हो, या हाल के वर्षों में दो लाख डॉलर या उससे अधिक की सालाना आमदनी हो, और जो वर्तमान वर्ष में भी आमदनी के उसी स्तर तक पहुँचने की तार्किक आशा करता हो। कुर्सी से टिकते हुए मैंने कहा, इसलिए आप कहते हैं कि मैं उसमें निवेश नहीं कर सकता, जिसमें आप कहते हैं, यह निवेश सिर्फ़ अमीर लोगों के लिए है या ऊँची आमदनी वाले लोगों के लिए, माइक ने कहा। न सिर्फ़ मार्गदर्शक सिद्धांत कठोर हैं, बल्कि इस निवेश की न्यूनतम राशि है पैंतीस हज़ार डॉलर। हर निवेश इकाई की इतनी ही लागत है, पैंतीस हज़ार डॉलर, मैंने आह भरते हुए कहा। यह तो बहुत ज़्यादा है और इसमें बहुत जोखिम भी है। आपका मतलब है कि इससे कम राशि में कोई इस सौदे में निवेश नहीं कर सकता।
अमीर डैडी ने सिर हिलाया। मरीन कॉर्प्स के पायलट के रूप में तुम्हें जितनी तनख्वाह मिलती है, वियतनाम में उड़ान भत्ते और युद्ध भत्ते के साथ मैं हर साल बारह हज़ार डॉलर कमा रहा था। मुझे ठीक ठीक नहीं पता कि हवाई में मेरी तनख्वाह कितनी होगी। मुझे निवेश भत्ता मिल सकता है, लेकिन यह निश्चित रूप से ज़्यादा नहीं होगा और निश्चित रूप से उस भत्ते में हवाई में रहने का खर्च नहीं निकल पाएगा। तब तो यह काफ़ी बड़ी उपलब्धि है कि तुमने अब तक तीन हज़ार डॉलर बचा लिए हैं। अमीर डैडी ने मेरे उत्साह बढ़ाने की कोशिश करते हुए कहा, तुमने अपनी आमदनी का लगभग 25 प्रतिशत बचा लिया है। मैंने सिर हिलाया, लेकिन मन ही मन मुझे लग रहा था कि मैं तथाकथित मान्यता प्राप्त निवेशक बनने से कितनी पीछे हूँ। मुझे एहसास था कि मैं भले ही मैरीन कॉर्प्स में जर्नल का ओहदा भी हासिल कर लूँ, तब भी शायद इतने पैसे नहीं कमा पाऊँगा कि मान्यता प्राप्त निवेशक की श्रेणी में आ जाऊँ। तो मुझे क्या करना चाहिए? मैंने आखिरकार पूछा। यह क्यों न करें कि मैं आपको अपने तीन हज़ार डॉलर दे दूँ? आप इसे अपने पैसे में मिला लें और जब सौदे से मुनाफे हो तो हम मुनाफा बांट लें। हम ऐसा कर सकते हैं, अमीर डैडी ने कहा, लेकिन मैं इसकी सलाह नहीं दूँगा। कम से कम तुम्हारे लिए तो नहीं। क्यों? मैंने पूछा, मेरे लिए क्यों नहीं? तुम्हारे पास पहले से ही आर्थिक शिक्षा की अच्छी नींव है, इसलिए तुम मान्यता प्राप्त निवेशक बनने से आगे तक जा सकते हो। अगर तुम चाहो तो परिष्कृत निवेशक भी बन सकते हो। तब तुम्हें इतनी दौलत मिलेगी जितनी तुम सपने में भी नहीं सोच सकते। मान्यता प्राप्त निवेशक, परिष्कृत निवेशक, इसमें क्या अंतर होता है? मैंने पूछा और मेरे दिल में नई आशा की चिंगारी सुलग गई। अच्छा सवाल, माइक ने मुस्कुराते हुए कहा। वह समझ गया था कि उसका मित्र अब बुरी मानसिकता से बाहर निकल रहा है। परिभाषा के अनुसार मान्यता प्राप्त निवेशक सिर्फ़ इसलिए योग्य होता है क्योंकि उसके पास पैसा है। इसी वजह से मान्यता प्राप्त निवेशक को अक्सर योग्यता प्राप्त निवेशक भी कहा जाता है। अमीर डैडी ने स्पष्ट किया, लेकिन सिर्फ़ पैसा ही आपको परिष्कृत निवेशक नहीं बना सकता। अंतर क्या है? मैंने पूछा। देखो, क्या तुमने कल का अखबार पढ़ा था, जिसमें निवेश घोटाले में बॉलीवुड के एक मशहूर फ़िल्म स्टार का लाखों डॉलर डूब गया? अमीर डैडी ने पूछा। मैंने अपना सिर हिलाया। हाँ, मैंने पढ़ा था। न सिर्फ़ उसने करोड़ों गंवा दिए, बल्कि उसे उस सौदे में लगाए उन पैसों के लिए आयकर विभाग को जुर्माना भी देना पड़ा, जिसे उसने आयकर से छुपाया था। तो यह मान्यता प्राप्त निवेशक का एक उदाहरण है।
अमीर डैडी ने कहा, चूँकि आपके पास पैसा है, इसका मतलब यह नहीं है कि आप परिष्कृत निवेशक बन जाते हैं। इसलिए हम अक्सर सुनते रहते हैं कि डॉक्टर, वकील, फ़िल्म स्टार और पेशेवर खिलाड़ी बुरे निवेशों में पैसे गंवा देते हैं। उनके पास पैसा तो होता है, मगर विशेषज्ञता नहीं होती। उनके पास पैसा तो होता है, लेकिन वे यह नहीं जानते हैं कि ऊँचे लाभ के लिए इतना सुरक्षित निवेश कैसे किया जाए। उन्हें सभी सौदे एक से ही लगते हैं। उनमें अच्छे और बुरे निवेश में फ़र्क करने की समझ नहीं होती। ऐसे लोगों को साफ़ सुथरे निवेशों तक ही सीमित रखना चाहिए, या फिर अपनी तरफ़ से निवेश करने के लिए किसी विश्वसनीय पेशेवर मनी मैनेजर को रख लेना चाहिए। तो परिष्कृत निवेशक की आपकी परिभाषा क्या है? मैंने पूछा। परिष्कृत निवेशक तीन ई के बारे में जानता है, अमीर डैडी ने कहा। तीन ई मैंने दोहराया। ये क्या होते हैं? हम जिस प्राइवेट प्लेसमेंट मेमोरेंडम को देख रहे थे, उसे अमीर डैडी ने पलटा और एक पन्ने के पीछे लिख दिया। शिक्षा, अनुभव, अतिरिक्त धनराशि। ये तीन ई है। उन्होंने पन्ने से नज़र उठाते हुए कहा, इन तीनों को हासिल कर लोगे तो तुम परिष्कृत निवेशक बन जाओगे। उन तीनों को देखते हुए मैंने कहा, यानी फ़िल्म स्टार के पास अत्यधिक पैसा तो था, लेकिन पहले दो बिंदुओं की कमी थी, शिक्षा और अनुभव। अमीर डैडी ने सिर हिलाया, और अच्छी शिक्षा वाले कई लोग भी होते हैं, लेकिन उनके पास अनुभव नहीं होता। और चूँकि उनके पास असली ज़िंदगी के अनुभव नहीं होते, इसलिए प्राय उनके पास अत्यधिक पैसा भी नहीं होता। माइक ने कहा, जब आप ऐसे लोगों को समझाते हैं तो वे अक्सर कहते हैं, मैं जानता हूँ, मगर वे जो जानते हैं, उसके हिसाब से वे कभी काम नहीं करते। डैडी और मैं जो करते हैं, उसके बारे में हमारा बैंकर हमेशा कहता है, मैं जानता हूँ, लेकिन किसी कारण वह उस काम को नहीं करता है, जिसके बारे में उसका दावा है कि वह उसे जानता है, और इसलिए आपके बैंकर के पास अतिरिक्त धनराशि नहीं है। मैंने कहा, अमीर डैडी और माइक ने सिर हिला दिया। एक बार फिर बातचीत खत्म होने पर कमरे में खामोशी छा गई। हम तीनों ही अपने अपने गोपनीय विचारों में गहराई तक डूबे थे। अमीर डैडी ने नौकरानी को और कॉफ़ी लेने का संकेत दिया। माइक ने बाइंडर को बंद कर दिया। मैं बाहें बांधकर बैठा रहा और माइक के सुंदर घर से गहरे नीले प्रशांत सागर को निहारते हुए सोचता रहा कि आगे मेरे जीवन की दिशा क्या होगी। मैंने कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर ली थी, जैसी कि मेरे माता पिता की इच्छा थी। मेरे सैन्य दायित्व भी जल्द ही पूरे हो जाएँगे। अब मैं वह राह चुनने के लिए स्वतंत्र था जो मेरे लिए सबसे अच्छी हो। तुम क्या सोच रहे हो? अमीर डैडी ने कहा और अपनी कॉफ़ी की चुस्की ली।
मैं यह सोच रहा हूँ कि बड़े होने के बाद अब मैं क्या बनना चाहता हूँ। तुम क्या बनना चाहते हो? माइक ने पूछा। मैं सोच रहा हूँ कि शायद मुझे परिष्कृत निवेशक बनना चाहिए। मैंने धीमे से जवाब दिया, चाहे यह जो भी होता हो, यह समझदारी भरा विकल्प है, अमीर डैडी ने कहा। तुम्हारे पास काफ़ी अच्छी शुरुआत है, तुम्हारे पास ठोस आर्थिक शिक्षा की नींव है, अब थोड़ा अनुभव हासिल करने का समय है। मैंने पूछा, लेकिन मुझे यह कैसे पता चलेगा कि मेरे पास अनुभव और शिक्षा दोनों ही अब पर्याप्त हो गए हैं? जब तुम्हारे पास अत्यधिक पैसा आ जाए, अमीर डैडी ने मुस्कुराते हुए कहा। इस पर हम तीनों ही हंस दिए और हमने अपने पानी के गिलास शुभकामनाओं के लिए उठा लिए, अत्यधिक पैसे के नाम। अमीर डैडी ने दोबारा गिलास उठाया और परिष्कृत निवेशक बनने के नाम। मैंने मन ही मन दोहराया, परिष्कृत निवेशक बनने और अत्यधिक पैसे के नाम। मुझे इन शब्दों की मानसिक गूंज पसंद आई थी। माइक ने अपने लिमोजिन ड्राइवर को बुलाया और मैं अपनी गंदी कॉलोनी में वापस पहुँच गया। वहाँ मैं यह सोच विचार करने लगा था कि आगे के जीवन में क्या करूँ। मैं एक वयस्क था और मैंने अपने माता पिता के कई अरमान पूरे कर दिए थे, जैसे कॉलेज की शिक्षा हासिल करना और युद्ध काल में अपने देश की सेवा करना। अब यह फैसला करने का समय आ गया था कि मैं खुद के लिए क्या करना चाहता हूँ। परिष्कृत निवेशक बनने के लिए अध्ययन करने का विचार मुझे रास आ रहा था। आवश्यक अनुभव हासिल करने के साथ साथ मैं अमीर डैडी से आगे की शिक्षा ले सकता था। फ़र्क यह था कि इस बार अमीर डैडी वयस्क के रूप में मुझे मार्गदर्शन देंगे। 20 साल बाद, उन्नीस सौ तिरानवे तक अमीर डैडी की दौलत उनके बच्चों नाती पोतों और उनकी भावी संतानों में बांटी गई। अगले सौ साल तक उनके वारिसों को पैसे की फ़िक्र नहीं करनी पड़ेगी। माइक ने व्यवसाय की शुरुआत संपत्तियों का निवेश करके अमीर डैडी के वित्तीय साम्राज्य को बढ़ाने का अद्भुत काम किया था। वह वित्तीय साम्राज्य जिसे अमीर डैडी ने शून्य से शुरू किया था। मैंने इसे अपने जीवन काल में शुरू होते और फैलते देखा था। मुझे जिस लक्ष्य को दस साल में हासिल करने की उम्मीद थी, उसे हासिल करने में मुझे बीस साल लग गए। इस कहावत में थोड़ी सच्चाई है। शुरुआती दस लाख डॉलर कमाना सबसे मुश्किल होता है। पीछे पलटकर देखने पर मैं पाता हूँ कि एक मिलियन डॉलर बनाना इतना मुश्किल नहीं था। मुश्किल तो यह था कि उस एक मिलियन डॉलर को सुरक्षित रखा जाए।
और उससे अपने लिए कड़ी मेहनत कराई जाए। बहरहाल, सैतालीस साल की उम्र में उन्नीस सौ चौरानवे में मैं रिटायर हो गया। अब मैं आर्थिक रूप से स्वतंत्र था और जीवन का आनंद लेने के लिए मेरे पास पर्याप्त पैसे थे। लेकिन यह रिटायरमेंट नहीं था जो मुझे रोमांचक लगा। रोमांचक तो यह था कि मैं आखिरकार परिष्कृत निवेशक के रूप में निवेश कर सकता था। माइक और अमीर डैडी के साथ साथ निवेश करना एक ऐसा लक्ष्य था। माइक और अमीर डैडी के साथ साथ निवेश करना एक ऐसा लक्ष्य था जो हासिल करने लायक था। उन्नीस सौ तिहत्तर में जिस दिन माइक और अमीर डैडी ने कहा था कि मैं उनके साथ निवेश करने लायक अमीर नहीं हूँ, वह दिन मेरे जीवन का निर्णायक बिंदु साबित हुआ। उसी दिन मैंने परिष्कृत निवेशक बनने का लक्ष्य तय किया था। आगे उन कुछ निवेशों की मैं सूची बताऊँगा जिनमें तथाकथित मान्यता प्राप्त निवेशक और परिष्कृत निवेशक निवेश करते हैं। पहला, निजी प्लेसमेंट या चुनिंदा निवेशकों को कंपनी के शेयर आवंटित करना। दूसरा, रियल एस्टेट सिंडिकेशन और सीमित साझेदारियाँ। तीसरा, आईपीओ से पहले चुनिंदा निवेशकों को शेयर आवंटित करना। चौथा, आईपीओ। पांचवां, सब प्राइम फाइनेंसिंग। छठा, विलय और अधिग्रहण। सातवां, नई शुरुआती कंपनी के लिए कर्ज। आठवां, सुरक्षात्मक फंड। औसत निवेशक के लिहाज से ये निवेश बहुत खतरनाक होते हैं। इसलिए नहीं क्योंकि निवेश अपने आप में खतरनाक होते हैं, बल्कि इसलिए क्योंकि अक्सर औसत निवेशक में पर्याप्त शिक्षा, अनुभव और अधिक पैसों का अभाव होता है, जिससे वह निवेश की अनिवार्य बातों को नहीं संभाल पाता। मैं अब एसईसी का समर्थन करता हूँ और मानता हूँ कि योग्यता रहित निवेशकों की रक्षा की जाए तथा इस प्रकार के निवेशों को उनसे दूर रखा जाए। ऐसा इसलिए है क्योंकि इस रास्ते में मैंने कुछ गलतियाँ की थी और गलत कदम उठाए थे तथा मैं जानता हूँ कि दूसरे भी ऐसा ही कर सकते हैं। आज परिष्कृत निवेशक के रूप में मैं ऐसे जोखिम भरे उपक्रमों में निवेश करना चाहता हूँ। आज परिष्कृत निवेशक के रूप में मैं ऐसे जोखिम भरे उपक्रमों में निवेश करता हूँ। अगर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं तो जोखिम बहुत कम है, जबकि संभावित पुरस्कार बहुत बड़े होते हैं। ऐसे निवेशों में ही अमीर लोग सामान्यतया अपने पैसों का निवेश करते हैं। हालाँकि मुझे कुछ नुकसान भी हुए, लेकिन अच्छे निवेशों से कमाल के लाभ भी हुए, जिन्होंने उन नुकसानों की आसानी से भरपाई कर दी। ऐसे निवेशों में 35 प्रतिशत लाभ आम बात है। कभी कभार तो एक हज़ार प्रतिशत से ज़्यादा लाभ भी हो जाता है।
मैं बाकी निवेशों के बजाय इन निवेशों में पैसा लगाना अधिक पसंद करता हूँ, क्योंकि वे मुझे ज़्यादा रोमांचक और चुनौतीपूर्ण लगते हैं। इन निवेशों में स्थिति यह नहीं होती, इसके सौ प्रतिशत शेयर लो या उससे सौ प्रतिशत शेयर बेच दो। न कि यह होती है ई ओब्लिक पी अनुपात ज़्यादा है या ई पी अनुपात कम है। परिष्कृत निवेशक बनने का यह मतलब नहीं होता। इन निवेशों में निवेश करना एक तरह से पूंजीवाद के इंजन के बहुत करीब पहुँचना है। वास्तव में जहाँ इन निवेशों की सूची दी गई है, वे वेंचर कैपिटल निवेश हैं, जो औसत निवेशक के हिसाब से बहुत खतरनाक है। वास्तव में निवेश खतरनाक नहीं है, यह तो शिक्षा, अनुभव और अत्यधिक पैसे का अभाव है जो उन्हें औसत निवेशक के लिए खतरा मानता है। मार्ग। यह पुस्तक आवश्यक रूप से निवेश के बारे में ही नहीं है, खास तौर पर यह निवेशक और परिष्कृत निवेशक बनने के मार्ग के बारे में है। शिक्षा, अनुभव और अत्यधिक पैसा, ये तीनों ई हासिल करने के लिए आपके लिए कौन सा मार्ग सही रहेगा? यह पुस्तक उस मार्ग को खोजने के बारे में है। रिच डैड पुअर डैड बचपन में मेरे शैक्षणिक मार्ग के बारे में है। कैश फ्लो क्वाड्रेंट उन्नीस और उन्नीस सौ चौरानवे के बीच युवा वयस्क के रूप में मेरे शैक्षणिक मार्ग के बारे में है। Rich dad's guide to investing पुराने वर्षों के सबकों को आगे बढ़ाती है और इन्हें तीन ई में बदल देती है ताकि आप परिष्कृत निवेशक बन सकें। उन्नीस सौ तिहत्तर में मेरे पास निवेश करने के लिए बमुश्किल तीन हज़ार डॉलर थे। तब मेरे पास ज़्यादा शिक्षा और असल ज़िंदगी का अनुभव नहीं था। उन्नीस सौ चौरानवे तक मैं परिष्कृत निवेशक बन चुका था। कई साल पहले अमीर डैडी ने कहा था, जिस तरह अमीरों, गरीबों और मध्यम वर्गीय लोगों के लिए अलग अलग मकान होते हैं, उसी तरह उनमें से प्रत्येक के लिए अलग अलग निवेश भी होते हैं। अगर तुम उन निवेशों में निवेश करना चाहते हो जिनमें अमीर लोग निवेश करते हैं तो तुम्हें अमीर बनने से अधिक बनना होगा। तुम्हें निवेश करने वाला अमीर आदमी नहीं, बल्कि एक परिष्कृत निवेशक बनना होगा। परिष्कृत निवेशक बनने के पाँच चरण। रिच डैड ने मेरे विकास कार्यक्रम को पाँच पृथक चरणों में विभाजित किया, जिसे मैंने चरणों, पाठों और अध्यायों में विभाजित किया है। यह चरण इस प्रकार से है। पहला, क्या आप निवेशक बनने के लिए मानसिक रूप से तैयार हैं? दूसरा, आप किस प्रकार के निवेशक बनना चाहते हैं? तीसरा, आप कैसे एक शक्तिशाली व्यवसाय बनाना चाहते हैं? चौथा, परिष्कृत निवेशक कौन होता है? पांचवा, वापस लौटना।
यह पुस्तक एक पथ प्रदर्शक या मार्गदर्शिका के रूप में लिखी गई है। यह आपको विशिष्ट जवाब नहीं देती है। इस पुस्तक का उद्देश्य यह समझने में आपकी मदद करना है कि कौन से सवाल पूछने हैं। और यह पुस्तक अगर सिर्फ़ यही करती है तो मानकर चलें कि इसने अपना काम कर दिया है। अमीर डैडी ने कहा था, आप किसी को परिष्कृत निवेशक बनना नहीं सिखा सकते, लेकिन कोई भी परिष्कृत निवेशक बनना सीख सकता है। यह काफ़ी हद तक साइकिल चलाना सीखने जैसा है। मैं आपको यह नहीं सिखा सकता कि साइकिल कैसे चलाना है, लेकिन आप साइकिल चलाना सीख सकते हैं। साइकिल चलाना सीखने में जोखिम, प्रयत्न त्रुटि विधि और उचित मार्गदर्शन की ज़रूरत होती है। यही निवेश के बारे में भी सही है। यदि आप जोखिम नहीं लेना चाहते तो आप कह रहे हैं कि आप सीखना नहीं चाहते। और अगर आप सीखना ही नहीं चाहते तो मैं आपको सिखा नहीं सकता। अगर आप किसी ऐसी पुस्तक की तलाश में हो, जो आपको निवेश के जोरदार टिप्स बता दे, या जो आपको फटाफट अमीर बनने का तरीका बता दे, या जो आपको अमीरों का कोई गोपनीय निवेश फार्मूला बता दे तो यह पुस्तक आपके लिए नहीं है। यह पुस्तक निवेश के बजाय सीखने के बारे में है। यह उन लोगों के लिए है जो निवेश के विद्यार्थी हैं और जो दौलत के आसान मार्ग की तलाश करने के बजाय अपना खुद का मार्ग खोजना चाहते हैं। यह पुस्तक अमीर डैडी के बताई विकास के पाँच चरणों के बारे में है। वे पाँच चरण जिनसे वे गुजरे थे और जिनसे मैं वर्तमान में गुजर रहा हूँ। अगर आप भारी दौलत के विद्यार्थी हैं तो यह पुस्तक पढ़ते समय आप देख सकते हैं कि अमीर डैडी के पाँच चरण वही हैं जिनसे गुजरकर ही संसार के सबसे अमीर व्यवसायी और निवेशक बने हैं और निवेशक बहुत बहुत अमीर बने हैं। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स, अमेरिका के सबसे अमीर निवेशक वारेन बफे और जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स के संस्थापक थॉमस एडिसन इन्हीं पाँच चरणों से गुजरे थे। ये वही पाँच चरण हैं जिनसे इंटरनेट के युवा नए लखपति और अरबपति गुजर रहे हैं, जबकि उनकी उम्र सिर्फ़ 20-30 साल है। एकमात्र फ़र्क यह है कि सूचना युग की वजह से आजकल के युवा इन चरणों से ज़्यादा जल्दी गुजर जाते हैं और शायद आप भी ऐसा ही कर सकते हैं। क्या आप क्रांति का हिस्सा हैं? औद्योगिक क्रांति में भारी दौलत, अथाह संपत्ति और बेहद अमीर परिवार उत्पन्न हुए। यही सूचना क्रांति के दौरान आज हो रहा है। मुझे यह बात दिलचस्प लगती है कि आज एक तरफ़ तो हमारे यहाँ 20, 30 और 40 साल की उम्र के स्वयं निर्मित करोड़पति और अरबपति हैं, लेकिन दूसरी तरफ़ 40 साल से अधिक उम्र के ऐसे लोग भी हैं जिन्हें पचास हज़ार डॉलर से अधिक सालाना आमदनी वाली नौकरी बनाए रखने में भी मुश्किल आ रही है।
इस भारी असमानता का एक कारण यह है कि हम औद्योगिक युग से सूचना युग में पहुँच चुके हैं। जब हमने औद्योगिक युग में कदम रखा तो हेनरी फोर्ड और थॉमस एडिसन जैसे लोग अरबपति बन गए। आज सूचना युग में हमारे पास Bill Gates, Steve Job, Mark Zuckerberg के साथ साथ इंटरनेट कंपनियों के संस्थापक हैं, जो युवा लखपति और करोड़पति बन रहे हैं। आज जिन लोगों की उम्र 20 के आसपास है, वे जल्द ही दौलत में बिल गेट्स के पार निकल जाएँगे। युगों के परिवर्तन में भारी शक्ति होती है। औद्योगिक युग से सूचना युग में परिवर्तन कहा जाता है कि उस विचार से अधिक शक्तिशाली कुछ नहीं होता, जिसका समय आ चुका है, और उस व्यक्ति से ज़्यादा हानिकारक कोई नहीं होता जो अब भी पुराने विचार सोच रहा है। आपके लिए इस पुस्तक का यह मतलब हो सकता है कि आप दौलत के बारे में पुराने विचारों पर सोचें और संभवतः दौलत के नए विचार खोज लें। यह आपके जीवन में प्रतिमा के परिवर्तन के बारे में भी हो सकती है। यह औद्योगिक युग से सूचना युग तक के परिवर्तन जितना क्रांतिकारी रूपांतरण भी हो सकती है। यह आपके जीवन के लिए एक नए वित्तीय मार्ग चुनने के बारे में भी हो सकती है। यह एक कर्मचारी या स्वरोजगार कर रहे व्यक्ति के बजाय एक व्यवसायी और निवेशक बनने की प्रेरणा भी दे सकती है। इन चरणों से गुजरने में मुझे बरसों लग गई और दरअसल मैं अब भी उनसे गुजर रहा हूँ। इस पुस्तक को पढ़ने के बाद आप भी इन्हीं पाँच चरणों से गुजरने पर विचार कर सकते हैं, या आप यह निर्णय ले सकते हैं कि विकास का यह मार्ग आपके लिए नहीं है। अगर आप इसी मार्ग पर चलने का निर्णय लेते हैं तो यह चुनाव आपके हाथों में है कि इन पाँच चरणों से कितनी तेज़ी से गुजरना है। याद रखिए, यह पुस्तक फटाफट अमीर बनने के बारे में नहीं है। व्यक्तिगत विकास और शिक्षा योजना से गुजरने का चुनाव पहले चरण में शुरू होता है, मानसिक तैयारी का चरण। क्या आप निवेशक बनने के लिए मानसिक रूप से तैयार हैं? अमीर डैडी अक्सर कहते थे, पैसा कोई भी चीज़ बन जाएगा जो आप इसे बनाना चाहेंगे। उनके कहने का मतलब यह था कि पैसा हमारे दिमाग, हमारे विचारों से आता है। अगर कोई व्यक्ति कहता है, पैसा मिलना मुश्किल है तो शायद पैसे का मिलना मुश्किल हो जाएगा। अगर कोई व्यक्ति कहता है, ओह, मैं कभी अमीर नहीं बन पाऊँगा, या अमीर बनना वाकई मुश्किल है तो शायद यह उस व्यक्ति के लिए सच साबित होगा।
अगर कोई व्यक्ति कहता है, कड़ी मेहनत करना ही अमीर बनने का इकलौता तरीका है तो शायद वह व्यक्ति कड़ी मेहनत करेगा। अगर कोई व्यक्ति कहता है, अगर मेरे पास बहुत सारा पैसा आ जाए तो मैं उसे बैंक में रखूँगा, क्योंकि मैं नहीं जानता कि उसके साथ क्या करूँ तो शायद ऐसा ही होगा। आप यह जानकर हैरान होंगे कि कितने सारे लोग ऐसा ही सोचते और करते हैं। और अगर कोई व्यक्ति कहता है, निवेश खतरनाक है तो यह ऐसा ही साबित होगा। जैसा अमीर डैडी कहते थे, पैसा कोई भी चीज़ बन जाएगा जो आप इसे बनाना चाहेंगे। अमीर डैडी ने मुझे चेतावनी दी थी कि परिष्कृत निवेशक बनने के लिए जिस मानसिक तैयारी की ज़रूरत होती है, वह माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने या पादरी बनने की मानसिक तैयारी से मिलती जुलती है। वे मज़ाक कर रहे थे, लेकिन उन्होंने इस ओर मेरा ध्यान खींचा कि इस काम को हल्के में नहीं लेना चाहिए। उन्होंने मुझसे कहा था, तुम उसी तरह शुरू कर रहे हो जिस तरह मैंने किया था। तुम बिना पैसों के शुरुआत करते हो, तुम्हारे पास बस भारी दौलत हासिल करने की आशा और सपना होता है। हालाँकि कई लोग इसके सपने देखते हैं, लेकिन सिर्फ़ कुछ ही इसे हासिल कर पाते हैं। जमकर सोचो और मानसिक तैयारी करो, क्योंकि तुम उस तरह के निवेश करने के बारे में सीखने वाले हो, जिस तरह बहुत कम लोगों को निवेश करने की अनुमति होती है। तुम बाहर की बजाय अंदर से निवेश जगत को देखने जा रहे हो। जीवन में इससे कहीं अधिक आसान मार्ग होते हैं और निवेश करने के कहीं अधिक आसान तरीके होते हैं। इसके बावजूद अगर तुम यह निर्णय लेते हो कि तुम अपने जीवन के लिए यही मार्ग चुनना चाहते हो तो इस पर सोच विचार करो और इसके लिए तैयार हो जाओ। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय दो की तरफ़, जो है दौलत की नींव रखना। दोस्तों, उम्मीद है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबा दीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें, वो आपके पास तुरंत उपलब्ध हो जाए। आपका दिन शुभ हो। Rich dad's guide to investing, Robert T Kiyosaki, अध्याय दो, दौलत की नींव रखना। उस रात छावनी के गंदे सलेटी घर में लौटना बहुत मुश्किल था। यह तब अच्छा दिख रहा था जब मैं उस दोपहर वहाँ से निकला था। लेकिन माइक के नए घर में शाम गुजारने के बाद छावनी के घर घटिया, पुराने और गंदे दिख रहे थे। जैसी उम्मीद थी, मेरे साथ रहने वाले तीन साथी बियर पी रहे थे और टेलीविज़न पर बेसबॉल मैच देख रहे थे। हर तरफ़ पिज्जा बॉक्स और बियर कैन बिखरे थे।
जब मैं सांझे लिविंग एरिया से गुजरा तो वे कुछ ज़्यादा नहीं बोले। उनकी नज़रें तो टीवी सेट पर जमी हुई थी। जब मैंने अपने कमरे में पहुंचकर अपना दरवाज़ा बंद किया तो मैं इस बात पर कृतज्ञ था कि हम सब के कमरे अलग अलग थे। मुझे बहुत सोच विचार करना था। पच्चीस साल की उम्र में मुझे आखिरकार कुछ बातें समझ में आई, जो मुझे नौ साल की उम्र में समझ नहीं आई थी। वह उम्र जब मैंने पहली बार अमीर डैडी के साथ काम करना शुरू किया था। मुझे एहसास हुआ कि मेरे अमीर डैडी ने दौलत की ठोस नींव डालने में बरसों तक कड़ी मेहनत की थी। उन्होंने शहर के गरीब इलाके से शुरुआत की थी। वे मितव्ययता से जिए थे, कारोबार खड़े किए, जायदाद खरीदी और अपनी योजना पर मेहनत की। अब मैं समझ गया था कि अमीर डैडी की योजना बहुत दौलतमंद बनने की थी। जब माइक और मैं हाई स्कूल में थे तो अमीर डैडी ने अपना दांव चला और हवाई इलाके के कई टापुओं में विस्तार किया, कारोबार खरीदे तथा अचल संपत्ति खरीदी। जब माइक और मैं कॉलेज में थे तो उन्होंने बड़ा दाव चला और होनोलुलु तथा वाइकिकी की कंपनियों में प्रमुख निजी निवेशकों में से एक बन गई। जब मैं वियतनाम में मरीन कॉर्प्स के लिए उड़ानें भर रहा था, तब उनकी दौलत की नींव बन रही थी। यह एक मज़बूत और दृढ़ नींव थी। अब वे और उनका परिवार उनकी मेहनत के फलों का आनंद ले रहे थे। एक बाहरी टापू के गरीब इलाकों में रहने के बजाय वे होनोलुलु के सबसे प्रसिद्ध इलाकों में रह रहे थे। वे सिर्फ़ ऊपर से ही अमीर नहीं दिखते थे, जैसे कि उस इलाके में रहने वाले कई लोग दिखते थे। मैं जानता था कि माइक और उसके डैडी अमीर थे, क्योंकि उन्होंने मुझे अपने ऑडिट किए हुए वित्तीय विवरण दिखाए थे। यह अवसर बहुत कम लोगों को मिलता है। दूसरी ओर, मेरे असल डैडी की नौकरी उसी वक्त छूटी थी। वे राज्य सरकार की सीढ़ी चढ़ रहे थे, लेकिन फिर वे हवाई राज्य को चलाने वाले राजनैतिक आकाओं की नज़रों से गिर गए। मेरे अमीर डैडी ने हर वह चीज़ खो दी जिसे हासिल करने के लिए वे काम कर रहे थे। जब वे गवर्नर पद के लिए अपने बॉस के खिलाफ चुनाव लड़े और हार गए, राज्य सरकार में उनका नाम काली सूची में लिख दिया गया और अब वे दोबारा शुरुआत करने के लिए मजबूर थे। उनके पास दौलत की कोई नींव नहीं थी। हालाँकि उनकी उम्र बावन साल थी और मेरी उम्र पच्चीस साल, लेकिन हमारी आर्थिक स्थिति बिल्कुल समान थी। हम दोनों ही के पास पैसे नहीं थे। हम दोनों के पास कॉलेज की शिक्षा थी और हमें नौकरी मिल सकती थी, लेकिन असली संपत्तियों के नाम पर हमारे पास कुछ नहीं था।
उस रात अपने बिस्तर पर लेटे लेटे मैंने सोचा कि मेरे पास अपने जीवन की दिशा चुनने का एक दुर्लभ अवसर था। दुर्लभ इसलिए क्योंकि बहुत कम लोगों को दो पिताओं के जीवन मार्ग की तुलना करने का अवसर मिलता है, जिसमें से वे अपने लिए सही मार्ग चुन सकें। यह एक ऐसा चुनाव था जिसे मैंने हल्के में नहीं लिया। अमीरों के निवेश। हालाँकि उस रात मेरे दिमाग में कई चीज़ें दौड़ रही थी, लेकिन यह विचार मुझे सबसे ज़्यादा चकरा रहा था कि कुछ निवेश सिर्फ़ अमीरों के लिए थे और बाकी निवेश बाकी सबके लिए। मुझे याद आया कि बचपन में जब मैं अमीर डैडी के लिए काम कर रहा था तो वे बस अपने कारोबार खड़े करने के बारे में ही बोलते रहते थे। लेकिन अब जब वे अमीर बन गए थे तो वे बस अपने निवेश के बारे में ही बातें करते रहते थे। अमीरों के निवेश, उस दिन लंच पर उन्होंने स्पष्ट किया था, मैंने कारोबार इसलिए खड़े किए ताकि मैं अमीरों के निवेशों में निवेश कर सकूँ। मेरे व्यवसाय बनाने का एकमात्र कारण यह है कि आपके व्यवसाय आपके लिए संपत्ति खरीद सकें। अगर मेरे कारोबार नहीं होते तो मेरे पास अमीरों के निवेशों में निवेश करने लायक पैसा नहीं होता। निवेश खरीदने वाले कर्मचारी और निवेश खरीदने वाले व्यवसाय के फ़र्क पर अमीर डैडी बहुत ज़ोर देते थे। उनका कहना था, जब आप कर्मचारी की हैसियत से खरीदते हैं तो अधिकतर निवेश बहुत महँगे पड़ते हैं। लेकिन अगर मेरा व्यवसाय मेरे लिए निवेश खरीदता है तो वे ज़्यादा सस्ते साबित होते हैं। मैं उनकी बात का मतलब नहीं जानता था, लेकिन इतना ज़रूर जानता था कि यह फ़र्क महत्वपूर्ण है। मैं अब यह पता लगाने के लिए उत्सुक और व्यग्र था कि वह फ़र्क क्या था। अमीर डैडी ने कारपोरेट लॉ और कर कानून का अध्ययन किया था तथा उन कानूनों का लाभ उठाते हुए बहुत सा पैसा बनाने के तरीके खोजे थे। जब मैं उस रात सोने गया तो इस बात को लेकर बहुत रोमांचित था कि मैं अगले दिन सुबह अमीर डैडी को फ़ोन करूँगा। अलग अलग क्वाड्रेंट अलग अलग मार्ग। बचपन में मुझे समझ नहीं आया था कि पैसे के बारे में किस डैडी की बात सुनूं। दोनों ही अच्छे इंसान थे, दोनों ही मेहनती थे, दोनों ही शक्तिशाली और करिश्माई व्यक्तित्व के धनी थे। दोनों ने ही कहा कि मुझे कॉलेज जाना चाहिए और सेना में भर्ती होकर अपने देश की सेवा करनी चाहिए। लेकिन उन्होंने पैसे के बारे में एक जैसी बातें नहीं कही या इस बारे में एक सी सलाह नहीं दी थी कि बड़े होने पर मुझे क्या बनना चाहिए। अब मैं अपने अमीर डैडी और अपने गरीब डैडी के चुने हुए करियर मार्गों के परिणामों की तुलना कर सकता था।
मेरे गरीब डैडी ने मुझे सलाह दी थी, स्कूल जाओ, अच्छे ग्रेड लाओ और फिर अच्छे लाभों वाली कोई सुरक्षित नौकरी खोजो। वे इस करियर मार्ग की अनुशंसा कर रहे थे। दूसरी ओर, मेरे अमीर डैडी ने कहा था, व्यवसाय बनाना सीखो और अपने व्यवसाय के माध्यम से निवेश करो। वे उस करियर मार्ग की अनुशंसा कर रहे थे जो इस तरह दिख रहा था। क्वाड्रेंट कैश फ्लो के हर क्वाड्रेंट में पाए जाने वाले लोगों के बीच बुनियादी, भावनात्मक और तकनीकी अंतर होते हैं। ये भावनात्मक और तकनीकी अंतर महत्वपूर्ण है, क्योंकि अंततः इन्हीं से तय होता है कि कोई इंसान किस क्वाड्रेंट को पसंद करता है और उससे संचालित होता है। मिसाल के तौर पर, जिस व्यक्ति को नौकरी की सुरक्षा की ज़रूरत होती है, उसके ई क्वाड्रेंट चुनने की सर्वाधिक संभावना होती है। ई क्वाड्रेंट में जीवन के सभी क्षेत्रों के लोग शामिल होते हैं, कंपनी के दरबान से लेकर प्रेसिडेंट तक। जिस व्यक्ति को अपने दम पर चीज़ें करने की ज़रूरत महसूस होती है, वह अक्सर एस क्वाड्रेंट में पाया जाता है। स्वरोजगार या छोटे व्यवसाय का क्वाड्रेंट। मैं यह भी कहता हूँ कि एस का मतलब विशेषज्ञ, अकेला और स्मार्ट होता है, क्योंकि डॉक्टर, वकील, अकाउंटेंट और अन्य तकनीकी परामर्शदाता जैसे पेशेवर लोग इसी क्वाड्रेंट में पाए जाते हैं। कैश फ्लो क्वाड्रेंट पुस्तक बताती है एस क्वाड्रेंट और बी क्वाड्रेंट में क्या फ़र्क होता है। इस पुस्तक में हम तकनीकी अंतरों के बारे में अधिक विस्तार से बात करेंगे, क्योंकि अमीर लोगों और बाकी हर व्यक्ति के बीच यही फ़र्क होता है। सबकों की दोबारा शुरुआत। जब अमीर डैडी अपने कारोबार संबंधी मामलों पर चर्चा करते थे, तब मैं उनके रेस्टोरेंट की टेबल पर कई घंटे बैठा रहता था। वहाँ होने वाली चर्चाओं में मैं चुपचाप बैठा बैठा सोडे की चुस्कियाँ लेता रहता था, जबकि अमीर डैडी अपने बैंकरों, अकाउंटेंट्स, वकीलों, शेयर दलालों, अचल संपत्ति के दलालों, वित्तीय नियोजकों और बीमा एजेंट से बात करते थे। यह मेरी व्यावसायिक शिक्षा की शुरुआत थी। 9 से 18 साल की उम्र के बीच मैंने घंटों तक इन लोगों को जटिल कारोबारी समस्याएँ सुलझाते सुना था, लेकिन टेबल पर मिलने वाले वे सबक तब खत्म हो गए जब मैं न्यूयॉर्क में कॉलेज की पढ़ाई करने चार साल के लिए चला गया। इसके बाद मरीन कॉर्प्स में पाँच साल की सेवा आ गई। अब मेरे कॉलेज की शिक्षा पूरी हो गई थी और मेरे सैन्य कर्तव्य लगभग समाप्त हो गए थे, इसलिए मैं अमीर डैडी से दोबारा सबक सीखने के लिए तैयार था। मैंने अमीर डैडी को फ़ोन किया और कहा, मैं अपने सबक दोबारा शुरू करने के लिए तैयार हूँ। अमीर डैडी ने कारोबार माइक के सुपुर्द कर दिए थे और आधे रिटायर हो चुके थे। वे दिन भर गोल्फ खेलने के बजाय कुछ और करने की तलाश में थे। जब माइक उनके साम्राज्य को चलाने में व्यस्त था तो अमीर डैडी और मैंने वाइकिकी तट पर एक होटल में लंच किया।
धूप सुहानी थी, समुद्र सुंदर था, हवा मंथर गति से चल रही थी और पूरा दृश्य स्वर्ग के उतने करीब था जितना कि हो सकता था। अमीर डैडी मुझे यूनिफॉर्म में देखकर चौंक गई। पहले कभी उन्होंने मुझे यूनिफॉर्म में नहीं देखा था। उन्होंने तो मुझे बच्चों जैसी अनौपचारिक पोशाक में ही देखा था, जैसे शर्ट, जीन्स और टी शर्ट मेरा अंदाज़ा है कि उन्हें आखिरकार एहसास हो गया कि हाई स्कूल छोड़ने के बाद मैं बड़ा हो गया था। मैंने बहुत सारा संसार देख लिया था तथा युद्ध में लड़ा भी था। मैं मीटिंग में यूनिफॉर्म पहनकर इसलिए गया था क्योंकि मैं उड़ानों के बीच था और मुझे उस शाम उड़ान भरने के लिए छावनी लौटना था। तो हाई स्कूल छोड़ने के बाद से तुम यह कर रहे हो, अमीर डैडी ने कहा। मैंने अपना सिर हिलाया और कहा, न्यूयॉर्क में सैन्य अकादमी में चार साल और मरीन कॉर्प्स में चार साल, बस एक और साल बचा है। मुझे तुम पर बहुत गर्व है, अमीर डैडी ने कहा। धन्यवाद, मैंने जवाब दिया। लेकिन सेना की यूनिफॉर्म से बाहर निकलना अच्छा रहेगा। यह सचमुच मुश्किल होता है जब युद्ध की खिलाफत करने वाले सारे हिप्पी और बाकी लोग आपकी ओर देखकर थूकते हैं या आपको घूरते हैं या बच्चों का कातिल कहते हैं। मैं बस यह उम्मीद कर रहा हूँ कि हम सभी के लिए अच्छा रहेगा अगर यह जल्दी से खत्म हो जाए। मुझे खुशी है कि माइक को नहीं जाना पड़ा, अमीर डैडी ने कहा। वह तो सेना में नाम लिखाना चाहता था, लेकिन खराब सेहत के कारणों से बाहर रहना पड़ा। वह खुशकिस्मत था, मैंने जवाब दिया। उस युद्ध में मैंने कई दोस्त खो दिए, माइक को भी खोना बहुत बुरा लगता। अमीर डैडी ने अपना सिर हिलाया और पूछा तो अब तुम्हारा सैन्य अनुबंध अगले साल पूरा होने वाला है, इसके बाद तुम्हारी क्या योजनाएँ हैं? देखिए, एक एयरलाइंस मेरे तीन मित्रों को पायलट की नौकरी दे रही है। वैसे इस वक्त कहीं भी नौकरी मिलना मुश्किल है, लेकिन उनका कहना है कि वे अपने संपर्क सूत्रों के माध्यम से मुझे भी नौकरी दिला सकते हैं। तो तुम एयरलाइन की नौकरी करके विमान उड़ाने के बारे में सोच रहे हो? अमीर डैडी ने पूछा। मैंने धीरे से सिर हिलाया, लेकिन मैं इस वक्त भी यही तो कह रहा हूँ। इसी के बारे में तो सोच रहा हूँ। उस नौकरी में तनख्वाह अच्छी है, लाभ अच्छे हैं, और इसके अलावा मेरा उड़ान का अनुभव काफ़ी गहन रहा है, मैंने कहा। युद्ध में विमान उड़ाने से मैं काफ़ी अच्छा पायलट बन गया हूँ। अगर मैं किसी छोटी एयरलाइन के साथ एक साल उड़ लूँ और थोड़ा मल्टी एजिन अनुभव हासिल कर लूँ तो मैं किसी बड़ी एयरलाइन में नौकरी करने के लिए तैयार हो जाऊँगा।
तो तुम्हारे ख्याल से तुम यही करने जा रहे हो, अमीर डैडी ने कहा। नहीं, मैंने जवाब दिया। मेरे डैडी के साथ जो हुआ और माइक के घर पर आप दोनों से कल लंच पर जो बातचीत हुई, उसके बाद तो नहीं। मैं कल रात घंटों तक जागता रहा और निवेश के बारे में आपकी कई बातों के बारे में सोचता रहा। मुझे एहसास हुआ कि अगर मैंने एयरलाइन वाली नौकरी कर ली तो मैं किसी दिन मान्यता प्राप्त निवेशक तो बन सकता हूँ, लेकिन उस स्तर के आगे कभी नहीं जा सकता। अमीर डैडी खामोशी से बैठे रहे और उन्होंने हल्के से सिर हिलाया। फिर वे धीमी आवाज़ में बोले तो मैंने जो कहा था वह तुम्हारे अंदर उतर गया। बहुत ज़्यादा, मैंने जवाब दिया। आपने बचपन में मुझे जो सबक दिए थे, उन पर मैंने विचार किया। अब मैं वयस्क हो गया हूँ और उन सबकों में मुझे नया अर्थ नज़र आने लगा है। और तुम्हें कौन सा सबक याद आया? अमीर डैडी ने पूछा। मुझे याद है कि आपने हर घंटे दस सेंट की नौकरी वापस ले ली थी और मुझसे मुफ़्त में काम कराया था। मैंने जवाब दिया, तनख्वाह का आदि न होने का यह सबक मुझे अब भी याद है। अमीर डैडी हंसे और बोले, काफ़ी मुश्किल सबक था। हाँ वह बात तो है। मैंने जवाब दिया, लेकिन यह बेहतरीन सबक है। मेरे डैडी तब आप पर बहुत नाराज़ हुए थे, लेकिन अब वे बावन की उम्र में तनख्वाह के बिना जीने की कोशिश कर रहे हैं। यह सबक सीखते समय मेरी उम्र सिर्फ़ नौ साल थी। कल माइक के घर लंच लेने के बाद मैंने संकल्प किया कि मैं नौकरी की सुरक्षा से चिपक कर अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहता, सिर्फ़ इसलिए क्योंकि मुझे तनख्वाह की ज़रूरत है। इन सब बातों की वजह से मुझे नहीं लगता कि मैं एयरलाइंस वाली नौकरी करना चाहता हूँ, इसलिए मैं यहाँ आज आपके साथ लंच कर रहा हूँ। मैं आपके सबकों की समीक्षा करना चाहता हूँ कि पैसे से अपने लिए कैसे काम करवाया जाए, ताकि मुझे पैसे के लिए काम करने में ज़िंदगी न बितानी पड़े। लेकिन इस बार मैं वयस्क के रूप में आपके सबक चाहता हूँ। सबकों को ज़्यादा मुश्किल बनाई और मुझे अधिक विस्तार से बताई। और मेरा पहला सबक क्या था? अमीर डैडी ने पूछा। अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते। मैंने तुरंत जवाब दिया, वे जानते हैं कि पैसे से अपने लिए कैसे काम करवाया जाए। अमीर डैडी के चेहरे पर एक मुस्कान खिल गई। वे जानते थे कि मैंने बचपन के वर्षों में उनकी बात गौर से सुनी थी। बहुत बढ़िया, उन्होंने कहा, और यही निवेशक बनने का आधार है। सारे निवेशक सीखते हैं कि पैसे से अपने लिए कड़ी मेहनत कैसे करवाई जाए।
और यही मैं सीखना चाहता हूँ, मैंने धीरे से कहा। मैं सीखना चाहता हूँ और आपका दिया ज्ञान अपने डैडी को भी सिखाना चाहता हूँ। वे इस वक्त बहुत बुरे हाल में हैं और बावन साल की उम्र में दोबारा शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं जानता हूँ, अमीर डैडी ने कहा, मैं जानता हूँ। इस तरह एक धूप भरे दिन जब सर्फिंग करने वाले गहरे नीले समुद्र की सुंदर लहरों पर सवारी कर रहे थे, निवेश पर मेरे सबक शुरू हो गई। सबक पाँच चरणों में थे। हर चरण मुझे अमीर डैडी की विचार प्रक्रिया और उनकी निवेश योजना की समझ के अधिक ऊँचे स्तर पर ले गया। सबक मानसिक तैयारी, सबक मानसिक तैयारी और अपना नियंत्रण संभालने से शुरू हुए, क्योंकि यही वह एकमात्र जगह है जहाँ निवेश सचमुच शुरू होता है। अंतिम निष्कर्ष में यह अपना नियंत्रण खुद लेने से शुरू और खत्म होता है। अमीर डैडी की निवेश योजना के पहले चरण में मानसिक तैयारी के सबक हैं, क्योंकि निवेश सचमुच शुरू करने से पहले इसकी बहुत ज़रूरत होती है। जब मैं 1973 में मरीन कॉर्प्स की छावनी में एक गंदे कमरे में उस रात अपने छोटे से पलंग पर लेटा हुआ था, तब मेरी मानसिक तैयारी शुरू हो गई थी। माइक खुशकिस्मत था कि उसके पास एक ऐसे पिता थे जिन्होंने भारी दौलत हासिल की थी। मैं उतना खुशनसीब नहीं था। कई मायनों में वह मुझसे पचास साल आगे था। मैंने तो अब तक शुरुआत भी नहीं की थी। उस रात मेरे पास दो विकल्प थे। नौकरी की सुरक्षा खोजूं, जिस मार्ग को मेरे गरीब डैडी ने चुना था। उस रात मैंने इन दोनों विकल्पों के बीच चुनाव करने की मानसिक तैयारी शुरू की। निवेश की प्रक्रिया दरअसल यहीं से शुरू होती है और यहीं पर निवेश पर अमीर डैडी के सबक भी शुरू होते हैं। यह एक बहुत व्यक्तिगत निर्णय से शुरू होती है। अमीर, गरीब या मध्यम वर्गीय बनने की मानसिक चुनौती। यह एक महत्वपूर्ण निर्णय है, क्योंकि जीवन में आप जो भी आर्थिक स्थिति, चाहे यह अमीर हो या गरीब या मध्यम वर्गीय, चुनते हैं, उसके बाद आपके जीवन में हर चीज़ बदल जाती है। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय तीन की तरफ़, जो है चयन। आपका दिन शुभ हो। Rich Dad's Guide to Investing, Robert T Kiyosaki, अध्याय तीन, चयन। निवेश पर अमीर डैडी के सबक शुरू हो गए। जब पैसों और निवेश की बात आती है तो लोगों के पास निवेश करने के तीन बुनियादी कारण या विकल्प होते हैं। पहला, सुरक्षित। दूसरा, आरामदेह। या तीसरा, अमीर। अमीर डैडी ने आगे कहा, तीनों ही चयन महत्वपूर्ण है। इंसान के जीवन में फ़र्क तब आता है जब इन विकल्पों को प्राथमिकता के आधार पर जमाया जाता है। जब इन विकल्पों को प्राथमिकता के आधार पर जमाया जाता है। उन्होंने आगे कहा कि अधिकतर लोग अपने पैसे और निवेश चयन ठीक इसी क्रम में जमाते हैं, यानी धन संबंधी निर्णय लेते समय उनका पहला विकल्प सुरक्षा होता है, दूसरा होता है आरामदेह होना और तीसरा है अमीर बनना। इसलिए अधिकतर लोग, इसलिए अधिकतर लोग नौकरी की सुरक्षा को अपनी सर्वोच्च प्राथमिकता बना देते हैं। जब उनके पास कोई सुरक्षित नौकरी या पैसा आ जाता है तो इसके बाद वे आरामदेह होने पर ध्यान केंद्रित करते हैं। अमीर बनना अधिकतर लोगों के लिए आखिरी विकल्प होता है। उन्नीस सौ तिहत्तर में उस दिन अमीर डैडी ने कहा था, अधिकतर लोग अमीर बनने के सपने देखते हैं, लेकिन यह उनका पहला चयन नहीं होता। चयनों की इस प्राथमिकता की वजह से ही अमेरिका के सौ में से सिर्फ़ तीन लोग अमीर होते हैं। अधिकांश लोगों की स्थिति यह होती है कि अगर अमीर बनने से उनके आराम में खलल पड़ता है या इससे उन्हें असुरक्षा का एहसास होता है तो वे अमीर बनने की कोशिश छोड़ देंगे। इसलिए इतने सारे लोग निवेश की जोरदार टिप चाहते हैं। जो लोग सुरक्षा और आराम को अपना पहला और दूसरा विकल्प चुनते हैं, वे फटाफट अमीर बनने के लिए ऐसे तरीकों की तलाश करते हैं जो आराम, जोखिम रहित और आरामदेह हो। कुछ लोग किसी खुशकिस्मत निवेश में अमीर बन भी जाते हैं, लेकिन अक्सर वे बाद में उसे गवा भी देते हैं। अमीर या खुश। मैं अक्सर लोगों को कहते सुनता हूँ, मैं तो अमीर बनने के बजाय खुश रहना चाहूँगा। यह बात मुझे हमेशा बड़ी अजीब लगती है। मैं अमीर भी रहता हूँ और गरीब भी। दोनों ही आर्थिक स्थितियों में मैं खुश भी रहा हूँ और दुखी भी। मुझे समझ नहीं आता कि लोग यह क्यों सोचते हैं कि उन्हें खुशी और अमीरी में से किसी एक को चुनना होगा। जब मैं इस सबक पर विचार करता हूँ तो मेरे ख्याल से लोग दरअसल यह कह रहे हैं कि मैं अमीर बनने के बजाय सुरक्षित व आरामदेह महसूस करना चाहूँगा। ऐसा इसलिए क्योंकि असुरक्षित या असहज होने पर वे खुश नहीं होते। जहाँ तक मेरा मामला है, मैं अमीर बनने की खातिर असुरक्षित और असहज महसूस करने के लिए तैयार था। मैं अमीर भी रहा हूँ और गरीब भी। मैं खुश भी रहा हूँ और दुखी भी। लेकिन मैं आपको आश्वस्त करता हूँ कि जब मैं गरीब और दुखी था तो मैं उससे ज़्यादा दुखी था जब मैं अमीर और दुखी था।
मैं इस कथन को भी कभी नहीं समझ पाया। पैसा आपको सुखी नहीं बनाता है। हालाँकि इस बात में थोड़ी सच्चाई है, क्योंकि मैंने हमेशा पाया है कि जब मेरे पास पैसा होता है तो मैं काफ़ी अच्छा अनुभव करता हूँ। अभी कुछ समय पहले मुझे अपने जीन्स की जेब में दस डॉलर का नोट मिला। हालाँकि नोट सिर्फ़ दस डॉलर का था, लेकिन इसका मिलना बड़ा अच्छा लगा। नोट मिलना चुकाने वाले बिल के मिलने से हमेशा बेहतर महसूस होता है। पैसे के मामले में कम से कम मेरा तो यही अनुभव है। जब पैसा मेरे पास होता है तो मुझे खुशी महसूस होती है और जब यह मेरे पास से चला जाता है तो दुख महसूस होता है। उन्नीस सौ तिहत्तर में अपनी प्राथमिकताएँ इस क्रम में जमा ली। पहला अमीर, दूसरा आरामदेह और तीसरा सुरक्षित। जैसा मैंने पहले बताया था, पैसे और निवेश के संबंध में तीनों ही प्राथमिकताएँ महत्वपूर्ण हैं। आप उन्हें किस क्रम में रखें, यह एक बहुत व्यक्तिगत निर्णय है जो निवेश की शुरुआत से पहले ही लिया जाना चाहिए। मेरे अमीर डैडी ने सुरक्षित रहने को पहली प्राथमिकता बनाया था और अमीर डैडी ने अमीर बनने को पहली प्राथमिकता के रूप में चुना था। निवेश की शुरुआत से पहले यह निर्णय लेना महत्वपूर्ण है कि आपकी प्राथमिकताएँ क्या है। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। अमीर, आरामदेह और सुरक्षित व्यक्तिगत बुनियादी मूल्य है। अमीर, आरामदेह और सुरक्षित व्यक्तिगत बुनियादी मूल्य है। इनमें से कोई भी किसी से बेहतर नहीं है। बहरहाल, आपके लिए कौन से बुनियादी मूल्य सबसे महत्वपूर्ण है? यह चुनने से आपके चुने हुए जीवन पर अक्सर महत्वपूर्ण दीर्घकालीन असर होता है। इसलिए यह जानना महत्वपूर्ण है कि कौन से जीवन मूल्य आपके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, खासतौर पर पैसों और वित्तीय नियोजन के संदर्भ में। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न यह है, आपके बुनियादी जीवन मूल्य क्या है? महत्व के क्रम में लिखें कि कौन से बुनियादी जीवन मूल्य आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है। नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन। आप में से कुछ को अपनी सच्ची भावनाओं तक पहुँचने के लिए मेहनत करनी पड़ सकती है। आपके जीवन साथी या मार्गदर्शक से गंभीरता से बातचीत करें, लाभ और हानि की सूचियाँ बनाएँ। आपके निजी प्राथमिकताएँ क्या है, यह जानने के बाद आप आगे चलकर कई दुखद निर्णयों और बेचैन रातों से भी बच जाएँगे। पैसे का नब्बे बाई दस का नियम कारगर होता है। इसका एक कारण शायद यह भी है कि नब्बे प्रतिशत लोग अमीर बनने से ज़्यादा आरामदेह होने और सुरक्षित रहने का विकल्प चुनते हैं। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय चार की तरफ़, जो है, आप किस प्रकार का संसार देखते हैं। आपका दिन शुभ हो।
Rich dad's guide to investing, Robert T Kiyosaki, अध्याय चार। आप किस प्रकार का संसार देखते हैं? अमीर डैडी और गरीब डैडी में कई अंतर थे, लेकिन सबसे आश्चर्यजनक अंतर संसार को देखने के उनके दृष्टिकोण में था। मेरे गरीब डैडी हमेशा आर्थिक अभाव वाला संसार देखते थे। उनका यह दृष्टिकोण तब नज़र आता था जब वे कहते थे, क्या तुम सोचते हो कि हमारे यहाँ पैसे का पेड़ लगा है? या तुम्हें क्या लगता है, मैं पैसों का बना हुआ हूँ? या मैं इतना खर्च नहीं उठा सकता? अपने अमीर डैडी के साथ रहते समय मुझे एहसास हुआ था कि उन्हें एक बिल्कुल ही अलग संसार दिखता था। वे बहुत ज़्यादा पैसे वाले संसार को देखते थे। उनका यह दृष्टिकोण तब नज़र आता था जब वे कहते थे, पैसों की चिंता मत करो, अगर हम सही काम करते हैं तो हमारे पास बहुत सारा पैसा होगा। तुम जिस भी चीज़ को चाहते हो, उसे पाने के लिए कभी भी पैसे की कमी का बहाना मत बनाओ। उन्नीस में अमीर डैडी ने एक सबक के दौरान कहा था, पैसों की सिर्फ़ दो तरह की समस्याएँ होती है। यह समस्या है ज़रूरत से कम पैसे होना, दूसरी समस्या है बहुत ज़्यादा पैसे होना। तुम इनमें से किस तरह की समस्या चाहते हो? निवेश की कक्षाओं में मैं इस विषय पर बहुत समय देता हूँ। अधिकतर लोग ऐसे परिवारों से आते हैं जहाँ ज़रूरत से कम पैसों की समस्या रहती थी। चूँकि धन सिर्फ़ एक विचार है, इसलिए अगर आपका विचार यह है कि संसार में पर्याप्त पैसा नहीं है तो यही आपकी हकीकत बन जाएगा। मेरे वो डैडी, मेरे दो डैडी होने का एक लाभ यह था कि मैं दोनों तरह से, कि मैं दोनों तरह की समस्याओं को देख सकता था और मेरा विश्वास करें, दोनों ही अपने आप में समस्याएँ हैं। मेरे अमीर डैडी के पास हमेशा ज़रूरत से कम पैसे होने की, मेरे गरीब डैडी के पास हमेशा ज़रूरत से कम पैसे होने की समस्याएँ रहती थी, जबकि अमीर डैडी के पास बहुत ज़्यादा पैसा होने की समस्याएँ रहती थी। इस अजीब स्थिति पर अमीर डैडी ने एक टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा था, जो लोग अचानक अमीर बन जाते हैं, जैसे विरासत से, लास वेगास में जुए से बड़े जैकपॉट लग जाने पर या लॉटरी जीतने पर, वे जल्द ही दोबारा गरीब बन जाते हैं, क्योंकि मनोवैज्ञानिक रूप से वे बस उसी संसार को जानते हैं जिसमें पर्याप्त पैसा नहीं है। इसलिए वे अचानक मिली सारी दौलत गंवा देते हैं और लौटकर पैसों के उस इकलौते संसार में चले जाते हैं जिसे वे जानते हैं।
ज़रूरत से कम पैसे होने का संसार। मुझे खुद इस विचार को झटका देने के लिए काफ़ी संघर्ष करना पड़ा कि यह संसार एक ऐसा संसार है जिसमें पर्याप्त पैसे नहीं है। उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद अमीर डैडी ने मुझे पैसे, काम करने और अमीर बनने संबंधी अपने विचारों के बारे में बहुत जागरूक बनाया। अमीर डैडी सचमुच मानते थे कि गरीब लोग सिर्फ़ इसलिए गरीब रहते हैं क्योंकि यही वह इकलौता संसार है जिसे वे जानते हैं। अमीर डैडी कहते हैं, धन के बारे में आपके भीतर जो भी सच्चाई होगी, वही बाहरी जीवन में भी धन की सच्चाई होगी। आप बाहर की सच्चाई को तब तक नहीं बदल सकते जब तक कि आप पहले धन संबंधी अपनी अंदरूनी सच्चाई को न बदल लें। अमीर डैडी ने अभाव के कुछ कारण लिए और उन्हें लोगों के नज़रियों पर पड़ने वाले असर से जोड़ दिया। पहला, आपको जितनी अधिक सुरक्षा की ज़रूरत होती है, आपके जीवन में उतना ही ज़्यादा अभाव होता है। दूसरा, आप जितने अधिक प्रतिस्पर्धी होते हैं, आपके जीवन में उतना ही अधिक अभाव होता है। इसलिए लोग ऑफ़िस में नौकरियों व पदोन्नतियों के लिए प्रतिस्पर्धा करते हैं और स्कूल में ग्रेड के लिए प्रतिस्पर्धा करते हैं। तीसरा, जो लोग सृजनात्मक सहयोगी होते हैं और जिनके पास अच्छी वित्तीय तथा व्यावसायिक योग्यताएँ होती हैं, अक्सर उनके जीवन में वित्तीय समृद्धि बढ़ती जाती है। मैं अपने दोनों डैडी के नज़रियों के फ़र्क को देख सकता था। मेरे असल डैडी ने मुझे हमेशा सुरक्षित तरीके से खेलने और सुरक्षा चाहने के लिए प्रोत्साहित किया था। मेरे अमीर डैडी ने मुझे हमेशा योग्यताएँ विकसित करने और सृजनात्मक बनने के लिए प्रोत्साहित किया था। इस पुस्तक का दूसरा हिस्सा इस बारे में है कि आप अपने सृजनात्मक विचारों को कैसे लें और उन और उनसे अभाव के बजाय समृद्धि का संसार बनाएँ। अभाव के बारे में हमारी चर्चा के दौरान अमीर डैडी अपनी जेब से एक सिक्का निकालते थे और कहते थे, जब कोई व्यक्ति कहता है, मैं इसका खर्च नहीं उठा सकता तो वह सिक्के का सिर्फ़ एक ही पहलू देखता है। जिस पल आप पूछते हैं, मैं इसका खर्च कैसे उठा सकता हूँ, उस पल आप दूसरे पहलू को देखना शुरू करते हैं। समस्या यह है कि अगर लोग दूसरे पहलू को देख भी लेते हैं, तब भी वे इसे सिर्फ़ अपनी आँखों से ही देखते हैं। इसलिए गरीब लोग अमीरों के बाहरी या ऊपरी काम को देख लेते हैं, लेकिन यह नहीं देख पाते कि अमीर लोग अपने दिमाग के भीतर क्या कर रहे हैं। अगर आप सिक्के के दूसरे पहलू को देखना चाहते हैं तो उसके लिए यह देखना ज़रूरी है कि किसी बहुत अमीर आदमी के दिमाग के भीतर क्या चल रहा है। इस पुस्तक का बाद वाला हिस्सा इस बारे में है कि किसी अमीर आदमी के दिमाग के भीतर क्या चलता है। मैंने अमीर डैडी से पूछा कि लॉटरी जीतने वाले आमतौर पर दोबारा सड़क पर क्यों आ जाते हैं? उनका जवाब था, देखो, अचानक बहुत सारा पैसा मिलने के बाद भी अगर कोई दोबारा कड़का हो जाता है तो उसका कारण यह है कि वह सिक्के का केवल एक ही पहलू देखता है। दूसरे शब्दों में, वह पैसे को उसी तरह संभालता है जिस तरह हमेशा से संभालता था और जिस वजह से वह शुरुआत में गरीब रहा था या संघर्ष कर रहा था। उसे सिर्फ़ वही संसार दिखता है जिसमें पर्याप्त पैसा नहीं है। ऐसा व्यक्ति जो सबसे सुरक्षित काम कर सकता है, वह यह है कि अपने पैसे को बैंक में रख दे और उसके ब्याज पर ज़िंदा रहे। जो लोग सिक्के के दूसरे पहलू देख सकते हैं, वे उस पैसे को तीव्र व सुरक्षित तरीके से कई गुना कर लेंगे। वे ऐसा इसलिए कर सकते हैं क्योंकि उन्हें सिक्के का दूसरा पहलू भी दिखता है, जहाँ बहुत ज़्यादा पैसे का संसार है। वे ज़्यादा तेज गति से दूसरी तरफ़ पहुँचने के लिए अपने पैसे का इस्तेमाल करते हैं, जबकि बाकी हर कोई ज़्यादा तेज़ी से ज़्यादा गरीब बनने के लिए पैसे का इस्तेमाल करता है। 1980 के दशक के अंत में जब अमीर डैडी पूरी तरह रिटायर हो गए और उन्होंने अपना साम्राज्य माइक को सौंप दिया तो उन्होंने मुझे एक संक्षिप्त मुलाकात के लिए बुलाया। मुलाकात से पहले उन्होंने मुझे उनतालीस मिलियन डॉलर नकदी वाला एक बैंक स्टेटमेंट दिखाया और कहा, और यह सिर्फ़ एक बैंक में है। अब मैं रिटायर हो चुका हूँ, क्योंकि इस नकदी को बैंकों से बाहर निकालना और अधिक उत्पादक निवेशों में लगाना पूर्णकालिक काम है। मैं दोबारा चाहूँगा, यह एक पूर्णकालिक काम है, क्योंकि हर साल यह अधिक चुनौतीपूर्ण होता जाता है। मुलाकात के अंत में अमीर डैडी ने कहा, मैंने इतने वर्षों तक माइक को यह इंजन बनाने का प्रशिक्षण दिया है, जो इतना पैसा उत्पन्न करे। अब जब मैं रिटायर हो गया हूँ तो वह मेरे बनाए इंजन को चला रहा है। मैं पूरे विश्वास से रिटायर हो सकता हूँ। इसका कारण यह है कि माइक न सिर्फ़ यह जानता है कि इंजन को कैसे चलाना है, बल्कि यह भी जानता है कि अगर यह खराब हो जाए तो इसे कैसे ठीक करना है। अधिकतर अमीर बच्चे अपने माता पिता का पैसा गंवा देते हैं, क्योंकि हालाँकि वे भारी दौलत में पले बड़े हैं, लेकिन वे कभी सचमुच नहीं सीख पाते हैं कि इंजन कैसे बनाना है या उसके खराब होने पर उसे कैसे ठीक करना है। वास्तव में बहुत से अमीर बच्चे तो खुद ही इंजन को खराब कर देते हैं। वे सिक्के के अमीर पहलू में बड़े होते हैं, लेकिन वे कभी नहीं सीख पाते कि उस पहलू तक पहुँचने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है। मेरे मार्गदर्शन से तुम्हारे पास यह रूपांतरण करने और दूसरी तरफ़ पहुँचने का अवसर है। अपना नियंत्रण संभालने का एक बड़ा हिस्सा पैसे के बारे में अपनी आंतरिक सच्चाई का नियंत्रण थामना था। मुझे खुद को लगातार याद दिलाना पड़ा कि बहुत ज़्यादा पैसे का एक संसार है, क्योंकि अपने दिलो दिमाग में मैं अक्सर खुद को गरीब इंसान मानता था।
जब भी मुझे पैसों की कमी के कारण अपने दिल और पेट में दहशत का ज्वर होता तो अमीर डैडी मुझसे एक अभ्यास करने को कहते थे। वे मुझसे बस यह कहलाते थे, पैसों की दो तरह की समस्याएँ होती है। एक समस्या है पर्याप्त पैसा न होना और दूसरी समस्या है बहुत ज़्यादा पैसा होना। मैं कौन सी समस्या चाहता हूँ? हालाँकि मेरा मन वित्तीय दहशत की अवस्था में हिचकोले खा रहा था, लेकिन फिर भी मैं मन ही मन यह सवाल पूछता था। मैं हसरत करने वाले लोगों में से नहीं हूँ, यानी मैं कोरे सकारात्मक कथन की शक्ति में विश्वास नहीं करता। मैंने खुद से यह सवाल इसलिए पूछा ताकि धन संबंधी अपने पुश्तैनी दृष्टिकोण से लड़ सकूँ। दहशत शांत होने के बाद मैं अपने दिमाग से अपनी वित्तीय समस्याओं के समाधान खोजने को कहता था। समाधान किसी भी प्रकार के हो सकते थे। एक जवाब खोजना, एक सलाहकार खोजना या अपनी कमज़ोरी के विषय पर किसी पाठ्यक्रम में शिरकत करना। अपनी बुनियादी दहशत से जूझने का मुख्य उद्देश्य यह था कि मैं इतना शांत हो जाऊँ कि दोबारा आगे बढ़ सकूँ। मैंने गौर किया कि अधिकतर लोग धन संबंधी अपनी दहशत को यह अनुमति दे देते हैं कि वह उन्हें हरा दे और उनके जीवन की शर्तों को तय करे। इसलिए वे जोखिम और पैसे को लेकर दहशत में बने रहते हैं। जैसा मैंने कैश फ्लो क्वाड्रेंट में लिखा था, लोगों की भावनाएँ ही प्राय उनका जीवन चलाती है। डर और शंका जैसी भावनाएँ कम आत्मविश्वास तथा आत्मविश्वास के अभाव की ओर ले जाती है। 1990 के दशक की शुरुआत में डोनाल्ड ट्रंप पर एक अरब डॉलर के करीब व्यक्तिगत कर्ज था और उनकी कंपनी पर 9 अरब डॉलर कर्ज था। एक साक्षात्कार लेने वाले ने उनसे पूछा कि क्या वे चिंतित हैं? उन्होंने जवाब दिया, चिंता करना समय की बर्बादी है। चिंता करने से इन समस्याओं को सुलझाने की दिशा में काम करने की राह में बाधा आती है। मैंने गौर किया है कि लोगों के अमीर न होने का एक प्रमुख कारण यह है कि वे उन चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं जो शायद कभी होगी ही नहीं। अमीर डैडी का निवेशक सबक नंबर दो, मानसिक रूप से दोनों संसारों को देखने का चुनाव करना था। पैसों की कमी वाला संसार और बहुत ज़्यादा पैसों वाला संसार। बाद में अमीर डैडी ने वित्तीय योजना का महत्व बताया। अमीर डैडी का दृढ़ विश्वास था कि अगर आपके पास पर्याप्त पैसा नहीं है, तब भी आपके पास एक वित्तीय योजना होनी चाहिए। आपके पास तब के लिए भी वित्तीय योजना होनी चाहिए जब आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा आ जाए। उन्होंने कहा था, अगर तुम्हारे पास बहुत ज़्यादा पैसे के लिए योजना नहीं है तो तुम अपना सारा पैसा गवा दोगे और उस एकमात्र योजना पर लौट जाओगे जिसे तुम जानते हो, जिसे नब्बे प्रतिशत जनसंख्या जानती है, पैसों की कमी का संसार।
सुरक्षा और अभाव। अमीर डैडी ने कहा था, कोई व्यक्ति जितनी ज़्यादा सुरक्षा चाहता है, उसे अपने जीवन में उतना ही ज़्यादा अभाव मिलेगा। सुरक्षा और अभाव साथ साथ चलते हैं, इसलिए जो लोग नौकरी की सुरक्षा या गारंटी चाहते हैं, वे अक्सर ऐसे लोग होते हैं जिनके जीवन में समृद्धि कम ही होती है। नब्बे बाई दस का नियम सही साबित होता है। इसका एक कारण यह है कि अधिकतर लोग अपना जीवन वित्तीय योग्यताओं को बढ़ाने के बजाय अधिक सुरक्षा की खोज में बिता देते हैं। आपकी वित्तीय योजनाएँ जितनी ज़्यादा होती हैं, आपको जीवन में उतनी ही ज़्यादा समृद्धि मिलती है। वित्तीय योजनाओं ने ही अमीर डैडी को यह शक्ति दी थी कि वे हवाई में सबसे मूल्यवान जायदाद खरीदना शुरू करें। हालाँकि उनके पास बहुत कम पैसे थे, यही वित्तीय योग्यताएँ लोगों को किसी अवसर का लाभ उठाकर उससे लाखों करोड़ों डॉलर कमाने की शक्ति प्रदान करते हैं। अवसर अधिकतर लोगों को दिखाई देते हैं। वे तो बस उन्हें पैसों में नहीं बदल पाते, इसलिए वे अक्सर और अधिक सुरक्षा चाहते हैं। अमीर डैडी ने यह भी कहा था, कोई इंसान जितनी ज़्यादा सुरक्षा खोजता है, उतना ही कम वह उन अवसरों को देख पाता है जो भरे पड़े हैं। वह सिर्फ़ सिक्के का एक ही पहलू देखता है और कभी भी दूसरे पहलू को नहीं देखता है। इसलिए लोग सुरक्षा को जितना अधिक खोजते हैं, वे सिक्के के दूसरे पहलू पर उतने ही कम अवसर देख पाते हैं। जैसा महान बेसबॉल खिलाड़ी योगी बेरा ने एक बार कहा था, दस में से सात बार प्रहार कर दो तो आप हॉल ऑफ़ फेम में पहुँच जाते हैं। दूसरे शब्दों में, अगर वे अपने बेसबॉल करियर में एक हज़ार बार बल्लेबाजी करके आएँ और सिर्फ़ सात सौ बार प्रहार कर दें तो वे हॉल ऑफ़ फेम में पहुँच जाएँगे। योगी बेरा का कथन पढ़ने के बाद अमीर डैडी ने कहा था, अधिकतर लोग सुरक्षा को लेकर इतने चिंतित रहते हैं कि वे जीवन में एक बार भी प्रहार करने से कतराते हैं। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। मैं एक ऐसे परिवार से आया था जो संसार को कम पैसों वाले संसार के रूप में देखता था। मेरी व्यक्तिगत चुनौती खुद को बार बार यह याद दिलाना था कि दूसरी तरह का संसार भी मौजूद था, बहुत ज़्यादा पैसे वालों का संसार। और मुझे अपने लिए दोनों संभावनाओं के संसार को देखने के लिए दिमाग खुला रखने की ज़रूरत थी। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न ये है। पहला, क्या आप देख सकते हैं कि धन के दो अलग अलग संसारों का अस्तित्व हो सकता है? एक संसार जिसमें कम पैसा हो और दूसरा संसार जिसमें बहुत ज़्यादा पैसा हो। हाँ या ना?
दूसरा, अगर आप इस वक्त कम पैसों वाले संसार में जी रहे हैं तो क्या आप बहुत ज़्यादा पैसों वाले संसार में अपने जीने की संभावना देखना चाहते हैं? हाँ या ना में उत्तर दीजिए। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय पाँच की तरफ़, जो है निवेश पेचीदा क्यों है? आपका दिन शुभ हो। Rich dad's guide to investing, Robert T Kiyosaki. अध्याय पाँच, निवेश पेचीदा क्यों है? एक दिन मैं अमीर डैडी के ऑफ़िस में इंतज़ार कर रहा था और वे फ़ोन पर बात कर रहे थे। वे इस तरह की बातें कह रहे थे। तो आज आप लॉग हैं? अगर प्राइम गिर जाता है तो इससे स्प्रेड में क्या होगा? ठीक है ठीक है, अब मैं समझ गया कि आप उस निवेश को सुरक्षित रखने के लिए ऑप्शन स्टैंडल क्यों खरीद रहे हैं। आप उस शेयर को स्टार्ट करने वाले हैं, शॉर्ट करने के बजाय आप पुल ऑप्शन का इस्तेमाल क्यों नहीं करते? जब अमीर डैडी ने अपना फ़ोन नीचे रखा तो मैंने कहा, मुझे कुछ भी समझ नहीं आया कि आप किस बारे में बात कर रहे थे। निवेश बहुत पेचीदा नज़र आता है। अमीर डैडी मुस्कुराए और बोले, मैं जिस बारे में बात कर रहा था, वह दरअसल निवेश नहीं था। यह निवेश नहीं है तो फिर निवेश क्या है? आपकी बातें तो वैसी ही लग रही थी, जैसे कि टीवी और फ़िल्मों में निवेशक करते हैं। अमीर डैडी मुस्कुराकर बोले, सबसे पहले तो यह जान लो कि निवेश का अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग मतलब होता है, इसलिए यह इतना पेचीदा नज़र आता है। अधिकतर लोग जिसे निवेश कहते हैं, वह दरअसल निवेश नहीं होता। लोग अलग अलग चीज़ों के बारे में बात करते हैं, लेकिन अक्सर वे सोचते हैं कि वे एक ही चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। क्या मेरा चेहरा सिकुड़ गया? लोग अलग अलग चीज़ों के बारे में बात करते हैं, लेकिन सोचते हैं कि वे एक ही चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। एक बार फिर अमीर डैडी हंस दिए। सबक शुरू हो गया था। निवेश का अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग मतलब होना। उस दिन जब अमीर डैडी ने सबक शुरू किया तो उन्होंने इस मुख्य बिंदु पर बार बार ज़ोर दिया। निवेश का मतलब अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग होता है। आगे इस महत्वपूर्ण सबक के कुछ उदाहरण दिए हैं। अलग अलग लोग अलग अलग चीज़ों में निवेश करते हैं। अमीर डैडी ने मूल्यों के अंतर को स्पष्ट किया। पहला, कुछ लोग बड़े परिवारों में निवेश करते हैं। बड़ा विस्तृत परिवार बुढ़ापे में माता पिता की देखभाल सुनिश्चित करने का तरीका है।
दूसरा, लोग अच्छी शिक्षा, नौकरी की सुरक्षा और लाभों में निवेश करते हैं। व्यक्ति और उसकी बाज़ार में बिक सकने वाली योग्यताएँ संपत्ति बन जाती है। तीसरा, कुछ लोग बाहरी संपत्तियों में निवेश करते हैं। अमेरिका के लगभग 45 प्रतिशत लोग कंपनियों के शेयर खरीदते हैं। यह संख्या बढ़ती जा रही है क्योंकि लोग समझने लगे हैं कि नौकरी की सुरक्षा और आजीवन रोज़गार की अब कोई गारंटी नहीं रह गई है। कई अलग अलग निवेश उत्पाद हैं। यहाँ पर निवेशों के अलग अलग प्रकारों का नमूना पेश किया जा रहा है। स्टॉक, बॉन्ड, म्यूचुअल फंड, अचल संपत्ति, बीमा, कमोडिटी, बचत, संग्रहणीय वस्तुएँ, कीमती धातुएँ, हेज फंड आदि। इन समूहों में से प्रत्येक को कई उपसमूहों में बांटा जा सकता है। मिसाल के तौर पर शेयर को देखें। शेयरों को निम्न में उपविभाजित किया जा सकता है। पहला, कॉमन स्टॉक। दूसरा, प्रीफर्ड स्टॉक। तीसरा, वारंट वाले स्टॉक। चौथा, स्मॉल कैप स्टॉक। पांचवा, ब्लू चिप स्टॉक। छठा, कन्वर्टिबल स्टॉक। सातवां, तकनीकी स्टॉक। आठवां, औद्योगिक स्टॉक आदि इत्यादि। अचल संपत्ति को निम्न में उपविभाजित किया जा सकता है। पहला, एकल परिवार। दूसरा, व्यावसायिक कार्यालयीन। तीसरा, व्यावसायिक रिटेल। चौथा, बहुपरिवार। पांचवा, वेयर हाउस। छठा, औद्योगिक। सातवां, अविकसित ज़मीन। आठवां, विकसित ज़मीन। बीमे को निम्न में उपविभाजित किया जा सकता है। पहला, संपूर्ण मियादी परिवर्तनशील जीवन बीमा। दूसरा, सकल परिवर्तनशील सकल। तीसरा, मिश्रित। चौथा, प्रथम, द्वितीय या अंतिम मृतक। पांचवा, खरीदी बिक्री अनुबंध की धनपूर्ति के लिए। छठा, एग्जीक्यूटिव बोनस और स्थगित मुआवजे के लिए। सातवां, संपदा कर की धनपूर्ति के लिए। आठवां, योग्यता रहित सेवानिवृत्ति लाभों के लिए। बहुत सारे अलग अलग निवेश उत्पाद हैं, जिनमें से प्रत्येक का उद्देश्य भिन्न होता है। यह भी एक कारण है कि निवेश इतना पेचीदा विषय है। निवेश की अलग अलग पद्धतियाँ हैं। इन निवेश उत्पादों को खरीदने, बेचने, इनका व्यापार करने और इनके अधिग्रहण की तकनीक, विधि या फार्मूला को समझाने के लिए रिच डैड ने प्रक्रिया शब्द का प्रयोग किया। विभिन्न प्रकार के कुछ निवेश उत्पाद निम्न है। पहला, खरीदो, रखो और प्रार्थना करो, लॉन्ग। दूसरा, खरीदो और बेचो, ट्रेड।
तीसरा, बेचो फिर खरीदो, शॉर्ट। चौथा, ऑप्शन खरीदना और बेचना, ट्रेड। पांचवा, डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग, लॉन्ग। छठा, ब्रोकरिंग, कोई पोजीशन ट्रेड न करना। सातवां, बचत, इकट्ठा करना। कई निवेशकों को उनकी निवेश पद्धतियों और उत्पादों के आधार पर श्रेणीबद्ध किया जाता है। मिसाल के तौर पर, पहला, मैं शेयर खरीदता, बेचता हूँ। दूसरा, मैं अचल संपत्ति में दांव लगाता हूँ। तीसरा, मैं दुर्लभ सिक्के इकट्ठे करता हूँ। चौथा, मैं कमोडिटी फ्यूचर ऑप्शंस में कारोबार करता हूँ। पांचवा, मैं डे ट्रेडर हूँ। छठा, मैं बैंक में पैसे रखने में यकीन करता हूँ। इस सबसे निवेश का विषय और अधिक पेचीदा बन जाता है, क्योंकि निवेश के झंडे तले ऐसे लोग हैं जो दरअसल हैं, पहला जुआरी, दूसरा दांव लगाने वाले, तीसरा व्यापारी, चौथा बचत करने वाले, पांचवा स्वपनदर्शी और छठा पराजित। इनमें से कई लोग खुद को निवेशक कहते हैं और तकनीकी दृष्टि से वे हैं भी, इसलिए निवेश का विषय और अधिक पेचीदा हो जाता है। कोई भी हर चीज़ का विशेषज्ञ नहीं होता। अमीर डैडी ने कहा था, निवेश का अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग मतलब होता है। अमीर डैडी ने यह भी कहा था, कोई भी ऐसा अकेला इंसान नहीं है जो संभवतः पूरे विषय का विशेषज्ञ बन सकता हो। हर एक का खास रुझान होता है। जो व्यक्ति शेयरों की खरीद फरोख्त में अच्छा है, वह कहेगा, शेयर आपके सर्वश्रेष्ठ निवेश हैं। जो अचल संपत्ति से प्रेम करता है, वह कहेगा, अचल संपत्ति समूची दौलत का आधार है। जो व्यक्ति सोने से नफरत करता है, वह कहेगा, सोना एक दकियानुसी कमोडिटी है। पद्धति के रुझान को जोड़ लें तो आप सचमुच दुविधा में पड़ जाएँगे। कुछ लोग कहते हैं, विकेंद्रीकरण करो, अपने सारे अंडे एक ही डलिया में मत रखो। दूसरी ओर, अमेरिका के सबसे महान निवेशक वारेन बफेट जैसे लोग हैं, जिन्होंने कहा है, विकेंद्रीकरण मत करो, अपने सारे अंडे एक ही डलिया में रखो और फिर उस डलिया को गौर से देखते रहो। तथाकथित विशेषज्ञों का व्यक्तिगत पूर्वाग्रह निवेश के विषय पर छाई दुविधा को बढ़ा देता है। बाज़ार वही, दिशाएँ अलग। दुविधा बढ़ाने वाली बात यह भी है कि बाज़ार की दिशा और संसार के भविष्य के बारे में हर व्यक्ति की राय भिन्न होती है। अगर आप वित्तीय समाचार सुने तो एक तथाकथित विशेषज्ञ आकर कहेगा, बाज़ार बहुत चढ़ चुका है, यह अगले छह सप्ताह में लुढ़क जाएगा। दस मिनट बाद एक और विशेषज्ञ आकर कहेगा, बाज़ार और ऊपर चढ़ने वाला है, लुढ़कने का कोई सवाल ही नहीं है।
पार्टी में देर से आना। मेरे एक मित्र ने हाल ही में कहा था, जब मैं जोरदार स्टॉक के बारे में सुनता हूँ और उसे खरीदता हूँ तो उसके बाद वह हमेशा गिरने लगता है। मैं शिखर पर खरीदता हूँ क्योंकि यह बहुत जोरदार, लोकप्रिय शेयर है, लेकिन एक दिन बाद ही यह नीचे की ओर आने लगता है। मैं हमेशा पार्टी में देरी से क्यों पहुँचता हूँ? एक और शिकायत मैं अक्सर सुनता रहता हूँ, शेयर का भाव गिर जाता है, इसलिए मैं उसे बेच देता हूँ, लेकिन अगले दिन यह दोबारा चढ़ जाता है। ऐसा क्यों होता है? मैं इसे पार्टी में देर से आने या आपने इसे बहुत जल्दी बेच दिया की घटना कहता हूँ। कोई चीज़ लोकप्रिय है या पिछले दो सालों से नंबर वन फंड के रूप में मान्य है, उसमें समस्या यह है कि असल निवेशक पहले ही उस निवेश में अपने पैसे बना चुके हैं। उन्होंने इसमें जल्दी प्रवेश किया था और शिखर पर बाहर निकल गए। मेरे लिए इस तरह की बात सुनने से अधिक कुंठाजनक कुछ नहीं है। मैंने यह शेयर दो डॉलर के भाव पर खरीदा था और अब इसका भाव पैंतीस डॉलर हो चुका है। ऐसी कहानियाँ या जोरदार टिप से मेरा कोई भला नहीं होता, सिर्फ़ कुंठा ही होती है। इसलिए आज जब मैं बाज़ार में तुरंत दौलत और तेज पैसे की ऐसी कहानियाँ सुनता हूँ तो मैं बस वहाँ से दूर चल देता हूँ और न सुनने का विकल्प चुनता हूँ, क्योंकि ऐसी कहानियाँ दरअसल निवेश के बारे में नहीं है। निवेश पेचीदा इसलिए है। अमीर डैडी अक्सर कहते थे, निवेश पेचीदा है, क्योंकि यह बहुत बड़ा विषय है। आसपास देखने पर तुम्हें दिख जाएगा कि लोगों ने कई अलग अलग चीज़ों में निवेश किया है। अपने उपकरणों को देखो, वे सभी उन कंपनियों के उत्पाद हैं जिनमें लोगों ने निवेश किया था। तुम्हें बिजली एक यूटिलिटी कंपनी से मिलती है, जिसमें लोग निवेश करते हैं। एक बार जब तुम यह समझ लेते हो तो अपनी car, gas, tyre, seat belt, windshield wiper, spark plug, सड़क सड़क की धारियों, अपने सॉफ्ट ड्रिंक, अपने मकान के फर्नीचर, अपने प्रिय स्टोर वाले शॉपिंग सेंटर, ऑफ़िस की इमारतों, बैंक, होटल, हवाई जहाज़, हवाई अड्डे के गलीचे आदि को देखो। ये सारी चीज़ें वहाँ इसलिए हैं क्योंकि किसी ने उस व्यवसाय में निवेश किया था जो तुम्हें जीवन को आधुनिक व सभ्य बनाने वाली चीज़ें प्रदान करता है। निवेश दरअसल इसी का नाम है। अमीर डैडी अक्सर निवेश के सबक का अंत इस कथन से करते थे। निवेश अधिकतर लोगों के लिए इतना पेचीदा विषय है क्योंकि अधिकतर लोग जिसे निवेश कहते हैं, वह दरअसल निवेश नहीं होता।
अगले अध्याय में अमीर डैडी मेरा मार्गदर्शन करके दुविधा को कम करते हैं और इस समझ की ओर ले जाते हैं कि निवेश सचमुच क्या है। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। निवेश एक वृहद विषय है जिसके बारे में अलग अलग लोगों की अलग अलग राय होती है। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न है, पहला, क्या आपको एहसास है कि निवेश का मतलब अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग होता है? हाँ या ना? दूसरा, क्या आपको एहसास है कि निवेश के विषय पर जितना ज्ञान उपलब्ध है, उसे कोई भी एक अकेला इंसान नहीं जान सकता? हाँ या नहीं? तीसरा, क्या आपको एहसास है कि एक व्यक्ति कह सकता है कि कोई निवेश अच्छा है और दूसरा व्यक्ति कह सकता है कि वही निवेश बुरा है और दोनों के ही तर्क सही हो सकते हैं? हाँ या नहीं? चौथा, क्या आप निवेश के विषय पर दिमाग को खुला रखने के इच्छुक हैं? क्या आप इस विषय पर भिन्न दृष्टिकोणों को सुनने के इच्छुक हैं? हाँ या ना? पांचवा, क्या अब आप जागरूक हैं कि विशिष्ट उत्पादों और पद्धतियों पर केंद्रित होने का हमेशा यह मतलब नहीं होता कि वे निवेश हैं? हाँ या नहीं? छठा, क्या आपको एहसास है कि किसी दूसरे व्यक्ति के लिए जो निवेश अच्छा है, हो सकता है कि वह आपके लिए अच्छा न हो? हाँ या नहीं? धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय छह की तरफ़, जो है निवेश कोई उत्पाद या पद्धति नहीं, बल्कि योजना है। दोस्तों, उम्मीद है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन बटन को ज़रूर दबाएँ, ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड हो वो आपको तुरंत मिल जाए। इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। आपका दिन शुभ हो। Rich dad's guide to investing, Robert T Kiyosaki, अध्याय छह। निवेश कोई उत्पाद या पद्धति नहीं, बल्कि योजना है। मुझसे अक्सर इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। मेरे पास निवेश करने के लिए दस हज़ार डॉलर हैं, आपके हिसाब से मुझे कहाँ निवेश करना चाहिए? इस पर मेरा सामान्य जवाब होता है, क्या आपके पास कोई योजना है? कुछ महीनों पहले मैं सैन फ्रांसिस्को के एक रेडियो स्टेशन पर कार्यक्रम दे रहा था। कार्यक्रम निवेश पर था और एक बहुत लोकप्रिय स्थानीय शेयर दलाल इसकी मेजबानी कर रहा था। एक श्रोता का फोन आया जो निवेश संबंधी सलाह चाहता था। मेरी उम्र बयालीस साल है, मेरे पास अच्छी नौकरी है, लेकिन पैसा नहीं है। मेरी माँ का एक मकान है और उस पर सिर्फ़ एक लाख डॉलर का कर्ज बचा है। उनका कहना है कि मेरे निवेश की खातिर वे मकान पर कुछ और कर्ज ले लेंगी। आपके हिसाब से मुझे किसमें निवेश करना चाहिए, शेयरों में या ज़मीन जायदाद में? एक बार फिर मेरा जवाब था, क्या आपके पास कोई योजना है?
मुझे योजना की ज़रूरत नहीं है, जवाब आया। मैं तो बस आपसे यह जानना चाहता हूँ कि किसमें निवेश करूँ। मैं जवाब चाहता हूँ कि आपके हिसाब से अचल संपत्ति का बाज़ार बेहतर है या शेयर बाज़ार। मैं जानता हूँ कि आप क्या चाहते हैं, लेकिन क्या आपके पास कोई योजना है? मैंने एक बार फिर पूरी विनम्रता से पूछा। मैंने आपको बताया ना कि मुझे किसी योजना की ज़रूरत नहीं है, फ़ोन करने वाले ने कहा। मैंने बता तो दिया कि पैसे मेरी माँ देगी, इसलिए मेरे पास पैसा है, इसलिए मुझे किसी योजना की ज़रूरत नहीं है। मैं निवेश करने के लिए तैयार हूँ। मैं बस यह जानना चाहता हूँ कि आपके हिसाब से कौन सा बाज़ार बेहतर है, शेयर बाज़ार या अचल संपत्ति बाज़ार। मैं यह भी जानना चाहता हूँ कि मुझे अपनी माँ का कितना पैसा अपने खुद के मकान पर खर्च करना चाहिए। यहाँ बे एरिया में कीमतें इतनी तेज़ी से ऊपर जा रही है कि मैं अब और इंतज़ार नहीं करना चाहता। एक अन्य नीति का उपयोग करने का निर्णय लेते हुए मैंने पूछा, अगर आप बयालीस साल के हैं और आपके पास अच्छी नौकरी है तो फिर ऐसा क्यों है कि आपके पास कोई पैसा नहीं है? अगर आप अपनी माँ के मकान पर कर्ज लेते हैं और आपका निवेश डूब जाता है तो क्या वे अतिरिक्त कर्ज के साथ घर की किस्तें चुका सकती है? और अगर नौकरी छूट जाती है या बाज़ार लुढ़क जाता है तो क्या आप नए मकान का खर्च उठा सकते हैं? अगर आप इसे उतने में नहीं बेच पाएँ जितने में आपने इसे खरीदा था। लगभग चार लाख श्रोताओं ने उसका जवाब सुना। इस सबसे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। मैंने तो सोचा था कि आप एक निवेशक हैं। मुझे निवेश संबंधी सलाह देने के लिए आपको मेरे निजी जीवन की चीर फाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। और मेरी माँ को बीच में न लाएँ। मैं व्यक्तिगत सलाह नहीं चाहता, बस निवेश सलाह चाहता हूँ। निवेश सलाह व्यक्तिगत सलाह है। मैंने अपने अमीर डैडी से जो सबसे महत्वपूर्ण सबक सीखे, उनमें से एक यह था, निवेश कोई उत्पाद या पद्धति नहीं, बल्कि एक योजना है। उन्होंने आगे कहा था, निवेश एक निहायत व्यक्तिगत योजना है। निवेश पर एक सबक के दौरान उन्होंने पूछा था, क्या तुम जानते हो कि इतने अलग अलग किस्म के कार और ट्रक क्यों बनते हैं? मैंने कुछ समय तक इस बारे में सोचा और आखिरकार जवाब दिया, मुझे लगता है कि इतने अलग अलग प्रकार के लोग हैं और लोगों की अलग अलग आवश्यकताएँ हैं। एक अकेले आदमी को नौ यात्रियों वाली स्टेशन वैगन की ज़रूरत शायद न हो, लेकिन पाँच बच्चों वाले परिवार को इसकी ज़रूरत होगी। और कोई किसान दो सीट वाली स्पोर्ट्स कार के बजाय पिकअप ट्रक को ज़्यादा पसंद करेगा। सही कहा, अमीर डैडी ने कहा। इसलिए अक्सर निवेश उत्पादों को निवेश वाहन भी कहा जाता है। उन्हें वाहन कहा जाता है, मैंने दोहराया। निवेश वाहन क्यों?
क्योंकि वे वाहन ही होते हैं, अमीर डैडी बोले, इतने सारे अलग अलग निवेश उत्पाद या वाहन इसलिए हैं क्योंकि लोगों की जरूरतें अलग अलग हैं। जैसे पाँच बच्चों वाले परिवार की आवश्यकताएँ एक अकेले आदमी या किसान की आवश्यकताओं से भिन्न है। लेकिन वाहन शब्द क्यों? मैंने एक बार फिर पूछा। क्योंकि वाहन आपको बिंदु ए से बिंदु ब तक पहुंचाता है, अमीर डैडी ने कहा। आप आर्थिक रूप से जहाँ है, वहाँ से निवेश उत्पाद या वाहन आपको वहाँ तक पहुंचाता है, जहाँ आप आर्थिक दृष्टि से भविष्य में किसी समय पहुँचना चाहते हैं। इसलिए निवेश एक योजना है, मैंने कहा और अपना सिर धीरे धीरे हिलाया। मुझे समझ में आने लगा था। मान लेते हैं कि निवेश हवाई से न्यूयॉर्क तक की यात्रा की योजना बनाने जैसा है। ज़ाहिर है, आप जानते हैं कि यात्रा के पहले चरण में साइकिल या कार से काम नहीं चलेगा। इसका मतलब है कि समुद्र पार करने के लिए आपको किसी नाव, पानी के जहाज़ या हवाई जहाज़ की ज़रूरत होगी। और एक बार जब मैं ज़मीन पर पहुँच जाता हूँ तो न्यूयॉर्क तक पहुँचने के लिए मैं पैदल चल सकता हूँ, साइकिल की सवारी कर सकता हूँ, कार से यात्रा कर सकता हूँ, ट्रेन या बस से जा सकता हूँ, मैंने जोड़ा। ये सभी अलग अलग वाहन हैं। अमीर डैडी ने अपना सिर हिलाया। और यह ज़रूरी नहीं है कि उनमें से कोई भी दूसरे से बेहतर हो। देखो, अगर तुम्हारे पास बहुत सारा समय है और तुम वाकई देहात या जंगल देखना चाहते हो तो पैदल चलना या साइकिल से यात्रा करना सबसे अच्छा रहेगा। सिर्फ़ यही नहीं, यात्रा की समाप्ति पर तुम अधिक स्वस्थ भी हो जाओगे। लेकिन अगर तुम्हें कल ही न्यूयॉर्क पहुँचना है तो स्पष्ट रूप से हवाई से न्यूयॉर्क तक हवाई उड़ान भरना ही सबसे अच्छा और एकमात्र विकल्प होगा, अगर तुम समय पर पहुँचना चाहते हो तो। कई लोग शेयर जैसे उत्पाद और फिर ट्रेडिंग जैसी पद्धति पर ध्यान केंद्रित करते हैं, लेकिन उनके पास दरअसल कोई योजना नहीं होती। क्या आप यही कह रहे हैं? अमीर डैडी ने सिर हिलाया। अधिकतर लोग उस चीज़ से पैसा बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसे वे निवेश मानते हैं, लेकिन ट्रेडिंग या व्यापार निवेश नहीं है। अगर यह निवेश नहीं है तो फिर यह क्या है? मैंने पूछा। यह ट्रेडिंग या व्यापार है, अमीर डैडी ने कहा। और व्यापार एक पद्धति या तकनीक है। शेयरों का व्यापार करने वाला व्यक्ति उस व्यक्ति से ज़्यादा अलग नहीं होता जो किसी मकान को खरीदता है, उसका हुलिया ठीक करता है और ज़्यादा लाभ में उसे बेच देता है। एक शेयरों का व्यापार करता है, दूसरा अचल संपत्ति का व्यापार करता है। वास्तव में ट्रेडिंग या व्यापार सदियों पुरानी तकनीक है। ऊँट शानदार सामान लेकर रेगिस्तान पार करते हैं और उन्हें यूरोप के उपभोक्ताओं तक पहुंचाते थे। तो रिटेलर भी एक मायने में व्यापारी है और व्यापार एक पेशा है, लेकिन यह वह नहीं है जिसे मैं निवेश कहता हूँ।
आपके लिए निवेश एक योजना है, एक ऐसी योजना जो आपको आपकी वर्तमान स्थिति से वहाँ तक पहुंचाती है, जहाँ आप पहुँचना चाहते हैं। मैंने कहा और अमीर डैडी के अंतरों को समझने की पूरी कोशिश की। अमीर डैडी ने सिर हिलाते हुए कहा, मैं जानता हूँ कि यह मीन मेख निकालने वाली बात है और बहुत छोटा विवरण नज़र आता है, लेकिन मैं निवेश के विषय के चारों ओर फैली इस दुविधा को कम करने की कोशिश करना चाहता हूँ। हर दिन मैं ऐसे लोगों से मिलता हूँ जो सोचते हैं कि वे निवेश कर रहे हैं, लेकिन आर्थिक दृष्टि से वे कहीं नहीं जा रहे हैं। उन्हें देखकर तो ऐसा लगता है जैसे वे ठेला गाड़ी को गोल गोल घुमा रहे हों। इसमें एक से अधिक वाहन की ज़रूरत होती है। पिछले अध्याय में मैंने उपलब्ध अलग अलग प्रकार के कुछ निवेश उत्पादों और पद्धतियों की सूची बताई थी। हर दिन नए उत्पाद बन रहे हैं क्योंकि लोगों की आवश्यकताएँ अलग अलग होती है। जब लोग अपनी व्यक्तिगत वित्तीय योजना के बारे में स्पष्ट नहीं होते हैं तो ये सारे अलग अलग उत्पाद और पद्धतियाँ तनावपूर्ण व दुविधापूर्ण बन जाते हैं। अमीर डैडी ने कई निवेशकों का वर्णन करते समय कहा कि वे ठेला गाड़ी को अपना वाहन बनाते हैं। बहुत सारे तथाकथित निवेशक किसी एक निवेश उत्पाद और एक निवेश पद्धति पर आसक्त हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर, कोई सिर्फ़ शेयरों में निवेश करता है या कोई दूसरा सिर्फ़ अचल संपत्ति में ही निवेश करता है। व्यक्ति वाहन के प्रति आसक्त हो जाता है और बाकी सभी निवेश वाहनों तथा उपलब्ध पद्धतियों को देखने में असफल रहता है। वह आदमी उस एक ठेला गाड़ी का विशेषज्ञ बन जाता है और हमेशा उसे एक गोल दायरे में चलाता रहता है। एक दिन जब वे निवेशकों और उनकी ठेला गाड़ियों के बारे में हंस रहे थे तो मुझे अधिक स्पष्ट करने का आग्रह करना पड़ा। उनकी प्रतिक्रिया थी, कुछ लोग एक ही प्रकार के उत्पाद और एक ही पद्धति के विशेषज्ञ बन जाते हैं। ठेला गाड़ी पर आसक्त होने से मेरा यही मतलब है। ठेला गाड़ी काम करती है, यह बहुत सारी नकदी को इधर से उधर पहुंचाती है, लेकिन यह फिर भी ठेला गाड़ी ही रहती है। एक सच्चा निवेशक वाहनों या पद्धतियों के प्रति आसक्त नहीं होता है। सच्चे निवेशक के पास एक योजना होती है। उसके पास अलग अलग वाहनों और पद्धतियों के लिए कई विकल्प होते हैं। सच्चा निवेशक तो बस इतना चाहता है कि वह बिंदु ए से बिंदु बी तक सुरक्षित रूप से और इच्छित समय सीमा में पहुँच जाए। वह व्यक्ति ठेला गाड़ी का मालिक नहीं बनना चाहता या उसे धकाना नहीं चाहता। मेरी दुविधा अब भी दूर नहीं हुई थी, इसलिए मैंने उनसे अधिक स्पष्ट करने को कहा।
देखो, उन्होंने कहा और अब वे थोड़े कुंठित हो रहे थे। अगर मैं हवाई से न्यूयॉर्क जाना चाहता हूँ तो मेरे पास कई वाहनों का विकल्प रहता है। लेकिन मैं उनका मालिक नहीं बनना चाहता, मैं तो बस उनका उपयोग करना चाहता हूँ। जब मैं किसी हवाई जहाज़ में बैठता हूँ तो मैं उसे उड़ाना नहीं चाहता। मैं उसके प्रेम में नहीं पड़ना चाहता। मैं तो बस जहाँ हूँ, वहाँ से उस जगह तक पहुँचना चाहता हूँ, जहाँ मुझे जाना है। जब मैं हवाई अड्डे पर उतरता हूँ तो मैं हवाई अड्डे से होटल तक पहुँचने के लिए टैक्सी का इस्तेमाल करता हूँ। होटल पहुँचने पर दरबान मेरे सामान को कमरे तक पहुँचाने के लिए हाथ गाड़ी का इस्तेमाल करता है। मैं उस हाथ गाड़ी का मालिक नहीं बनना चाहता या उसे धकाना नहीं चाहता। तो फ़र्क क्या है? मैंने पूछा। जो लोग खुद को निवेशक मानते हैं, उनमें से कई तो निवेश वाहन पर आसक्त हो जाते हैं। वे सोचते हैं कि उन्हें शेयरों या अचल संपत्ति को पसंद करना होगा, ताकि वे उनका इस्तेमाल वाहन के रूप में कर सकें। इसलिए वे अपनी पसंद के निवेशों की तलाश करते हैं, लेकिन योजना नहीं बनाते। ऐसे निवेशक दायरों में यात्रा करते रहते हैं और आर्थिक बिंदु ए से आर्थिक बिंदु ब तक कभी नहीं पहुँच पाते। तो यह ज़रूरी नहीं है कि आप जिस वाहन से यात्रा करते हैं, उसके प्रेम में पड़ें। इसी तरह आपको अपने शेयरों, बॉन्ड या ऑफ़िस की इमारतों से प्रेम में पड़ने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। वे तो बस वाहन है। मैंने कहा, वाहन जो आपको वहाँ पहुंचाते हैं जहाँ आप पहुँचना चाहते हैं। अमीर डैडी ने सिर हिलाया। मैं इन वाहनों की कदर करता हूँ। मेरा विश्वास है कि लोग इन वाहनों की परवाह करें। मैं तो बस इन वाहनों के प्रति आसक्त नहीं होता, न ही मैं आवश्यक रूप से इनका मालिक बनना चाहता हूँ या उन्हें चलाने में समय लगाना चाहता हूँ। मैंने पूछा, जब लोग अपने निवेश वाहनों के प्रति आसक्त हो जाते हैं तो क्या होता है? वे सोचने लगते हैं कि उनका निवेश वाहन ही एकमात्र वाहन है या सिर्फ़ वही सर्वश्रेष्ठ वाहन है। मैं उन लोगों को जानता हूँ जो सिर्फ़ शेयर में निवेश करते हैं और उन लोगों को भी जो सिर्फ़ अचल संपत्ति में निवेश करते हैं। ठेला गाड़ी पर आसक्त होने से मेरा यही मतलब है। ज़रूरी नहीं है कि सोच गलत हो, बात बस यह है कि वे अक्सर अपनी योजना की बजाय अपने वाहन पर ध्यान केंद्रित कर बैठते हैं। हालाँकि वे निवेश उत्पादों को खरीदकर, रोककर और बेचकर बहुत सा पैसा तो बना सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि पैसा उन्हें वहाँ तक न ले जा पाए जहाँ वे पहुँचना चाहते हैं। तो आपको एक योजना की ज़रूरत है, मैंने कहा, और मेरी योजना ही यह तय करेगी कि मुझे किन अलग अलग प्रकार के निवेश वाहनों की आवश्यकता होगी। अमीर डैडी ने सिर हिलाते हुए कहा, दरअसल तब तक निवेश मत करो जब तक कि तुम्हारे पास कोई योजना न हो। हमेशा याद रखो कि निवेश कोई उत्पाद या पद्धति नहीं, बल्कि एक योजना है। यह एक महत्वपूर्ण सबक है।
मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। जब कोई व्यक्ति मकान बनाता है तो वह आमतौर पर योजना या नक्शे बनाने के लिए एक आर्किटेक्ट को बुलाता है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर कोई बस कुछ लोगों को बुलाए और बिना किसी योजना के मकान बनाना शुरू कर दे तो क्या होगा? कई लोग अपने वित्तीय मकान इसी तरह बनाते हैं। अमीर डैडी ने मुझे वित्तीय योजनाएँ लिखने का मार्गदर्शन दिया। यह आसान प्रक्रिया नहीं थी, न ही इसमें पहले पहल समझदारी नज़र आई। लेकिन कुछ समय बाद यह मेरे सामने बहुत स्पष्ट हो गया कि मैं आर्थिक दृष्टि से कहाँ पर था और कहाँ पहुँचना चाहता था। एक बार जब मुझे यह पता चल गया तो नियोजन की प्रक्रिया आसान हो गई। दूसरे शब्दों में, मेरे लिए सबसे मुश्किल हिस्सा यह पता लगाना था कि मैं क्या चाहता था। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न ये है। पहला, क्या आप यह पता लगाने में समय निवेश करना चाहते हैं कि आप आज आर्थिक दृष्टि से कहाँ पर हैं और आप आर्थिक दृष्टि से कहाँ तक पहुँचना चाहते हैं? इसके बाद क्या आप यह लिखने के इच्छुक हैं कि आप वहाँ तक पहुँचने की योजना कैसे बनाएँ? इसके अलावा हमेशा याद रखें कि किसी भी योजना को दरअसल तब तक योजना नहीं कहा जा सकता जब तक कि आप इसे लिख न लें और किसी दूसरे को दिखा न लें। हाँ या नहीं? दूसरा, क्या आप कम से कम एक वित्तीय पेशेवर से मिलने और यह पता लगाने के इच्छुक हैं कि उसकी योजनाएँ आपकी दीर्घकालीन योजना, आपकी दीर्घकालीन निवेश योजनाओं में कैसे मदद कर सकती है? हाँ या नहीं? नीति की भिन्नता का पता लगाने के लिए आप दो तीन पेशेवर व्यक्तियों से भी मिल सकते हैं। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय सात की तरफ़, जो है, आप अमीर बनने की योजना बना रहे हैं या गरीब बनने की योजना बना रहे हैं। दोस्तों, उम्मीद है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन बटन को दबाएँ ताकि आपको मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो तुरंत मिल जाए। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। आपका दिन शुभ हो। Rich dad's guide to investing, Robert T Kiyosaki, अध्याय सात। आप अमीर बनने की योजना बना रहे हैं या गरीब बनने की योजना बना रहे हैं? अधिकतर लोग गरीब बनने की योजना बना रहे हैं, अमीर डैडी ने कहा। क्या? मैंने हैरत में जवाब दिया। आप ऐसा क्यों कहते हैं? आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? मैं तो बस लोगों की कही बातें सुनता हूँ और लोग यही कहते हैं। अमीर डैडी ने कहा, अगर तुम किसी व्यक्ति के अतीत, वर्तमान और भविष्य को देखना चाहते हो तो बस उसके शब्दों पर गौर करो। शब्दों की शक्ति।
शब्दों की शक्ति पर अमीर डैडी का सबक बहुत शक्तिशाली था। उन्होंने पूछा था, क्या तुमने किसी को यह कहते सुना है, पैसा बनाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है? मैं फ्रिज से दो सॉफ्ट ड्रिंक निकालने के लिए खड़ा हुआ और बोला, हाँ, मैं इसे हर समय सुनता हूँ। आप यह क्यों पूछ रहे हैं? देखो, पैसे बनाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। यह विचार बहुत बुरा होता है, खासतौर पर तब जब कोई व्यक्ति अधिक पैसे चाहता हो, अमीर डैडी ने कहा। अमीर डैडी को उनका सॉफ्ट ड्रिंक थमाते हुए मैं बोला, मैं समझ नहीं पाया। आपका मतलब है पैसे बनाने के लिए पैसे की ज़रूरत नहीं होती? नहीं, अमीर डैडी ने अपना सिर हिलाते हुए कहा, पैसे बनाने में पैसे की ज़रूरत नहीं होती। इसके लिए उस चीज़ की ज़रूरत होती है जो हम सभी के पास पहले से ही मौजूद है और जिसे हासिल करना पैसे से काफ़ी कम महँगा होता है। वास्तव में कई मायनों में इसके लिए जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, वह मुफ़्त मिलती है। इस कथन से मेरी जिज्ञासा जाग गई, लेकिन वे मुझे यह बताने को तैयार नहीं थे कि यह क्या था। इसके बजाय निवेश पर सबक खत्म होने के बाद उन्होंने मुझे एक काम सौंप दिया। मैं चाहता हूँ कि हमारे दोबारा मिलने से पहले तुम एक दिन अपने डैडी को डिनर पर आमंत्रित करो, लंबे, धीमे चलने वाले डिनर पर। मैं चाहता हूँ कि पूरे समय तुम उनके शब्दों पर ध्यान दो। उनके शब्द सुनने के बाद उस संदेश पर ध्यान देना जो उनके शब्द भेज रहे हैं। इस समय तक मुझे आदत पड़ चुकी थी कि मैं अमीर डैडी के सौंपे अजीबो गरीब काम चुपचाप कर दूँ, भले ही वे उस विषय से असंबद्ध दिखते हों जिस पर हम चर्चा या अध्ययन कर रहे थे। बहरहाल, वे अपने अनुभव और बाद में सबक की अवधारणा में दृढ़ विश्वास रखते थे। इसलिए मैंने अपने डैडी को फ़ोन करके उनके प्रिय रेस्तरा में डिनर की तारीख तय कर ली। लगभग एक सप्ताह बाद अमीर डैडी और मैं दोबारा मिले। उन्होंने पूछा, डिनर कैसा रहा? दिलचस्प, मैंने जवाब दिया। मैंने बहुत सावधानी से उनके शब्दों के चयन, शब्दों के अर्थ और शब्दों के पीछे के विचार सुने। और तुमने क्या सुना? मैंने सुना, मैं कभी अमीर नहीं बन पाऊँगा, मैंने कहा। लेकिन मैंने यह बात तो ज़िंदगी में अधिकतर समय सुनी है। वास्तव में वे परिवार वालों से अक्सर कहते रहते थे। जिस पल मैंने स्कूल टीचर बनने का निर्णय लिया, मैं जानता था कि मैं कभी अमीर नहीं बन पाऊँगा। तो तुमने कुछ बातें पहले भी सुनी थी, कई बार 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 मैंने सिर हिलाता हुए कहा। तुमने और क्या बार बार सुना? अमीर डैडी ने पूछा। मैंने जवाब दिया, क्या तुम सोचते हो कि हमारे यहाँ पैसे के पेड़ लगे हैं? क्या तुम सोचते हो कि मैं पैसों का बना हूँ? अमीर लोग दूसरों की उस तरह परवाह नहीं करते जिस तरह मैं करता हूँ।
पैसे कमाना मुश्किल होता है और मैं अमीर के बजाय सुखी बनना ज़्यादा पसंद करूँगा। अमीर डैडी ने पूछा, अब तुम्हें समझ आया मेरा क्या मतलब था कि तुम लोगों के शब्द सुनकर उनके अतीत, वर्तमान और भविष्य को देख सकते हो? सिर हिलाते हुए मैंने कहा, और मैंने एक और बात पर भी गौर किया। वह क्या? अमीर डैडी ने पूछा। आपकी शब्दावली व्यावसायिक और निवेशक की है। मेरे डैडी की शब्दावली स्कूल टीचर की है। आप पूंजीकरण दरों, वित्तीय leverage EBIT producer price index, मुनाफे और कैश फ्लो जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। वे टेस्ट स्कोर, अनुदान, व्याकरण, साहित्य, सरकारी विनियोजन और कार्यकाल जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। अमीर डैडी ने मुस्कुराते हुए कहा, पैसा बनाने में पैसे की ज़रूरत नहीं होती, इसमें शब्दों की ज़रूरत होती है। अमीर आदमी और गरीब आदमी के बीच का फ़र्क किसी व्यक्ति की शब्दावली में होता है। इंसान को ज़्यादा अमीर बनने के लिए बस अपनी वित्तीय शब्दावली को बढ़ाना होता है। और सबसे अच्छी खबर यह है कि अधिकतर शब्द मुफ़्त हैं। 1980 के दशक में मैंने अपना ज़्यादातर समय उद्यमिता और निवेश पढ़ाने में लगाया। इस दौरान मैं लोगों की शब्दावली के बारे में बहुत जागरूक हो गया और इस बारे में भी कि उनके शब्दों का उनकी आर्थिक स्थिति से क्या संबंध था। मैंने थोड़ा शोध किया और पाया कि अंग्रेज़ी भाषा में लगभग दस लाख शब्द हैं। आम आदमी सिर्फ़ कुछ हज़ार शब्दों में ही माहिर होते हैं। अगर लोग अपनी वित्तीय सफलता को बढ़ाना चाहते हैं तो यह किसी खास विषय में शब्दावली को बढ़ाने से शुरू होता है। मिसाल के तौर पर, जब मैं अचल संपत्ति के छोटे सौदों में निवेश कर रहा था, जैसे अकेले परिवार के किराए की जायदादों में तो मेरी उस विषय संबंधी शब्दावली बढ़ गई। जब मैंने निजी कंपनियों में निवेश शुरू किया तो उस विषय में मेरी शब्दावली का बढ़ना लाजमी था, ताकि मैं ऐसी कंपनियों में निवेश करते समय आरामदेह महसूस कर सकूँ। स्कूल कॉलेज में वकील कानून की शब्दावली सीखते हैं, डॉक्टर चिकित्सा की शब्दावली सीखते हैं और शिक्षक शिक्षकों की शब्दावली सीखते हैं। अगर कोई व्यक्ति निवेश, वित्त, धन, अकाउंटिंग, कॉरपोरेट लॉ और टैक्सेशन की शब्दावली सीखे बिना स्कूल कॉलेज से निकलता है तो निवेशक के रूप में आरामदेह महसूस करना मुश्किल होता है। मेरे कैश फ्लो बोर्ड गेम बनाने का एक कारण यह भी था कि गैर निवेशकों का परिचय निवेश की शब्दावली से करा दूँ। हमारे सारे खेलों में खिलाड़ी अकाउंटिंग, कारोबार और निवेश के शब्दों के पीछे के संबंध को जल्दी ही सीख लेते हैं। बार बार खेलने से खिलाड़ी संपत्ति और दायित्व जैसे शब्दों की सच्ची परिभाषा सीख लेते हैं, जिनका आमतौर पर बहुत गलत इस्तेमाल होता है।
अमीर डैडी अक्सर कहते थे, शब्दों की परिभाषा न जानने से भी ज़्यादा दीर्घकालीन वित्तीय समस्याएँ तब उत्पन्न होती है जब आप किसी शब्द की गलत परिभाषा जानकर उसका उपयोग करने लगते हैं। किसी व्यक्ति के आर्थिक स्वामित्व के लिए इससे विनाशकारी कुछ नहीं है कि वह किसी दायित्व को संपत्ति कहने लगे। इसलिए वे वित्तीय शब्दों की परिभाषा के बारे में बहुत आग्रही थे। उन्होंने मुझे सिखाया कि मार्गेज शब्द मार्टिर शब्द से आया है, जिसका मतलब फ्रांसीसी भाषा में मृत्यु होता है। इस तरह मार्गेज का शाब्दिक अर्थ है मृत्यु तक का वादा। और इसलिए अमीर डैडी कहते थे, पैसे बनाने में पैसे की ज़रूरत नहीं होती। पैसे बनाने और इससे भी महत्वपूर्ण बात, पैसे को कायम रखने के लिए बस अमीर आदमी की शब्दावली की ज़रूरत होती है। यह पुस्तक पढ़ते समय उन अलग अलग शब्दों के बारे में जागरूक बने जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है। और हमेशा याद रखें कि अमीर आदमी और गरीब आदमी के बीच का बुनियादी अंतर उसके शब्द हैं और शब्द मुफ़्त हैं। गरीब बनने की योजना बनाना। अमीर डैडी के इस सबक के बाद मैं दूसरों के शब्द गौर से सुनने लगा। अंततः मैं इस नतीजे पर पहुँचा कि न जाने क्यों अधिकतर लोग अवचेतन रूप से गरीब बनने की योजना बनाने में जुटे रहते हैं। आज मैं अक्सर लोगों के मुँह से सुनता हूँ, जब मैं रिटायर हो जाऊँगा तो मेरी आमदनी कम हो जाएगी और यह कम हो जाती है। वे अक्सर यह भी कहते हैं, जब मैं रिटायर हो जाऊँगा तो मेरी आवश्यकताएँ कम हो जाएँगी, इसलिए मुझे कम आमदनी की ज़रूरत होगी। उन्हें यह एहसास ही नहीं होता कि हालाँकि कुछ खर्च कम तो हो जाते हैं, लेकिन दूसरे खर्च बढ़ जाते हैं और अक्सर वे खर्च बहुत ज़्यादा होते हैं। जैसे जैसे बहुत बूढ़े होने पर पूर्णकालिक नर्सिंग होम सेवा के खर्च, अगर वे बहुत बूढ़े होने लायक खुशकिस्मत हों। बुज़ुर्गों के लिए औसत नर्सिंग होम की लागत आज कई लोगों की मासिक आमदनी से भी ज़्यादा हो सकती है। दूसरे लोग कहते हैं, मुझे योजना बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। मेरे पास ऑफ़िस का रिटायरमेंट और मेडिकल प्लान है। ऐसी सोच के साथ समस्या यह है कि निवेश योजना में सिर्फ़ निवेश और धन ही शामिल नहीं होता, इसमें इससे अधिक शामिल होता है। निवेश करना शुरू करने से पहले वित्तीय योजना बनाना महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें कई अलग अलग वित्तीय आवश्यकताओं पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है। इन आवश्यकताओं में कॉलेज की शिक्षा, रिटायरमेंट, चिकित्सा की लागत और दीर्घकालीन स्वास्थ्य सेवा शामिल हैं। इनमें से कई अक्सर बड़ी और महत्वपूर्ण आवश्यकताओं की व्यवस्था शेयरों और बॉन्ड या अचल संपत्ति के अतिरिक्त अन्य उत्पादों में निवेश करके की जा सकती है, जैसे बीमा उत्पाद और दूसरे निवेश वाहन। भविष्य।
मैं पैसे के बारे में इसलिए लिखता हूँ क्योंकि मैं लोगों के दीर्घकालीन आर्थिक कल्याण की खातिर उन्हें शिक्षित करना चाहता हूँ। आज सूचना युग की सेवानिवृत्ति योजनाएँ आ चुकी हैं, जैसे अमेरिका में 401 के, ऑस्ट्रेलिया में सुपर एनुएशन प्लान और कनाडा में रजिस्टर्ड रिटायरमेंट सेविंग प्लान। अब मुझे उन लोगों की ज़्यादा चिंता होने लगी है जो सूचना युग के लिहाज से तैयार नहीं है। कर्मचारी के कामकाजी दिन खत्म होने के बाद औद्योगिक युग में कम से कम कंपनी और सरकार उनकी थोड़ी आर्थिक मदद करती थी। आज जब किसी व्यक्ति का 401 के या कैश बैलेंस रिटायरमेंट प्लान सूख जाता है तो यह कंपनी की नहीं, व्यक्ति की स्वयं की समस्या होती है। यह अनिवार्य है कि हमारे स्कूलों में बच्चों के दीर्घकालीन स्वास्थ्य और आर्थिक कल्याण की खातिर उन्हें निवेश करना सिखाया जाए। अगर हमने ऐसा नहीं किया तो हमारे हाथों में एक बड़ा सामाजिक आर्थिक टाइम बम आ जाएगा। मैं अक्सर अपनी क्लासों में कहता हूँ, यह सुनिश्चित करो कि तुम्हारे पास एक योजना हो। सबसे पहले खुद से पूछो कि तुम अमीर बनने की योजना बना रहे हो या गरीब बनने की। अगर तुम गरीब बनने की योजना बना रहे हो तो उम्र बढ़ने के साथ साथ तुम्हें वित्तीय जगत ज़्यादा मुश्किल लगेगा। अमीर डैडी ने कई साल पहले मुझसे कहा था, युवा होने में समस्या यह है कि तुम्हें यह पता नहीं होता कि बुढ़ापे में कैसा महसूस होता है। अगर तुम्हें यह बात पता होती कि बुढ़ापा कैसा होता है तो तुम अपने वित्तीय जीवन की योजना अलग तरीके से बनाते। बुढ़ापे के लिए योजना बनाना। जीवन में जल्दी से जल्दी योजना बनाना महत्वपूर्ण है। जब मैं अपनी कक्षाओं के सामने यह बात कहता हूँ तो अधिकतर विद्यार्थी सहमति में सिर हिलाते हैं। कोई भी योजना बनाने के महत्व से असहमत नहीं होता। समस्या यह है कि बहुत कम लोग दरअसल इसे करते हैं। मैं जानता हूँ कि अधिकतर लोग इस बारे में सहमत हो जाते हैं कि उन्हें एक वित्तीय योजना लिखने की ज़रूरत है, लेकिन बहुत कम लोग सचमुच इसे करने के लिए समय निकालते हैं। इसलिए मैंने इस बारे में कुछ करने का निर्णय लिया है। लंच के एक घंटे पहले एक क्लास में मैंने एक सूती कपड़े को अलग अलग लंबाई में काटा। फिर मैंने विद्यार्थियों से कहा कि वे एक टुकड़ा लेकर उसके दोनों सिरे अपने टखनों पर बाँध लें। बाकी कुछ वैसा ही जैसे इंसान घोड़े पर सवारी करते समय करता है। जब उनके टखने एक फुट की दूरी पर बंध गए तो मैंने उन्हें एक और कपड़ा देकर कहा कि वे इसके बीच से अपनी गर्दन निकालें और इसे अपने टखनों तक नीचे बाँध लें। कुल परिणाम यह था कि वे टखनों पर लड़खड़ा रहे थे और तनकर खड़े रहने के बजाय लगभग 45 डिग्री के कोण पर झुके हुए थे।
एक विद्यार्थी ने पूछा कि क्या यह यातना का नया रूप है? मैंने जवाब दिया, नहीं, मैं तो आप में से प्रत्येक को भविष्य में ले जा रहा हूँ। अगर आप इतना लंबा जीने लायक खुशकिस्मत हो, रस्सियाँ बताती है कि बुढ़ापा कैसे महसूस हो सकता है। कक्षा से एक धीमी आह निकली। कुछ तस्वीर ले रहे थे, तभी होटल स्टाफ ने लंबी टेबलों पर लंच रख दिया। लंच में सैंडविच, सलाद और पेय पदार्थ थे। समस्या यह थी कि भुने मांस का बस ढेर लगा था, जिसके टुकड़े नहीं किए गए थे। ब्रेड को काटा नहीं गया था, सलाद भी नहीं काटा गया था और पेय पदार्थ सूखे पाउडर जैसे थे, जिनमें पानी मिलाना था। अब कमर झुके और बुढ़ापे का स्वाद चखने वाले विद्यार्थियों को अपना खुद का लंच तैयार करना पड़ा। अगले दो घंटे तक वे अपनी ब्रेड के टुकड़े करने, सैंडविच बनाने, सलाद बनाने, पेय बनाने, बैठने, खाने और सफ़ाई करने की मशक्कत में लगे रहे। ज़ाहिर है, उन दो घंटों में कई तो टॉयलेट जाने की भी ज़रूरत पड़ी। जब दो घंटे खत्म हो गए तो मैंने उनसे पूछा कि क्या वे अपने जीवन की वित्तीय योजना लिखने में कुछ मिनट लगाना चाहते हैं? जवाब उत्साहपूर्ण हाँ था। एक बार जब रस्सियाँ खुल गई तो योजना बनाने में उनकी सक्रिय रुचि देखना रोचक था। जब जीवन के बारे में उनका दृष्टिकोण बदल गया तो नियोजन में उनकी रुचि भी नाटकीय रूप से बढ़ गई। जैसा अमीर डैडी ने कहा था, युवा होने में समस्या यह है कि आप यह नहीं जानते कि बूढ़ा होने पर कैसा महसूस होता है। अगर आपको पता होता कि बूढ़े होने पर कैसा महसूस होता है तो आप अपने वित्तीय जीवन की योजना अलग तरीके से बनाते। उन्होंने यह भी कहा था, कई लोगों के साथ समस्या यह है कि वे सिर्फ़ अपनी रिटायरमेंट तक ही योजना बनाते हैं। रिटायरमेंट तक की योजना बनाना ही काफ़ी नहीं है। आपको तो रिटायरमेंट से काफ़ी आगे तक की योजना बनाने की ज़रूरत है। वास्तव में अगर आप अमीर हैं तो आपको अपने बाद कम से कम तीन पीढ़ियों तक के लिए योजना बनानी चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके जाने के बाद आपका पैसा भी जा सकता है। इसके लिए अगर इस धरती से आपके जाने के बाद आपके पैसे के लिए आपकी कोई योजना नहीं है तो सरकार के पास तो है ही। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। हम अपने मौन और महत्वहीन लगने वाले विचारों पर करीब से गौर नहीं करते हैं। अमीर डैडी ने कहा, हम ज़ोर से जो कहते हैं, वह हमारे जीवन को तय नहीं करता। सबसे अधिक शक्ति तो उन शब्दों में होती है जो हम खुद से फुसफुसाते रहते हैं। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली प्रश्न है।
पहला, आप अमीर बनने की योजना बना रहे हैं या गरीब बनने की योजना बना रहे हैं? अमीर या गरीब? दूसरा, क्या आप अपने गहरे, अक्सर मौन विचारों पर ज़्यादा ध्यान देने के इच्छुक हैं? हाँ या नहीं? तीसरा, क्या आप अपनी वित्तीय शब्दावली बढ़ाने में समय देने के इच्छुक हैं? हाँ या नहीं? आपका पहला लक्ष्य यह हो सकता है कि आप एक सप्ताह में एक नया वित्तीय शब्द सीखेंगे। बस कोई वित्तीय शब्द खोजें, शब्दकोश में इसका मतलब खोजें, शब्द की परिभाषा से अधिक आगे तक जाकर विस्तृत विवरण खोजें और उस सप्ताह किसी वाक्य में उस शब्द का इस्तेमाल भी करें। अमीर डैडी शब्दों के मामले में बहुत सावधानी बरतने पर ज़ोर देते थे। वे अक्सर कहते थे, शब्द विचार बनाते हैं, विचार वास्तविकता बनाते हैं और वास्तविकताएँ जीवन बन जाती है। अमीर व्यक्ति और गरीब व्यक्ति के बीच बुनियादी फ़र्क उन शब्दों का होता है जिनका वह इस्तेमाल करता है। अगर आप किसी व्यक्ति की बाहरी हकीकत को बदलना चाहते हैं तो पहले आपको उस व्यक्ति की अंदरूनी हकीकत को बदलने की ज़रूरत है। यह उसके द्वारा प्रयुक्त शब्दों को बदलकर, बेहतर करके या सुधार करके किया जाता है। अगर आप लोगों का जीवन बदलना चाहते हैं तो पहले उनके शब्द बदलें। अच्छी खबर यह है कि शब्द मुफ़्त है। धन्यवाद। दोस्तों, उम्मीद है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें और आइकॉन बेल बटन को प्रेस करें, ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो वो आपके पास तुरंत पहुँच जाए। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। आपका दिन शुभ हो। अध्याय आठ। अगर आपके पास अच्छी योजना है और आप उस पर अमल करते हैं तो आप अपने आप अमीर बनते हैं। मेरे मित्र टॉम एक उत्कृष्ट शेयर दलाल हैं। वे अक्सर कहते हैं, दुखद बात यह है कि दस में से नौ निवेशक पैसे नहीं कमाते हैं। टॉम स्पष्ट करते हैं कि हालाँकि हो सकता है कि दस में से नौ निवेशक पैसे न गंवाएँ, लेकिन फिर भी वे पैसे कमाने में असफल रहते हैं। अमीर डैडी ने भी मुझसे ऐसी ही बातें कही थी। जो लोग खुद को निवेशक मानते हैं, उनमें से अधिकतर एक दिन पैसे बनाते हैं और फिर एक सप्ताह बाद उसे गंवा देते हैं। हालाँकि हो सकता है कि कुल मिलाकर वे पैसे न गंवाएँ, लेकिन वे पैसे कमा नहीं पाते हैं। इसके बावजूद वे खुद को निवेशक मानते हैं। बरसों पहले अमीर डैडी ने मुझे बताया था कि ज़्यादातर लोग जिसे निवेश मानते हैं, वह दरअसल निवेश का हॉलीवुड संस्करण है।
आम आदमी के दिमाग में ऐसी तस्वीरें रहती है कि फ्लोर ट्रेडर दिन के कारोबार के शुरू में खरीदी बिक्री के ऑर्डर चिल्ला चिल्ला कर बोल रहे हैं, या फिर उन शक्तिशाली उद्योगपतियों की तस्वीरें रहती है जो एक ही सौदे में लाखों डॉलर बना लेते हैं, या फिर स्टॉक के भाव रसातल में जाने की तस्वीरें और निवेशकों के ऊँची ऑफ़िस की इमारतों से बाहर निकलने की तस्वीरें। अमीर डैडी के हिसाब से यह निवेश नहीं था। मुझे एक कार्यक्रम याद है, जिसमें वारेन बफे का इंटरव्यू लिया जा रहा था। इंटरव्यू के दौरान मैंने उन्हें कहते सुना था, मैं बाज़ार सिर्फ़ एक कारण से जाता हूँ। मैं यह देखने जाता हूँ कि क्या कोई व्यक्ति कोई मूर्खतापूर्ण काम कर रहा है। बफे ने आगे स्पष्ट किया कि वे टीवी पर आने वाले ज्ञानियों को नहीं देखते हैं। दरअसल वे अपना निवेश शेयर के प्रचारकों और तथाकथित निवेश खबरों से पैसे बनाने वाले लोगों के प्रचार प्रसार तथा शोर शराबे से दूर करते हैं। निवेश वह नहीं है जो अधिकतर लोग इसे मानते हैं। बरसों पहले अमीर डैडी ने मुझे समझाया था कि निवेश वह नहीं है जो अधिकतर लोग इसे मानते हैं। उन्होंने कहा था, कई लोग सोचते हैं कि निवेश एक रोमांचक प्रक्रिया है, जहाँ बहुत सा नाटक होता है। कई लोग सोचते हैं कि निवेश का मतलब है बहुत सारा जोखिम, किस्मत, सही समय और जोरदार टिप्स। कुछ को लगता है कि वे निवेश के रहस्यमय विषय के बारे में बहुत कम जानते हैं। इसलिए वे अपना विश्वास और पैसा किसी ऐसे व्यक्ति को सुपुर्द कर देते हैं जो उनके हिसाब से उनसे ज़्यादा ज्ञानी है। कई बार तथाकथित निवेशक यह साबित करना चाहता है कि वे दूसरे लोगों से अधिक जानते हैं, इसलिए वे खुद निवेश करते हैं और यह साबित करने की फिराक में रहते हैं कि वे बाज़ार से बेहतर प्रदर्शन करके उसे हरा सकते हैं। हालाँकि कई लोगों को यह निवेश लगता है, लेकिन मेरे लिए यह निवेश करना नहीं है। मेरे लिए तो निवेश एक योजना है। अक्सर अमीर बनने की एक बोझिल, नीरस और लगभग मशीनी प्रक्रिया। जब मैंने अमीर डैडी की यह बातें सुनी तो मैंने इसे उनके सामने कई बार दोहराया। निवेश एक योजना है, अक्सर अमीर बनने की एक बोझिल, नीरस और लगभग मशीनी प्रक्रिया। मैंने पूछा, अमीर बनने की बोझिल, नीरस और लगभग मशीनी प्रक्रिया से आपका क्या मतलब है? इसका मतलब वही है जो मैंने कहा है। अमीर डैडी ने जवाब दिया, निवेश बस एक योजना है जिसमें अमीर बनने के फार्मूले और रणनीतियाँ हैं। एक तंत्र है लगभग गारंटीशुदा। मैंने कहा, लगभग गारंटी? अमीर डैडी ने दोहराया, थोड़ा बहुत जोखिम तो हमेशा रहता है। आपका मतलब है कि निवेश का जोखिम भरा, खतरनाक और रोमांचक होना ज़रूरी नहीं है? मैंने झिझकते हुए पूछा।
सही कहा, अमीर डैडी ने जवाब दिया। ज़ाहिर है, जब तक कि तुम इसे ऐसा न मानते हो या यह नहीं सोचते हो कि निवेश को ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन मेरे लिए तो निवेश उतना ही सरल और नीरस काम है, जितना कि ब्रेड की बेकिंग की विधि पर अमल करना। व्यक्तिगत रूप से मैं जोखिम से नफरत करता हूँ। मैं तो बस अमीर बनना चाहता हूँ। इसलिए मैं बस योजना, विधि या फार्मूले का अनुसरण करना चाहता हूँ। मेरे लिए निवेश का यही मतलब है। अगर निवेश किसी विधि का पालन करने जितना सरल मामला है तो फिर इस फार्मूले पर ज़्यादा लोग क्यों नहीं चलते हैं? मैंने पूछा। मुझे नहीं पता, अमीर डैडी ने कहा। मैंने अक्सर खुद से यह सवाल पूछा है। मैं भी हैरान हूँ कि सौ अमेरिकियों में से सिर्फ़ तीन ही अमीर क्यों हैं? इतने कम लोग एक ऐसे देश में अमीर कैसे बन सकते हैं जो इस विचार पर आधारित था कि हम में से प्रत्येक को अमीर बनने का अवसर मिले। मैं अमीर बनना चाहता था, मेरे पास पैसे नहीं थे, इसलिए मेरे लिए यह सामान्य बुद्धि की बात थी कि अमीर बनने की योजना या विधि खोजूं और फिर उसका अनुसरण करूँ। अपनी खुद की योजना क्यों बनाना, जब कोई दूसरा पहले ही आपको रास्ता दिखा चुका है? मैंने कहा, मुझे तो मालूम ही नहीं था कि ऐसी कोई विधि भी है। अमीर डैडी ने आगे कहा, अब मुझे एहसास हो चुका है कि ज़्यादातर लोगों को आसान योजना पर अमल करना इतना मुश्किल क्यों लगता है। क्यों? मैंने पूछा। क्योंकि अमीर बनने की आसान योजना पर अमल करना उबाऊ काम होता है। अमीर डैडी ने कहा, इंसान बहुत जल्दी ऊब जाते हैं और कोई अधिक रोमांचक तथा मज़ेदार काम खोजना चाहते हैं। इसलिए सौ में से सिर्फ़ तीन लोग ही अमीर बन पाते हैं। वे एक योजना पर अमल शुरू करते हैं, लेकिन जल्दी ही ऊब जाते हैं। इसलिए वे योजना पर अमल करना छोड़ देते हैं और फिर फटाफट अमीर बनने के लिए किसी जादुई तरीके की तलाश करते हैं। इसलिए वे अमीर नहीं बन पाते। वे अमीर बनने की एक आसान, सरल योजना पर चलने की बोरियत बर्दाश्त नहीं कर पाते। अधिकतर लोग सोचते हैं कि निवेश के ज़रिए अमीर बनने के लिए थोड़े जादू की ज़रूरत होती है। या वे सोचते हैं कि जो योजना जटिल नहीं है, वह अच्छी नहीं हो सकती। मेरा भरोसा करो, निवेश के मामले में सरल, जटिल से बेहतर होता है। आपको आपका फार्मूला कहाँ से मिला? मैंने पूछा। मोनोपोली खेलकर, अमीर डैडी ने कहा। हम में से अधिकतर ने बचपन में मोनोपोली खेला है। फ़र्क यह है कि मैंने बड़े होने के बाद भी यह खेल खेलना नहीं छोड़ा। क्या तुम्हें याद है, बरसों पहले मैं तुम्हारे और माइक के पास घंटों तक मोनोपोली खेलता था? मैंने सिर हिलाया। और यह आसान खेल ज़बरदस्त दौलत का जो फार्मूला बताता है, क्या वह तुम्हें याद है?
एक बार फिर मैंने सिर हिलाया। अमीर डैडी ने पूछा, और यह सरल फार्मूला या रणनीति क्या है? चार हरे मकान खरीदो, फिर उन चार हरे मकानों के बदले में एक लाल होटल ले लो, मैंने धीरे से कहा। जब बचपन की यादें मेरे दिमाग में तेज़ी से दौड़ी, जब आप गरीब थे और असली ज़िंदगी में मोनोपोली खेलना शुरू कर रहे थे, तब आपने हमें बार बार बताया था कि आप यही कर रहे थे, और मैंने यही किया, अमीर डैडी ने कहा। क्या तुम्हें याद है जब मैं तुम्हें अपने, अपनी असल ज़िंदगी के हरे मकान और लाल होटल दिखाने ले गया था? मुझे याद है, मैंने जवाब दिया। मुझे याद है कि मैं इस बात से कितना प्रभावित था कि आपने असल ज़िंदगी में उस खेल को वाकई खेला था। उस वक्त मेरी उम्र सिर्फ़ बारह साल थी, लेकिन फिर भी मैं यह बात जानता था कि आपके लिए मोनोपोली एक खेल से ज़्यादा महत्वपूर्ण था। मुझे बस इस बात का एहसास नहीं हुआ कि यह सरल खेल आपको अमीर बनने की एक रणनीति, विधि या फार्मूला सिखा रहा था। मैं उसे इस तरह नहीं देख पाया। अमीर डैडी ने कहा, एक बार जब मैंने फार्मूला सीख लिया तो चार हरे मकान खरीदने और उन्हें एक लाल होटल में बदलने की प्रक्रिया या फार्मूला स्वचालित बन गया। मैं इसे अपनी नींद में भी कर सकता था और कई बार तो ऐसा लगता था जैसे मैंने यही किया था। मैं इसे बिना ज़्यादा सोचे स्वचालित रूप से करने लगा। मैंने सिर्फ़ दस साल तक इस योजना पर अमल किया और एक दिन जब मैं जागा तो मुझे एहसास हुआ कि मैं अमीर बन गया था। क्या यह आपकी योजना का एकमात्र हिस्सा था? मैंने पूछा। नहीं, यह नहीं था, लेकिन यह रणनीति कई सरल फार्मूलों में से एक थी, जिन पर मैं चला था। मेरा मानना है कि अगर फार्मूला जटिल है तो वह अनुसरण करने लायक नहीं है। अगर उसे सीखने के बाद आप उसे स्वचालित अंदाज में नहीं कर सकते तो आपको उसका अनुसरण नहीं करना चाहिए। इसलिए अगर आपके पास एक सरल रणनीति है और आप इस पर चलते हैं तो निवेश करना और अमीर बनना स्वचालित होता है। जो लोग सोचते हैं कि निवेश करना मुश्किल है, उनके लिए एक बेहतरीन पुस्तक। मेरी निवेश कक्षाओं में हमेशा कोई न कोई आलोचक या शंका करने वाला रहता है, जो मेरी इस बात पर आपत्ति उठाता है कि निवेश एक योजना पर चलने की सरल और उबाऊ प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया का व्यक्ति हमेशा अधिक तथ्य, अधिक आंकड़े और बुद्धिमान लोगों के अधिक प्रमाण चाहता है। चूँकि मैं तकनीकी विशेषज्ञ नहीं हूँ, इसलिए मेरे पास ऐसे लोगों द्वारा मांगे गए बौद्धिक प्रमाण नहीं थे, जब तक कि मैंने निवेश पर एक बेहतरीन पुस्तक नहीं पढ़ी।
जेम्स पी ओ शानसी ने उन लोगों के लिए एक आदर्श पुस्तक लिखी है, जो सोचते हैं कि निवेश जोखिम भरा, जटिल और खतरनाक होना चाहिए। यह उन लोगों के लिए भी आदर्श पुस्तक है, जो सोचते हैं कि वे बाज़ार से ज़्यादा चतुर बनकर उसे हरा सकते हैं। इस पुस्तक में यह सैद्धांतिक और संख्यात्मक सबूत हैं कि निवेश की प्रक्रिया या मशीनी प्रणाली अधिकतर मामलों में निवेश की इंसानी प्रणाली को हरा देगी, भले ही उस प्रणाली में पेशेवर निवेशक निवेश कर रहे हों, जैसे कि फंड मैनेजर। यह पुस्तक यह भी स्पष्ट करती है कि 10 में से 9 निवेशक पैसे क्यों नहीं बना पाते। ओ शानसी की बेस्ट सेलिंग पुस्तक का शीर्षक है What Works on Wall Street, the classic guide to the best performing investment strategies of all time. O'Shaughnessy निर्णय लेने के दो बुनियादी तरीकों में फ़र्क बताते हैं। पहला, तर्क और सहज ज्ञान पर आधारित। यह तरीका ज्ञान, अनुभव और सहज बोध पर आधारित है। दूसरा, संख्यात्मक या आंकड़ों पर आधारित। यह तरीका आंकड़ों के बड़े नमूनों पर आधारित आजमाए हुए संबंधों पर पूरी तरह निर्भर होता है। ओ शानसी ने पाया कि अधिकतर निवेशक निवेश निर्णय लेते वक्त सहज ज्ञान के तरीके को पसंद करते हैं। जो निवेशक सहज ज्ञान के तरीके को पसंद करते थे, अधिकतर प्रकरणों में वे गलत निकले या उन्हें लगभग मशीनी तरीके ने हरा दिया। वे लिखते हैं, हम जिसे कारगर मानते हैं और जो सचमुच कारगर होता है, उनके बीच भारी अंतर होता है। वे the limits of scientific reasoning के लेखक डेविड फास्ट का कथन बताते हैं, जितना हम मानते हैं मानव विवेक उससे कहीं अधिक सीमित है। ओ शानसी यह भी लिखते हैं, वे सभी मनी मैनेजर सोचते हैं कि उनके पास विजेता शेयर चुनने की बेहतरीन जानकारी, बुद्धि और योग्यता है। फिर भी 80 प्रतिशत समय एस एंड पी 500 इंडेक्स उन्हें हरा देती है। दूसरे शब्दों में, शेयर चुनने का विशुद्ध मशीनी तरीका 80 प्रतिशत पेशेवर शेयर चुनने वालों को हरा देता है। इसका मतलब है कि भले ही आप शेयर चुनने के बारे में कुछ न जानते हो, लेकिन इसके बावजूद आप अधिकतर तथाकथित प्रशिक्षित और उच्च शिक्षित पेशेवरों को हरा सकते हैं, बशर्ते आप निवेश की एक विशुद्ध मशीनी, गैर सहज ज्ञान की प्रणाली पर अमल करें। यह वैसा ही है जैसा अमीर डैडी ने कहा था, यह स्वचालित है। इसे दूसरे तरीके से कहें तो आप जितना कम सोचते हैं, आप कम जोखिम और कम चिंता के साथ उतना ही अधिक पैसा बनाते हैं। ओशानसी की पुस्तक में कुछ अन्य रोचक विचार भी हैं। पहला, अधिकतर निवेशक सरल बुनियादी तथ्यों या आधार दरों के बजाय व्यक्तिगत अनुभव को ज़्यादा पसंद करते हैं। एक बार फिर वे वास्तविकता के बजाय सहज बोध पर भरोसा करते हैं।
दूसरा, अधिकतर निवेशक सरल के बजाय जटिल फार्मूलों को पसंद करते हैं। यह विचार लोकप्रिय लगता है कि अगर फार्मूला जटिल और मुश्किल नहीं है तो यह अच्छा फार्मूला नहीं हो सकता। तीसरा, निवेश का सर्वश्रेष्ठ नियम है, इसे सरल रखो। वे कहते हैं कि चीज़ों को सरल रखने के बजाय हम चीज़ों को जटिल बनाते हैं। भीड़ का अनुसरण करते हैं, किसी शेर की कहानी से प्रेम करने लगते हैं, अपने जज्बातों के आधार पर निर्णय लेते हैं, सलाहों और आभासों के हिसाब से खरीदते बेचते हैं और हम निवेश को प्रकरण दर प्रकरण के आधार पर लेते हैं, जिसमें कोई निहित तालमेल या रणनीति नहीं होती। चौथा, आम निवेशक जो गलतियाँ करते हैं, पेशेवर संस्थागत निवेशकों में भी वही गलतियाँ करने की प्रवृत्ति होती है। ओ शानसिल लिखते हैं, संस्थापक निवेशक कहते हैं कि वे निष्पक्षता से भाव रहित निर्णय लेते हैं, लेकिन वे ऐसा नहीं करते हैं। विलियम एम ओ बार और जॉन एम कॉनले की पुस्तक फॉर्च्यून एंड फोली का एक कथन देखें। हालाँकि संस्थागत निवेशकों की डेस्क पर गहरी विश्लेषणात्मक रिपोर्टें भरी रहती है, लेकिन अधिकतर पेंशन अधिकारी अंदरूनी भावनाओं के आधार पर बाहरी मैनेजर चुनते हैं और लगातार खराब प्रदर्शन करने वाले मैनेजरों को सिर्फ़ इसलिए बनाए रखते हैं क्योंकि उनके साथ उनके अच्छे व्यक्तिगत संबंध हैं। पांचवा, निवेश सफलता हासिल करने की राह पर है। दीर्घकालीन परिणामों का अध्ययन करना और एक या कई रणनीतियाँ खोजना, जिनमें समझदारी नज़र आती है, फिर उस राह पर बने रहना। वे यह भी कहते हैं, हमें यह देखना चाहिए कि शेयर नहीं, बल्कि रणनीतियाँ कितना अच्छा प्रदर्शन करती हैं। छठा, इतिहास खुद को दोहराता है। बहरहाल, लोग इस बात पर यकीन करना चाहते हैं कि इस बार परिस्थितियाँ भिन्न होंगी। वे लिखते हैं, लोग यह यकीन करना चाहते हैं कि वर्तमान अतीत से अलग होगा। बाज़ार अब कंप्यूटराइज्ड हो चुके हैं, थोक शेयर व्यापारियों का वर्चस्व हो गया है, छोटे निवेशक बाहर हो चुके हैं और उनकी जगह पर विशाल म्यूचुअल फंडों को नियंत्रित करने वाले मनी मैनेजर बैठे हैं, जिन्हें छोटे निवेशकों ने अपना पैसा दिया है। कुछ लोग सोचते हैं कि ये मनी मैनेजर्स अलग तरीके से निर्णय लेते हैं। वे यकीन करते हैं कि अतीत में आदर्श रणनीति यह नहीं बता सकती कि यह भविष्य में कैसा प्रदर्शन करेगी। लेकिन तब से ज़्यादा कुछ नहीं बदला है। जब अद्भुत प्रक्रिया के धनी सर आइजैक न्यूटन ने 1720 के South Sea Trading Company bubble में अपनी दौलत गंवाई थी, न्यूटन ने अफसोस के साथ कहा था कि वे आकाशीय पिंडों की गतियों की गणना तो कर सकते थे, लेकिन इंसान के पागलपन की नहीं।
सातवां, आपके पास जितने अधिक समय के आंकड़े होते हैं, आपका निर्णय उतना ही बेहतर होता है। ओ शांसी ने इस फार्मूले की तलाश की, जिसने सबसे लंबे समय में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया हो। ज़रूरी नहीं है कि ओ शांसी एस एंड पी 500 में निवेश करने को कह रहे हों। हालाँकि उन्होंने सहज ज्ञान वाले मानव निवेशकों और मशीनी फार्मूले के बीच तुलना के रूप में इस उदाहरण का इस्तेमाल किया था। उन्होंने आगे कहा है कि एस एंड पी 500 में निवेश करना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला फार्मूला भले ही न हो, लेकिन यह अच्छा फार्मूला था। उन्होंने स्पष्ट किया कि हालाँकि एक खास सेक्टर जैसे बड़ी कंपनियों के शेयरों ने पिछले पाँच से दस सालों के बीच में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया हो, लेकिन पिछले पचास साल के आंकड़ों को देखने पर दरअसल शेयरों का दूसरा सेक्टर जैसे छोटी कंपनियों के शेयर निवेशकों को सबसे ज़्यादा आर्थिक लाभ पहुँचा सकता है। अमीर डैडी का दृष्टिकोण भी ऐसा ही था। इसलिए उनका फार्मूला था कि व्यवसाय बनाओ और फिर अपने व्यवसाय के माध्यम से अपनी अचल संपत्ति तथा कागज़ी संपत्तियाँ खरीदो। यह फार्मूला कम से कम 200 सालों से दौलत का विजेता फार्मूला रहा है। अमीर डैडी ने कहा था, जिस फार्मूले का मैं इस्तेमाल करता हूँ और जो फार्मूला मैं तुम्हें सिखा रहा हूँ, यह वही फार्मूला है जिसने लंबे समय से सबसे अमीर लोगों को अमीर बनाया है। कई लोग सोचते हैं कि जिन रेड इंडियंस ने डच वेस्ट इंडिया के पीटर मिन्यूट को को मैनहट्टन आइलैंड बनाम न्यूयॉर्क सिटी 24 डॉलर की मालाओं और सस्ते आभूषणों के बदले में बेची थी, उन्होंने घाटे का सौदा किया था। लेकिन अगर उन रेड इंडियंस ने उस पैसे का निवेश आठ प्रतिशत सालाना ब्याज पर किया होता तो वे 24 डॉलर आज 27 ट्रिलियन डॉलर से अधिक होते। वे मैनहट्टन को दोबारा खरीद सकते थे और इसके बाद भी उनके पास पैसा बचा रहता। समस्या यह नहीं थी कि उन्हें कितना पैसा दिया गया था। समस्या तो उनके पैसे के लिए योजना का अभाव था। एक कारगर फार्मूला खोजें और उसका अनुसरण करें। बरसों पहले अमीर डैडी का मेरे नाम यह सरल संदेश था। एक फार्मूला खोजो जो तुम्हें अमीर बना दे और फिर उसका अनुसरण करो। मैं अक्सर विचलित हो जाता हूँ जब लोग मेरे पास आकर मुझे उस शेयर के बारे में बताने लगते हैं जिसे उन्होंने पाँच डॉलर में खरीदा था और जो तीस डॉलर तक पहुँच गया तथा उन्होंने उसे बेच दिया। मैं खुद को विचलित इसलिए पाता हूँ क्योंकि इस तरह की कहानियाँ उन्हें उनकी योजना, उनकी सफलता से दूर भटका देती है। जोरदार सवाल और फटाफट नकदी की ऐसी कहानियाँ अक्सर मुझे एक कहानी की याद दिलाती है, जो अमीर डैडी ने मुझे बताई थी।
उन्होंने कहा था, कई निवेशक उस परिवार की तरह होते हैं जो देहात में घूमने जाता है। अचानक सामने सड़क पर कई बड़े हिरण आ जाते हैं, जिनके बड़े सींग होते हैं। ड्राइवर, जो आमतौर पर परिवार का पुरुष होता है, चिल्लाता है, इन बड़े हिरणों को देखो। सहज बुद्धि से हिरण सड़क से दूर भागते हैं और सड़क किनारे के खेतों में चले जाते हैं। ड्राइवर कार को सड़क से दूर ले जाता है और खेत में तथा पेड़ों के बीच उन बड़े हिरणों का पीछा करने लगता है। यात्रा कठिन और दचकों वाली होती है। परिवार चिल्लाने लगता है कि ड्राइवर गाड़ी रोक दे। अचानक कार एक नदी के तटबंध को लांघ जाती है और नीचे पानी में गिर जाती है। इस कहानी का सबक यह है कि जब आप अपनी सरल योजना का अनुसरण करना छोड़ देते हैं और हिरणों, भारी दौलत का पीछा करना शुरू करते हैं तो आपका भी यही हश्र होता है। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। जब भी मैं किसी के मुँह से सुनता हूँ, पैसे बनाने में पैसे की ज़रूरत होती है तो मैं सिहर जाता हूँ। मैं इसलिए सिहर जाता हूँ क्योंकि अमीर डैडी ने कहा था, आपको अमीर बनने के लिए रॉकेट साइंटिस्ट होने की ज़रूरत नहीं है। आपको शुरुआत करने के लिए कॉलेज की शिक्षा, ऊँची तनख्वाह वाली नौकरी या पैसे की ज़रूरत भी नहीं है। आपको तो बस यह जानने की ज़रूरत है कि आप क्या चाहते हैं। आपके पास एक योजना होनी चाहिए और आपको उसी से चिपके रहना चाहिए। दूसरे शब्दों में, इसमें बस थोड़े से अनुशासन की ज़रूरत होती है। समस्या यह है कि पैसे के मामले में यही थोड़ा सा अनुशासन प्राय दुर्लभ होता है। ओ शांसी मेरे एक प्रिय कथन को रेखांकित करते हैं। यह मशहूर कॉमिक स्ट्रिप पात्र पोगो का है, जिसे वाल्ट केली ने बनाया था। पोगो ने कहा था, हमें शत्रु मिल गया है और वह हम खुद हैं। यह कथन मेरे मामले में बहुत सच है। अगर मैंने अपने अमीर डैडी की बात सुनी होती और बस अपने फार्मूले का अनुसरण किया होता तो मैं आर्थिक दृष्टि से बहुत ज़्यादा अच्छी हालत में होता। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न यह है, क्या आप अपनी योजना के हिस्से के रूप में एक सरल फार्मूला खोजने और उस पर अमल करने को तैयार हैं, जब तक कि आप अपने वित्तीय लक्ष्य तक न पहुँच जाएँ? हाँ या नहीं? धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय नौ की तरफ़, जो है आप अपने लिए सही योजना कैसे खोज सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। अध्याय नौ। आप अपने लिए सही योजना कैसे खोज सकते हैं? मैं वह योजना कैसे खोजूं जो मेरे लिए सही हो? यह एक ऐसा सवाल है जो मुझसे बार बार पूछा जाता है।
मेरा सामान्य जवाब यह होता है कि यह चरणों में होता है। पहला, अपना समय लें, अब तक के जीवन के बारे में शांति से सोचें। शांति से सोचने में कई दिनों का समय लें, अगर ज़रूरत हो तो कई सप्ताह भी लगाएँ। दूसरा, शांति के इन पलों में खुद से पूछें, मैं जीवन नामक इस उपहार से क्या चाहता हूँ? तीसरा, कुछ समय तक किसी दूसरे से इस बारे में बात न करें। कम से कम जब तक आपको पक्का न हो जाए कि आप वह जान गए हैं, जो आप चाहते हैं। अक्सर लोग या तो अनजाने में या जानबूझकर दूसरों की इच्छाओं का सम्मान नहीं करते हैं। वे तो उन पर वे इच्छाएँ थोपना चाहते हैं, जो वे उनके लिए खुद चाहते हैं। गहरे अंदरूनी सपनों के सबसे बड़े हत्यारे आपके मित्र और परिवार के सदस्य हैं, जो कहते हैं, ओह, बेवकूफ़ी मत करो, या तुम यह नहीं कर सकते। चौथा, याद रखें कि बिल गेट्स की उम्र 20 से कुछ अधिक थी, जब उन्होंने पचास हज़ार डॉलर से शुरुआत की थी। आज वे संसार के सबसे अमीर आदमी हैं, जिसके पास 90 अरब डॉलर हैं। यह बड़ा अच्छा रहा कि उन्होंने बहुत सारे लोगों के विचार नहीं पूछे कि उनके हिसाब से उनके जीवन के लिए क्या संभव है। पांचवा, पेशेवर निवेशकों से मिलें। सारी निवेश योजनाएँ वित्तीय योजना से शुरू होती है। पेशेवर व्यक्ति जो कहता है, अगर वह आपको पसंद नहीं आता तो किसी दूसरे को खोजें। आप किसी बीमारी के लिए दूसरे डॉक्टर की राय लेते हैं तो फिर अपनी आर्थिक चुनौतियों के लिए कई लोगों की राय क्यों न लें? वित्तीय सलाहकार कई प्रकार के होते हैं। सलाहकार कोई कोच या मार्गदर्शक भी हो सकता है, जिसने वह काम किया हो, जिसे आप करना चाहते हैं। ऐसा सलाहकार खोजें जो लिखित वित्तीय योजना तैयार करने में आपकी मदद करने हेतु योग्य हो। कई वित्तीय सलाहकार विभिन्न प्रकार के उत्पाद बेचते हैं। बीमा एक ऐसा ही उत्पाद है। बीमा एक बहुत अहम उत्पाद है और आपको इसे अपनी वित्तीय योजना का हिस्सा बनाने पर विचार करना चाहिए, खासतौर पर तब जब आप पहले पहल शुरू कर रहे हों। मिसाल के तौर पर, अगर आपके पास कोई पैसा नहीं है, लेकिन तीन बच्चे हैं, तो बीमा महत्वपूर्ण है, ताकि अगर आप मर जाएँ, आपको चोट लग जाए या किसी भी कारण से आप अपनी निवेश योजना को पूरा करने में असमर्थ रहें तो परिवार सुरक्षित रहे। बीमा सुरक्षा का जाल है। यह आर्थिक दायित्वों और कमज़ोर जगहों से रक्षा का कवच है। इसके अलावा अगर आप अमीर बनते हैं तो आपकी आर्थिक स्थिति और आर्थिक आवश्यकताएँ बदलने पर बीमे की भूमिका और वित्तीय योजना में बीमे का प्रकार बदल सकता है। इसलिए अपनी योजना के इस हिस्से को अद्यतन रखें।
दो साल पहले मेरी एक अपार्टमेंट बिल्डिंग का एक किराएदार अपने क्रिसमस ट्री की बत्तियाँ दिन भर जलती छोड़ गया। आग लग गई, परंतु फायर ब्रिगेड के दस्ते आग बुझाने वहाँ पहुँच गए। मैं कभी लोगों के किसी समूह के प्रति इतना कृतज्ञ नहीं हुआ। घटनास्थल पर आने वाले अगले लोग मेरा बीमा एजेंट और उसका सहयोगी था। उस दिन जिन लोगों को देखकर मैं कृतज्ञ हुआ, उनमें से दूसरे सबसे महत्वपूर्ण समूह थे। अमीर डैडी हमेशा कहते थे, बीमा किसी के जीवन की योजना में एक बहुत महत्वपूर्ण उत्पाद है। बीमे के साथ समस्या यह है कि जब आपको इसकी ज़रूरत होती है, तब आप इसे कभी नहीं खरीद सकते। तो आपको यह अनुमान लगाना होता है कि आपकी क्या ज़रूरत है, और फिर आप इसे उस उम्मीद से खरीदते हैं कि आपको इसकी ज़रूरत कभी नहीं पड़ेगी। बीमा बस मन की शांति है। महत्वपूर्ण टिप, कुछ वित्तीय सलाहकार विशेष आर्थिक स्तरों के लोगों की मदद करने के विशेषज्ञ होते हैं। दूसरे शब्दों में, कुछ सलाहकार सिर्फ़ अमीरों के साथ ही काम करते हैं, चाहे आपके पास पैसा हो या न हो। ऐसा सलाहकार खोजें जिसे आप पसंद करते हो और जो आपके साथ काम करने का इच्छुक हो। अगर आपका सलाहकार अच्छा काम करता है तो आप यह पा सकते हैं कि अब आपको उससे आगे के स्तर के सलाहकारों की ज़रूरत है। मेरी पत्नी किम और मैंने अपने पेशेवर सलाहकार कई बार बदले हैं, जिनमें डॉक्टर, वकील और अकाउंटेंट शामिल हैं। अगर वह व्यक्ति पेशेवर है तो वह समझ जाएगा, लेकिन भले ही आप सलाहकार बदलें, लेकिन सुनिश्चित करें कि आप अपनी योजना पर डटे रहें। तो आप अपनी योजना कैसे खोजते हैं? मेरा लक्ष्य यह था कि मैं 30 साल की उम्र से पहले मल्टीमिलियनियर बन जाऊँ। यह मेरी योजना का अंतिम परिणाम था। हालाँकि मैंने 30 साल की उम्र तक अपना लक्ष्य हासिल कर लिया, लेकिन समस्या यह थी कि मैंने तुरंत ही सारा पैसा गवा भी दिया। उस अनुभव के बाद मैंने अपनी योजना में खामियाँ खोजी, जिन्हें सुधारने की ज़रूरत थी, लेकिन मैंने अपनी सकल रणनीति बरकरार रखी। जब मैंने अपना पैसा गवा दिया तो मुझे तो बस अनुभव से मिली सीख के अनुसार अपनी योजना सुधारने की ज़रूरत थी। फिर मैंने अपना लक्ष्य दोबारा तय किया, आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त करना और 45 साल की उम्र तक मिलेनियर बनना। मैंने सैंतालीस साल की उम्र में अपना लक्ष्य हासिल कर लिया। मुद्दे की बात यह है कि मेरी योजना वही रही, मैं तो बस अधिक सीखता गया और उसके हिसाब से अपनी योजना को बेहतर बनाता गया। तो आप अपनी खुद की योजना कैसे खोजें? जवाब है, किसी आर्थिक कोच या मार्गदर्शक से मदद लें जो पहले ही वह कर चुका हो जो आप करना चाहते हैं। उनसे उनकी योग्यताएँ बताने को कहें और कई लोगों से मिलें।
इस बात की संभावना है कि इससे आपकी आँखें खुल जाएँगी। यथार्थवादी लक्ष्य तय करें। मैंने पाँच वर्ष में मल्टीमिलियनियर बनने का लक्ष्य तय किया था। हालाँकि, क्योंकि यह मेरे लिए यथार्थवादी था, यह यथार्थवादी इसलिए था क्योंकि अमीर डैडी मेरा मार्गदर्शन कर रहे थे। हालाँकि वे मेरा मार्गदर्शन कर रहे थे, लेकिन इसका यह मतलब नहीं था कि मुझसे गलतियाँ नहीं हुई। मैंने बहुत सी गलतियाँ की, जिस वजह से मैंने बहुत जल्दी सारा पैसा गंवा दिया। जैसे मैंने कहा था, अगर मैं बस अपने अमीर डैडी की योजना पर चला होता तो जीवन बहुत अधिक आसान होता। बहरहाल, युवा होने के कारण मुझे चीज़ों को अपने तरीके से करना था। इसलिए यथार्थवादी लक्ष्यों से शुरुआत करें, फिर शिक्षा और अनुभव बढ़ने पर लक्ष्यों को बेहतर बनाएँ या उन्हें आगे बढ़ाएँ। हमेशा याद रखें कि मैराथन में दौड़ने से पहले चलकर शुरुआत करना सबसे अच्छा होता है। आप पहले कदम उठाकर अपनी खुद की योजना खोज सकते हैं। किसी पेशेवर व्यक्ति से मिलकर शुरुआत करें और यथार्थवादी लक्ष्य तय कर लें। यह जानते हुए कि आपके बदलने पर लक्ष्य भी बदलेंगे, लेकिन योजना पर डटे रहें। अधिकतर लोगों के लिए अंतिम योजना होती है आर्थिक स्वतंत्रता का एहसास पाना, पैसे के लिए काम करने की दैनिक दास्ता से मुक्त होना। एहसास यह करें कि निवेश एक टीम खेल है। इस पुस्तक में मैं आपको अपनी आर्थिक टीम का महत्व बताऊँगा। मैंने देखा है, बहुत सारे लोग यह सोचते हैं कि उन्हें चीज़ें खुद के दम पर करने की ज़रूरत है। देखिए, कुछ चीज़ें बेशक आपको अपने दम पर करने की ज़रूरत होती है, लेकिन कई बार आपको एक टीम की ज़रूरत भी होती है। वित्तीय बुद्धि यह जानने में आपकी मदद करती है कि कब चीज़ें अपनी दम पर करें और कब मदद मांगें। पैसे के मामले में कई लोग अक्सर अकेले ही और खामोशी से कष्ट उठाते हैं। संभवतः उनके माता पिता ने भी यही किया था। जब आपकी योजना विकसित होती है तो आप अपनी टीम के नए सदस्यों से मिलना शुरू करेंगे, जो आपके वित्तीय सपनों को साकार करने में आपकी मदद करेंगे। आपकी वित्तीय टीम के सदस्यों में ये शामिल हो सकते हैं। बैंकर, अकाउंटेंट, वकील, दलाल, बुक कीपर बीमा एजेंट, सफल मार्गदर्शक। आप निश्चित रूप से इन लोगों के साथ लंच मीटिंग्स तय कर सकते हैं। अमीर डैडी ने यही किया था और इन मीटिंग्स में ही मैंने व्यवसाय, निवेश तथा बहुत अमीर बनने की प्रक्रिया के बारे में सबसे ज़्यादा सीखा था।
याद रखें, टीम के सदस्य को खोजना काफ़ी हद तक व्यावसायिक साझेदारी खोजने जैसा है, क्योंकि टीम के सदस्य कई मायनों में यही होते हैं। वे साझेदार हैं, वे सबसे महत्वपूर्ण व्यवसाय में मदद कर रहे हैं, आपके जीवन का व्यवसाय। हमेशा अमीर डैडी की कही बात याद रखें, चाहे आप किसी दूसरे के लिए काम करते हो या खुद के लिए। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको अपने व्यवसाय का ध्यान खुद रखना होगा। और अगर आप अपने व्यवसाय का ध्यान खुद रखते हैं तो आपके लिए सबसे अच्छी तरह काम करने वाली योजना धीरे धीरे प्रकट हो जाएगी। तो अपना समय लें, एक दिन में एक कदम उठाएँ और आपके पास अच्छे अवसर हैं कि आप जीवन में जो चाहते हैं, वह हर चीज़ आपको मिल जाएगी। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। मेरी योजना दरअसल नहीं बदली है। बहरहाल, कई मायनों में यह नाटकीय रूप से बदल गई है। मेरी योजना के बारे में यह नहीं बदला है कि मैंने कहाँ शुरू किया था और अंततः मैं अपने जीवन से क्या चाहता हूँ। कई गलतियों, सीखने के अनुभवों, जीतने, हारने, उतार चढ़ावों के माध्यम से मैं बड़ा हुआ हूँ और मैंने रास्ते भर ज्ञान व बुद्धिमानी हासिल की है। मेरी योजना लगातार संशोधन की अवस्था में रहती है, क्योंकि मैं लगातार संशोधन की अवस्था में रहता हूँ। जैसा कि एक बार कहा था, ज़िंदगी एक निर्मम शिक्षिका है। यह पहले आपको सजा देती है और फिर सबक सिखाती है। इसे पसंद करें या न करें, यही सीखने की सच्ची प्रक्रिया है। हम में से अधिकतर ने कहा है, अगर मैं तब वह जानता जो अब जानता हूँ तो जीवन अलग होता। तो मेरे लिए अपनी योजना का अनुसरण करने पर ठीक यही हुआ। मेरी योजना बुनियादी तौर पर वही है, मगर वह बहुत अलग है, क्योंकि मैं अलग हो गया हूँ। मैं आज वह नहीं करूँगा जो मैंने 20 साल पहले किया था। मगर यह बात भी है कि मैंने 20 साल पहले जो किया था, अगर मैंने वह नहीं किया होता तो मैं वहाँ नहीं होता जहाँ मैं आज हूँ। वह नहीं जानता होता जो मैं आज जानता हूँ। मिसाल के तौर पर, मैं अपना कारोबार 20 साल पहले जिस तरह चलाता था, आज नहीं चलाता हूँ। मगर मेरे पहले बड़े कारोबार के डूबने और खुद को उस मलबे से बाहर निकालने के फलस्वरूप ही मैं बेहतर व्यवसायी बन पाया। तो हालाँकि 30 साल की उम्र तक मैं मिलेनियर बनने के अपने लक्ष्य तक पहुँच गया था, लेकिन पैसा डूबने की वजह से ही मैं आज मिलेनियर हूँ। समय योजना के अनुसार बस मेरी उम्मीद से थोड़ा ज़्यादा समय लगा। और जब बात निवेश की आती है तो मैंने अपने अच्छे निवेशों से जितना सीखा, उससे ज़्यादा मैंने अपने बुरे निवेशों से सीखा। उन निवेशों से जहाँ मैंने अपना पैसा गवा दिया।
मेरे अमीर डैडी ने कहा कि अगर मैं दस निवेश करता हूँ तो तीन अच्छी तरह चलेंगे और आर्थिक छक्के साबित होंगे। पाँच शायद फुस्सी बम निकले और कुछ नहीं करेंगे और दस में से दो होंगे जो तबाही मचा देंगे। मगर मैं उन दो वित्तीय तबाहियों से जितना सीखूँगा, उतना अपने तीन छक्कों से नहीं सीख पाऊँगा। वास्तव में उन दो तबाहियों की बदौलत ही मैं अगली बार आसानी से छक्के मार पाया। जब मैं बैटिंग करने उतरा और यह सब योजना का हिस्सा है तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न यह है, क्या आप एक सरल योजना से शुरू करने, उस योजना को सरल बनाए रखने, लेकिन सीखने और सुधार करने के इच्छुक हैं, जब योजना आपको बताती है कि आपको रास्ते में क्या सीखने की ज़रूरत है। दूसरे शब्दों में, योजना दरअसल नहीं बदलती है, लेकिन क्या आप उस योजना को यह अनुमति देना चाहते हैं कि यह आपको बदल दे? हाँ या नहीं? धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय दस की तरफ़, जो है इसी वक्त निर्णय लें कि आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं। आपका दिन शुभ हो। अध्याय दस। इसी वक्त निर्णय लें कि आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं। निवेशक सबक तीन चयन के महत्व पर था। उसमें बताया गया था कि वित्तीय क्षेत्र में तीन बुनियादी मूल्य होते हैं, जिनमें से हमें चुनाव करना होता है। वे थे, पहला, सुरक्षित बनना, दूसरा, आरामदेह बनना, या तीसरा, अमीर बनना। ये व्यक्तिगत चयन बहुत महत्वपूर्ण है और इन्हें हल्के में नहीं लिया जाना चाहिए। 1973 में जब मैं वियतनाम युद्ध से लौटा तो मेरे सामने ये विकल्प मौजूद थे। अमीर डैडी ने एयरलाइनों में पायलट की नौकरी के मेरे विकल्प पर बातचीत करते हुए कहा था, देखो, शायद एयरलाइनों की नौकरी आगे चलकर उतनी सुरक्षित न हो। मुझे लगता है कि अगले कुछ सालों में एयरलाइनों को मुश्किल समय से गुजरना पड़ेगा। अगर तुम्हारा रिकॉर्ड साफ़ सुथरा रहा है तो तुम्हें उस पेशे में नौकरी की सुरक्षा मिल सकती है, बशर्ते तुम वाकई यही चाहते हो। फिर उन्होंने मुझसे पूछा, क्या मैं स्टैंडर्ड ऑयल ऑफ़ कैलिफ़ोर्निया वाली अपनी पुरानी नौकरी पाना चाहता था, जो मैंने सिर्फ़ पाँच महीने तक की थी, जिसके बाद मैं मरीन कॉर्प्स में भर्ती होने के लिए फ़्लाइट स्कूल चला गया था? क्या तुम्हें उनका पत्र नहीं मिला था कि जब सेना में तुम्हारा काम पूरा हो जाएगा तो स्टैंडर्ड ऑयल तुम्हें दोबारा कर्मचारी के रूप में रख लेगा?
उन्होंने कहा था कि उन्हें खुशी होगी अगर मैं दोबारा आवेदन करूँ। मैंने जवाब दिया, लेकिन उन्होंने कोई गारंटी नहीं दी थी। लेकिन क्या यह काम करने के लिए अच्छी कंपनी नहीं रहेगी? क्या तनख्वाह बहुत अच्छी नहीं थी? बहुत अच्छी थी, मैंने कहा। स्टैंडर्ड ऑयल बेहतरीन कंपनी है, लेकिन मैं वहाँ नहीं लौटना चाहता, मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। और तुम सबसे ज़्यादा क्या चाहते हो? अमीर डैडी ने तीन विकल्पों की ओर संकेत करते हुए पूछा। तुम सबसे ज़्यादा क्या चाहते हो? सुरक्षित रहना, आरामदेह होना या अमीर बनना? मेरे दिल की गहराई से ज़ोर का जवाब आया, अमीर बनना। यह बरसों में नहीं बदला था। हालाँकि इस इच्छा और बुनियादी मूल्य को मेरे परिवार में काफ़ी हद तक नीचे दबा दिया गया था, जहाँ नौकरी और आर्थिक सुरक्षा ही सर्वोच्च प्राथमिकता थी, जहाँ अमीरों को बुरा, अशिक्षित व लोभी समझा जाता था। मैं एक ऐसे परिवार में बड़ा हुआ था, जहाँ डिनर टेबल पर पैसे संबंधी बातचीत नहीं होती थी, क्योंकि यह गंदा विषय था और बौद्धिक बातचीत करने लायक नहीं था। लेकिन अब जब मैं 25 साल का हो गया था तो मैं अपनी व्यक्तिगत सच्चाई को सामने आने की अनुमति दे सकता था। मैं जानता था कि सुरक्षित रहने और आरामदेह होने के बुनियादी मूल्य मेरी सूची में सबसे ऊपर नहीं थे। मेरे लिए तो अमीर बनना ही सर्वोच्च बुनियादी मूल्य था। तब अमीर डैडी ने मुझसे बुनियादी वित्तीय प्राथमिकताओं की सूची बनवाई। मेरी सूची इस क्रम में थी। पहला, अमीर बनना। दूसरा, आरामदेह होना। और तीसरा, सुरक्षित होना। अमीर डैडी ने मेरी सूची को देखकर कहा, ठीक है, अब पहला कदम है आर्थिक दृष्टि से सुरक्षित बनने की वित्तीय योजना लिखना। क्या? मैंने पूछा। मैंने आपको बताया ना कि मैं अमीर बनना चाहता हूँ, सुरक्षित बनने की योजना लिखने की क्या ज़रूरत है? अमीर डैडी हंस दिए, जैसा मैंने सोचा था। उन्होंने कहा, संसार तुम जैसे लोगों से भरा पड़ा है, जो बस अमीर बनना चाहते हैं। समस्या यह है कि तुम जैसे अधिकतर लोग इसमें कामयाब नहीं होते हो, क्योंकि तुम यह नहीं समझ पाते हो कि आर्थिक दृष्टि से सुरक्षित होने या आर्थिक दृष्टि से आरामदेह होने का मतलब क्या है। हालाँकि तुम जैसे कुछ लोग यह करने में कामयाब हो सकते हो, लेकिन सच्चाई यह है कि दौलत की राह लापरवाह लोगों की, तुम जैसे लोगों की बर्बाद ज़िंदगी से भरी पड़ी है। मेरा मन चीखने चिल्लाने को हो रहा था। ज़िंदगी भर मैं अपने गरीब डैडी के साथ रहा था, जो सुरक्षा को सबसे ज़्यादा महत्व देते थे। अब जब मैं आखिरकार इतना बड़ा हो गया था कि अपने गरीब डैडी के मूल्यों से बाहर निकल सकूँ, तो मेरे अमीर डैडी मुझसे वही चीज़ करने को कह रहे थे। मैं चीखने चिल्लाने के लिए तैयार था। मैं सुरक्षित नहीं, अमीर बनने के लिए तैयार था।
तीन सप्ताह बाद जाकर मैं अमीर डैडी से दोबारा बातचीत कर पाया। मैं बहुत विचलित था। उन्होंने वह हर चीज़ मेरी तरफ़ उछाल दी थी, जिससे दूर जाने की मैंने सर्वश्रेष्ठ कोशिश की थी। मैं आखिरकार शांत हो गया और मैंने अगले सबक के लिए उन्हें फ़ोन किया। दोबारा मुलाकात होने पर अमीर डैडी ने पूछा, क्या तुम सुनने को तैयार हो? मैंने सिर हिलाते हुए कहा, मैं तैयार हूँ, लेकिन सचमुच इच्छुक नहीं हूँ। पहला कदम, अमीर डैडी ने शुरू करते हुए कहा, मेरे वित्तीय सलाहकार को फ़ोन करो, उनसे कहना, मैं आजीवन वित्तीय सुरक्षा के लिए एक लिखित वित्तीय योजना चाहता हूँ। ठीक है, मैंने कहा। दूसरा कदम, अमीर डैडी ने कहा, बुनियादी आर्थिक सुरक्षा की लिखित योजना बन जाने के बाद मुझे फ़ोन करना, फिर हम उस पर चर्चा करेंगे। सबक खत्म हुआ, अलविदा। एक महीने बाद मैंने उन्हें दोबारा फ़ोन किया। मेरे पास योजना थी और मैंने उन्हें यह दिखा दी। अच्छी बात है, उन्होंने कहा, क्या तुम इस पर चलने को तैयार हो? मुझे ऐसा नहीं लगता, मैंने कहा, यह बहुत बोरिंग और स्वचालित है। इसे ऐसा ही होना चाहिए, अमीर डैडी ने कहा। इसे मशीनी, स्वचालित और बोरिंग होना ही चाहिए, लेकिन मैं तुमसे इसका अनुसरण नहीं करा सकता। हालाँकि मैं ऐसा करने की सलाह देता हूँ। मैं अब शांत हो रहा था। मैंने पूछा, अब क्या? अब अपना सलाहकार खुद खोजो और एक योजना बनाओ कि आर्थिक दृष्टि से आरामदेह कैसे बनना है, अमीर डैडी ने कहा। आपका मतलब है एक दीर्घकालीन वित्तीय योजना जो थोड़ी अधिक आक्रामक हो? मैंने पूछा। सही समझे, अमीर डैडी ने कहा। यह अधिक रोमांचक है, मैंने कहा, मैं यह खुशी खुशी कर सकता हूँ। अच्छी बात है, अमीर डैडी ने कहा। योजना तैयार होने पर मुझे बताना। चार महीने बाद जाकर मैं अमीर डैडी से दोबारा मिल पाया। यह योजना बनाना आसान नहीं था, कम से कम उतना आसान नहीं था जितना मैंने सोचा था। मैं समय समय पर फोन के ज़रिए अमीर डैडी से संपर्क में रहा, लेकिन योजना लिखने में मेरी उम्मीद से ज़्यादा समय लग रहा था। बहरहाल, यह प्रक्रिया बहुत मूल्यवान थी, क्योंकि मैंने कई वित्तीय सलाहकारों से बात करके बहुत कुछ सीखा था। मैं उन अवधारणाओं को ज़्यादा अच्छी तरह समझने लगा जो अमीर डैडी मुझे सिखाने की कोशिश कर रहे थे। मैंने जो सबक सीखा वह यह था कि जब तक मैं यह स्पष्ट नहीं कर लेता कि मैं क्या चाहता हूँ, तब तक सलाहकार इस बारे में मेरी कोई मदद नहीं कर सकता कि मैं अपने लक्ष्य कैसे हासिल करूँ।
आखिरकार मैं अमीर डैडी से मिलने और उन्हें अपनी योजना बताने में कामयाब हुआ। अच्छा कुछ देर तक उन्होंने बस इतना ही कहा। वे बैठकर योजना को देखते रहे और फिर उन्होंने पूछा तो तुमने अपने बारे में क्या सीखा? मैंने सीखा कि दरअसल यह स्पष्ट करना आसान नहीं है कि मैं अपने जीवन से क्या चाहता हूँ, क्योंकि आजकल हमारे पास बहुत सारे विकल्प हैं और उनमें से कई विकल्प रोमांचक दिखते हैं। बहुत अच्छे, वे बोले। इसलिए तो आजकल बहुत सारे लोग इस नौकरी से उस नौकरी या इस व्यवसाय से उस व्यवसाय में कूदते रहते हैं और वहाँ कभी नहीं पहुँच पाते जहाँ वे आर्थिक दृष्टि से पहुँचना चाहते हैं। इसलिए वे अक्सर अपनी सबसे कीमती संपत्ति यानी अपने समय को गंवा देते हैं और कमोबेश बिना किसी योजना के जीवन भर भटकते रहते हैं। वे जो कर रहे हैं, उनसे वे खुश तो हो सकते हैं, लेकिन वे दरअसल यह नहीं जानते कि वे किन चीज़ों से वंचित रह रहे हैं। बिल्कुल ठीक, मैंने सहमत होते हुए कहा। इस बार सिर्फ़ सुरक्षित रहने के बजाय मुझे सचमुच सोचना पड़ेगा कि मैं अपने जीवन में क्या चाहता था। और हैरानी की बात यह थी कि मुझे उन विचारों को टटोलना पड़ा, जो पहले कभी मेरे दिमाग में आए ही नहीं थे। मतलब अमीर डैडी ने पूछा। देखिए, मैं अपने जीवन में सचमुच आरामदेह होना चाहता हूँ। तो मुझे यह सोचना है कि मैं जीवन में क्या पाना चाहता हूँ। जैसे दूर दराज के इलाकों की यात्रा करना, महँगी कारें, महँगी छुट्टियाँ, सैर सपाटा, अच्छे कपड़े, बड़े मकान आदि। मुझे अपने विचारों का विस्तार करके सचमुच भविष्य तक ले जाना पड़ा और यह पता लगाना पड़ा कि मैं अपने जीवन में क्या चाहता हूँ। और तुम्हें क्या पता लगा? अमीर डैडी ने पूछा। मुझे पता लगा कि सुरक्षा बहुत आसान थी, क्योंकि मैं केवल सुरक्षित बनने की योजना बना रहा था। मैं यह नहीं जानता था कि सचमुच आरामदेह होने का क्या मतलब है। सुरक्षित को स्पष्ट करना आसान था, लेकिन आरामदेह को परिभाषित करना मुश्किल था। अब मैं यह जानने के लिए बेताब हो रहा हूँ कि अमीर बनने का क्या मतलब है और मैं भारी दौलत हासिल करने की योजना कैसे बनाऊँ। अच्छी बात है, अमीर डैडी ने कहा। बहुत अच्छी बात है। उन्होंने आगे कहा, इतने सारे लोगों को अपने साधनों से कम जीने या मुश्किल दिनों के लिए बचत करने का आदि बनाया गया है कि वे कभी जान ही नहीं पाते कि उनके जीवन में क्या संभव हो सकता है। नतीजा यह होता है कि लोग सालाना छुट्टियों और सैर सपाटा करके या अच्छी कार खरीदकर कर्ज में चले जाते हैं या पैसे उड़ा देते हैं और इसके बाद अपराध बोध महसूस करते हैं।
वे यह पता लगाने का समय कभी नहीं निकालते कि आर्थिक दृष्टि से क्या संभव हो सकता था। बशर्ते उनके पास बस एक अच्छी वित्तीय योजना होती है और यह भयंकर बर्बादी है। आपने बिल्कुल सच कहा, मैंने कहा। सलाहकारों से मिलने और संभावनाओं पर बातचीत करके मैंने बहुत कुछ सीखा। मैंने सीखा कि मैं खुद को सस्ते में बेच रहा था। वास्तव में मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं बरसों से किसी नीची छत वाले मकान में चल रहा था। बचत करने, सुरक्षित रहने और अपने साधनों से कम में जीने की कोशिश कर रहा था। अब जब मेरे पास एक योजना है और आरामदेह बनने के संदर्भ में क्या संभव है तो मैं अमीर बनने के अर्थ को स्पष्ट करने के बारे में रोमांचित हूँ। अच्छी बात है, अमीर डैडी ने मुस्कुराकर कहा। युवा बने रहने की कुंजी यह निर्णय लेना है कि बड़े होकर तुम क्या बनना चाहते हो और फिर विकास करते रहना है। उन लोगों को देखने से ज़्यादा दुखद कुछ नहीं है जिन्होंने अपने जीवन की संभावनाओं को अनदेखा करते हुए खुद को सस्ते में बेच दिया। वे कंजूसी से बचत करके पाई पाई जोड़कर जीने की कोशिश करते हैं और इसे आर्थिक चतुराई मानते हैं। वास्तव में यह आर्थिक दृष्टि से खुद को सीमित करना है और जब उनकी उम्र बढ़ती है तो यह उनके चेहरे पर नज़र आता है और जीवन संबंधी उनके दृष्टिकोण में भी। आर्थिक अज्ञान की वजह से अधिकतर लोग अपना जीवन मानसिक पिंजरे में बंद रहकर ही गुजार देते हैं। वे जंगली शेरों जैसे दिखने लगते हैं, वे चिड़ियाघर के छोटे पिंजरे में फंसे रहते हैं। वे बस आगे पीछे कदम रखते हैं और सोचते हैं कि उस जीवन का क्या हुआ जिसे वे कभी जानते थे। योजना कैसे बनाई जाए, यह सीखने का समय निकालकर लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण खोज कर सकते हैं और यह पता लगा सकते हैं कि उनके जीवन में आर्थिक दृष्टि से क्या संभव है और यह अनमोल है। सतत नियोजन प्रक्रिया मुझे युवा भी रखती है। मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि मैं अधिक व्यवसाय बनाने, निवेश करने और अधिक पैसे बनाने में अपना समय क्यों लगाता हूँ। कारण यह है कि मुझे ऐसा करना अच्छा लगता है। हालाँकि मैं जो करता हूँ, उसे करने में मुझे बहुत से पैसे भी मिलते हैं, लेकिन इसे करने का मूल कारण यह है, पैसे बनाने से मैं युवा और जीवंत बना रहता हूँ। आप किसी महान चित्रकार से यह नहीं कहते कि एक बार सफल होने के बाद वह पेंटिंग करना छोड़ दे। तो फिर मैं क्यों व्यवसाय बनाना, निवेश करना और अधिक पैसे बनाना छोड़ दूँ? जिस तरह चित्र बनाने से चित्रकारों के दिल युवा और जीवंत बने रहते हैं, भले ही उनके शरीर की उम्र हो जाती है, उसी तरह मेरा भी यही हाल है।
मैंने पूछा तो आपने मुझसे अलग अलग स्तरों पर योजना बनवाई? उसका कारण क्या मुझे एहसास कराना था कि मेरे जीवन में आर्थिक दृष्टि से क्या संभव है? यही बात है, अमीर डैडी ने कहा। इसलिए योजना बनानी चाहिए। जीवन नामक इस ज़बरदस्त उपहार में क्या संभव हो सकता है? यह जितना ज़्यादा पता रहेगा, आप दिल से उतने ही ज़्यादा युवा बने रहेंगे। जो लोग सिर्फ़ सुरक्षा की खातिर योजना बनाते हैं या जो कहते हैं, रिटायर होने के बाद मेरी आमदनी कम हो जाएगी। वे समृद्धि के नहीं, अभाव के जीवन की योजना बना रहे हैं। अगर हमारे ईश्वर ने असीमित समृद्धि का संसार बनाया है तो आप खुद को कम तक सीमित रखने की योजना क्यों बनाई? शायद इसलिए क्योंकि लोगों को यही सोचना सिखाया गया है, मैंने कहा। और यह दुखद है, अमीर डैडी ने जवाब दिया। बहुत ही दुखद। जब अमीर डैडी और मैं वहाँ बैठे थे तो मेरे दिलो दिमाग में मेरे गरीब डैडी की तस्वीर उभर आई। मैं जानता था कि वे मुश्किल में थे और अपना जीवन दोबारा शुरू करने के लिए संघर्ष कर रहे थे। कई बार मैं उनके साथ बैठा था और उन्हें पैसे के बारे में कुछ चीज़ें समझाने की कोशिश की थी। बहरहाल, आमतौर पर हम में बहस छिड़ जाती थी। मैं सोचता हूँ कि जब दो लोग अलग अलग बुनियादी मूल्यों से संवाद करते हैं, एक सुरक्षा के मूल्य से और दूसरा अमीर बनने के मूल्य से तो अक्सर बातचीत में इस तरह का विकार आ ही जाता है। हालाँकि मैं अपने डैडी से प्रेम करता था, लेकिन हम में धन, दौलत और समृद्धि के विषय पर संवाद नहीं हो सकता था। आखिरकार मैंने फैसला किया कि उन्हें अपना जीवन जीने दूँ और मैं अपना जीवन जीने पर ध्यान केंद्रित करूँ। अगर उन्हें पैसे के बारे में कभी कुछ जानना होगा तो बेहतर यही रहेगा कि वे खुद पूछें। बिना पूछे मदद करने की कोशिश में कोई तुक नज़र नहीं आ रही है। उन्होंने कभी नहीं पूछा। आर्थिक क्षेत्र में मदद की कोशिश करने के बजाय मैंने निर्णय लिया कि मैं उनकी कमजोरियों को नज़रअंदाज करूँ और उनकी शक्तियों की खातिर उन्हें प्रेम करूँ। आखिरकार प्रेम और सम्मान धन से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। पुनरावलोकन में मेरे असल डैडी के पास केवल एक ही योजना थी, नौकरी की सुरक्षा के ज़रिए वित्तीय सुरक्षा। समस्या यह थी कि जब उन्होंने अपने बॉस के खिलाफ चुनाव लड़ा तो उनकी योजना ढेर हो गई। वे समय के हिसाब से योजना में संशोधन नहीं कर पाए और सिर्फ़ सुरक्षा की खातिर योजना बनाते रहे। उनकी किस्मत अच्छी रही कि उनकी आर्थिक जरूरतें पेंशन, सामाजिक सुरक्षा और मेडिकेयर से पूरी हो रही थी। अगर ये सुरक्षा जाल न होता तो वे बहुत बुरी आर्थिक स्थिति में होते।
वास्तविकता यह थी कि उन्होंने अभाव, न्यूनतम जीवन स्तर के संसार की योजना बनाई थी और उन्हें यही मिला। दूसरी तरफ़ मेरे अमीर डैडी ने आर्थिक समृद्धि के संसार की योजना बनाई थी और इसे उन्होंने हासिल भी किया था। दोनों ही जीवन शैलियों में योजना की आवश्यकता थी। दुखद बात यह है कि अधिकतर लोग अभाव के संसार की योजना बनाते हैं। हालाँकि आर्थिक समृद्धि का एक समांतर संसार भी संभव है। बस इसमें एक योजना की ज़रूरत होती है। तो मानसिक दृष्टिकोण का प्रश्न है, क्या आपके पास ये बनने की लिखित वित्तीय योजना है? पहला, सुरक्षित, हाँ या नहीं। दूसरा, आरामदेह, हाँ या नहीं। तीसरा, अमीर, हाँ या नहीं। कृपया अमीर डैडी के सबक को याद रखें कि तीनों ही योजनाएँ महत्वपूर्ण है। भले ही अमीर बनना आपका पहला विकल्प हो, लेकिन सुरक्षा और आरामदेह स्तरों की योजनाएँ आपको फिर भी अमीर बनने की योजना से पहले बनानी होगी। मुद्दे की बात यह है कि अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको तीनों योजनाओं को लिखने की ज़रूरत होगी। एक योजना सुरक्षित रहने की, एक योजना आरामदेह होने की और एक योजना अमीर बनने की। आरामदेह होने के लिए आपको सिर्फ़ दो योजनाओं की ज़रूरत होती है और सुरक्षित रहने के लिए आपको सिर्फ़ एक योजना की ज़रूरत होती है। याद रखें, सौ में से सिर्फ़ तीन अमेरिकी ही अमीर हैं। उनमें से अधिकतर एक से अधिक योजना नहीं बनाते हैं। बहुतों के पास तो किसी तरह की कोई लिखित वित्तीय योजना होती ही नहीं है। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय ग्यारह की तरफ़। हर योजना की एक कीमत होती है। आपका दिन शुभ हो। अध्याय ग्यारह। हर योजना की एक कीमत होती है। अमीर बनने की योजना और आरामदेह या सुरक्षित होने की योजना के बीच क्या फ़र्क होता है? मैंने पूछा। अमीर डैडी अपने पीले पैड की ओर मुड़े और उस पर ये शब्द लिख दिए। नंबर एक, सुरक्षित। नंबर दो, आरामदेह। नंबर तीन, अमीर। फिर उन्होंने पूछा, तुम्हारा मतलब है अमीर, सुरक्षित और आरामदेह होने के बीच में? यही मैं पूछना चाहता हूँ, मैंने प्रतिक्रिया दी। फ़र्क कीमत का है, अमीर डैडी ने कहा। अमीर बनने और बाकी दोनों स्तरों की योजना, अमीर बनने और बाकी दोनों स्तरों की वित्तीय योजनाओं में कीमत का ज़बरदस्त अंतर होता है।
मैंने पूछा, आपका मतलब है अमीर बनने की वित्तीय योजना में पैसे के अलावा भी कीमत चुकानी पड़ती है? देखो, अधिकतर लोगों को ऐसा लगता है कि कीमत पैसों के संदर्भ में नापी जाती है, लेकिन ज़्यादा गौर से देखने पर तुम पाओगे कि कीमत पैसे में नहीं नापी जाती है। यह तो दरअसल समय में नापी जाती है। समय और आर्थिक संपत्तियों की तुलना की जाए तो समय दरअसल अधिक कीमती होता है। मैंने मुँह बनाते हुए वह समझने की कोशिश की जो अमीर डैडी मुझे बता रहे थे। आपका क्या मतलब है? कीमत समय के संदर्भ में नापी जाती है? इसका कोई उदाहरण दें। निश्चित रूप से अमीर डैडी ने कहा, अगर मैं लॉस एंजलिस से न्यूयॉर्क जाना चाहता हूँ तो बस में कितना किराया लगेगा? मुझे नहीं पता, शायद सौ डॉलर से कम, मैंने जवाब दिया। मैंने कभी लॉस एंजलिस से न्यूयॉर्क तक का बस टिकट नहीं खरीदा। मैंने भी नहीं खरीदा, अमीर डैडी ने कहा। अब मुझे बताओ कि लॉस एंजलिस से न्यूयॉर्क तक के विमान के टिकट की लागत कितनी होगी? एक बार फिर, मुझे सचमुच नहीं मालूम, लेकिन मुझे लगता है कि यह 500 डॉलर के करीब आता होगा, मैंने जवाब दिया। काफ़ी करीब है, अमीर डैडी ने कहा। अब मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूँ, कीमत में अंतर क्यों है? तुम दोनों ही मामलों में लॉस एंजलिस से न्यूयॉर्क तक की यात्रा कर रहे हो, विमान के टिकट के लिए तुम्हें ज़्यादा पैसे क्यों चुकाने होंगे? ओह, मैं समझ गया, मैंने कहा और उस बात को समझने लगा जो अमीर डैडी कहने की कोशिश कर रहे थे। मैं विमान के टिकट के लिए ज़्यादा पैसे इसलिए देता हूँ क्योंकि मैं समय बचा रहा हूँ। इसे समय बचाने के बजाय समय खरीदना मानो। जिस पल तुम समय को कीमती मानने लगते हो और यह सोचने लगते हो कि इसकी एक कीमत होती है, उसी पल तुम ज़्यादा अमीर बनने लगोगे। मैं बैठकर सोचता रहा। अमीर डैडी जो कह रहे थे, उसे मैं दरअसल पूरी तरह नहीं समझ पा रहा था, लेकिन मैं जानता था कि यह उनके लिए महत्वपूर्ण था। मैं कुछ कहना तो चाहता था, लेकिन यह नहीं जानता था कि क्या कहूँ। समय मूल्यवान है, मैं इस विचार को समझता तो था, लेकिन मैंने इसके बारे में दरअसल कभी सोचा ही नहीं था कि इसकी एक कीमत होती है। समय बचाने के बजाय समय खरीदने का विचार अमीर डैडी के लिए महत्वपूर्ण था, लेकिन यह उस समय तक मेरे लिए महत्वपूर्ण नहीं था।
आखिरकार मेरे मानसिक द्वंद्व को भांपते हुए अमीर डैडी ने खामोशी तोड़ते हुए कहा, मैं शर्त लगाता हूँ कि तुम्हारा परिवार बचाओ और बचत जैसे शब्दों का बहुत इस्तेमाल करता होगा। मैं शर्त लगाता हूँ कि तुम्हारी माँ अक्सर कहती होंगी कि वे शॉपिंग करते समय पैसे बचाने की कोशिश करती हैं और तुम्हारे डैडी सोचते होंगे कि उनके पास बचत में जो पैसा है वह महत्वपूर्ण है। हाँ, वे ऐसा करते हैं, मैंने जवाब दिया। तो इसका आप क्या मतलब निकालते हैं? देखो, वे बचत की कोशिश में कड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन वे बहुत सा समय भी बर्बाद करते हैं। मैंने देखा है कि किराने की दुकानों में खरीदार कुछ डॉलर बचाने की खातिर घंटों समय बर्बाद कर देते हैं। अमीर डैडी ने कहा, हो सकता है कि वे पैसे की बचत कर ले, लेकिन वे बहुत सा समय बर्बाद कर देते हैं। लेकिन क्या बचत महत्वपूर्ण नहीं है? मैंने पूछा, क्या आप बचत करके अमीर नहीं बन सकते? मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि बचत महत्वपूर्ण नहीं है, अमीर डैडी ने आगे कहा, और हाँ, यह बात भी है कि तुम बचत करके अमीर भी बन सकते हो। मैं तो बस यह कह रहा हूँ कि कीमत दरअसल समय से नापी जाती है। एक बार फिर मैंने अपना मुँह सिकोड़ा और उनकी कही बातों से जूझने लगा। देखो, अमीर डैडी ने कहा, तुम बचत करके अमीर बन सकते हो और तुम सस्ते बनकर भी अमीर बन सकते हो, लेकिन इसमें बहुत लंबा समय लगता है, जैसे कि थोड़े पैसे बचाने के लिए बस यात्रा में लॉस एंजलिस से न्यूयॉर्क जाने में लगता है। बहरहाल, असली कीमत समय से नापी जाती है। दूसरे शब्दों में 500 डॉलर में विमान से जाने में पाँच घंटे लगते हैं और 100 डॉलर में बस से जाने में पाँच दिन का समय लग सकता है। गरीब लोग पैसे में नापते हैं, लेकिन अमीर लोग समय में नापते हैं। शायद इसलिए बसों में सफ़र करने वाले ज़्यादातर लोग गरीब रहते हैं, क्योंकि उनके पास पैसा कम, समय अधिक रहता है। मैंने पूछा, क्या इसलिए वे बस में सफ़र करते हैं? यह उसका हिस्सा है, अमीर डैडी ने सिर हिलाते हुए कहा। इस तरह उन्होंने बताया कि वे हमारी बातचीत के रुख से खुश नहीं थे, क्योंकि वे पैसे को समय से ज़्यादा मूल्यवान मानते थे। मैंने अंधेरे में तीर चलाते हुए कहा, काफ़ी करीब है, अमीर डैडी ने कहा। मैंने गौर किया है कि किसी व्यक्ति के पास जितना कम पैसा होता है, वह उसे उतनी ही कसकर चिपकाए रखता है। मैं बहुत से गरीब लोगों से मिला हूँ, जिनके पास बहुत सा पैसा होता है। मैंने आश्चर्य से पूछा, गरीब लोग जिनके पास बहुत सा पैसा होता है? हाँ, अमीर डैडी ने कहा।
उनके पास बहुत सा पैसा होता है, क्योंकि वे पैसे को इस तरह पकड़े रहते हैं, मानो उसमें कोई जादुई मूल्य हो। इसलिए उनके पास बहुत सा पैसा होता है, लेकिन वे उतनी ही गरीबी में रहते हैं, मानो वे कंगाल हों। तो अक्सर अमीरों के बजाय गरीब लोग पैसे को ज़्यादा पकड़े रहते हैं, मैंने पूछा। मैं पैसे को सिर्फ़ लेन देन का माध्यम मानता हूँ। वास्तविकता में पैसे का अपने आप में बहुत कम मूल्य होता है। तो जैसे ही मेरे पास पैसा आता है, मैं इसके बदले किसी सच्चे मूल्य की चीज़ को खरीद लेता हूँ। विडंबना यह है कि जो लोग पैसे को बुरी तरह जकड़ते हैं, उनमें से कई उस पैसे को लगभग मूल्यहीन चीज़ों पर उड़ा देते हैं और इसलिए वे गरीब होते हैं। वे ऐसी बातें करते हैं, बैंक में रखे पैसे जितना सुरक्षित, और जब वे अपनी कड़ी मेहनत से कमाई पैसे को खर्च करते हैं तो वे अपनी नकदी को कचरे में बदल डालते हैं। मैंने कहा तो आपकी तुलना में वे पैसे को अधिक मूल्यवान समझते हैं? हाँ, अमीर डैडी ने कहा। कई मामलों में गरीब और मध्यम वर्गीय लोग इसलिए संघर्ष करते हैं क्योंकि वे पैसे को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। वे इसे अपने सीने से चिपकाए रखते हैं, इसके लिए जी तोड़ मेहनत करते हैं, कंजूसी से जीकर पाई पाई बचाते हैं, सेल में खरीदारी करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा बचाने की पूरी कोशिश करते हैं। इनमें से कई लोग सस्ते या घटिया बनकर अमीर बनने की कोशिश करते हैं। हो सकता है कि खेल खत्म होने पर आपके पास बहुत सारा पैसा हो, लेकिन आप फिर भी सस्ते या घटिया ही रहते हैं। मैं नहीं समझ पाया, मैंने जवाब दिया। आप उन मूल्यों की बात कर रहे हैं जो मेरे मम्मी डैडी ने मुझमें भरने की कोशिश की थी। आप उस तरीके के बारे में बात कर रहे हैं जिस तरीके से मैं इस वक्त सोचता हूँ। मैं मरीन कॉर्प्स में हूँ और मुझे ज़्यादा पैसे नहीं मिलते हैं, इसलिए मैं स्वाभाविक तौर पर इसी तरह सोचता हूँ। मैं समझता हूँ, अमीर डैडी ने जवाब दिया। किफ़ायत और बचत की अपनी जगह है, लेकिन आज हम अमीर बनने की योजना और बाकी दोनों योजनाओं के फ़र्क पर बात कर रहे हैं। और फ़र्क कीमत का है, मैंने कहा। हाँ, अमीर डैडी ने कहा। और अधिकतर लोग सोचते हैं कि कीमत पैसे में नापी जाती है, और आप यह कह रहे हैं कि कीमत समय में नापी जाती है। मैंने कहा और वह समझने लगा, जो अमीर डैडी कहने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि समय पैसे से ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। सिर हिलाते हुए अमीर डैडी बोले, कई लोग अमीर बनना चाहते हैं या अमीरों के निवेशों में निवेश करना चाहते हैं, लेकिन अधिकतर लोग समय का निवेश नहीं करना चाहते, इसलिए सौ में से सिर्फ़ तीन अमेरिकी ही अमीर बनते हैं।
और उन तीन में से एक को यह पैसा विरासत में मिला है। अमीर डैडी ने एक बार फिर अपने पीले पैड पर उन तीन बुनियादी मूल्यों को लिख दिया, जिन पर हम बातचीत कर रहे थे। सुरक्षित, आरामदेह और अमीर। तुम स्वचालित प्रणाली या योजना बनाकर सुरक्षित और आरामदेह बनने के लिए निवेश कर सकते हो। वास्तव में अधिकतर लोगों को मैं इसी की सलाह देता हूँ, बस काम करो, अपना पैसा किसी पेशेवर मैनेजर या संस्था के हवाले कर दो और लंबे समय के लिए निवेश करो। जो लोग इस तरह से निवेश करते हैं, उनकी स्थिति संभवतः उस इंसान से तो बेहतर ही होगी जो खुद को शेयर बाज़ार का टार्जन मानता है। योजना बनाकर पैसे को लगातार अलग रखना अधिकतर लोगों के लिए निवेश करने का सबसे अच्छा तरीका है। लेकिन अगर मैं अमीर बनना चाहता हूँ तो मुझे पैसे से अधिक मूल्यवान किसी चीज़ में निवेश करना होगा, और यह समय है। क्या आप इस सबक में यही बताने की कोशिश कर रहे हैं? मैं यह सुनिश्चित करना चाहता था कि तुम सबक समझ गए हो, अमीर डैडी ने कहा। देखो, अधिकतर लोग अमीर तो बनना चाहते हैं, लेकिन वे समय का निवेश नहीं करना चाहते। वे तो जोरदार टिप्स या अजीबोगरीब फटाफट अमीर बनो योजनाओं के चक्कर में उलझ जाते हैं, या वे कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं और तेज़ी से उसमें कूद पड़ते हैं। वे बुनियादी योग्यताएँ सीखे बिना ही कारोबार शुरू कर देते हैं और फिर हम इस बात पर हैरान होते हैं कि पिचानवे प्रतिशत छोटे व्यवसाय शुरुआती पाँच से दस सालों में डूब क्यों जाते हैं। वे पैसे कमाने के लिए इतने उतावले रहते हैं कि वे अंततः समय और पैसा दोनों ही गवा देते हैं। मैंने कहा, वे थोड़े अध्ययन में निवेश करने के बजाय अपने दम पर चीज़ें करना चाहते हैं या किसी सरल दीर्घकालीन योजना पर अमल करने के। अमीर डैडी ने दोहराया, देखो, पाश्चात्य जगत में लगभग हर व्यक्ति आसानी से मिलेनियर्स बन सकता है, बशर्ते वह दीर्घकालीन योजना पर चले। लेकिन एक बार फिर अधिकतर लोग समय का निवेश नहीं करना चाहते। वे तो इसी वक्त अमीर बनना चाहते हैं। समय का निवेश करने के बजाय वे ऐसी बातें कहते हैं, निवेश करना खतरनाक है, पैसे बनाने में पैसे लगते हैं, या मेरे पास निवेश करना सीखने का समय नहीं है, मैं काम करने में बहुत व्यस्त हूँ और मुझे ढेर सारे बिल चुकाने हैं। मैंने कहा, जब मैं अमीर डैडी के बिंदु को समझ गया। अमीर डैडी ने सिर हिलाया, और ये बहुत आम विचार या बहाने ही हैं जिनकी वजह से इतने कम लोग उस संसार में भारी दौलत हासिल करते हैं जो पैसे से भरा हुआ है।
इन विचारों या शब्दों के कारण ही 90 प्रतिशत जनसंख्या के पास बहुत ज़्यादा पैसे होने की समस्या के बजाय कम पैसों की समस्या होती है। पैसे और निवेश संबंधी उनके विचार ही उनके सामने पैसे की समस्याएँ खड़ी कर देते हैं। उन्हें तो बस कुछ शब्द, कुछ विचार बदलने हैं और उनका आर्थिक संसार जादुई ढंग से बदल जाएगा। लेकिन अधिकतर लोग काम करने में बहुत ज़्यादा मसरूफ रहते हैं और उनके पास समय नहीं होता। कई अक्सर कहते हैं, निवेश करना सीखने में मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है, इस विषय में मेरी रुचि ही नहीं है। मगर वे यह देखने में असफल रहते हैं कि यह शब्द कहकर वे पैसे के गुलाम बन जाते हैं। वे पैसे के लिए काम करते हैं, पैसे को अपने जीवन की आर्थिक सीमाएँ तय करने देते हैं, किफ़ायत से अपने संसाधनों के भीतर गुजारा करते हैं। निवेश करने, योजना पर चलने और पैसे से अपने लिए काम करवाने के बजाय वे यह सब चुनते हैं। तो समय धन से ज़्यादा महत्वपूर्ण है, मैंने कहा। यह मेरे लिए सच है, अमीर डैडी ने कहा। अगर तुम निवेश के अमीर स्तर पर पहुँचना चाहते हो तो तुम्हें बाकी दो स्तरों से कहीं अधिक समय का निवेश करना होगा। अधिकतर लोग सुरक्षित और आरामदेह होने से आगे तक नहीं जाते हैं, क्योंकि वे समय का निवेश नहीं करना चाहते। यह एक व्यक्तिगत निर्णय है जो हम सभी को लेना होता है। कम से कम व्यक्ति के पास सुरक्षित या आरामदेह बनने की वित्तीय योजना तो होनी ही चाहिए। उस व्यक्ति से अधिक ज़्यादा जोखिम में कोई नहीं है जिसके पास ये दोनों बुनियादी योजनाएँ नहीं है और वह सिर्फ़ अमीर बनना चाहता हो। हालाँकि कुछ लोग इसमें कामयाब हो जाते हैं, लेकिन अधिकतर लोग नहीं हो पाते। आप उन्हें जीवन के बाद के वर्षों में देखते हैं, कड़के, हताश और उस सौदे के बारे में बात करते हुए जिसमें वे पैसा बनाते बनाते रह गए या उस पैसे के बारे में जो कभी उनके पास था। जीवन के अंत में उनके पास न तो समय रहता है, न ही पैसा। तो मैं सोचता हूँ कि यही समय है मैं अधिक समय का निवेश शुरू करूँ, खास तौर पर तब जब मैं अमीर स्तर पर निवेश करना चाहता हूँ। मैंने कहा, मैं उस कड़के तथा टूटे बूढ़े आदमी बनने के विचार से कांप उठा, जो अपनी बियर पीते पीते उन सौदों के बारे में बात करे जो होते होते रह गए। मैं पहले ही ऐसे निवेशकों को देख चुका था और उनसे मिल चुका था। ऐसे इंसान को देखना सुखद नहीं होता जिसके पास समय और धन दोनों ही न हो।
मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। जहाँ तक संभव हो, सुरक्षित और आरामदेह स्तरों पर निवेश करना मशीनी प्रणाली या फार्मूले के आधार पर होना चाहिए। उसमें किसी तरह के दिमाग का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। अपना होमवर्क करें और पेशेवर, प्रतिष्ठित मैनेजर्स के साथ काम करें, ताकि वे आपकी योजना का अनुसरण करें। अगर आप जल्दी शुरू कर देते हैं और अगर किस्मत आपका साथ देती है तो अंत में आपके पास सोने का एक अंडा होगा। इन दो बुनियादी स्तरों पर निवेश इतना ही सरल होता है और इतना ही होना चाहिए। बहरहाल, चेतावनी का एक शब्द, जीवन में जोखिम रहित जैसी कोई चीज़ नहीं होती। हालाँकि कम जोखिम वाली चीज़ें होती है और यह निवेश में भी सच है। तो अगर आप वित्तीय संसार के भाग्य के बारे में अनिश्चित महसूस करते हैं और लोगों या उद्योग धंधों पर विश्वास नहीं करते हैं तो आपको तथ्यों को सीखने और सच्चाई का पता लगाने के लिए कहीं अधिक शोध करने की ज़रूरत होती है। अपनी भावनाओं और सहज बोध के प्रति सच्चे रहना महत्वपूर्ण है, लेकिन उन्हें अपनी ज़िंदगी चलाने की अनुमति न दें। अगर किसी कारण आप इस घबराहट को नहीं हटा पाते तो अधिक सावधानी से निवेश करें, लेकिन हमेशा कीमत याद रखें। कोई निवेश जितना ज़्यादा सुरक्षित होता है, उसे पैसे बनाने में उतना ही ज़्यादा समय लगता है, अगर यह पैसे बनाता है तो। हमेशा एक अदला बदली होती है, जैसी कहावत है, मुफ़्त लंच जैसी कोई चीज़ नहीं होती। हर चीज़ की एक कीमत होती है और निवेश जगत में कीमत समय तथा धन दोनों ही पैमानों पर मापी जाती है। जब आर्थिक दृष्टि से सुरक्षित या आरामदेह बनने की आपकी निवेश योजनाएँ बन जाएँ और पटरी पर चलने लगे तो आप उस जोरदार शेयर की टिप पर दांव लगा सकते हैं जो आपके किसी दोस्त ने दी है। वित्तीय उत्पादों के संसार में अनुमान लगाकर निवेश करना मज़ेदार है, लेकिन इसे ज़िम्मेदारी से करना चाहिए। बाज़ार में कई तथाकथित निवेशक होते हैं, जिन्हें जुए की लत जैसी समस्या होती है। जब लोग मुझसे ऐसे सवाल पूछते हैं, आप किन शेयरों में निवेश कर रहे हैं? तो मुझे कहना पड़ता है, मैं शेयर नहीं चुनता हूँ। पेशेवर मनी मैनेजर मेरे लिए यह काम करते हैं। इस पर वे अक्सर कहते हैं, मैं तो सोचता था कि आप पेशेवर निवेशक हैं। और मैं जवाब देता हूँ, मैं हूँ, लेकिन मैं उस तरीके से निवेश नहीं करता हूँ, जिस तरीके से अधिकतर लोग करते हैं। मैं तो उस तरीके से निवेश करता हूँ, जिस तरीके से मेरे अमीर डैडी ने मुझे निवेश करना सिखाया था। मैं व्यक्तिगत रूप से और सक्रियता से निवेश के अमीर स्तर में निवेश करता हूँ। बहुत कम लोग इस स्तर पर निवेश करते हैं और निवेश का यह खेल खेलते हैं। इस पुस्तक का बचा हुआ हिस्सा निवेश के इसी स्तर के प्रति समर्पित है।
जो मेरे अमीर डैडी ने मुझे सिखाया था। यह तरीका हर एक के लिए नहीं है, खास तौर पर अगर आपके पास पहले से ही सुरक्षित और आरामदेह स्तर न हो। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न है। पहला, क्या आप सुरक्षित या आरामदेह बनने के लिए अपनी आर्थिक जरूरतें पूरी करने की निवेश योजना बनाने के इच्छुक हैं? हाँ या नहीं? दूसरा, क्या आप अमीर स्तर पर, मेरे अमीर डैडी के स्तर पर निवेश करना सीखने के लिए समय का निवेश करने के इच्छुक हैं? हाँ या नहीं? यदि आपको जवाबों के बारे में पक्का पता न हो और आप यह पता लगाना चाहते हो कि अमीर डैडी का निवेश किस स्तर के अध्ययन समर्पण की मांग करता है तो बची हुई पुस्तक आपको जानकारी दे देगी कि अमीर स्तर पर निवेश करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय बारह की तरफ़, जो है निवेश करना खतरनाक क्यों नहीं है। आपका दिन शुभ हो। अध्याय बारह, निवेश करना खतरनाक क्यों नहीं है? तीन कारणों से लोग कहते हैं कि निवेश करना खतरनाक है। पहला कारण, उन्हें निवेशक बनने का प्रशिक्षण नहीं मिला है। अगर आपने कैश फ्लो क्वाड्रेंट सुनी हो, जो रिच डैड पुअर डैड का अगला भाग है, तो आपको याद होगा कि अधिकतर लोग कैश फ्लो क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से के बजाय बाएँ हिस्से का प्रशिक्षण लेने के लिए स्कूल जाते हैं। दूसरा कारण, ज़्यादातर निवेशकों में नियंत्रण की कमी होती है या नियंत्रण होता ही नहीं है। उदाहरण के लिए, अमीर डैडी कहते थे, कार चलाने में थोड़ा जोखिम रहता है, लेकिन स्टीयरिंग व्हील से हाथ हटाकर कार चलाना सचमुच खतरनाक होता है। फिर उन्होंने कहा, जब निवेश की बात आती है तो अधिकतर लोग अपने हाथ स्टीयरिंग व्हील से हटाकर कार चला रहे हैं। इस पुस्तक का पहला चरण निवेश के पहले खुद पर नियंत्रण करने के बारे में है। अगर आपके पास कोई योजना नहीं है, थोड़ा सा अनुशासन नहीं है और थोड़ा संकल्प नहीं है, तो अन्य निवेशक नियंत्रणों से ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। बाकी की पुस्तक अमीर डैडी के दस निवेशक नियंत्रणों के बारे में बताएगी। तीसरा कारण, लोग निवेश को खतरनाक इसलिए कहते हैं क्योंकि अधिकतर लोग अंदर से नहीं, बाहर से निवेश करते हैं। हम में से अधिकतर लोग सहज बोध से जानते हैं कि अगर आपको कोई वास्तविक सौदा चाहिए तो यह आपको अंदर रहने से ही मिलता है।
आपने अक्सर किसी को कहते सुना होगा, उस कारोबार में मेरा एक मित्र है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कारोबार क्या है। यह कार खरीदना, नाटक के टिकट लेना या नई ड्रेस खरीदना हो सकता है। हम सभी जानते हैं कि अंदर रहना ही वह जगह है जहाँ पर सौदे किए जाते हैं। निवेश जगत भी इससे भिन्न नहीं है। जैसे वॉल स्ट्रीट फ़िल्म में माइकल डगलस द्वारा अभिनीत खलनायक पात्र गार्डन गेको ने कहा था, अगर आप अंदर की तरफ़ नहीं हैं तो बाहर ही रह जाते हैं। हम अंदर और बाहर रहने के आपसी संबंध की समीक्षा बाद में करेंगे। इस समय यह देखना दिलचस्प है कि कैश फ्लो क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से के लोग अमूमन बाहर से निवेश करते हैं। इसके विपरीत बी और आई वाले लोग अंदर तथा बाहर दोनों तरफ़ से निवेश करने में समर्थ होते हैं। महत्वपूर्ण टिप। जब यह पुस्तक आगे बढ़ती है तो पैसे संबंधी कई पवित्र सिद्धांतों की चमड़ी उधड़ जाती है। इनसाइड इन्वेस्टिंग या अंदरूनी निवेश उनमें से एक है। असल संसार में कानूनी अंदरूनी निवेश भी होता है और गैर कानूनी अंदरूनी निवेश भी होता है। यह एक महत्वपूर्ण फ़र्क है। अखबारों में जिसके बारे में छपता है, वह गैर कानूनी अंदरूनी निवेश है। बहरहाल, असल संसार में अंदरूनी निवेश कानूनी अधिक होते हैं, जिनके बारे में अखबारों में नहीं छपता है। मैं इसी प्रकार के अंदरूनी निवेश के बारे में बात कर रहा हूँ। किसी टैक्सी ड्राइवर की जोरदार टिप भी कई मायनों में एक अंदरूनी टिप है। अंदरूनी निवेश में असल सवाल दरअसल यह है, आप अंदर के कितने करीब हैं। अमीर डैडी की योजना। जब अमीर डैडी ने तीन बुनियादी वित्तीय मूल्यों की सूची बताई, सुरक्षित, आरामदेह और अमीर बनना तो उन्होंने कहा, जब तुम निवेश के सुरक्षित और आरामदेह स्तर पर निवेश करते हो तो बाहर से निवेश में पूरी समझदारी नज़र आती है। इसलिए तुम अपना पैसा किसी पेशेवर मनी मैनेजर के हवाले कर देते हो। इसके बारे में तुम्हें उम्मीद होती है कि वह तुम्हारे मुकाबले अंदर से ज़्यादा करीब होगा। लेकिन अगर तुम अमीर बनना चाहते हो तो तुम्हें उस पेशेवर के मुकाबले अंदर के ज़्यादा करीब रहना होता है, जिसे अधिकतर लोग पैसा सौंपते हैं। यह अमीर बनने की अमीर डैडी की योजना का केंद्र था। उन्होंने यही किया था और इसलिए वे इतने अमीर बने थे। उनकी योजना पर अमल करने के लिए मुझे कैश फ्लो क्वाड्रेंट के बाएँ नहीं, दाएँ हिस्से में पाई जाने वाली शिक्षा और अनुभवों की ज़रूरत थी। ऐसा करने के लिए मुझे औसत निवेशक से बहुत ज़्यादा समय निवेश करने की ज़रूरत थी और इस पुस्तक का बाकी हिस्सा दरअसल इसी बारे में है।
यह पुस्तक इस बारे में है कि बाहर से अंदर तक पहुँचने में किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। निर्णय लेने से पहले मुझे एहसास है कि कई लोग सिर्फ़ अंदर जाने के लिए निवेश पर उतना ज़्यादा समय नहीं लगाना चाहते, लेकिन आपके निर्णय लेने के पहले और अमीर डैडी की योजना के बारे में अधिक विस्तार से जानने के से पहले मैंने सोचा कि मैं आपको निवेश के विषय का एक बहुत सरलीकृत, विस्तृत विवरण दे दूँ। मुझे आशा है कि अगले कुछ अध्याय सुनने के बाद आप निवेश के जोखिम कम करने के कुछ नए तरीके सीखेंगे, ताकि आप निवेशक के रूप में अधिक सफल बन सकें। भले ही आप अंदरूनी निवेशक न बनना चाहें, जैसा मैंने पहले कहा था। निवेश निहायत ही व्यक्तिगत विषय है और मैं इस सच्चाई का पूरा पूरा सम्मान करता हूँ। मैं जानता हूँ कि कई लोग निवेश के विषय पर उतना समय नहीं लगाना चाहते जितना अमीर डैडी और मैंने लगाया है। अमीरों के स्तर पर निवेशक बनने के लिए मुझे सिखाने की अमीर डैडी की शिक्षा योजना में जाने से पहले अगले कुछ अध्यायों में मैं अमीर डैडी की निवेश योजना का एक सरल विवरण पेश करता हूँ। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। निवेश व्यवसाय और पेशेवर खेलों के व्यवसाय के बीच कई समानताएँ हैं। मिसाल के तौर पर हम पेशेवर फुटबॉल के खेल को देखते हैं। सुपर बॉल के दौरान लाखों करोड़ों फुटबॉल प्रेमी खेल देखते हैं। मैदान में खिलाड़ी, प्रशंसक, दर्शक, बेचने वाले, कमेंटेटर होते हैं और टीवी पर मैच देखने वाले प्रशंसक घर पर बैठकर टीवी देखते हैं। आज कई निवेशकों को निवेश का संसार पेशेवर फुटबॉल मैच जैसा दिखता है। आपके पास वही पात्र होते हैं, आपके पास टीवी कमेंटेटर होते हैं जो मैदान में ब्लू चिप दिग्गजों के पल पल के युद्ध का विवरण करते हैं। प्रेम करने वाले प्रशंसक होते हैं जो टिकट के बजाय शेयर खरीदते हैं और अपनी प्रिय टीम का उत्साह बढ़ाते हैं। आपके पास उत्साह बढ़ाने वाले चीयर लीडर्स भी होते हैं जो आपको बताते हैं कि शेयर का भाव ऊपर क्यों जा रहा है, या अगर बाजार नीचे आता है तो वे आपको इस नई उम्मीद से खुश रखना चाहते हैं कि भाव जल्दी ही बढ़ जाएगा। बुक मेकर्स भी होते हैं जिन्हें शेयर दलाल कहा जाता है, जो आपको फ़ोन पर भाव बताते हैं और आपके दांव का रिकॉर्ड रखते हैं। खेलों वाला पन्ना पढ़ने के बजाय आप वित्तीय पन्ना पढ़ते हैं।
वित्तीय टिकट बेचने वाले देर से आने वालों को ज़्यादा भाव में टिकट नहीं बेचते हैं। वे ज़्यादा भाव वाले वित्तीय शेयरों की टिप्स उन लोगों को बेचते हैं जो अंदरूनी खेल से ज़्यादा करीब पहुँचना चाहते हैं, जो अंदरूनी खेल के ज़्यादा करीब पहुँचना चाहते हैं। फिर हॉट डॉग बेचने वाले भी होते हैं, जो एंटेसिड की गोलियाँ भी देते हैं। साथ ही वे लोग भी होते हैं जो कारोबारी दिन खत्म होने पर कचरा साफ़ करते हैं और ज़ाहिर है घर पर दर्शक भी रहते हैं। अधिकतर लोग खेल जगत और निवेश जगत दोनों ही मैदानों में वह नहीं देख पाते हैं जो पर्दे के पीछे चल रहा है और दोनों खेलों के पीछे का कारोबार यही है। ओह, आप टीम के मालिक को कभी कभार देख सकते हैं, जिस तरह की आप किसी कंपनी के सीईओ या प्रेसिडेंट को देख सकते हैं, लेकिन किसी पद पर बैठा अधिकारी दरअसल व्यवसाय नहीं होता। जैसा अमीर डैडी ने कहा था, व्यवसाय के पीछे का व्यवसाय ही असल खेल है। व्यवसाय के पीछे का व्यवसाय ही पैसा बनाता है, चाहे मैच कोई भी जीते या चाहे बाज़ार किसी भी तरफ़ जा रहा हो, ऊपर या नीचे। असल व्यवसाय वह है जो मैच के टिकट बेचता है, वह नहीं जो टिकट खरीदता है। अमीर डैडी ने मुझे यही निवेश खेल सिखाया था, जिसने संसार के सबसे अमीर लोगों को अमीर बनाया है। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न ये है, पहला, क्या आप खुद पर नियंत्रण लेने की तैयारी करना चाहते हैं? हाँ या नहीं? दूसरा, आप अब तक जो जानते हैं उसके आधार पर क्या आप सफल अंदरूनी निवेशक बनने के लिए शिक्षा और अनुभव हासिल करने का समय लगाना चाहते हैं? हाँ या नहीं? धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय तेरह की तरफ़, जो है आप टेबल के किस तरफ़ बैठना चाहते हैं। आपका दिन शुभ हो। अध्याय तेरह, आप टेबल के किस तरफ़ बैठना चाहते हैं? मेरे गरीब डैडी हमेशा कहते थे, कड़ी मेहनत करो और पैसे बचाओ। मेरे अमीर डैडी कहते थे, अगर तुम सुरक्षित और आरामदेह बनना चाहते हो तो कड़ी मेहनत करना और पैसे बचाना महत्वपूर्ण है। लेकिन अगर तुम अमीर बनना चाहते हो तो शायद कड़ी मेहनत करके और पैसे बचाने से तुम वहाँ नहीं पहुँच पाओगे। इसके अलावा जो लोग कड़ी मेहनत करते हैं और पैसे बचाते हैं, अक्सर वही लोग कहते हैं, निवेश खतरनाक है।
कई कारणों से अमीर डैडी ने माइक और मुझे बार बार बताया था कि कड़ी मेहनत करना और पैसे बचाना वह तरीका नहीं था जिससे वे अमीर बने। वे जानते थे कि कड़ी मेहनत करना और पैसे बचाना आम लोगों के लिए तो अच्छा था, लेकिन उस व्यक्ति के लिए नहीं जो अमीर बनना चाहता था। तीन कारणों की वजह से वे अमीर बनने के लिए एक अलग योजना बनाने की सलाह देते थे। पहला कारण, वे कहते थे, जो लोग कड़ी मेहनत करते हैं और पैसे बचाते हैं, उन्हें अमीर बनने में मुश्किल इसलिए आती है क्योंकि वे कर का ज़्यादा हिस्सा चुकाते हैं। सरकार उन लोगों पर तब कर लगाती है जब वे कमाते हैं, जब वे बचाते हैं, जब वे खर्च करते हैं और जब वे मरते हैं। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको सिर्फ़ कड़ी मेहनत करने और पैसे बचाने से अधिक वित्तीय विशेषज्ञता की ज़रूरत होती है। अमीर डैडी ने इसे आगे स्पष्ट करते हुए कहा था, अगर आप बचत में एक हज़ार डॉलर चाहते हैं तो अपनी योजना में यह भी शामिल कर लें कि सरकार कर में अपना हिस्सा वसूल कर लेगी। तो हो सकता है कि एक हज़ार डॉलर बचाने के लिए आपको तेरह सौ डॉलर या इससे अधिक की आमदनी करनी पड़े। फिर वह एक हज़ार डॉलर तुरंत मुद्रास्फीति की चपेट में आ जाता है, जिससे हर साल एक हज़ार डॉलर का मूल्य घटता जाता है। आपको जो छुटपुट ब्याज मिलता है, वह भी कर और मुद्रास्फीति कुतर लेती है। आइए मान लेते हैं कि बैंक आपको पाँच प्रतिशत ब्याज देता है। महँगाई की दर चार प्रतिशत है और कर में ब्याज का तीस प्रतिशत हिस्सा चला जाता है। कुल परिणाम यह होता है कि इसमें आपके पैसे कम होते जाते हैं। इसलिए अमीर डैडी सोचते थे कि कड़ी मेहनत करना और पैसे बचाना अमीर बनने का मुश्किल तरीका है। दूसरा, अमीर बनने के लिए अमीर डैडी एक अलग योजना की सलाह देते थे। इसका दूसरा कारण यह है कि जो लोग कड़ी मेहनत करते हैं और पैसे बचाते हैं, वे अक्सर निवेश को खतरनाक मानते हैं। जो लोग सोचते हैं कि चीज़ें खतरनाक हैं, वे अक्सर कोई नई चीज़ खरीदने के अवसर को भी गंवा देते हैं। तीसरा कारण यह था कि जो लोग कड़ी मेहनत और बचत में विश्वास करते हैं तथा निवेश को खतरनाक मानते हैं, वे शायद ही कभी सिक्के के दूसरे पहलू को देख पाते हैं। यह अध्याय कुछ कारण बताएगा निवेश खतरनाक क्यों नहीं है। अमीर डैडी की खासियत यह थी कि वे बहुत जटिल विषयों को इतना सरल बना देते थे कि हर व्यक्ति कम से कम बुनियादी बात समझ जाए।
rich dad poor dad में मैंने इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट के रेखाचित्र बताए थे, जिनका इस्तेमाल उन्होंने मुझे अकाउंटिंग, बुनियादी बातें और वित्तीय साक्षरता की बुनियादी बातें सिखाने के लिए किया था। कैश फ्लो क्वाड्रेंट में मैंने अमीर डैडी का रेखाचित्र बताया था, जिसने चारों क्वाड्रेंटों में पाए जाने वाले लोगों के बीच के बुनियादी, भावनात्मक और शैक्षणिक स्तरों को स्पष्ट किया था। निवेश को समझने से पहले मुझे उन दो पुस्तकों में सिखाई सबक पूरी तरह समझने की ज़रूरत थी। जब मेरी उम्र 12 से 15 साल के बीच थी तो अमीर डैडी मुझे कभी कभार अपने पास बैठा लेते थे। जब वे नौकरी मांगने वाले लोगों का साक्षात्कार लेते थे, शाम साढ़े चार पर जिस समय वे साक्षात्कार लेते थे, मैं अमीर डैडी के बगल में एक कुर्सी पर लकड़ी की एक बड़ी टेबल के पीछे बैठ जाता था। जिसका इंटरव्यू लेना होता था, उसके लिए टेबल के पार एक अकेली कुर्सी रखी होती थी। एक एक करके उनकी सेक्रेटरी संभावित कर्मचारियों को बड़े कमरे में भेजती थी और हर व्यक्ति को उस अकेली खुली कुर्सी पर बैठने का निर्देश देती थी। मैंने वहाँ बैठकर वयस्कों को ऐसी नौकरी मांगते देखा, जिनमें प्रति घंटे एक डॉलर का भुगतान मिलता था और बाकी लाभ न्यूनतम थे। हालाँकि मैं किशोर था, लेकिन फिर भी मैं जानता था कि अमीर बनने की बात तो रहने ही दें। एक दिन में आठ डॉलर पर परिवार पालना ही मुश्किल था। मैंने कॉलेज की डिग्री वाले लोगों को भी देखा, जिनमें से कई तो पीएचडी भी थे, जो अमीर डैडी से मैनेजर या तकनीकी योग्यता वाली ऐसी नौकरियाँ मांग रहे थे, जिनकी तनख्वाह प्रति माह 500 डॉलर से भी कम थी। कुछ समय बाद अमीर डैडी की तरफ़ वाली टेबल पर बैठने का नयापन खत्म हो गया। अमीर डैडी ने साक्षात्कार के पहले, दौरान या बाद में मुझसे कुछ नहीं कहा। आखिर जब मैं पंद्रह साल का हो गया और टेबल के पीछे बैठे बैठे उकता गया तो मैंने उनसे पूछा, आप मुझे यहाँ बैठकर उन लोगों को नौकरी मांगते क्यों दिखाना चाहते हैं? मैं कुछ नहीं सीख रहा हूँ और अब मैं इससे ऊबने लगा हूँ। इसके अलावा इतने बड़े लोगों को नौकरी और पैसे के लिए इतना जरूरतमंद देखना दुखद है। इनमें से कुछ तो सचमुच हताश हैं। वे अपनी वर्तमान नौकरी तब तक नहीं छोड़ सकते जब तक कि आप उन्हें दूसरी नौकरी न दे दें। उन्हें हो क्या गया है? आप मुझे यह सब क्यों दिखाना चाहते हैं? हर बार जब मैं आपके साथ बैठता हूँ तो मुझे चोट पहुँचती है। उनके नौकरी मांगने में मुझे कोई समस्या नहीं है, लेकिन उनकी आँखों में पैसे के लिए जो छटपटाहट दिखती है, उससे मुझे दिक्कत होती है। अमीर डैडी एक पल के लिए टेबल पर स्थिर बैठे रहे और उन्होंने अपने विचार बटोरे।
फिर वे बोले, मैं तुम्हारे इसी सवाल का इंतज़ार कर रहा था। इससे मुझे भी कष्ट होता है और इसलिए मैं चाहता था कि तुम ज़्यादा बड़े होने से पहले यह देख लो। अमीर डैडी ने अपना पीला पैड निकाला और उस पर कैश फ्लो क्वाड्रेंट खींच दिया। तुम अभी हाई स्कूल शुरू कर रहे हो। जल्द ही तुम्हें इस बारे में कुछ बहुत महत्वपूर्ण निर्णय लेने होंगे कि बड़े होने पर तुम क्या बनोगे। बशर्ते तुमने वे पहले ही न ले लिए हो। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे डैडी तुम्हें कॉलेज जाने और अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी खोजने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं। अगर तुम उनकी सलाह मानते हो तो तुम इस दिशा में जाओगे। रिच डैड ने फिर एक लकीर ई और एस की ओर खींच दी। अगर तुम मेरी बात मानते हो तो तुम कैश फ्लो क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से वाला व्यक्ति बनने के लिए अध्ययन कर रहे हो। फिर उन्होंने बी और आई वाले हिस्से की तरफ़ एक तीर खींच दिया। आपने मुझे यह कई बार दिखाया है, मैंने धीरे से जवाब दिया। आप इसे बार बार क्यों बता रहे हैं? क्योंकि अगर तुम अपने डैडी की बात मानते हो तो तुम खुद को जल्द ही टेबल के दूसरे हिस्से पर उस अकेली कुर्सी पर बैठे पाओगे। अगर तुम मेरी बात मानते हो तो तुम टेबल के मेरे तरफ़ वाले हिस्से की कुर्सी पर बैठते हो। हाई स्कूल में दाखिल होते वक्त तुम्हें चेतन या अवचेतन रूप से यही निर्णय लेना है कि तुम्हें टेबल की अपनी तरफ़ वाले हिस्से पर इसलिए बैठाया ताकि तुम दृष्टिकोण के फ़र्क को जान जाओ। मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि टेबल का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से बेहतर होता है, हर हिस्से के अपने नफे नुकसान होते हैं। मैं तो बस इतना चाहता हूँ कि तुम अब यह चुन लो कि तुम किस हिस्से में बैठना चाहते हो, क्योंकि इस दिन के बाद तुम क्या पढ़ते हो उसी से यह तय होगा कि तुम अंत में टेबल के किस हिस्से पर पहुंचोगे। क्या तुम ई और एस वाले हिस्से में पहुंचोगे या फिर टेबल के बी और आई वाले हिस्से में। दस साल बाद एक हल्की चेतावनी। 1973 में अमीर डैडी ने मुझे उस चर्चा की याद दिलाई जो उन्होंने मेरे साथ पंद्रह साल की उम्र में की थी। उन्होंने पूछा, क्या तुम्हें याद है मैंने पूछा था कि तुम टेबल के किस सिरे पर बैठना चाहते हो? मैंने सिर हिलाया और कहा, तब कौन यह भविष्यवाणी कर सकता था कि मेरे डैडी, जो नौकरी की सुरक्षा और आजीवन रोज़गार के हिमायती थे, बावन साल की उम्र में एक बार फिर टेबल के दूसरे सिरे पर बैठे थे। चालीस साल की उम्र में उनके साथ सब कुछ सही हो रहा था, लेकिन सिर्फ़ दस साल बाद ही यह सब खत्म हो गया। अमीर डैडी ने कहा, देखो, तुम्हारे डैडी बहुत साहसी हैं। दुर्भाग्य से उन्होंने अपने साथ ऐसी किसी चीज़ के होने की योजना नहीं बनाई थी और अब वे पेशेवर तथा वित्तीय मुश्किल में है।
अगर वे कुछ तीव्र परिवर्तन नहीं करते हैं तो स्थिति बदतर हो जाएगी। अगर वे नौकरियों और नौकरी की सुरक्षा के बारे में अपनी पुरानी मान्यताओं पर विचार करते रहें तो मुझे लगता है कि वे अपनी ज़िंदगी के आखिरी समय बर्बाद कर लेंगे। मैं हाल फ़िलहाल उनकी मदद नहीं कर सकता, लेकिन तुम्हारा मार्गदर्शन ज़रूर कर सकता हूँ। मैंने पूछा तो आप यह कह रहे हैं, यह चुन लो कि टेबल के किस सिरे पर बैठना है। आपका मतलब है कि मुझे या तो एयरलाइनों में पायलट की नौकरी चुन लेनी चाहिए या अपना खुद का मार्ग बनाना चाहिए। ज़रूरी नहीं है, अमीर डैडी ने कहा। मैं तो इस सबक में बस तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। वह क्या? मैंने पूछा। अमीर डैडी ने एक बार फिर कैश फ्लो क्वाड्रेंट बनाया। फिर उन्होंने कहा, बहुत सारे युवा लोग कैश फ्लो क्वाड्रेंट के सिर्फ़ एक ही हिस्से पर ध्यान केंद्रित करते हैं। अधिकतर बच्चों से पूछा जाता है, तुम बड़े होकर क्या बनना चाहते हो? गौर करना, अधिकतर बच्चे जवाब में कहते हैं, इंजीनियर, डांसर, डॉक्टर या शिक्षक। यानी अधिकतर बच्चे ई और एस हिस्से का चुनाव करते हैं, मैंने कहा। हाँ, अमीर डैडी ने कहा। और आई क्वाड्रेंट, निवेशक क्वाड्रेंट बाद में आने वाला विचार होता है, बशर्ते इस पर कभी विचार किया जाए। कई परिवारों में आई क्वाड्रेंट के बारे में तभी बात होती है जब माता पिता कहते हैं, यह सुनिश्चित करो कि तुम अच्छे लाभों और ज़बरदस्त रिटायरमेंट योजना वाली कोई नौकरी हासिल करो। दूसरे शब्दों में, विचार यह है कि अपनी दीर्घकालीन निवेश आवश्यकताओं के लिए कंपनी को जिम्मेदार माने। यह स्थिति तेज़ी से बदल रही है। आप ऐसा क्यों कहते हैं? मैंने पूछा। आप यह क्यों कहते हैं कि स्थिति बदल रही है? हम वैश्विक अर्थव्यवस्था के दौर में दाखिल हो रहे हैं, अमीर डैडी ने कहा। कंपनियाँ संसार में प्रतिस्पर्धा कर पाएँ, इसके लिए उन्हें अपनी लागत कम करने की ज़रूरत है और कर्मचारी भुगतान और कर्मचारी रिटायरमेंट योजना भुगतान की लागत काफ़ी होती है। मेरे शब्द याद रखना, अगले कुछ सालों में कंपनियाँ रिटायरमेंट के लिए निवेश की ज़िम्मेदारी कर्मचारी पर ही डालने लगेंगी। आपका मतलब है लोग अपनी पेंशन के लिए अपने नियोक्ता या सरकार पर निर्भर रहने के बजाय खुद पर निर्भर रहेंगे, मैंने पूछा। हाँ, समस्या यह है कि यह गरीब लोगों के लिए सबसे बुरा रहेगा। मुझे उन्हीं लोगों की चिंता है, अमीर डैडी ने कहा। इसलिए मैंने तुम्हें उन लोगों के बारे में याद दिलाया जो टेबल पर तुम्हारे सामने बैठते थे।
जिनका एकमात्र आर्थिक सहारा नौकरी थी। जब तक तुम मेरी उम्र के हो जाओगे तो जिन लोगों के पास कोई आर्थिक और चिकित्सकीय सहारा नहीं है, उनके बूढ़े होने पर उनके साथ क्या किया जाए? यह अनुमान लगाना एक वृहद समस्या होगी और संभवतः तुम्हारी पीढ़ी, बेबी बूमर पीढ़ी को यह समस्या सुलझाने की ज़िम्मेदारी उठानी होगी। इस समस्या की गंभीरता सन 2010 के आसपास बहुत प्रबल होने लगेगी। तो मुझे क्या करना चाहिए? मैंने पूछा। अमीर डैडी ने कहा, आई क्वाड्रेंट को सबसे महत्वपूर्ण क्वाड्रेंट बनाओ, बड़े होने पर निवेशक बनने का विकल्प चुनो। तुम यह चाहोगे कि तुम्हारा पैसा तुम्हारी खातिर काम करे, ताकि तुम्हें काम न करना पड़े। अगर तुम काम न करना चाहो या यदि तुम काम न कर सको, तुम बावन साल की उम्र में अपने डैडी जैसे नहीं दिखना चाहते, जो दोबारा शुरू करने को मजबूर है। यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस क्वाड्रेंट से वे सबसे ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं और उन्हें यह एहसास हो रहा है कि वे ई क्वाड्रेंट में फंस चुके हैं। तुम सीखना चाहते हो कि सारे क्वाड्रेंटों में काम कैसे किया जाए। टेबल के दोनों सिरों पर बैठने से तुम सिक्के के दोनों पहलू देख सकते हो। अमीर डैडी ने सारांश बताते हुए सिक्के के दोनों पहलू वाली कहानी का ज़िक्र किया। सबसे महत्वपूर्ण क्वाड्रेंट। अमीर डैडी ने मुझे बताया कि अमीर लोग और गरीब लोगों में एक फ़र्क यह होता है कि उनके माता पिता घर पर अपने बच्चों को क्या सिखाते हैं। उन्होंने कहा, माइक जब पंद्रह साल का हुआ, उसके पास दो लाख डॉलर से अधिक का व्यक्तिगत निवेश पोर्टफोलियो था। तुम्हारे पास तो बस स्कूल कॉलेज जाने का विचार ही था, ताकि तुम अतिरिक्त लाभों वाली कोई नौकरी खोज सको। तुम्हारे डैडी के विचार से यही महत्वपूर्ण था। अमीर डैडी ने मुझे याद दिलाया कि उनका बेटा माइक हाई स्कूल छोड़ने से पहले ही जानता था कि निवेशक कैसे बनना है। अमीर डैडी ने कहा, मैंने कभी उसके करियर के चुनाव में उसे प्रभावित करने की कोशिश नहीं की। मैं चाहता था कि वह अपनी रुचि का काम करे। फिर भले ही इसका मतलब यह होता कि वह मेरे कारोबार को न संभाले। वह चाहता तो पुलिस वाला, राजनेता या कवि बनने का विकल्प चुन सकता था। मैं तो बस इतना चाहता था कि वह भले ही कुछ भी बने, लेकिन सबसे पहले एक निवेशक बने। अगर तुम निवेशक बनना सीख लेते हो तो तुम कहीं अधिक अमीर बन जाओगे, चाहे फिर तुम पैसे कमाने के लिए कुछ भी करो।
बरसों बाद जब मैं संपन्न परिवारों से आने वाले लोगों से ज़्यादा मिला तो उनमें से कई ने यही बात बताई। मेरे कई अमीर मित्रों ने कहा कि जब वे बहुत छोटे थे तो उनके परिवार ने उनके लिए एक निवेश पोर्टफोलियो शुरू कर दिया था और फिर निवेशक बनना सीखने में उनका मार्गदर्शन किया था। यह निर्णय लेने से पहले कि वे किस पेशे में जाना चाहते थे। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। औद्योगिक युग में रोज़गार के नियम यह थे कि कंपनी आपको जीवन भर के लिए रोज़गार देती थी और जब आपके काम के दिन खत्म हो जाते थे तो आपकी निवेश आवश्यकताओं की देखभाल करती थी। 1960 में मृत्यु से पहले रिटायरमेंट की औसत लंबाई पुरुषों के लिए केवल एक वर्ष और महिलाओं के लिए आठ वर्ष थी। दूसरे शब्दों में, आपको तो बस ई क्वाड्रेंट पर ध्यान केंद्रित करना था और आपका नियोक्ता आई क्वाड्रेंट की परवाह कर लेता था। संदेश बहुत आरामदेह था, खास तौर पर मेरे माता पिता की पीढ़ी के लिए, क्योंकि वे एक भयानक विश्व युद्ध और महामंदी से गुजरे थे। इन घटनाओं का उनके मानसिक नज़रिए और वित्तीय प्राथमिकताओं पर भारी असर हुआ था। कई इसी वित्तीय नज़रिए के साथ जिए और उन्होंने अक्सर अपने बच्चों को भी यही नज़रिया सिखा दिया। कई लोग अब भी यही यकीन करते हैं कि उनका मकान एक संपत्ति और उनका सबसे महत्वपूर्ण निवेश है। यह विचार औद्योगिक युग के सोचने का तरीका है। औद्योगिक युग में किसी व्यक्ति को पैसे के प्रबंधन के बारे में बस इतना ही जानने की ज़रूरत थी, क्योंकि बाकी चीज़ें कंपनी या लेबर यूनियन और सरकार संभाल लेती थी। नियम बदल गए हैं। आज के सूचना युग में हम में से अधिकतर को अधिक वित्तीय विशेषज्ञता की ज़रूरत है। हमें संपत्ति और दायित्वों में फ़र्क जानने की ज़रूरत है। हम ज़्यादा लंबा जीवन जी रहे हैं, इसलिए हमें अपने रिटायरमेंट के वर्षों के लिए अधिक वित्तीय स्थायित्व की ज़रूरत है। अगर आपका मकान आपका सबसे बड़ा निवेशक है तो आप शायद आर्थिक परेशानी में हैं। आपके वित्तीय पोर्टफोलियो को आपके मकान से ज़्यादा बड़ा निवेश होना चाहिए। अच्छी खबर यह है कि आई क्वाड्रेट एक बेहतरीन क्वाड्रेट है, जिसे आप शीर्ष प्राथमिकता दे सकते हैं और जिसके लिए आप जिम्मेदार होना सीख सकते हैं, क्योंकि स्वतंत्रता इसी क्वाड्रेंट से मिलती है। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न ये है। पहला, आप किस क्वाड्रेंट को पहले स्थान पर रखेंगे? कौन सा क्वाड्रेंट आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है? E S B I.
दूसरा, आप अंततः टेबल के किस सिरे पर बैठने की योजना बना रहे हैं? मैंने दूसरे प्रश्न को पूछने के बाद इस वजह से इसे बिना किसी जवाब के छोड़ दिया। आपने गौर किया होगा कि जब कोई बड़ी कंपनी हज़ारों कर्मचारियों की छंटनी करती है तो कंपनी के शेयर का भाव अक्सर ऊपर उछल जाता है। यह टेबल के दो सिरों का एक उदाहरण है। जब कोई व्यक्ति टेबल के दूसरे सिरे पर पहुँच जाता है तो संसार को देखने का उसका दृष्टिकोण भी बदल जाता है। और जब व्यक्ति क्वाड्रेट बदलता है, भले ही सिर्फ़ मानसिक और भावनात्मक रूप से तो अक्सर वफादारियाँ भी बदल जाती है। मेरा मानना है कि यह परिवर्तन युगों के परिवर्तन, औद्योगिक युग की सोच से सूचना युग की सोच तक के कारण हुआ है। यह परिवर्तन भविष्य के व्यवसायों और व्यवसायियों के लिए कुछ सबसे बड़ी चुनौतियाँ उत्पन्न करने वाला है। नियम बदलना अभी शुरू ही हुए हैं। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय चौदह की तरफ़, जो है निवेश के बुनियादी नियम। आपका दिन शुभ हो। अध्याय चौदह, निवेश के बुनियादी नियम। एक दिन मैं जीवन में अपनी आर्थिक प्रगति के बारे में कुंठित महसूस कर रहा था। सेना छोड़कर असैनिक संसार में आने के लगभग चार महीने बचे थे। मैंने एयरलाइन में नौकरी खोजने की सारी कोशिशें छोड़ दी थी। अब मैंने यह निर्णय लिया था कि मैं जून उन्नीस सौ चौहत्तर में कारोबारी जगत में कदम रखूँगा और देखूँगा कि क्या मैं बी क्वाड्रेंट में कामयाब हो सकता हूँ। यह निर्णय लेना मुश्किल नहीं था, क्योंकि अमीर डैडी मेरा मार्गदर्शन करने के लिए तैयार थे। लेकिन आर्थिक दृष्टि से सफल बनने का दबाव हावी हो रहा था। मुझे महसूस हुआ कि मैं आर्थिक दृष्टि से बहुत पीछे था, खासतौर पर माइक की तुलना में। हमारी एक मुलाकात में मैंने अमीर डैडी को अपने विचार और कुंठाएँ बता दी। मेरे पास दो योजनाएँ हैं। एक योजना यह सुनिश्चित करना है कि मेरे पास बुनियादी आर्थिक सुरक्षा रहे और दूसरी ज़्यादा आक्रामक निवेश योजना है, ताकि मैं आर्थिक दृष्टि से आरामदेह रह सकूँ। लेकिन अगर वे सफल हो भी जाएँ, तब भी मैं कभी आप और माइक जितना अमीर नहीं बन पाऊँगा, मैंने कहा। यह सुनकर अमीर डैडी मुस्कुराए। धीरे से हंसकर वे बोले, निवेश कोई दौड़ नहीं है। तुम किसी दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं कर रहे हो। जो लोग प्रतिस्पर्धा करते हैं, आमतौर पर उनकी आर्थिक ज़िंदगी में बहुत भारी उतार चढ़ाव आते हैं।
तुम्हें पहले नंबर पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा पैसे बनाने के लिए तुम्हें बस इतना करना है कि बेहतर निवेशक बनने पर ध्यान केंद्रित करो। अगर तुम निवेशक के रूप में अपने अनुभव और शिक्षा को बेहतर बनाने पर ध्यान केंद्रित करते हो तो तुम्हें भारी दौलत मिलेगी। दूसरी ओर, अगर तुम फटाफट अमीर बनना चाहते हो या माइक से ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हो तो संभवतः तुम बुरी तरह पराजित हो जाओगे। थोड़ी बहुत तुलना और प्रतिस्पर्धा तो ठीक है, लेकिन इस प्रक्रिया का असल उद्देश्य यह है कि तुम बेहतर और अधिक शिक्षित निवेशक बन जाओ। इसके अलावा कुछ भी करना मूर्खतापूर्ण और खतरनाक है। मैं सिर हिलाते हुए वहाँ बैठा रहा और थोड़ा बेहतर महसूस करने लगा। तब मैं जान गया कि ज़्यादा पैसे बनाने और ज़्यादा थोड़ा जोखिम लेने के बजाय मैं ज़्यादा मेहनत से अध्ययन करने पर ध्यान केंद्रित करूँगा। इसमें समझदारी अधिक थी, खतरा कम था और इसमें निश्चित रूप से कम पैसों की ज़रूरत थी और तब मेरे पास ज़्यादा पैसे थे भी नहीं। फिर अमीर डैडी ने मुझे समझाया कि बी या ई क्वाड्रेंट के बजाय उन्होंने माइक की शुरुआत आई क्वाड्रेंट से क्यों कराई। क्योंकि अमीरों का उद्देश्य यह है कि अपने पैसे से अपने खातिर काम करवाया जाए ताकि उन्हें काम न करना पड़े। इसलिए क्यों न वहीं से शुरू किया जाए जहाँ तुम अंततः पहुँचना चाहते हो। उन्होंने आगे बताया कि जब हम दस साल के थे तब उन्होंने माइक और मुझे गोल्फ खेलने के लिए क्यों प्रोत्साहित किया था। उन्होंने कहा, गोल्फ एक ऐसा खेल है जिसे तुम ज़िंदगी भर खेल सकते हो। फुटबॉल तुम सिर्फ़ कुछ साल तक ही खेल सकते हो, तो क्यों न उसी खेल से शुरू किया जाए जो तुम्हें अंत में खेलना है। ज़ाहिर है मैंने उनकी बात नहीं सुनी थी। माइक गोल्फ खेलता रहा, मैं बेसबॉल, फुटबॉल और रग्बी खेलने लगा। मैं उनमें से किसी में भी बहुत अच्छा नहीं था, लेकिन मैं उन खेलों से प्रेम करता था और मुझे खुशी है कि मैंने उन्हें खेला। गोल्फ खेलना और निवेश करना शुरू करने के पंद्रह साल बाद माइक अब एक बेहतरीन गोल्फ खिलाड़ी बन गया है। उसका निवेश पोर्टफोलियो भारी भरकम है और मेरी तुलना में उसके पास कई वर्षों का अधिक निवेश अनुभव है। दूसरी ओर 25 वर्ष की उम्र में मैं गोल्फ और निवेश के खेलों की बुनियादी बातें सीख रहा था। मैं यह बात इसलिए कहता हूँ क्योंकि आप चाहे कितने ही युवा या उम्र वाले हों, किसी भी चीज़, खास तौर पर खेल की बुनियादी बातें सीखना महत्वपूर्ण है। अधिकतर लोग गोल्फ खेलने से पहले बुनियादी बातें सीखने के लिए प्रशिक्षण लेते हैं, लेकिन दुर्भाग्य से अपने कड़ी मेहनत से कमाई पैसों का निवेश करने से पहले अधिकतर लोग निवेश की सरल बुनियादी बातें कभी नहीं सीखते हैं। निवेश की बुनियादी बातें।
अब जब तुम्हारी दो योजनाएँ बन चुकी है, सुरक्षित रहने की योजना और आरामदेह होने की योजना तो मैं तुम्हें निवेश की बुनियादी बातें सिखाऊँगा। अमीर डैडी ने कहा। उन्होंने आगे स्पष्ट किया कि बहुत सारे लोग पहली दो योजनाएँ बनाए बिना ही निवेश शुरू कर देते हैं और उनके हिसाब से यह खतरनाक था। उन्होंने कहा, जब वे दो योजनाएँ पूरी तरह बन जाती हैं, तभी तुम दूसरे प्रयोग कर सकते हो और विभिन्न निवेश वाहनों का इस्तेमाल करके ज़्यादा आकर्षक तकनीकें सीख सकते हो। इसलिए मैं इंतज़ार कर रहा था कि तुम समय लगाकर ये दो स्वचालित या मशीनी निवेश योजनाएँ बना लो और इसके बाद ही मैं तुम्हें सबक दूँ। पहला बुनियादी नियम। निवेशक का पहला बुनियादी नियम, अमीर डैडी ने कहा, हमेशा यह जानना है कि आप किस तरह की आमदनी के लिए काम कर रहे हैं। बरसों तक अमीर डैडी ने माइक और मुझे हमेशा बताया था कि आमदनी तीन तरह की होती है। पहला, सामान्य आमदनी आमतौर पर किसी नौकरी या श्रम के किसी रूप से प्राप्त की जाती है। सबसे आम रूप में यह तनख्वाह से होने वाली आमदनी है। इस आमदनी पर सबसे ज़्यादा कर लगता है। इसलिए दौलत बनाने के लिहाज से यह सबसे मुश्किल आमदनी है। जब आप किसी बच्चे से कहते हैं, कोई अच्छी नौकरी खोजो तो आप बच्चे को सलाह दे रहे हैं कि वह सामान्य आमदनी की खातिर काम करे। दूसरा, पोर्टफोलियो आमदनी आमतौर पर शेयर, बॉन्ड या म्यूचुअल फंड जैसी कागज़ी संपत्तियों से प्राप्त होती है। पोर्टफोलियो आमदनी निवेश आमदनी का सबसे लोकप्रिय रूप है। सिर्फ़ इसलिए क्योंकि कागज़ी संपत्तियों को संभालना ज़्यादा आसान होता है। तीसरी, निष्क्रिय आमदनी आमतौर पर अचल संपत्ति से प्राप्त होती है। यह पेटेंटों या लाइसेंस एग्रीमेंटों की रॉयल्टी से भी पाई जा सकती है, लेकिन लगभग 80 प्रतिशत मामलों में निष्क्रिय आमदनी अचल संपत्ति से मिलती है। अचल संपत्ति के क्षेत्र में कई कर लाभ मौजूद हैं। अभिभावक को अपने बच्चों को क्या कहना चाहिए? इस बाबत मेरे दोनों डैडियों के भिन्न भिन्न दृष्टिकोण थे। मेरे गरीब डैडी मुझसे कहा करते थे, स्कूल में कड़ी मेहनत करो ताकि तुम्हें अच्छे ग्रेड मिल सकें। अगर तुम्हें अच्छे ग्रेड मिलते हैं तो तुम्हें अच्छी नौकरी मिल जाएगी। तब तुम एक अच्छे मेहनती इंसान बन जाओगे। जब माइक और मैं हाई स्कूल में थे तो अमीर डैडी इस विचार पर हँसते थे।
वे कहा करते थे, तुम्हारे डैडी अच्छे मेहनती इंसान है, लेकिन अगर उन्होंने अपनी सोच नहीं बदली तो वे कभी अमीर नहीं बन पाएँगे। अगर तुम मेरी बात मानकर अमीर बनना चाहते हो तो तुम पोर्टफोलियो आमदनी और निष्क्रिय आमदनी के लिए कड़ी मेहनत करोगे। तब मैं पूरी तरह नहीं समझ पाया था कि वे दोनों क्या कह रहे थे या उनके दर्शनों में क्या फ़र्क था। 25 साल की उम्र में मेरी समझ बढ़ गई थी। मेरे असल डैडी बावन साल के थे और दोबारा शुरुआत कर रहे थे। उन्होंने सिर्फ़ सामान्य आमदनी पर ध्यान केंद्रित किया था। एक ऐसी चीज़ जिसके बारे में उन्होंने सोचा था कि इसे ज़िंदगी भर करना सही था। मेरे अमीर डैडी दौलतमंद थे और जीवन का आनंद ले रहे थे, क्योंकि उन्होंने निष्क्रिय तथा पोर्टफोलियो आमदनी के लिए कड़ी मेहनत की थी। अब मैं जान गया था कि मैं किस प्रकार की आमदनी के लिए कड़ी मेहनत करने वाला था और यह सामान्य आमदनी नहीं थी। निवेशक का दूसरा बुनियादी नियम अमीर डैडी ने कहा था, सामान्य ढंग से कमाई गई आमदनी को यथासंभव कार्यकुशलता से पोर्टफोलियो आमदनी या निष्क्रिय आमदनी में बदलना है। अमीर डैडी ने फिर अपने पीले पैड पर यह रेखाचित्र खींच दिया। और संक्षेप में, किसी निवेशक को यही करना चाहिए। अमीर डैडी ने मुस्कुराने के साथ सारांश बताते हुए कहा, यह उतना ही बुनियादी है जितना कि हो सकता है, लेकिन मैं यह कैसे करूँ? मैंने पूछा। यदि मेरे पास पहले से ही पैसा नहीं है तो मुझे पैसा कहाँ से मिलेगा? अगर मेरे पैसे डूब गए तो मेरा क्या होगा? कैसे? अमीर डैडी ने कहा, तुम तो पुरानी फ़िल्म के रेड इंडियंस मुखिया की तरह बोल रहे हो। लेकिन ये तो असल सवाल है, मैंने कराते हुए कहा। मैं जानता हूँ कि ये असल सवाल है, लेकिन हाल फ़िलहाल मैं बस इतना चाहता हूँ कि तुम बुनियादी बातें सीख लो। बाद में मैं कैसे कर पाऊँगा? ठीक है, और नकारात्मक विचारों पर निगाह रखो। देखो, जोखिम हमेशा निवेश का, यहाँ तक कि जीवन का ही हिस्सा रहा है। जो लोग बहुत नकारात्मक होते हैं और जोखिम से बचते हैं, वे अपनी नकारात्मकता और जोखिम के डर की वजह से अधिकतर अवसरों से पीछे हट जाते हैं। समझ गए? मैंने सिर हिलाया। मैं इसे समझ गया। अगला बुनियादी नियम बताएँ। निवेशक का तीसरा बुनियादी नियम। अमीर डैडी ने मेरे आखिरी कथन पर सिर हिलाते हुए कहा, अपनी सामान्य अर्जित आमदनी को सुरक्षित रखना है, इसके लिए आप ऐसी सिक्योरिटी या प्रतिभूति खरीदते हैं जिसके बारे में आपको उम्मीद होती है कि यह आपकी सामान्य आमदनी को निष्क्रिय आमदनी या पोर्टफोलियो आमदनी में बदल देगी। सिक्योरिटीज खरीदते हैं, मैंने पूछा, मैं दुविधा में हूँ। संपत्तियों और दायित्वों का क्या हुआ? अच्छा सवाल है, अमीर डैडी ने कहा। अब मैं तुम्हारी शब्दावली को बढ़ा रहा हूँ। अब समय आ गया है कि तुम संपत्तियों और दायित्वों की सरल समझ से परे पहुंचो। मैं कहना चाहूँगा कि अधिकतर लोग इस समझ को कभी हासिल नहीं कर पाते। लेकिन यहाँ मैं जो बात कह रहा हूँ, वह यह है कि ज़रूरी नहीं है कि सारी सिक्योरिटीज या शेयर संपत्ति हो, जैसा कि लोग उन्हें मानते हैं। आपका मतलब है कि कोई शेयर या जायदाद सिक्योरिटीज या प्रतिभूति तो है, लेकिन हो सकता है कि यह संपत्ति न हो, मैंने पूछा। सही कहा। बहरहाल, कई औसत निवेशक सिक्योरिटीज और संपत्ति के बीच का फ़र्क नहीं समझ पाते। कई लोग, जिनमें कई पेशेवर भी शामिल हैं, इस फ़र्क को नहीं जानते हैं। कई लोग किसी भी प्रकार की सिक्योरिटीज को संपत्ति कहने लगते हैं। तो फ़र्क क्या है? मैंने पूछा। सिक्योरिटीज वह चीज़ है जिसके बारे में आपको उम्मीद होती है कि वह आपके पैसे को सुरक्षित रखेगी। आमतौर पर सिक्योरिटीज या शेयर सरकारी नियमों के कठोर नियंत्रण में रहते हैं। इसलिए अमेरिकी सरकार का जो संगठन अमेरिका के अधिकतर निवेश संसार पर नज़र रखता है, उसे सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन कहा जाता है। गौर करो कि इसका नाम एसेट्स एंड एक्सचेंज कमीशन नहीं है। तो सरकार जानती है कि सिक्योरिटीज या शेयर हमेशा संपत्ति नहीं होते हैं, मैंने कहा। अमीर डैडी ने सिर हिलाया और कहा, न ही इसे सिक्योरिटीज एंड गारंटीज कमीशन कहा जाता है। सरकार जानती है कि यह बस कठोर नियम बना सकती है और इन नियमों का पालन कराकर व्यवस्था कायम रखने का सर्वश्रेष्ठ प्रयास कर सकती है। यह इस बात की गारंटी नहीं देती कि जो भी व्यक्ति शेयर खरीदता है, वह पैसे बनाएगा। इसलिए सिक्योरिटीज या शेयरों को संपत्ति नहीं कहा जाता। अगर तुम्हें बुनियादी परिभाषा याद हो तो संपत्ति आपकी जेब या आमदनी के कॉलम में पैसे रखती है। दायित्व आपकी जेब से पैसे निकालता है और यह आपके व्यय वाले कॉलम में नज़र आता है। यह तो बस बुनियादी वित्तीय साक्षरता का मामला है।
मैंने सिर हिलाया। तो यह जानना तो यह जानना निवेशक पर है कि कौन से सिक्योरिटीज संपत्तियाँ हैं और कौन से सिक्योरिटीज दायित्व है। मैंने कहा और समझने लगा कि अमीर डैडी बात को कहाँ ले जा रहे थे। सही कहा, अमीर डैडी बोले और एक बार फिर अपने लीगल पैड की ओर मुड़ गए। उन्होंने इस पर यह रेखाचित्र खींचा। अधिकतर लोगों की दुविधा तब शुरू होती है जब कोई उन्हें बताता है कि सिक्योरिटीज या शेयर संपत्ति होते हैं। आम निवेशक निवेश को लेकर घबराता है, क्योंकि वह जानता है कि शेयर खरीदने का यह मतलब नहीं है कि वह पैसे भी बना लेगा। शेयर खरीदने के साथ समस्या यह है कि निवेशक पैसे गंवा भी सकता है, अमीर डैडी ने कहा। वे आगे बोले तो अगर शेयर पैसे बनाता है, जैसा रेखा चित्र में दिखाया गया है तो यह फाइनेंशियल स्टेटमेंट के आमदनी वाले कॉलम में पैसे डालता है और यह एक संपत्ति है। लेकिन अगर यह पैसे गंवाता है तो यह घटना फाइनेंशियल स्टेटमेंट के व्यय वाले कॉलम में दर्ज होती है। तो वह शेयर एक दायित्व है। वास्तव में वही शेयर संपत्ति से दायित्व में बदल सकता है। मिसाल के तौर पर, मैंने दिसंबर में 20 डॉलर के भाव पर एबीसी कंपनी के 100 शेयर खरीदे। जनवरी में मैंने 10 शेयर 30 डॉलर के भाव पर बेच दिए। वे 10 शेयर संपत्ति थे, क्योंकि उन्होंने मेरे लिए आमदनी उत्पन्न की। लेकिन मार्च में मैंने 10 डॉलर के भाव पर 10 और शेयर बेच दिए तो वही शेयर एक दायित्व बन गया, क्योंकि इसने मेरा नुकसान कराया और व्यय साबित हुआ। आगे बोलने से पहले अमीर डैडी ने अपना गला साफ़ किया। तो मैं इसकी ओर इस तरह देखता हूँ कि मैं सिक्योरिटीज नामक साधन में निवेश करता हूँ। वह तय करने की ज़िम्मेदारी बतौर निवेशक मुझ पर है कि हर सिक्योरिटीज संपत्ति है या दायित्व। और यहीं पर जोखिम की बात आती है, मैंने कहा, जो निवेशक संपत्ति और दायित्व में फ़र्क नहीं जानता है, वही निवेश को खतरनाक बना देता है। निवेशक का चौथा बुनियादी नियम यह है कि दरअसल निवेशक ही संपत्ति या दायित्व होता है, अमीर डैडी ने कहा। क्या? मैंने पूछा। निवेश या सिक्योरिटीज नहीं, बल्कि निवेशक संपत्ति का दायित्व होता है। अमीर डैडी ने सिर हिलाया। तुमने अक्सर लोगों को कहते सुना होगा, निवेश खतरनाक है, लेकिन दरअसल निवेश नहीं, निवेशक खतरनाक होता है। अंततः निवेशक ही संपत्ति या दायित्व होता है। जब हर कोई पैसे बनाता है, तब भी कई तथाकथित निवेशक पैसे गंवाते हैं।
मैंने कई तथाकथित निवेशकों को कारोबार बेचे हैं और उन कारोबारों को जल्द ही दिवालिया होते देखा है। मैंने देखा है कि लोग काफ़ी पैसे बना रही किसी अच्छी जायदाद को खरीदते हैं और कुछ सालों में वही जायदाद घाटे में चली जाती है। निवेश नहीं, दरअसल निवेशक खतरनाक है। वास्तव में एक अच्छा निवेशक एक खतरनाक निवेशक के पीछे चलना पसंद करता है, क्योंकि वहीं पर असल निवेश के सौदे पाए जाते हैं। इसलिए आपको उन निवेशकों की बातें सुनना पसंद है जो पहले नुकसान का रोना रोते हैं, मैंने कहा। आप यह पता लगाना चाहते हैं कि उन्होंने क्या गलत किया और यह देखना चाहते हैं कि क्या आपको कोई सौदा मिल सकता है। तुम समझ गए, अमीर डैडी ने कहा। मैं हमेशा टाइटैनिक के कप्तान की तलाश करता हूँ। इसलिए आपको उन लोगों के बारे में कहानियाँ सुनना पसंद नहीं है जो शेयर बाज़ार या अचल संपत्ति बाज़ार में ढेर सारे पैसे कमा रहे हैं। आप इससे नफरत करते हैं। जब कोई आपको बताता है कि उसने पाँच डॉलर के भाव पर कोई शेयर खरीदा और वह पच्चीस डॉलर तक चला गया। तुमने अच्छी तरह मेरा विश्लेषण किया है, अमीर डैडी ने कहा। फटाफट पैसे और तुरंत दौलत कमाने की कहानियाँ मूर्खों का खेल है। ऐसी कहानियाँ सिर्फ़ पराजितों को ही आकर्षित करती है। अगर शेयर इतना लोकप्रिय है या ढेर सारे पैसे बना चुका है तो पार्टी अक्सर खत्म हो चुकी होती है या जल्द ही खत्म हो जाएगी। मैं तो दुख और विलाप की कहानियाँ ज़्यादा सुनना पसंद करता हूँ, क्योंकि असल सौदे वहीं पर होते हैं। बी और आई हिस्से से संचालित होने वाले व्यक्ति के रूप में मैं ऐसी सिक्योरिटीज खोजना चाहता हूँ, जो दायित्व हो और फिर उन्हें संपत्तियों में बदल दूँ या उन्हें संपत्तियों में बदलने के लिए किसी दूसरे का इंतज़ार करूँ। तो इससे आप भीड़ के विपरीत निवेशक बन जाते हैं, मैंने कहा। भीड़ के विपरीत जो बाज़ार के लोकप्रिय बहाव के खिलाफ जाता है। भीड़ के विपरीत निवेशक के बारे में यह सामान्य व्यक्ति का विचार है। अधिकतर लोग बस यह मान लेते हैं कि कंट्रेरियर निवेशक असामाजिक होता है और वह भीड़ के साथ चलना पसंद नहीं करता। मैं तो खुद को मरम्मत करने वाला कहता हूँ। मैं किसी मलबे की ओर देखता हूँ और देखता हूँ कि क्या इसे ठीक किया जा सकता है। अगर इसे ठीक किया जा सकता है तो यह तभी एक अच्छा निवेश होता है, अगर अन्य निवेशक भी इसे ठीक हालत में देखना चाहते हो। अगर इसे ठीक नहीं किया जा सकता या अगर कोई इसे ठीक होने के बाद भी नहीं चाहता तो मैं भी इसे नहीं चाहता। तो एक सच्चे निवेशक को वह पसंद आना चाहिए जो भीड़ पसंद करती है। इसलिए मैं यह नहीं कहूँगा, मैं एक शुद्ध कंट्रेरियन या विपरीत निवेशक हूँ। मैं कोई चीज़ सिर्फ़ इसलिए नहीं खरीदूँगा क्योंकि कोई भी इसे नहीं चाहता है। क्या निवेश का पांचवां बुनियादी नियम है? मैंने पूछा।
हाँ है, अमीर डैडी ने कहा। निवेशक का पांचवा बुनियादी नियम यह है कि सच्चा निवेशक हर संभव स्थिति के लिए तैयार रहता है। जो निवेशक नहीं है, वह यह भविष्यवाणी करने की कोशिश करता है कि क्या होगा और कब होगा। इसका क्या मतलब है? मैंने पूछा। क्या तुमने कभी किसी को कहते सुना है, बीस साल पहले मैं उस ज़मीन को 500 डॉलर प्रति एकड़ के भाव से खरीद सकता था। और अब इसकी ओर देखो, किसी ने इसके ठीक पास एक शॉपिंग सेंटर बना दिया है और अब यही ज़मीन पाँच लाख डॉलर प्रति एकड़ की हो गई है। हाँ, मैंने ऐसी कहानियाँ बहुत बार सुनी है। हम सभी ने सुनी है, अमीर डैडी ने कहा। देखो, यह उस व्यक्ति का उदाहरण है जो तैयार नहीं था, जो निवेश आपको अमीर बनाते हैं, उनमें से अधिकतर बहुत कम समय के लिए ही उपलब्ध होते हैं। शेयर बाज़ार के संसार में अवसर की यह संकरी खिड़की कुछ पल के लिए खुली रहती है और अचल संपत्ति के संदर्भ में यह कई बार वर्षों तक खुली रहती है। लेकिन अवसर की खिड़की चाहे जितनी देर तक खुली रहे, अगर आप शिक्षा और अनुभव या अत्यधिक पैसे के लिए तैयार नहीं है तो एक अच्छा अवसर गुजर जाएगा। इसके लिए तैयार रहें। आपको ध्यान केंद्रित करने और यह याद रखने की ज़रूरत है कि दूसरे पहले से ही किस चीज़ की तलाश में है। अगर आप कोई शेयर खरीदना चाहते हैं तो प्रशिक्षण कक्षाओं या सेमिनारों में जाकर सीखें कि आप शेयरों में सौदे कैसे भांप सकते हैं। अचल संपत्ति के संदर्भ में भी यही करें। सब कुछ अपने मस्तिष्क को प्रशिक्षित करने के लिए शुरू होते हैं, ताकि उसे समझ में आ जाए कि किस चीज़ की तलाश करनी है। फिर आपको उस पल के लिए तैयार रहना है जब निवेश आपके सामने पेश किया जाए। यह काफ़ी हद तक फुटबॉल के मैच की तरह होता है। आप खेलते हैं और खेलते रहते हैं, तभी अचानक गोल में गेंद डालकर जीतने का मौका प्रकट हो जाता है। उस वक्त या तो आप तैयार होते हैं या नहीं होते। आप या तो पोजीशन में होते हैं या नहीं होते। लेकिन अगर आप फुटबॉल या निवेश में प्रहार चूक भी जाएँ, तब भी दूसरा प्रहार करके या जीवन में एक बार मिलने वाला अवसर आसपास ही होता है। अच्छी खबर यह है कि हर दिन अधिकाधिक आते जा रहे हैं, लेकिन उनका लाभ उठाने से पहले आपको अपना खेल चुनने और उसे खेलना सीखने की ज़रूरत होती है। इसलिए जब कोई अच्छा सौदा चूकने पर अफसोस करता है या आपको बताता है कि आपको यह या वह सौदा कर लेना चाहिए तो आप हंस देते हैं। बिल्कुल, बहुत से लोग इस मानसिकता के होते हैं कि यह समृद्धि नहीं है, बल्कि अभाव का संसार है।
वे अक्सर कोई सौदा चूकने के बारे में बरसों अफसोस करते रहते हैं और किसी सौदे से बहुत लंबे समय तक चिपके रहते हैं। इसके पीछे उनकी यही सोच होती है कि यही इकलौता सौदा है, या फिर वे किसी चीज़ को यह सोचकर खरीद लेते हैं कि जो सामने दिख रहा है वही इकलौता सौदा है। अगर तुम कैश फ्लो क्वाड्रेंट के बी और आई वाले हिस्से में अच्छे हो तो आपके पास देखने के लिए अधिक समय और सौदे रहते हैं तथा तुम्हारा आत्मविश्वास ऊँचा होता है, क्योंकि तुम जानते हो कि अधिकतर लोग जिसे नकार देते हैं, तुम उस बुरे सौदे को भी अच्छे सौदे में बदल सकते हो। तैयार होने के लिए समय का निवेश करने से मेरा यही मतलब है। अगर तुम तैयार हो तो जीवन में एक बार मिलने वाला सौदा तुम्हारे सामने हर दिन पेश होता है। इसी तरह आपने ज़मीन का वह बड़ा प्लाट खोजा था, बस सड़क पर चलते चलते। मैंने टिप्पणी की और याद किया कि अमीर डैडी ने अचल संपत्ति का एक बहुत अच्छा प्लाट कैसे हासिल किया। आपने देखा था कि बिकाऊ है वाला साइन बोर्ड नीचे गिर गया था और कुचल दिया गया था, इसलिए कोई भी नहीं जानता था कि वह ज़मीन बिकाऊ है। आप मालिक से मिले और उसके सामने कम लेकिन अपने हिस्से से उचित कीमत का प्रस्ताव रखा और उसने उसे स्वीकार कर लिया। उसने आपका प्रस्ताव इसलिए स्वीकार किया क्योंकि दो साल से ज़्यादा समय से किसी ने भी उसके सामने कोई प्रस्ताव नहीं रखा था। आपका यही मतलब है, है ना? हाँ, मेरा यही मतलब है। और वह प्लाट अधिकतर सौदों से अच्छा सौदा था। तैयार होने से मेरा यही मतलब है। मैं जानता था कि ज़मीन कितनी मूल्यवान थी और मैं यह भी जानता था कि कुछ महीनों में उस इलाके में क्या होने वाला था, इसलिए बहुत कम कीमत के साथ ही जोखिम भी बहुत कम था। मुझे अच्छा लगेगा अगर आज उसी इलाके में वैसे ही दस प्लाट मिल जाएँ। और भविष्यवाणी मत करो से आपका मतलब क्या है? मैंने पूछा। देखो, क्या तुमने कभी किसी को यह कहते सुना है, अगर बाजार गिर गया तो क्या होगा, तब मेरे निवेश का क्या होगा, इसलिए मैं कुछ नहीं खरीद रहा हूं, पहले इंतजार करके देखता हूं कि क्या होता है। कई बार मैंने कहा। अमीर डैडी ने कहा, कई लोगों के सामने निवेश का जब कोई अच्छा अवसर पेश किया जाता है तो वे उससे पीछे इसलिए हट जाते हैं क्योंकि उनके बुनियादी डर भविष्यवाणी करने लगते हैं कि कौन सी संपत्तियाँ बर्बाद होने वाली है। वे अपने नकारात्मक कंपन बाहर भेजते हैं और कभी निवेश नहीं करते, या फिर अपनी आशावादी या निराशावादी भावनात्मक भविष्यवाणियों के आधार पर वे तब बेच देते हैं जब उन्हें नहीं बेचना चाहिए और ऐसी चीज खरीद लेते हैं जो उन्हें नहीं खरीदनी चाहिए। बिल्कुल, अमीर डैडी ने कहा।
इसके अलावा अच्छा निवेशक बनने की एक बुनियादी बात मुनाफे के लिए तैयार रहना है, चाहे बाज़ार ऊपर जाए या नीचे। यह निवेश का छठा बुनियादी नियम है, अमीर डैडी ने कहा। अगर तुम तैयार हो, यानी अगर तुम्हारे पास शिक्षा तथा अनुभव है और तुम्हें कोई अच्छा सौदा मिल जाता है तो पैसा तुम्हें खोज लेगा या तुम पैसे को खोज लोगे। अच्छे सौदे देखकर लोगों के मन में लालच आ जाता है। इसलिए जब कोई इंसान अच्छे सौदे को खोज लेता है तो वह सौदा, क्योंकि उसमें भारी पुरस्कार का वादा छुपा हुआ है, पैसे को आकर्षित कर लेता है। अगर बुरा सौदा है और भारी पुरस्कार का वादा नहीं करता है तो पैसे जुटाना वाकई मुश्किल हो जाता है। मैंने पूछा, क्या आपने कभी कोई अच्छा सौदा देखा है जिसने पैसे को आकर्षित नहीं किया? कई बार अमीर डैडी ने कहा, लेकिन उन मामलों में समस्या सौदे में नहीं थी। समस्या तो सौदे को नियंत्रण करने वाले व्यक्ति में थी, जिसने पैसे को आकर्षित नहीं किया। दूसरे शब्दों में, अगर प्रभारी व्यक्ति अलग हट जाता है तो वह सौदा अच्छा होता। यह तो वैसा ही है जैसे कोई कार तो विश्व स्तरीय हो, लेकिन उसका चालक औसत हो। चाहे कार कितनी भी अच्छी हो, उसे चलाने वाले औसत ड्राइवर पर कोई दांव नहीं लगाएगा। अचल संपत्ति में लोग अक्सर कहते हैं कि सफलता की कुंजी है जगह जगह जगह। मेरा दृष्टिकोण अलग है। वास्तव में निवेश के संसार में चाहे यह अचल संपत्ति हो, व्यवसाय हो या कागज़ी संपत्तियाँ हो, कुंजी हमेशा है इंसान इंसान इंसान। मैंने सर्वश्रेष्ठ जगह वाली सबसे अच्छी अचल संपत्ति को भी पैसे गंवाते देखा है, क्योंकि गलत लोग उसके प्रभारी थे। मैंने कहा, यानी अगर मैं तैयार हूँ, अगर मैंने अपना होमवर्क कर लिया है, अगर मेरे पास कुछ अनुभव तथा ट्रैक रिकॉर्ड है और मैं किसी अच्छे निवेश को खोज लेता हूँ तो पैसे मिलना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। मेरा अनुभव तो यही है, अमीर डैडी ने कहा। दुर्भाग्य से जिन सौदों में मेरे जैसे निवेशक निवेश नहीं करना चाहते, वे बहुत बुरे सौदे गैर विशेषज्ञ निवेशकों के सामने परोस दिए जाते हैं और उनके लालच में आकर गैर विशेषज्ञ निवेशक प्राय अपना पैसा गंवा बैठते हैं। इसलिए सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन को बनाया गया। मैंने कहा, इसका कारण इन बुरे सौदों से औसत निवेशक की रक्षा करना है। सही कहा, अमीर डैडी ने कहा। निवेशकों का पहला काम यह सुनिश्चित करना है कि उनका पैसा सुरक्षित रहे।
अगला कदम उस पैसे को कैश फ्लो या कैपिटल गेन्स में बदलने का सर्वश्रेष्ठ प्रयास करना है। तब आपको पता लगता है कि आप या वह व्यक्ति जिसे आपने अपना पैसा सौंपा है, उस सिक्योरिटीज को संपत्ति में बदल सकता है या फिर यह दायित्व बन जाएगी। एक बार फिर यह ज़रूरी नहीं है कि निवेश सुरक्षित या खतरनाक हो। मूल बात तो यह है कि निवेशक कैसा है। मैंने पूछा तो क्या यह निवेशक का आखिरी बुनियादी नियम है? नहीं, बिल्कुल नहीं, अमीर डैडी ने कहा। निवेश तो एक ऐसा विषय है जिसकी बुनियादी बातें तुम ज़िंदगी भर सीख सकते हो। अच्छी खबर यह है कि इन बुनियादी बातों में तुम जितने बेहतर बनते जाते हो, तुम उतना ही अधिक पैसा बनाते हो और तुम्हारे सामने उतना ही कम जोखिम रहता है। लेकिन मैं तुम्हें निवेशक का एक और बुनियादी नियम बताना चाहता हूँ, और यह है निवेशक का सातवां बुनियादी नियम। यह जोखिम और पुरस्कार का आंकलन करने की काबिलियत है, अमीर डैडी ने कहा। कोई उदाहरण दें, मैंने कहा। मान लेते हैं कि तुम्हारी दोनों बुनियादी निवेश योजनाएँ सही चल रही हैं। तुम्हारे पास भविष्य के लिए जो सुरक्षित धन है, उसका प्रदर्शन अच्छा है। मान लेते हैं कि तुम्हारे पास पच्चीस हज़ार डॉलर अतिरिक्त आ जाते हैं, जिसका इस्तेमाल तुम थोड़े अधिक खतरनाक निवेश में कर सकते हो। काश मेरे पास वो पच्चीस हज़ार डॉलर इसी वक्त होते। मैंने शुष्कता से टिप्पणी की, लेकिन मुझे जोखिम और पुरस्कार के आकलन के बारे में आगे बताएँ। तो तुम्हारे पास पच्चीस हज़ार डॉलर हैं, जिसे तुम कमोबेश गंवाना झेल सकते हो। इसका मतलब है कि अगर यह पूरी राशि भी डूब जाती है तो तुम थोड़े बहुत दुखी तो होगे, लेकिन फिर भी खाने के लाले नहीं पड़ेंगे। कार गैराज में खड़ी नहीं रहेगी और तुम देर सवेर पच्चीस हज़ार डॉलर दोबारा बचा लोगे। अगर तुम अधिक खतरनाक निवेशों के जोखिम और पुरस्कारों का आंकलन शुरू करते हो, और मैं ऐसा कैसे करता हूँ? आओ मान लेते हैं कि तुम्हारा कोई भतीजा है जो एक हैमबर्ग स्टैंड शुरू करना चाहता है। उस भतीजे को कारोबार शुरू करने के लिए पच्चीस हज़ार डॉलर की ज़रूरत है। क्या यह अच्छा निवेश रहेगा? भावनात्मक रूप से तो अच्छा है, लेकिन आर्थिक दृष्टि से नहीं होगा, मैंने जवाब दिया। क्यों नहीं? अमीर डैडी ने पूछा। जोखिम बहुत ज़्यादा है और पुरस्कार पर्याप्त नहीं है, मैंने जवाब दिया। इसके अलावा आपको आपका पैसा वापस कैसे मिलेगा? यहाँ महत्वपूर्ण चीज़ निवेश पर लाभ नहीं है। यहाँ सबसे महत्वपूर्ण चीज़ तो निवेश की वापसी है। जैसे आपने कहा था, पूंजी की सुरक्षा बहुत महत्वपूर्ण है।
बहुत बढ़िया, अमीर डैडी ने कहा। लेकिन क्या होगा अगर मैं तुम्हें बताऊँ कि यह भतीजा पिछले पंद्रह साल से एक बड़ी बर्गर चेन में काम कर रहा है। कारोबार के हर महत्वपूर्ण पहलू का वाइस प्रेसिडेंट रह चुका है और अपने दम पर बाहर निकलने तथा एक विश्वव्यापी बर्गर चेन शुरू करने के लिए तैयार है। और क्या हो अगर सिर्फ़ पच्चीस हज़ार डॉलर में तुम पूरी कंपनी की पाँच प्रतिशत हिस्सेदारी खरीद सकते हो? क्या इसमें तुम्हारी रुचि होगी? हाँ, मैंने कहा। निश्चित रूप से, क्योंकि जोखिम वही है, लेकिन पुरस्कार ज़्यादा है। बहरहाल, सौदे में जोखिम अब भी काफ़ी है। सही कहा, अमीर डैडी ने कहा। और यह निवेशक के बुनियादी नियम का एक उदाहरण है, जोखिम और पुरस्कार का आंकलन करना। तो कोई ऐसे खतरनाक निवेशों का आंकलन कैसे करता है? मैंने पूछा। अच्छा सवाल, अमीर डैडी ने कहा। यह निवेश का अमीर स्तर है, निवेश का वह स्तर जो सुरक्षित और आरामदेह निवेश योजनाओं के बाद आता है। अब तुम अमीरों के निवेशों में निवेश करने की योग्यताएँ हासिल करने की बात कर रहे हो। तो एक बार फिर मैंने सारांश में कहा, यह निवेश नहीं है जो खतरनाक है। यह तो निवेशक है जिसके पास पर्याप्त योग्यताएँ नहीं है, जिनकी वजह से वह निवेश ज़्यादा खतरनाक बन जाता है। तीन ई। सही कहा, अमीर डैडी ने कहा, जिस स्तर पर अमीर निवेश करते हैं, उस स्तर पर निवेशक के पास तीन ई होने चाहिए, और वे तीन ई हैं, पहला, शिक्षा, दूसरा, अनुभव, तीसरा, अत्यधिक पैसा। अत्यधिक पैसा, मैंने पूछा, सिर्फ़ अतिरिक्त पैसा नहीं? नहीं, मैं अत्यधिक पैसा शब्दों का इस्तेमाल एक कारण से कर रहा हूँ। अमीरों के निवेशों में निवेश करने के लिए बहुत पैसे की ज़रूरत होती है। इसका मतलब है कि तुम सचमुच नुकसान झेल सको और नुकसान से भी मुनाफा कमा सको। नुकसान से भी मुनाफा? मैंने पूछा, इसका क्या मतलब है? हम इस बारे में बात करेंगे, अमीर डैडी ने कहा। निवेश के अमीरों वाले स्तर पर तुम पाओगे कि चीज़ें अलग होती हैं। अमीरों के स्तर पर तुम पाओगे कि कुछ अच्छे नुकसान होते हैं, कुछ बुरे नुकसान भी होते हैं। अच्छा कर्ज और बुरा कर्ज, अच्छे खर्च और बुरे खर्च। अमीरों के स्तर पर तुम्हारी शैक्षणिक आवश्यकताएँ और अनुभव बहुत ऊँचे होने चाहिए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो तुम वहाँ ज़्यादा समय तक नहीं टिक पाओगे, समझ गए? मैं समझ रहा हूँ, मैंने जवाब दिया।
अमीर डैडी ने आगे समझाया कि अगर चीज़ें सरलता के फार्मूले के अनुसार नहीं होती है तो जोखिम शायद ज़्यादा है। उन्होंने कहा, अगर कोई दो मिनट से कम समय में किसी निवेश को तुम्हें अच्छी तरह नहीं समझा पाता, या तो तुम इसे नहीं समझते हो, या वह इसे नहीं समझता है, या फिर तुम दोनों ही इसे नहीं समझते हो। चाहे जो भी मामला हो, सबसे अच्छा यही रहता है कि तुम उस निवेश को छोड़ दो। उन्होंने यह भी कहा, अगर लोग निवेश को जटिल बनाने की कोशिश करते हैं, इसलिए वे भारी भरकम शब्दावली का इस्तेमाल करते हैं। जब कोई ऐसा करे तो उससे सरल भाषा में बोलने को कहो। अगर वह उस निवेश को इस तरह नहीं समझा पाता कि कोई दस साल का बच्चा भी कम से कम मोटी मोटी बातें समझ सके तो आसार यही है कि वह भी इसे नहीं समझता है। पीई सिर्फ़ यह बताता है कि कोई शेयर कितना महँगा है और कैप रेट इसका इस्तेमाल अचल संपत्ति में होता है। बस यह नापती है कि जायदाद आपकी जेब में कितना पैसा पहुंचाती है या नहीं पहुंचाती है। तो अगर निवेश सरल नहीं है तो उसे मत करो, मैंने पूछा। नहीं, मैं यह भी नहीं कह रहा हूँ, अमीर डैडी ने कहा। अक्सर जिन लोगों की निवेश में रुचि नहीं होती या जिनमें पराजित व्यक्ति का नज़रिया होता है, वही कहेंगे, अरे, अगर यह आसान नहीं है तो मैं इसे नहीं करूँगा। इस तरह के आदमी से मैं अक्सर कहता हूँ, जब आप पैदा हुए थे तो आपके माता पिता ने आपको पोटी ट्रेनिंग देने में बहुत मेहनत की थी। इसका मतलब है कि एक वक्त ऐसा था जब आपके लिए टॉयलेट जाना भी मुश्किल था। आज आपके पास पोटी ट्रेनिंग है और वहाँ जाना आपके लिए बुनियादी बातों का हिस्सा है। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। मैंने पाया है कि बहुत सारे लोग अपने नीचे दृढ़ नीतीय बुनियाद रखे बिना अमीरों के निवेशों में निवेश करना चाहते हैं। अक्सर लोग अमीर व्यक्ति के स्तर पर इसलिए निवेश करना चाहते हैं क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति खराब है और वे बुरी तरह पैसा चाहते हैं। ज़ाहिर है, अगर आप पहले से ही अमीर नहीं है तो मैं आपको अमीर व्यक्ति के स्तर पर निवेश की सलाह नहीं दूँगा। न ही मेरे अमीर डैडी यह सलाह देते। सौभाग्य से आरामदेह बनने की वित्तीय योजना कुछ लोगों को पर्याप्त पैसे दे देती है, जिसकी वजह से वे खुद को अमीर मानने लगते हैं। लेकिन जब तक वे अमीरों की तरह सोचना नहीं सीखते हैं, तब तक वे गरीब ही रहेंगे। फ़र्क बस इतना है कि वे पैसे वाले गरीब रहेंगे। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न यह है, जहाँ अमीर लोग निवेश करते हैं, अगर आप वहाँ निवेश करने जा रहे हैं या ऐसा इरादा रखते हैं तो क्या आप वह हासिल करने के इच्छुक हैं जिन्हें अमीर डैडी तीन ई कहते हैं?
नंबर एक, शिक्षा। नंबर दो, अनुभव। नंबर तीन, अत्यधिक पैसा। हाँ, नहीं। अगर जवाब नहीं है तो बाकी की पुस्तक शायद आपके लिए ज़्यादा मूल्यवान नहीं होगी। न ही मैं आपको अंतरात्मा से अमीरों के किसी निवेश में निवेश करने की सलाह दूँगा, जिनके बारे में मैं लिखूँगा। अगर आप इस बारे में जिज्ञासु हैं या ज़्यादा मालूम करना चाहते हैं कि शिक्षा तथा अनुभव में और कौन सी चीज़ शामिल है जो अत्यधिक पैसा हासिल करने की ओर ले जाती है तो सुनते रहें। इस पुस्तक के अंत में आप फैसला कर सकते हैं कि आप तीन ई हासिल करना चाहते हैं या नहीं। रास्ते में आपको पता चल सकता है कि आर्थिक दृष्टि से पहले सुरक्षित और फिर आरामदेह बनने की योजनाओं से आप छड़ ऊपर उठा सकते हैं। जिस तरह एक स्तर पर सफल होने के बाद हाई जंप या पोल वाल्ट करने वाला खिलाड़ी छड़ को थोड़ा ऊपर उठा देता है, उसी तरह आप भी सुरक्षित और आरामदेह स्तरों पर आर्थिक दृष्टि से सफल होने के बाद अपनी छड़ तथा लक्ष्यों को ऊपर उठा सकते हैं और अमीर बनने पर ज़्यादा समय दे सकते हैं। जैसा अमीर डैडी ने कहा था, निवेश एक ऐसा विषय है जिसके बुनियादी सिद्धांत आप जीवन भर सीख सकते हैं। उनका मतलब यह था कि शुरुआत में यह जटिल नज़र आता है, लेकिन बाद में सरल हो जाता है। आप इस विषय को जितना ज़्यादा सरल बना लेते हैं और जितनी ज़्यादा बुनियादी बातें सीख लेते हैं, आप उतने ही ज़्यादा अमीर बन जाते हैं। वह भी जोखिम कम करके। अधिकतर लोगों के लिए सबसे बड़ी चुनौती होती है समय का निवेश करना। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय पंद्रह की तरफ़, जो है वित्तीय साक्षरता से जोखिम कम करें। आपका दिन शुभ हो। अध्याय पंद्रह, वित्तीय साक्षरता से जोखिम कम करें। उन्नीस सौ चौहत्तर का बसंत शुरू ही हुआ था। मेरे सैन्य अनुबंध के खत्म होने में अब भी दो महीने बचे थे। मैं अब यह नहीं जानता था कि जब मैं आखिरी बार छावनी से बाहर निकलूँगा तो मैं क्या करने वाला हूँ। राष्ट्रपति निक्सन वाटरगेट प्रकरण की वजह से मुश्किल में थे और उनका मुकदमा शुरू होने ही वाला था। लेकिन मुझे एहसास हुआ कि उनकी चिंताएँ उस पल मुझसे ज़्यादा थी। हम सभी जानते थे कि वियतनाम का युद्ध खत्म हो गया था और हम हार गए थे। मेरे बाल अब भी सेना छाप यानी बहुत छोटे थे और जब भी मैं असैनिक संसार में जाता था तो हर बार सबसे अलग दिखता था, क्योंकि उस वक्त लंबे हिप्पी बाल फ़ैशन में थे। मैं सोचने लगा कि मैं कंधों जितने लंबे बालों में जाने कैसा दिखूँगा। 1965 से ही मेरे बाल सेना छाप थे, जब मैं कॉलेज के लिए मिलिट्री अकादमी में दाखिल हुआ था।
यह छोटे बाल रखने के लिए गलत समय था। पिछले चार महीनों से शेयर बाज़ार लुढ़क रहा था और लोगों में घबराहट फैली हुई थी। यहाँ तक कि छावनी के पायलट रेस्ट रूम में भी घबराहट थी। जो पायलट बाज़ार में दांव लगाते थे, वे परेशान और तनावग्रस्त थे। एक ने तो अपने सारे शेयर बेच दिए थे और पैसा निकालकर दूर खड़ा हो गया। उस वक्त मैं शेयर बाज़ार में निवेश नहीं करता था, इसलिए मैं बगैर किसी पूर्वाग्रह के देख सकता था कि शेयर बाज़ार के उतार चढ़ाव का लोगों पर क्या असर होता है। अमीर डैडी और मैं लंच पर उनके प्रिय होटल में मिले, जो समुद्र तट पर था। वे पहले जितने ही खुश थे। बाज़ार गिर रहा था, लेकिन वे पहले से भी ज़्यादा पैसे बना रहे थे। मुझे यह अजीब लगा कि वे शांत और खुश थे, जबकि हर कोई, यहाँ तक कि रेडियो कमेंटेटर भी घबराया हुआ था। ऐसा क्यों है कि आप खुश हैं, जबकि मैं शेयर बाज़ार से जुड़े हर व्यक्ति को घबराया हुआ देख रहा हूँ? देखो, हम इस बारे में पहले ही बात कर चुके हैं, अमीर डैडी ने कहा। हमने यह तय किया था कि निवेशक बनने की एक बुनियादी बात यह है कि किसी एक संभावित स्थिति की भविष्यवाणी करने के बजाय हर संभावित स्थिति के लिए तैयार रहें। मुझे नहीं लगता कि कोई भी बाज़ार की सटीक भविष्यवाणी कर सकता है, हालाँकि कई लोग इसका दावा करते हैं। एक व्यक्ति किसी चीज़ के होने की एक बार, शायद दो बारी भविष्यवाणी कर सकता है, लेकिन मुझे आज तक कोई नहीं मिला जो लगातार तीन बार बाज़ार के बारे में सटीक भविष्यवाणी कर सके। अगर ऐसा कोई व्यक्ति है तो उसके पास निश्चित रूप से कोई जादुई दर्पण होगा। मैं जानता था कि हम इस बारे में बातें कर चुके हैं, लेकिन फिर भी मुझे अमीर डैडी से एक सवाल पूछने की ज़रूरत महसूस हो रही थी। मैंने पूछा, लेकिन क्या निवेश खतरनाक नहीं है? क्या यह न जानना खतरनाक नहीं है कि क्या होगा? नहीं, अमीर डैडी ने कहा, मैं जिन अधिकतर लोगों से बात करता हूँ, वे निवेश को खतरनाक मानते हैं। इसलिए वे अपना पैसा बैंक, मनी मार्केट फंड या एफडी में रखते हैं और यही उन्हें करना भी चाहिए। अमीर डैडी ने कहा और एक पल के लिए ठहर कर आगे बोले, अधिकतर लोगों के लिए निवेश खतरनाक होता है, लेकिन हमेशा याद रखना कि ज़रूरी नहीं है कि निवेश खतरनाक हो। यह तो निवेशक है जो खतरनाक है।
जो लोग खुद को निवेशक मानते हैं, उनमें से कई दरअसल निवेशक नहीं है। वास्तव में वे अटकलबाज, व्यापारी या इससे भी बुरा जुआरी है। इन सब के और सच्चे निवेशक के बीच कई सूक्ष्म अंतर होते हैं। मेरी बात का गलत मतलब मत निकालना। ऐसे अटकलबाज, व्यापारी और जुआरी हैं जो आर्थिक दृष्टि से बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं, लेकिन मैं उन्हें निवेशकों की श्रेणी में नहीं रखता। तो निवेशक कम खतरनाक कैसे बनता है? मैंने पूछा। अच्छा सवाल, अमीर डैडी ने कहा। या शायद इससे बेहतर सवाल यह हो सकता है, मैं ऐसा निवेशक कैसे बनूं जो बहुत कम जोखिम के साथ बहुत सारा पैसा कमाए और फिर अपने कमाए पैसे को अपने पास कैसे बनाए रखूँ? निश्चित रूप से यह ज़्यादा सटीक सवाल है, मैंने जवाब दिया। मेरा जवाब वही है, बस चीज़ों को सरल रखो और बुनियादी बातों को समझो। सुरक्षा और आरामदेह होने की निवेश योजनाएँ बनाकर शुरू करो। इन योजनाओं को अक्सर कोई दूसरा संभालता है, जिसे तुम योग्य समझते हो। ये स्वचालित, बिना दिमाग के फार्मूले पर चलती है। फिर तुम्हें वह निवेशक बनने की कीमत चुकानी होगी, जो कम जोखिम लेकर ज़्यादा पैसे बनाना चाहता है। और वह कीमत क्या है, मैंने पूछा। समय, अमीर डैडी ने कहा, समय तुम्हारी सबसे महत्वपूर्ण संपत्ति है। अगर तुम अपने समय का निवेश नहीं करना चाहते तो अपनी निवेश पूंजी उन लोगों के हवाले कर दो जो तुम्हारी चुनी हुई निवेश योजना पर चल रहे हैं। अमीर बनने के सपने तो बहुत से लोग देखते हैं, लेकिन अधिकतर अपने समय का निवेश करने की कीमत नहीं चुकाना चाहते। मैं देख सकता था कि अमीर डैडी अब भी हमारे सबकों की मानसिक तैयारी वाली अवस्था में थे, लेकिन अब मैं आगे बढ़ने को तैयार था। मैं उनके निवेश फार्मूले पर चलकर निवेश करना सचमुच सीखना चाहता था। बहरहाल, वे अब भी इस बात का इम्तिहान ले रहे थे, क्या मैं अपने समय का निवेश करूँगा? और मुझे जो सीखने की ज़रूरत है, क्या मैं उसे सीखने के लिए संकल्पवान हूँ? मैंने अपनी आवाज़ ऊँची कर ली ताकि आसपास की टेबल पर बैठे लोग मेरी बात सुन सकें। मैं बोला, मैं सीखना चाहता हूँ। मैं अपने समय का निवेश करना चाहता हूँ। मैं अध्ययन करूँगा। मैं आपको निराश नहीं करूँगा। आप मुझे सिखाकर अपना समय बर्बाद नहीं कर रहे हैं। बस मुझे इतना बता दें कि बहुत कम जोखिम के साथ सफल निवेशक बनने की बुनियादी बातें क्या है।
अच्छी बात है, अमीर डैडी ने कहा। मैं थोड़ी आग देखने का ही इंतज़ार कर रहा था। आज सुबह जब तुम बाज़ार गिरने को लेकर चिंतित दिखे थे तो मुझे उलझन होने लगी थी। अगर तुम शेयर बाज़ार में उतार चढ़ाव को अपनी ज़िंदगी की बागडोर थमा दोगे तो तुम्हें निवेशक नहीं बनना चाहिए। निवेशक के रूप में तुम्हारे पास जो सर्वोच्च नियंत्रण है, वह है स्वयं पर नियंत्रण। अगर तुम खुद को नियंत्रित नहीं कर सकते तो बाज़ार के उतार चढ़ाव तुम्हें नियंत्रित कर लेंगे और किसी भी उतार चढ़ाव में तुम हार जाओगे। लोग अच्छे निवेशक नहीं होते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि उनका खुद पर और अपनी भावनाओं पर नियंत्रण नहीं होता। सुरक्षा और आरामदेह जीवन की उनकी इच्छा उनके दिल, उनकी आत्मा, उनके दिमाग, संसार के प्रति उनके दृष्टिकोण और उनके कार्यों को नियंत्रित करने लगती है। जैसा मैंने कहा था, सच्चे निवेशक को इस बात की परवाह नहीं होती कि बाज़ार किस दिशा में जाता है। सच्चा निवेशक किसी भी दिशा में पैसे बना लेता है। इसलिए खुद पर नियंत्रण सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण नियंत्रण है। समझ गई? मैं समझ गया, मैंने कहा। जब मैं अपनी कुर्सी पर थोड़ा खिसका, मैं थोड़ा सहमा हुआ और चिंतित आया था। मगर मैं अमीर डैडी के साथ बरसों से अध्ययन कर रहा था और उनकी गहनता मुझे बता रही थी कि निवेश पर सबक अब शुरू होने वाले हैं। अमीर डैडी ने पूरी तेज़ी से आगे कहा तो अगर तुम बहुत कम जोखिम में और भारी लाभ के लिए निवेश करना चाहते हो तो तुम्हें बस कीमत चुकानी होगी और इस कीमत में अध्ययन शामिल है, बहुत सारा अध्ययन। तुम्हें कारोबार की बुनियादी बातों के अध्ययन की ज़रूरत है। इसलिए अमीर निवेशक बनने के लिए तुम्हें या तो एक अच्छा कंपनी स्वामी बनना होगा या फिर वह जानना होगा जो किसी कंपनी का स्वामी जानता है। शेयर बाज़ार में निवेशक सफल बी में निवेश करना चाहते हैं। अगर तुम में किसी बी की योग्यताएँ हैं तो तुम बी के रूप में अपना खुद का व्यवसाय बना सकते हो, या फिर आई के रूप में संभावित निवेशों के लिए दूसरी बी कंपनियों का विश्लेषण कर सकते हो। समस्या यह है कि अधिकतर लोगों को स्कूल में ई या एस बनने का प्रशिक्षण मिलता है। उनमें वे योग्यताएँ नहीं होती जो बी बनने के लिए आवश्यक होती है। इसलिए बहुत कम लोग बहुत अमीर निवेशक बन पाते हैं और इसलिए इतने सारे लोग यह कहते या सोचते हैं कि निवेश खतरनाक है, मैंने कहा। बिल्कुल, अमीर डैडी ने कहा। जब उन्होंने अपने पीले पैड की ओर हाथ बढ़ाया, आधारभूत निवेश यह होता है। यह उन बुनियादी फार्मूले का सरल रेखाचित्र है जिस पर मैं चलता हूँ और कई अत्यधिक अमीर निवेशक भी चलते हैं। निवेश के संसार में संपत्ति की तीन बुनियादी श्रेणियाँ होती है, जिनमें तुम निवेश कर सकते हो।
हम पहले ही सामान्य आमदनी, निश्चित आमदनी और पोर्टफोलियो आमदनी पर बात कर चुके हैं। सचमुच अमीर और औसत अमीर के बीच बड़ा फ़र्क उस चतुष्फलक का है जो मैंने यहाँ पर खींचा है। आपका मतलब है कि कंपनी बनाना एक निवेश है। अगर तुम अमीर निवेशक बनना चाहते हो तो यह संभवतः सबसे अच्छा निवेश है। अमूमन 80 प्रतिशत बहुत अमीर लोग व्यवसाय खड़ा करके ही अमीर बने हैं। अधिकतर लोग उन लोगों के लिए काम करते हैं जो व्यवसाय खड़ा करते हैं या कंपनी में निवेश करते हैं। फिर वे इस बात पर हैरान होते हैं कि जिस व्यक्ति ने व्यवसाय खड़े किए, वह इतना अमीर क्यों है? कारण यह है कि व्यवसाय खड़ा करने वाला व्यक्ति हमेशा पैसे देकर संपत्ति खरीदता है। मैंने पूछा, आपका मतलब है कि व्यवसाय खड़ा करने वाला व्यक्ति या व्यवसाय का मालिक संपत्ति को पैसे से ज़्यादा मूल्यवान मानता है? यह तस्वीर का हिस्सा है, क्योंकि निवेशक दरअसल उस सिक्योरिटी या प्रतिभूति के लिए समय, विशेषज्ञता या धन का लेन देन करता है, जिसके बारे में उसे संपत्ति बनने की उम्मीद होती है या इरादा होता है। तो जिस तरह तुम किराए के मकान जैसी अचल संपत्ति या शेयर खरीदने के लिए पैसे देते हो, उसी तरह व्यवसाय का मालिक व्यवसाय की संपत्ति बनाने के लिए लोगों को पैसे देगा। गरीब और मध्यम वर्गीय लोगों के संघर्ष करने का मुख्य कारण यह है कि वे पैसे को सच्ची संपत्तियों से ज़्यादा मूल्यवान मानते हैं। तो गरीब और मध्यम वर्गीय लोग पैसे को मूल्यवान मानते हैं, जबकि अमीर लोग इसे सचमुच मूल्यवान नहीं मानते हैं। क्या आप यही कह रही हैं? आंशिक रूप से अमीर डैडी ने कहा, हमेशा ग्रेशम का नियम याद रखो। ग्रेशम का नियम? मैंने जवाब दिया, मैंने कभी ग्रेशम के नियम के बारे में नहीं सुना, यह क्या है? ग्रेशम का नियम एक आर्थिक नियम है, जो कहता है कि बुरा पैसा हमेशा अच्छे पैसे को चलन से बाहर कर देता है। अच्छा पैसा, बुरा पैसा, मैंने अपना सिर हिलाते हुए कहा। मैं समझाता हूँ, अमीर डैडी ने कहा। ग्रेशम का नियम तब से अमल में चला आ रहा है, जब से इंसानों ने धन को महत्व देना शुरू किया। प्राचीन रोम में लोग चांदी और सोने के सिक्कों को कतर लेते थे। कतरने का मतलब था कि लोग किसी दूसरे को सिक्का देने से पहले उसके थोड़े हिस्से की कतरन काट लेते थे, इसलिए सिक्के का मूल्य कम होने लगा। रोम के लोग मूर्ख नहीं थे और जल्द ही उन्होंने इस बात पर गौर किया कि सिक्के हल्के होने लगे हैं। एक बार जब रोम के लोगों को पता चल गया कि क्या हो रहा था तो इसके बाद उन्होंने चांदी और सोने के ऊँचे अंश वाले सिक्कों का संचय कर लिया और सिर्फ़ हल्के सिक्के ही खर्च करने लगे। यह इस बात का उदाहरण है कि बुरा धन किस तरह अच्छे धन को चलन से बाहर कर देता है।
सिक्कों की कतरन प्रथा से मुकाबला करने के लिए सरकार तीर नुमा या कटे हुए किनारों वाले सिक्के बांटने लगी। इसलिए मूल्यवान सिक्कों के किनारे पर छोटी नालियाँ होती है। अगर किसी सिक्के की नालियाँ कतर ली जाए तो लोगों को पता चल जाता है कि सिक्के के साथ छेड़छाड़ की गई है। विडंबना यह है कि यह सरकार ही है जो हमारे पैसे के मूल्य की सबसे ज़्यादा कतरन करती है। लेकिन यह तो प्राचीन रोम की बात थी, अतीत की बात थी। वह नियम आज कैसे लागू होता है, मैंने पूछा। 1965 में, यानी आज से अमूमन 10 साल पहले, ग्रेशम का नियम अमेरिका में भी काम करने लगा। जब सरकार ने चांदी के सिक्के बनाने बंद कर दिए, दूसरे शब्दों में सरकार बुरे सिक्के बनाने लगी, जिनका कोई सच्चा मूल्य नहीं था। लोगों ने तुरंत असली चांदी के सिक्कों का संचय शुरू कर दिया और खोटे या नकली सिक्के खर्च करने लगे। दूसरे शब्दों में, लोग सहज बोध से जानते हैं कि सरकारी पैसा ज़्यादा मूल्यवान नहीं है, मैंने कहा। ऐसा ही लगता है, अमीर डैडी ने कहा। मेरे हिसाब से शायद इसलिए लोग बचत कम और खर्च ज़्यादा करते हैं। दुर्भाग्य से गरीब और मध्यम वर्गीय लोग ऐसी चीज़ें खरीदते हैं जिनका मूल्य उनके पैसे से भी कम होता है। वे नकदी को कचरे में बदल लेते हैं। इस दौरान अमीर लोग अपने पैसे से व्यवसाय, शेयर और अचल संपत्ति खरीदते हैं। वे ऐसे समय में सुरक्षित सिक्योरिटीज या प्रतिभूतियों की तलाश कर रहे हैं, जब पैसे का असल मूल्य दिनों दिन कम होते जा रहा है। इसलिए मैंने तुमसे और माइक से लगातार कहा है, अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते। अगर तुम अमीर बनना चाहते हो तो तुम्हें अच्छे पैसे और बुरे पैसे, संपत्तियों और दायित्वों के बीच फ़र्क पता होना चाहिए। अच्छी सिक्योरिटीज और बुरी सिक्योरिटीज मैंने जोड़ा। अमीर डैडी ने सिर हिलाया। अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते। मैं ऐसा इसलिए कहता हूँ क्योंकि अमीर इतने चतुर होते हैं कि यह बात जानते हैं कि पैसे का मूल्य दिनों दिन कम होता जा रहा है। अगर तुम बुरे पैसे के लिए कड़ी मेहनत करते हो, लेकिन संपत्तियों और दायित्वों, अच्छी सिक्योरिटीज और बुरी सिक्योरिटीज के बीच के फ़र्क को नहीं जानते हो तो तुम ज़िंदगी भर आर्थिक क्षेत्र में संघर्ष करते रहोगे। यह सचमुच शर्मनाक बात है कि जो लोग सबसे कड़ी मेहनत करते हैं और जिन्हें सबसे कम भुगतान मिलता है, वही धन के मूल्य के इस सतत क्षय से सबसे ज़्यादा कष्ट उठाते हैं। ग्रेशम के नियम के प्रभावों के कारण जो लोग सबसे कड़ी मेहनत करते हैं, उन्हें आगे निकलने में सबसे अधिक कठिनाई होती है।
चूँकि पैसे का मूल्य लगातार कम हो रहा है, इसलिए वित्तीय दृष्टि से समझदार व्यक्ति को लगातार ऐसी चीज़ों की तलाश करनी चाहिए जिनका सच्चा मूल्य है और जो अधिकाधिक खोटे पैसे को उत्पन्न कर सकती है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो समय के साथ आप आगे निकलने के बजाय वित्तीय दृष्टि से पीछे रह जाते हैं। फिर अमीर डैडी ने अपने पीले पैड के स्केच की ओर संकेत किया। मैं आज तुम्हारे डैडी से अधिक सुरक्षित हूँ, क्योंकि मैंने इन तीनों बुनियादी संपत्तियों या सिक्योरिटीज को हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत की है। तुम्हारे डैडी ने नौकरी की सुरक्षा की खातिर कड़ी मेहनत करने का चुनाव किया था। तो जिस चीज़ के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की, वह इस तरह दिखता है। फिर अमीर डैडी ने नौकरी की सुरक्षा को काट दिया। जो नौकरी छूटने के बाद उन्हें पता चला कि उन्होंने तो शून्य की खातिर कड़ी मेहनत की थी। और सबसे बुरी बात, वे सफल हो गए थे। उन्होंने मेहनत करके खुद को राज्य शिक्षा तंत्र के शिखर तक पहुँचाया था। लेकिन फिर उन्होंने तंत्र का विरोध कर दिया। उनकी सरकारी नौकरी की सुरक्षा एक झटके में चली गई। मुझे तुम्हारे डैडी के लिए लगभग उतना ही अफसोस है जितना कि तुम्हें है। लेकिन आप किसी ऐसे व्यक्ति को नहीं समझा सकते जिसके बुनियादी मूल्य बहुत कठोर हो और जो बदलना ही न चाहता हो। वे दूसरी नौकरी की तलाश कर रहे हैं, लेकिन खुद से यह नहीं पूछ रहे हैं कि जो वे सचमुच चाहते हैं, क्या कोई नौकरी उन्हें यह प्रदान करेगी? मैंने कहा, वे नौकरी की सुरक्षा और झूठी संपत्तियों से चिपके रहे। बहरहाल, वे अपनी सामान्य आमदनी को असल संपत्तियों में नहीं बदल पाए, ताकि उन्हें अमीर व्यक्ति की आमदनी, निष्क्रिय आमदनी या पोर्टफोलियो आमदनी हो सके। उन्हें पहले अपनी तनख्वाह को असल सिक्योरिटीज या प्रतिभूतियों में बदलना चाहिए था। इसके बाद ही तंत्र से मुकाबला करना चाहिए था। तुम्हारे डैडी बहुत साहसी हैं और बहुत शिक्षित भी है, लेकिन वे आर्थिक दृष्टि से सुरक्षित नहीं है और यही उनके पतन का कारण है। अगर वे अमीर होते तो चुनाव प्रचार के चंदों द्वारा तंत्र को प्रभावित कर सकते थे, लेकिन चूँकि उनके पास पैसा नहीं था, इसलिए वे बस विरोध ही कर सकते थे और सरकार को चुनौती दे सकते थे। विरोध प्रभावी तो हो सकता है, लेकिन सरकार में कोई परिवर्तन करने के लिए बहुत सारे लोगों के भारी विरोध की ज़रूरत होती है। वियतनाम के इस युद्ध को रोकने की कोशिश में विरोध प्रदर्शन करने वाले लोगों की संख्या को ही देख लो। विडंबना यह है कि वे इस बात का विरोध कर रहे थे कि अमीर लोग चुनावी चंदे द्वारा सरकार को प्रभावित करने की कितनी शक्ति रखते हैं। मैंने कहा, उन्होंने देखा था कि अमीर लोगों की नेताओं पर कितनी शक्ति थी और अमीर लोगों को कौन से अनुग्रह मिलते थे या अमीरों के पक्ष में कितने कानून पारित होते थे।
मेरे डैडी ने राजनीति में आने वाले पैसे को देखा और इसलिए इस वित्तीय दुरुपयोग को रोकने की खातिर लेफ्टिनेंट गवर्नर पद के लिए खड़े हुए। अब इसकी वजह से उनकी सरकारी नौकरी छूट गई है। वे जानते हैं कि कानून अमीरों के पक्ष में बनाई गई है। देखो, यह पैसे पर एक और विषय है, लेकिन आज हमारा विषय नहीं है, अमीर डैडी ने कहा। निवेश खतरनाक क्यों नहीं है? मैं अपना मन बना चुका था, मैंने कहा। मैंने पायलट की नौकरी की कोशिश छोड़ दी। मैं तो जल्द ही किसी ऐसी कंपनी में नौकरी खोजूँगा जो सेल्स ट्रेनिंग देती हो, ताकि मैं अस्वीकृति के डर से उबर सकूँ और बेचना सीख सकूँ या संवाद करना सीख सकूँ, जैसी आप सलाह देते हैं। अच्छी बात है, अमीर डैडी ने कहा। आईबीएम और जीरोक्स दोनों की ही उत्कृष्ट सेल्स ट्रेनिंग योजनाएँ हैं। अगर तुम बी क्वाड्रेट में जा रहे हो तो तुम्हें यह पता होना चाहिए कि बेचना कैसे है और मार्केटिंग कैसे करनी है। तुम्हें बहुत मोटी चमड़ी की भी ज़रूरत है। अगर लोग तुम्हारे प्रस्ताव पर नहीं कह देते हैं तो तुम्हें उसकी परवाह नहीं करनी चाहिए, लेकिन जब उचित हो तो तुम्हें उनका मन बदलने में सक्षम भी होना चाहिए। बेचना उस व्यक्ति के लिए एक बहुत आवश्यक योग्यता है जो अमीर बनना चाहता है, खास तौर पर बी क्वाड्रेट में और अक्सर आई क्वाड्रेट में भी। मैंने कहा, लेकिन मेरे मन में एक सवाल उबल रहा है। पूछो, अमीर डैडी ने कहा, आप कैसे कह सकते हैं कि निवेश खतरनाक नहीं है, जबकि अधिकतर लोग निवेश को खतरनाक कहते हैं? इसका जवाब आसान है, अमीर डैडी ने कहा। मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ सकता हूँ, लेकिन अधिकतर लोग नहीं पढ़ सकते। क्या तुम्हें याद है, बरसों पहले मैंने तुमसे कहा था कि तुम्हारे डैडी शब्द साक्षर तो हैं, लेकिन वित्तीय दृष्टि से साक्षर नहीं है। मैंने सिर हिलाते हुए कहा, मुझे याद है, आप अक्सर यह बात कहते थे। वित्तीय साक्षरता निवेशक के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण बुनियादी बात है, खास तौर पर अगर तुम एक सुरक्षित निवेशक, एक अंदरूनी निवेशक और एक अमीर निवेशक बनना चाहते हो, जो कि वित्तीय दृष्टि से साक्षर नहीं है। हम किसी निवेश के अंदर नहीं देख सकते, जिस तरह कोई डॉक्टर इंसान के शरीर के अंदर देखने के लिए एक्सरे का इस्तेमाल करता है, उसी तरह एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपको किसी निवेश के भीतर जाकर सच्चाई, तथ्य, कल्पना, अवसर और जोखिम देखने की अनुमति देता है। किसी व्यवसाय या व्यक्ति का फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना उसकी जीवनी या आत्मकथा पढ़ने जैसा होता है। मैंने हैरानी में पूछा, तो कई लोगों के निवेश को खतरनाक कहने का एक कारण यह है कि उन्हें कभी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना ही नहीं सिखाया गया, और इसलिए आपने माइक और मुझे फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना तब सिखाया था जब हम सिर्फ नौ साल के थे।
देखो, अगर तुम्हें याद हो तो तुमने बस नौ वर्ष की उम्र में मुझे बताया था कि तुम अमीर बनना चाहते हो। तुम्हारी यह इच्छा सुनने के बाद मैंने शुरुआत में तुम्हें बुनियादी बातें बताई थी। पहला, कभी इन पैसों के लिए काम मत करो। दूसरा, नौकरी नहीं, अवसर खोजना सीखो। तीसरा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना सीखो। अधिकतर लोग अवसर की नहीं, बल्कि नौकरी की तलाश में स्कूल कॉलेज से निकलते हैं। उन्हें निष्क्रिय या पोर्टफोलियो आमदनी के बजाय सामान्य आमदनी के लिए कड़ी मेहनत करना सिखाया गया है। और अधिकतर को तो यह भी नहीं सिखाया गया कि चेकबुक कैसे मिलाई जाती है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ने और लिखने की बात तो रहने ही दो। कोई हैरानी नहीं कि वे निवेश को खतरनाक कहते हैं। अमीर डैडी ने एक बार फिर पीला पैड निकाला और उस पर यह रेखाचित्र बना दिया। हर व्यवसाय का एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है। हर शेयर किसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का प्रतिबिंब होता है। अचल संपत्ति की हर जायदाद का एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है और हर व्यक्ति का एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है। अमीर डैडी ने कहा, हर सिक्योरिटीज और हर व्यक्ति का, मैंने पूछा, मेरे डैडी का भी, मेरी मम्मी का भी। बिल्कुल, अमीर डैडी ने कहा। हर चीज़, चाहे यह व्यवसाय हो, शेयर हो, अचल संपत्ति हो या इंसान हो, जो पैसे का लेन देन करती है, उसका एक इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट होती है। चाहे उसे यह बात मालूम हो या न हो। जो लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट की शक्ति के बारे में जागरूक नहीं होते हैं, उनके पास अक्सर सबसे कम पैसा होता है और सबसे ज़्यादा वित्तीय समस्याएँ होती है। आपका मतलब है कि जैसी मेरे डैडी को इस समय हो रही है, मैंने कहा। दुर्भाग्य से यह सच है, अमीर डैडी ने कहा। संपत्तियों और दायित्वों, सामान्य आमदनी और निष्क्रिय तथा पोर्टफोलियो आमदनी के बीच सरल फ़र्क न जानने के कारण और यह न जानने के कारण कि वे कहाँ प्रकट होती है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कैसे प्रभावित होती है, यह तुम्हारे डैडी की एक महँगी भूल थी। तो जब आप किसी व्यवसाय को देखते हैं तो आप उस दिन इसके शेयर का भाव नहीं देखते, बल्कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखते हैं, मैंने पूछा और बातचीत के मुद्दे को अपने डैडी से दूर ले जाने की कोशिश की। सही है, अमीर डैडी ने कहा, इसे आधारभूत निवेश कहा जाता है। वित्तीय साक्षरता आधारभूत निवेश के लिए आवश्यक है। जब मैं किसी व्यवसाय के वित्तीय विवरण देखता हूँ तो मैं उस व्यवसाय के अंदर के शरीर को देखता हूँ। वित्तीय विवरण को देखकर मैं बता सकता हूँ कि व्यवसाय बुनियादी तौर पर शक्तिशाली है या कमज़ोर, बढ़ रहा है या घट रहा है। मैं बता सकता हूँ कि प्रबंधन अच्छा काम कर रहा है या बहुत से निवेशकों के पैसे को बर्बाद कर रहा है।
यह किसी अपार्टमेंट बिल्डिंग या ऑफ़िस बिल्डिंग के बारे में भी सच है। मैंने कहा, यानी वित्तीय विवरण पढ़कर आप समझ सकते हैं कि निवेश खतरनाक है या सुरक्षित। हाँ, अमीर डैडी ने कहा, किसी व्यक्ति, व्यवसाय या अचल संपत्ति की जायदाद के वित्तीय विवरण मुझे उससे ज़्यादा बताते हैं। लेकिन किसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर सरसरी निगाह डालने से तीन और महत्वपूर्ण चीज़ें होती है। वे क्या है? पहली बात, वित्तीय साक्षरता मुझे एक जाँच सूची प्रदान करती है कि क्या महत्वपूर्ण है। मैं हर बिंदु को देखकर तय कर लेता हूँ, क्या सही नहीं किया जा रहा है या मैं कारोबार को सुधारने और चीज़ों को दुरुस्त करने के लिए क्या कर सकता हूँ। अधिकतर निवेशक भाव देखते हैं और फिर शेयर का पीई अनुपात देखते हैं। किसी शेयर का पीई बाहरी व्यक्ति का कारोबारी सूचकांक होता है। अंदरूनी व्यक्ति को अन्य सूचकों की भी ज़रूरत होती है और यही मैं तुम्हें सिखाऊँगा। ये सूचक सुरक्षा जाँच सूची का हिस्सा है, ताकि यह सुनिश्चित हो जाए कि व्यवसाय के सभी हिस्से अच्छी तरह काम कर रहे हैं। यदि तुम वित्तीय दृष्टि से साक्षर नहीं हो तो तुम फ़र्क नहीं समझ सकते। ज़ाहिर है, तब निवेश उस व्यक्ति के लिए खतरनाक बन जाता है। मैंने पूछा, और दूसरी चीज़? दूसरी चीज़ यह है कि जब मैं किसी निवेश को देखता हूँ तो मैं इसे अपने व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर रखकर देखता हूँ कि यह उसके तालमेल में है या नहीं है। जैसा मैंने कहा था, निवेश एक योजना है। मैं देखना चाहता हूँ कि उस व्यवसाय, शेयर, बॉन्ड या अचल संपत्ति का फाइनेंशियल स्टेटमेंट किस तरह मेरे व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रभावित करता है। मैं जानना चाहता हूँ कि क्या यह निवेश मुझे वहाँ तक ले जाएगा जहाँ मैं जाना चाहता हूँ। मैं यह विश्लेषण भी करता हूँ कि क्या मैं उस निवेश का खर्च उठा सकता हूँ। अपनी संख्याएँ पता होने के कारण मैं जानता हूँ कि क्या होगा। अगर मैं किसी निवेश को खरीदने के लिए कर्ज लूँ, मैं यह भी जानता हूँ कि नए कर्ज की किस्त से आय व्यय के संतुलन पर क्या दीर्घकालीन असर होगा। और तीसरी चीज़, मैं जानना चाहता हूँ कि यह निवेश सुरक्षित है और मेरे लिए पैसे बनाएगा। मैं बता सकता हूँ कि क्या यह मेरे लिए बहुत कम समय में पैसे बनाएगा या पैसे डुबोएगा। अगर यह मेरे लिए पैसे नहीं बनाएगा या मैं इसके पैसे न बना पाने के कारण को दुरुस्त नहीं कर सकता तो मैं इसे क्यों खरीदूं? यह खतरनाक होगा।
मैंने पूछा, यानी अगर आप पैसे नहीं बना पाते हैं तो आप निवेश नहीं करते हैं? अधिकतर प्रकरणों में अमीर डैडी ने कहा, हालाँकि यह बहुत सरल लगता है, लेकिन मुझे हमेशा हैरानी होती है जब मैं ऐसे लोगों से मिलता हूँ जो पैसे गंवा रहे हैं या पैसे नहीं बना पा रहे हैं। फिर भी वे खुद को निवेश मानते हैं। अचल संपत्ति में निवेश करने वाले कई लोग हर महीने पैसे गंवाते हैं और फिर कहते हैं, लेकिन सरकार मेरे नुकसान के बदले मुझे कर में छूट देती है। यह तो इस तरह कहना है, अगर आप एक डॉलर गंवाते हैं तो सरकार आपको तीस सेंट लौटा देगी। कुछ बहुत परिष्कृत व्यवसायी और निवेशक जानते हैं कि सरकारी नीति से कैसे लाभ उठाएँ, लेकिन बहुत कम लोग दरअसल ऐसा कर पाते हैं। क्यों न एक डॉलर कमाएँ और फिर सरकार से तीस सेंट का अतिरिक्त बोनस पाएँ? असल निवेशक यही करता है। लोग सचमुच ऐसा करते हैं, वे पैसे गंवाते हैं और इसे निवेश मानते हैं। यही नहीं, वे तो यह भी सोचते हैं कि कर लाभ के लिए पैसे गंवाना एक अच्छा विचार है। क्या तुम जानते हो कि ऐसा निवेश खोजना कितना आसान है, जिसमें तुम्हें पैसों का नुकसान हो जाए? अमीर डैडी ने कहा, मेरे हिसाब से यह बहुत आसान होगा। मैंने कहा, संसार ऐसे शेयरों, म्यूचुअल फंडों, अचल संपत्ति और कारोबारों से भरा पड़ा है जो पैसे नहीं बनाते हैं। तो सच्चा निवेशक सबसे पहले तो पैसे बनाना चाहता है और फिर पैसे बनाने के बाद वह सरकार से अतिरिक्त बोनस भी चाहता है। इसलिए सच्चा निवेशक एक डॉलर कमाएगा और साथ ही सरकार से तीस सेंट का बोनस भी हासिल करेगा। गैर विशेषज्ञ निवेशक एक डॉलर गंवा देगा और फिर कर छूट के रूप में सरकार से तीस सेंट लेकर रोमांचित होगा। सिर्फ़ इसलिए क्योंकि वह व्यक्ति फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं पढ़ सकता। मैंने पूछा, यह तो एक बुनियादी बात है। वित्तीय साक्षरता निश्चित रूप से अमीरों के निवेश स्तर पर बहुत ही महत्वपूर्ण और बुनियादी बात है। दूसरी बुनियादी बात यह है कि निवेश पैसा बनाए। कभी भी पैसे गंवाने या कर में छूट लेने के इरादे से निवेश न करें। आप सिर्फ़ एक ही कारण से निवेश करें, पैसे बनाने के लिए। निवेश में वैसे ही क्या कम जोखिम है जो पैसे गंवाने के लिए निवेश किया जाए? आपका रिपोर्ट कार्ड। जब हमने उस दिन का सबक खत्म किया तो अमीर डैडी ने कहा, क्या अब तुम्हें एहसास है कि मैंने तुमसे इतनी बार तुम्हारे खुद के फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्यों बनवाई? मैंने सिर हिलाते हुए कहा, साथ ही कंपनियों और अचल संपत्ति निवेशों के फाइनेंशियल स्टेटमेंटों का विश्लेषण भी करवाया। आपने कहा था, आप यह चाहते हैं कि मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंटों के संदर्भ में सोचूं।
अब मैं इसका कारण समझ गया हूँ। जब तुम स्कूल में थे तो तुम्हें हर तिमाही एक रिपोर्ट कार्ड मिलता था। फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्कूल से निकलने के बाद आपका रिपोर्ट कार्ड है। समस्या यह है कि चूँकि अधिकतर लोगों को फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ने का प्रशिक्षण नहीं मिलता है या उन्हें व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने का प्रशिक्षण नहीं दिया जाता है, इसलिए उन्हें पता ही नहीं चल पाता कि स्कूल छोड़ने के बाद उनकी स्थिति कैसी है। कई लोगों के व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंटों को फेल होने वाले अंक मिलते हैं, लेकिन वे सोचते हैं कि वे अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी और एक अच्छा मकान है। दुर्भाग्य से अगर तुम्हें ग्रेड देने होते तो 45 साल की उम्र तक वित्तीय दृष्टि से स्वतंत्र न होने वाले हर व्यक्ति को मैं फेल का ग्रेड देता। मैं निर्ममता नहीं बरत रहा हूँ। मैं तो बस यह चाहता हूँ कि लोग जाग जाएँ और कुछ चीज़ें अलग तरीके से करें। इससे पहले कि उनकी सबसे महत्वपूर्ण संपत्ति खत्म हो जाए, समय। तो वित्तीय विवरण पढ़ने की सामर्थ्य से आप जोखिम कम कर लेते हैं, मैंने जवाब दिया। निवेश करने से पहले इंसान को अपने व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर काबू करने की ज़रूरत होती है। निश्चित रूप से, अमीर डैडी ने कहा। मैं जिस पूरी प्रक्रिया के बारे में बात कर रहा हूँ, यह अपना नियंत्रण संभालने की प्रक्रिया है, जिसमें तुम्हारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी शामिल है। बहुत सारे लोग इसलिए निवेश करना चाहते हैं क्योंकि वे गहरे कर्ज में हैं। आप अपने बिल चुका सकें या ज़्यादा बड़ा मकान या नई कार खरीद सकें, इसके लिए अधिक पैसे कमाने की उम्मीद में निवेश करना मूर्खों की निवेश योजना है। आपको सिर्फ़ एक ही कारण से निवेश करना चाहिए, एक ऐसी संपत्ति हासिल करने के लिए जो सामान्य आमदनी को निष्क्रिय आमदनी या पोर्टफोलियो आमदनी में बदलती हो। एक प्रकार की आमदनी को दूसरे प्रकार की आमदनी में बदलना ही सच्चे निवेशक का मूलभूत उद्देश्य होता है। ऐसा करने के लिए चेकबुक के मिलान से ज़्यादा ऊँची श्रेणी की वित्तीय साक्षरता की ज़रूरत होती है। तो आप शेयर या अचल संपत्ति की जायदाद के भाव की उतनी चिंता नहीं करते हैं जितनी की कार्यकारी बुनियादी बातों की, जो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दिखती है। सही है, अमीर डैडी ने कहा। इसलिए जब तुम शेयर बाज़ार के भाव लुढ़कने को लेकर चिंतित थे तो मैं विचलित हो गया था। हालाँकि भाव महत्वपूर्ण है, लेकिन यह आधारभूत निवेश में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ से बहुत दूर है।
भाव तकनीकी निवेश में ज़्यादा प्रासंगिक है, लेकिन तकनीकी निवेश अलग विषय है। अगर तुम यह समझ गए हो कि मैंने तुमसे इतने सारे व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्यों बनवाई, कंपनियों तथा अचल संपत्ति जायदादों का विश्लेषण क्यों करवाया? मैंने सिर हिलाया। उस वक्त मुझे बहुत चिढ़ हुई थी, लेकिन अब मुझे खुशी है कि आपने मुझसे यह सब करवाया। मुझे एहसास होता है कि अब मैं अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मानसिक तस्वीरों का इस्तेमाल करके चीज़ों का कितना विश्लेषण कर लेता हूँ। मैं यह तस्वीर देख सकता हूँ कि अपने पैसे के साथ मैं जो करता हूँ, वह मेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर कैसा असर डाल रही है। मुझे यह एहसास नहीं था कि अधिकतर लोग चित्र के संदर्भ बिंदुओं के साथ नहीं सोचते। जादुई गलीचा। तुम अब खेल में काफ़ी आगे हो, अमीर डैडी ने कहा। अमीर बनने के खेल में इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट, फाइनेंशियल स्टेटमेंटों को बनाने वाली दो आधारभूत रिपोर्टों के बारे में मैं एक शब्दावली का इस्तेमाल करता हूँ, जादुई गलीचा। आप उन्हें जादुई गलीचा क्यों कहते हैं? मैंने पूछा। क्योंकि वे आपको जादुई तरीके से किसी व्यवसाय, किसी अचल संपत्ति की जायदाद और संसार के किसी भी देश के मामले में पर्दे के पीछे ले जाते हैं। यह एक तरीके से गोताखोरी का नकाब लगाकर अचानक पानी की सतह के नीचे देखने जैसा है, जहाँ नकाब फाइनेंशियल स्टेटमेंट का प्रतीक है। यह आपको स्पष्टता से दिखा देता है कि सतह के नीचे क्या चल रहा है। विकल्प के तौर पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट सुपरमैन की एक्सरे दृष्टि जैसा होता है। ऊँची इमारतों पर कूदने की कोशिश करने के बजाय वित्तीय रूप से साक्षर व्यक्ति इमारत की कंक्रीट की दीवारों के पार देख सकता है। उन्हें जादुई गलीचा कहने का एक और कारण यह है कि वे आपको अपनी डेस्क पर बैठे बैठे संसार के इतने सारे हिस्सों में इतनी सारी चीज़ें देखने और करने के लिए स्वतंत्र कर देती है। आप अधिक ज्ञान और अंतर्दृष्टि के साथ संसार के कई स्थानों में या अपने आसपास ही निवेश कर सकते हैं। मेरी वित्तीय साक्षरता बेहतर होने से मेरा जोखिम अंततः कम होता है और मेरे निवेश का मुनाफा बढ़ जाता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट मुझे अब दिखा देता है जो औसत निवेशक नहीं देख सकता। यह मुझे अपनी व्यक्तिगत संपत्तियों पर नियंत्रण देता है और मुझे जीवन में वहाँ पहुँचने की अनुमति देता है जहाँ मैं पहुँचना चाहता हूँ। फाइनेंशियल स्टेटमेंटों पर नियंत्रण हासिल करने से मुझे शारीरिक रूप से कारोबार में रहे बिना कई व्यवसाय चलाने की छूट मिलती है। फाइनेंशियल स्टेटमेंटों को सचमुच समझना एक ऐसी कुंजी है, जिसके बिना एस क्वाड्रेंट में रहने वाला व्यक्ति बी क्वाड्रेंट में नहीं पहुँच सकता।
इसलिए मैं इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट को जादुई गलीचा कहता हूँ। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। अगर आप कोई सेकंड हैंड कार खरीदने वाले हैं तो शायद आप इसे किसी मैकेनिक को दिखाएँगे और इलेक्ट्रॉनिक एनालाइजर से इसकी जाँच कराएँगे। इसके बाद ही यह निर्णय लेंगे, क्या यह मांगी गई रकम के लायक है। अगर आप किसी मकान को देखते हैं तो आप मकान खरीदने से पहले किसी होम इंस्पेक्टर से जाँच सूची के हिसाब से नींव, नल की पाइप, बिजली, छत आदि की स्थिति की जाँच कराएँगे। अगर आप किसी से शादी करने वाले हैं तो उस सुंदर चेहरे के साथ जीवन भर बिताने का निर्णय लेने से पहले शायद यह जानना चाहेंगे कि उस सुंदर चेहरे के पीछे दरअसल क्या चल रहा है। मगर जब निवेश की बात आती है तो अधिकतर निवेशक जिस कंपनी में निवेश करते हैं, उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंटों को कभी पढ़ते ही नहीं है। अधिकतर निवेशक या तो जोरदार टिप के आधार पर निवेश करना पसंद करते हैं या कम भाव या ज़्यादा भाव पर, जो बाज़ार की दिशा पर निर्भर करता है। अधिकतर लोग अपनी कार ठीक ठाक कराते हैं, सालाना जाँच कराते हैं और सालाना हेल्थ चेकअप कराते हैं, लेकिन अधिकतर लोग अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंटों के दोषों या संभावित समस्याओं का विश्लेषण कभी नहीं कराते। इसका कारण यह है कि स्कूल कॉलेज से निकलने वाले अधिकतर लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट के महत्व से अनजान होते हैं। उसे नियंत्रण करने की बात तो रहने ही दे। कोई हैरानी नहीं कि इतने सारे लोग कहते हैं कि निवेश खतरनाक है। निवेश खतरनाक नहीं है, वित्तीय दृष्टि से निरक्षर रहना खतरनाक है। निवेश अवसर कैसे देखें? यदि आप निवेशक बनकर अमीर बनना चाहते हैं तो मैं कहूँगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट का अच्छा कार्यकारी ज्ञान न्यूनतम आवश्यकता है। यह न सिर्फ़ आपके सुरक्षा घटक को बेहतर बनाएगा, बल्कि यह कम समय में ज़्यादा पैसे बनाने की भी अनुमति देगा। फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ने से आपको वे निवेश अवसर दिख जाएँगे जिन्हें औसत निवेशक चूक जाते हैं। औसत निवेशक खरीदने बेचने के अवसर के रूप में सिर्फ़ भाव देखता है। परिष्कृत निवेशक अपने दिमाग को भाव के अलावा अन्य अवसर देखने के लिए प्रशिक्षित करता है। अधिकतर परिष्कृत निवेशक सर्वश्रेष्ठ निवेश अवसरों को भांप लेते हैं, जो अप्रशिक्षित आँखों को नज़र नहीं आते। अमीर डैडी ने मुझे सिखाया कि निवेशक के रूप में आप सबसे ज़्यादा पैसे बना सकते हैं, बशर्ते आप वित्तीय दृष्टि से साक्षर बन जाएँ और निवेश की आंतरिक शक्तियों व कमजोरियों को जान लें।
उन्होंने कहा था, आपको सर्वश्रेष्ठ अवसर यहाँ मिलते हैं। Accounting, tax code, business law और कॉरपोरेट लॉ की समझ। इन्हीं अदृश्य क्षेत्रों में असल निवेशक सबसे बड़े निवेश सौदे खरीदते हैं। और इसलिए मैं इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट को जादुई गलीचा कहता हूँ। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न यह है, यदि आप निवेशक के रूप में दौलतमंद बनना चाहते हैं और अमीरों के निवेशों में निवेश करना चाहते हैं तो क्या आप व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अपडेट रखने के इच्छुक हैं और नियमित रूप से अन्य फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ने का अभ्यास करने के लिए तैयार हैं? हाँ या नहीं? धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय सोलह की तरफ़, जो है वित्तीय साक्षरता सरल रूप में। आपका दिन शुभ हो। अध्याय सोलह, वित्तीय साक्षरता सरल रूप में। तुम्हारे डैडी आर्थिक मुश्किल में इसलिए हैं क्योंकि वे शब्द साक्षर तो हैं, लेकिन वित्तीय दृष्टि से साक्षर नहीं है। अमीर डैडी अक्सर मुझसे कहते थे, अगर वे बस समय निकालकर आंकड़ों और पैसे की शब्दावली को पढ़ने का तरीका सीख लें तो उनका जीवन नाटकीय रूप से बदल जाएगा। वित्तीय साक्षरता रिच डैड पुअर डैड में अमीर डैडी के छह सबकों में से एक थी। अमीर डैडी के हिसाब से वित्तीय साक्षरता हर उस व्यक्ति के लिए अनिवार्य थी जो किसी कारोबार का मालिक या पेशेवर निवेशक बनने के बारे में गंभीर था। मैं सरल और आसानी से समझ में आने वाले तरीके से वित्तीय साक्षरता की त्वरित समीक्षा करूँगा, जिस तरह अमीर डैडी ने मुझे समझाया था। बुनियादी बातें। परिष्कृत निवेशक में कई अलग अलग वित्तीय दस्तावेजों को पढ़ने की काबिलियत होनी चाहिए। इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट सभी दस्तावेजों के केंद्र में है। मैं अकाउंटेंट नहीं हूँ, लेकिन मैं अकाउंटिंग की कई कक्षाओं में गया हूँ। अधिकतर कक्षाओं में मुझे यह बात अजीब लगी कि प्रशिक्षक इन दोनों दस्तावेजों, इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट में से किसी एक पर ही ध्यान केंद्रित करते थे और उनके आपसी संबंध पर कोई ध्यान नहीं देता था। दूसरे शब्दों में, प्रशिक्षकों ने कभी यह स्पष्ट नहीं किया कि एक दस्तावेज़ दूसरे के लिए क्यों महत्वपूर्ण था या उनमें से एक दूसरे को कैसे प्रभावित करता था। अमीर डैडी का मानना था कि इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट के बीच का संबंध ही सब कुछ है। वे कहते थे, एक के बिना तुम दूसरे को कैसे समझ सकते हो?
आय कॉलम या व्यय कॉलम के बिना तुम कैसे बता सकते हो कि कौन सी चीज़ सचमुच संपत्ति या दायित्व है? उन्होंने आगे कहा, कोई चीज़ संपत्ति वाले कॉलम में लिखी गई है, सिर्फ़ इसी वजह से वह संपत्ति नहीं बन जाती है। मैं इसे उनका सबसे महत्वपूर्ण कथन मानता हूँ। उन्होंने कहा था, अधिकतर लोग आर्थिक कष्ट झेलते हैं। उसका कारण यह है कि वे दायित्व खरीदते हैं और उन्हें संपत्ति वाले कॉलम में लिख देते हैं। इसलिए इतने सारे लोग अपने मकान को एक संपत्ति कहते हैं, जबकि यह दरअसल एक दायित्व है। अगर आप ग्रेशम के नियम को समझते हैं तो आप देख सकते हैं कि इतनी छोटी दिखने वाली भूल भी वित्तीय स्वतंत्रता के बजाय जीवन भर का वित्तीय संघर्ष उत्पन्न कर सकती है। वे यह भी कहते थे, अगर तुम पीढ़ियों तक अमीर बनना चाहते हो तो तुम और तुम्हारे परिजनों को संपत्ति व दायित्व का फ़र्क मालूम होना चाहिए। तुम्हें किसी मूल्यवान और किसी मूल्यहीन चीज़ के बीच में फ़र्क को जानना चाहिए। रिच डैड पुअर डैड के प्रकाशित होने के बाद कई लोगों ने पूछा, क्या वे यह कह रहे हैं कि किसी व्यक्ति को मकान नहीं खरीदना चाहिए? इस सवाल का जवाब है, नहीं, वे मकान खरीदने को मना नहीं कर रहे हैं। अमीर डैडी तो वित्तीय दृष्टि से साक्षर बनने के महत्व पर ज़ोर दे रहे थे। वे कह रहे थे, किसी दायित्व को संपत्ति मत कहो, भले ही यह आपका मकान हो। अगला सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल यह था, अगर मैं अपने मकान का सारा कर्ज उतार देता हूँ तो क्या यह संपत्ति बन जाएगा? अधिकतर प्रकरणों में जवाब है नहीं। आपके मकान पर कोई कर्ज नहीं है, सिर्फ़ इसलिए यह संपत्ति नहीं बन जाता। इस जवाब का कारण एक बार फिर कैश फ्लो शब्दावली में पाया जाता है। अधिकतर व्यक्तिगत मकानों के मामले में भले ही उस चीज़ पर कोई कर्ज न हो, लेकिन फिर भी खर्च और प्रॉपर्टी टैक्स तो रहते ही है। वास्तव में आप दरअसल कभी भी अचल संपत्ति के मालिक नहीं होते हैं। अचल संपत्ति की स्वामी हमेशा सरकार होती है। रियल एस्टेट में रियल नामक स्पेनिश शब्द का अर्थ है शाही। रियल का अर्थ यहाँ भौतिक या मूर्त नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि ज़मीन हमेशा राजाओं की संपत्ति रही है। आज यह सरकार की है। अगर आपको इस बारे में कोई शक हो तो अपने प्रॉपर्टी टैक्स चुकाना बंद कर दें और आपको पता चल जाएगा कि आपके मकान का असली मालिक कौन है, चाहे उस पर हाउस लोन हो या न हो। प्रॉपर्टी टैक्स न चुकाने की वजह से टैक्स लाइन सर्टिफिकेट आते हैं।
rich dad poor dad में मैंने निवेशकों को टैक्स लाइन से मिलने वाले ऊँचे ब्याज के बारे में लिखा था। टैक्स लाइन सरकार का यह कहने का तरीका है, आप अपनी अचल संपत्ति को नियंत्रित तो कर सकते हैं, लेकिन इसकी स्वामी हमेशा सरकार ही रहेगी। अमीर डैडी घर के मालिक बनने के पक्ष में थे। वे सोचते थे कि घर पैसा लगाने की सुरक्षित जगह थी, हालाँकि ज़रूरी नहीं कि यह संपत्ति हो। दरअसल, पर्याप्त असली संपत्तियाँ हासिल करने के बाद वे एक बड़े, सुंदर घर में रहने लगे। उन असली संपत्तियों ने जो कैश फ्लो उत्पन्न किया, उसने उन्हें एक बड़ा, सुंदर घर खरीदने की अनुमति दी। वह जो बात कह रहे थे, वह यह थी कि लोगों को किसी दायित्व को संपत्ति नहीं कहना चाहिए या दायित्वों को संपत्ति मानकर नहीं खरीदना चाहिए। वे कहते थे, अगर कोई चीज़ दायित्व है तो बेहतर है कि आप इसे दायित्व कहें और इसे गौर से देखें। जादुई शब्द है कैश फ्लो। अमीर डैडी के लिए व्यवसाय और निवेश के संसार में सबसे जादुई शब्द था कैश फ्लो। वे कहते थे, जिस तरह मछुआरे को ज्वार भाटे पर नज़र रखनी चाहिए, उसी तरह निवेशक और व्यवसायी को कैश फ्लो के सूक्ष्म उतार चढ़ाव पर पैनी नज़र रखनी चाहिए। व्यक्ति और व्यवसाय इसलिए आर्थिक दृष्टि से संघर्ष करते हैं, क्योंकि उनके पास कैश फ्लो का खराब नियंत्रण होता है। बच्चे के लिए वित्तीय साक्षरता। अमीर डैडी के पास औपचारिक शिक्षा ज़्यादा नहीं थी, लेकिन उनमें जटिल विषयों को इतना सरल बनाने की कला थी कि नौ साल का बच्चा भी उसे समझ जाए। मैं यह बात दावे से इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि जब उन्होंने मुझे ये बातें समझानी शुरू की, तब मेरी उम्र नौ साल की थी। मुझे स्वीकार करना होगा कि अमीर डैडी ने मेरे लिए जो सरल तस्वीरें खींची थी, मैं उन सरल लाइन रेखा चित्रों से ज़्यादा आगे प्रगति नहीं कर पाया हूँ। मैं अब भी चीज़ों को सरल रखना पसंद करता हूँ। अमीर डैडी के सरल स्पष्टीकरणों ने मुझे पैसे की बेहतर समझ प्रदान की, इसके प्रवाह को समझने में मदद की और वित्तीय दृष्टि से सुरक्षित जीवन की ओर मेरा मार्गदर्शन किया। आज मेरे अकाउंटेंट मुश्किल काम करते हैं और मैं अमीर डैडी के सरल रेखा चित्रों का इस्तेमाल अपने मार्गदर्शन के रूप में करता रहता हूँ। अगर आप आगे दिए गए रेखा चित्र समझ सकें तो आपके पास भारी दौलत हासिल करने का ज़्यादा अच्छा अवसर है। तकनीकी अकाउंटिंग का काम अकाउंटेंटों के सुपुर्द कर दें, जिन्हें इस महत्वपूर्ण काम को करने का प्रशिक्षण मिला है। आपका काम अपनी वित्तीय संख्याओं को नियंत्रित करना है। अपनी दौलत बढ़ाने के लिए उन्हें मार्गदर्शन देना है। अमीर डैडी के वित्तीय साक्षरता के बुनियादी सिद्धांत। साक्षरता सबक एक, कैश फ्लो की दिशा ही तय करती है कि कोई चीज़ उस पल संपत्ति है या दायित्व।
दूसरे शब्दों में, अगर आपका अचल संपत्ति का दलाल आपके मकान को एक संपत्ति कहता है तो इसका यह मतलब नहीं है कि यह एक संपत्ति है। अमीर डैडी की संपत्ति की परिभाषा है, संपत्ति वह होती है जो आपकी जेब में पैसा डालती हो। किसी संपत्ति का कैश फ्लो पैटर्न ऐसा होता है। दायित्व की अमीर डैडी की परिभाषा, दायित्व वह होता है जो आपकी जेब से पैसा निकालता हो। दायित्व का कैश फ्लो पैटर्न ऐसा होता है। दुविधा का बिंदु। अमीर डैडी ने मुझे समझाया था, दुविधा इसलिए होती है क्योंकि अकाउंटिंग का परिष्कृत तरीका संपत्तियों और दायित्वों दोनों को ही संपत्ति वाले कॉलम में रखने की छूट देता है। फिर उन्होंने अपनी बात समझाने के लिए एक रेखा चित्र खींचा और कहा, इसलिए यह दुविधापूर्ण है। इस रेखा चित्र में हमारे पास एक लाख डॉलर का मकान है, जिसमें किसी ने बीस हज़ार डॉलर नकद भुगतान किया और अस्सी हज़ार डॉलर कर्ज लिया। आपको कैसे पता चले कि यह मकान संपत्ति है या दायित्व? क्या यह मकान सिर्फ़ इसलिए संपत्ति है क्योंकि यह संपत्ति वाले कॉलम में लिखा है? जवाब है नहीं। असल जवाब यह है कि यह संपत्ति है या दायित्व। यह पता लगाने के लिए आपको इनकम स्टेटमेंट को देखने की ज़रूरत है। फिर अमीर डैडी यह रेखा चित्र खींचकर कहते थे, यह एक ऐसा मकान है जो एक दायित्व है। आप जानते हैं कि यह दायित्व है क्योंकि इसके सभी बिंदु व्यय वाले कॉलम में है, आय वाले कॉलम में कुछ भी नहीं है। दायित्व को संपत्ति में बदलना। फिर अमीर डैडी रेखा चित्र में एक पंक्ति जोड़ते हैं, जो किराए से प्राप्त आमदनी और किराए से प्राप्त शुद्ध आमदनी की थी। मुख्य शब्द शुद्ध था। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इस लाइन के डलते ही यह मकान दायित्व से संपत्ति में बदल गया। जब मैं इस अवधारणा को समझ लेता था तो अमीर डैडी उनमें संख्याएँ भी जोड़ देते थे, ताकि मैं उसे और अच्छी तरह से समझ जाऊँ। आओ मान लेते हैं कि उस मकान पर होने वाले सभी खर्च कुल मिलाकर एक हज़ार डॉलर होते हैं। इसमें हाउस लोन की किस्त, अचल संपत्ति कर, बीमा, पानी, बिजली के बिल और रख रखाव शामिल हैं। और अब तुम्हारे पास एक किराएदार है, जो तुम्हें 1200 डॉलर प्रति माह किराया दे रहा है। तो अब तुम्हें हर महीने 200 डॉलर के किराए से प्राप्त शुद्ध आमदनी हो रही है। इस वजह से यह मकान संपत्ति बन जाता है, क्योंकि यह अब तुम्हारी जेब में पैसे डाल रहा है, जिसकी पुष्टि 200 डॉलर की मासिक आमदनी से होती है।
यदि तुम्हारे खर्च वही रहें, लेकिन तुम्हें किराए में हर महीने सिर्फ़ 800 डॉलर ही मिले तो तुम्हें हर महीने 200 डॉलर का नुकसान हो रहा है। हालाँकि तुम्हें हर महीने किराए से 800 डॉलर की आमदनी हो रही है, लेकिन फिर भी वह मकान दायित्व कहलाएगा, यानी किराए की आमदनी के बाद भी मकान संपत्ति के बजाय दायित्व हो सकता है। मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ, लेकिन मैंने इसके लिए जितना भुगतान किया था, अगर मैं इसे उससे ज़्यादा में बेच सकूँ तो यह एक संपत्ति बन जाता है। हाँ, यह अंततः सच हो सकता है, लेकिन सिर्फ़ तभी जब वह घटना भविष्य में हो। लोकप्रिय मान्यता के विपरीत अचल संपत्ति की कीमत कई बार नीचे भी गिरती है, इसलिए मुर्गे निकलने से पहले ही उन्हें मत गिनो। कहावत में वित्तीय समझदारी भरी हुई है। सरकार ने नियम बदल दिए। 1986 टैक्स रिफॉर्म एक्ट के बाद अचल संपत्ति के बाज़ार में अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। बहुत सारे अटकलेबाजों का पैसा डूब गया, क्योंकि वे महँगी अचल संपत्ति खरीदने और पैसा गंवाने के इच्छुक थे। वे इस मान्यता पर चलते थे कि ज़मीन की कीमतें हमेशा ऊपर जाती है और सरकार अचल संपत्ति के निष्क्रिय नुकसान के बदले हमेशा कर में छूट देगी। दूसरे शब्दों में, सरकार किराए की आमदनी और ज़्यादा खर्च के अंतर का अनुदान देगी। जैसी कि कहावत है, किसी ने नियम बदल दिए। कर कानून बदलने के बाद शेयर बाज़ार लुढ़क गया। बचत और कर्ज संस्थाएँ दिवालिया हो गई और उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस के बीच दौलत का भारी हस्तांतरण हुआ। निवेश संपदा मूलतः एस क्वाड्रेंट, ऊँची आमदनी वाले पेशेवर व्यक्तियों जैसे डॉक्टर, वकील, अकाउंटेंट, इंजीनियर और आर्किटेक्ट से आई क्वाड्रेंट के निवेशकों तक प्रवाहित हुई। कर कानून के इस अकेले परिवर्तन ने लाखों लोगों को अचल संपत्ति निवेश छोड़ने और शेयर बाज़ार नामक कागज़ी संपत्तियों के बाज़ार में जाने के लिए विवश कर दिया। क्या हम क्वाड्रेंट के एक सिरे से दूसरे सिरे तक दौलत का एक और हस्तांतरण देख सकते हैं? इस बार क्या यह अचल संपत्ति के बजाय कागज़ी संपत्तियाँ हो सकती है? सिर्फ़ समय ही बताएगा। यह न भूलें कि इतिहास में खुद को दोहराने की प्रवृत्ति होती है। जब यह खुद को दोहराता है तो कुछ लोग हारेंगे, लेकिन कई अन्य जीतेंगे। आज कुछ दूसरे देशों में सरकार के अब भी ऐसे नियम हैं जो निवेशकों को उनके निवेश की अचल संपत्ति को नकारात्मक गियर में रखने की अनुमति देते हैं। दूसरे शब्दों में, आपको किराए की अचल संपत्ति पर पैसा गंवाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। विचार यह है कि सरकार से कर में छूट मिल सके। 1986 तक अमेरिका में भी यही कर संबंधी नियम थे।
जब मैं निवेश के बारे में उन देशों में बोलते समय चेतावनी देता हूँ कि सरकार नियमों को उसी तरह बदल सकती है जिस तरह उसने अमेरिका में बदले थे तो मुझे अक्सर विरोध की चिल्लाहटें सुनने को मिलती हैं। मैं इस तरह की बातें सुनता हूँ, सरकार नियम नहीं बदलेगी, मैं बस अपना सिर हिला देता हूँ। उन्हें यह एहसास ही नहीं है कि नियम बदलना अमेरिका के लाखों निवेशकों के लिए कितना दुखद था। मेरे कई मित्रों को खुद को दिवालिया घोषित करना पड़ा था और उन्होंने हर वह चीज़ गंवा दी थी जिसे हासिल करने के लिए उन्होंने बरसों या दशकों तक मेहनत की थी। मैं जो मुद्दे की बात कहना चाहता हूँ वह यह है, खुद को जोखिम की स्थिति में क्यों रखो? क्यों न ऐसी कोई जायदाद खोजो जो पैसे बनाती हो। पैसा गंवाने वाली जायदाद या निवेश तो कोई भी व्यक्ति खोज सकता है। पैसे गंवाने वाले निवेश को खोजने के लिए आपको ज़्यादा दूर तक नहीं देखना है। पैसे गंवाने वाले निवेश को खोजने के लिए आपको समझदार या वित्तीय दृष्टि से साक्षर बनने की ज़रूरत नहीं है। कर छूट के कारण पैसे का नुकसान एक अच्छा विचार है। इस विचार के साथ मुझे और अमीर डैडी दोनों को यह समस्या रही है कि ऐसे विचार अक्सर लोगों को आलसी बना देते हैं। मैं अक्सर लोगों के मुँह से सुनता हूँ, मैं पैसे गंवा रहा हूँ। यह बात अच्छी है, सरकार पैसे गंवाने के लिए मुझे कर में छूट देती है। आपके द्वारा आपके गंवाए गए हर डॉलर के बदले सरकार आपको लगभग तीस सेंट लौटाती है। मेरे लिए इस तर्क में किसी चीज़ की कमी नज़र आती है। क्यों न ऐसा निवेश करें जिसमें आपको सब कुछ मिल जाए, सुरक्षा, आमदनी, मूल्य वृद्धि और कर में छूट भी। निवेश का बुनियादी विचार पैसे गंवाना नहीं, बल्कि पैसे कमाना है। यदि आप परिष्कृत निवेशक हैं तो आपको कर में छूटें भी मिलती है और आप पैसे भी बना सकते हैं। सिडनी, ऑस्ट्रेलिया के अचल संपत्ति के एक दलाल ने मुझे बताया था, लोग हर दिन हमारे ऑफिस में आकर कहते हैं, मेरे अकाउंटेंट ने मुझे यहाँ आकर कोई ऐसी जायदाद खोजने को कहा है जिसमें मैं पैसे गंवा दूँ। यह सुनकर दलाल जवाब देता है, पैसे गंवाने वाली जायदाद खोजने के लिए आपको मेरी मदद की ज़रूरत नहीं है। आपके आसपास ऐसी हज़ारों जायदादें भरी पड़ी होंगी। मैं तो आपकी मदद ऐसी जायदाद खोजने में कर सकता हूँ जो आपके लिए पैसा बनाए और इसके बावजूद आपको कर में छूट मिले। जवाब अक्सर यह होता है, नहीं धन्यवाद, मैं तो पैसे गंवाने वाली जायदाद खोजना चाहता हूँ। 1986 से पहले अमेरिका में भी यही सब हो रहा था।
इस उदाहरण के कई महत्वपूर्ण सबक हैं। पहला, कर छूटों के कारण पैसे गंवाना सही है। यह विचार अक्सर लोगों को निवेश चुनने में आलसी बना देता है। दूसरा, ये लोग असल निवेशों के लिए कड़ी तलाश नहीं करते हैं। वे किसी निवेश का विश्लेषण करते समय वित्तीय विवरणों को गौर से नहीं देखते हैं। तीसरा, पैसे गंवाने से आपकी वित्तीय स्थिति अस्थिर हो जाती है। निवेश में पहले ही पर्याप्त जोखिम होता है, इसे ज़्यादा जोखिम भरा क्यों बनाएँ? अतिरिक्त समय निकालकर ठोस निवेशों की तलाश करें। अगर आप संख्याओं को पढ़ सकते हैं तो आप उन्हें खोज भी सकते हैं। चौथा, सरकार नियम बदलती रहती है। पांचवा, आज जो संपत्ति है, हो सकता है वह कल दायित्व बन जाए। छठा, हालाँकि 1986 में लाखों निवेशकों ने पैसा गंवाया, लेकिन कई निवेशक ऐसे भी थे जो इस परिवर्तन के लिए तैयार थे। जहाँ बिना तैयारी वाले निवेशकों ने पैसे गंवाए, वहाँ तैयार निवेशकों ने करोड़ों बनाए। सबसे बड़ा जोखिम, अमीर डैडी ने कहा था, सबसे खतरनाक निवेशक वह इंसान होता है जिसका अपने व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर कोई नियंत्रण नहीं होता। सबसे खतरनाक निवेशक वे होते हैं जिनके पास ऐसे दायित्वों के अलावा कुछ नहीं होता, जिसे वे संपत्तियाँ मानते हैं, जिनके पास व्यय भी उतना ही होता है जितना कि आय और जिनकी आमदनी का इकलौता ज़रिया उनका श्रम होता है। वे खतरनाक इसलिए हैं क्योंकि वे अक्सर अति साहसिक निवेशक होते हैं। मेरी निवेश कक्षाओं में अब भी लोग यह तर्क देते हैं कि उनका मकान एक संपत्ति है। हाल ही में एक आदमी ने कहा, मैंने पाँच लाख डॉलर में अपना मकान खरीदा था और आज यह साढ़े सात लाख डॉलर का हो चुका है। मैंने उससे पूछा, आपको कैसे पता? उसका जवाब था, क्योंकि अचल संपत्ति के दलाल ने मुझे इसका यही मूल्य बताया था। इस पर मैंने पूछा, क्या आपका दलाल गारंटी देता है कि यह भाव बीस साल बाद भी रहेगा? अरे नहीं, उसने कहा। उसने तो बस यह कहा था कि आज उस इलाके में जो मकान बिक रहे हैं, उनकी औसत कीमत इतनी ही है। मेरे अमीर डैडी के अनुसार, औसत निवेशक सिर्फ़ इसी कारण बाज़ार में ज़्यादा पैसे नहीं बनाता है। अमीर डैडी ने कहा था, औसत निवेशक में मुर्गे निकलने से पहले ही उन्हें गिनने की मानसिकता होती है। वे ऐसे सामान खरीदते हैं जिनमें उन्हें हर महीने पैसे खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन फिर भी राय के आधार पर वे उन्हें संपत्ति कहते हैं। वे इस बात पर भरोसा करते हैं कि उनके मकान की कीमत भविष्य में बढ़ती रहेगी या वे इस पर काम करते हैं।
मानो उनका मकान उस संपत्ति पर तुरंत बेचा जा सकता हो, जो अचल संपत्ति के दलाल ने उन्हें बताई थी। आपके दलाल या बैंकर ने आपके मकान का जो मूल्य बताया था, क्या आपको कभी उससे कम में अपना मकान बेचना पड़ा है? मुझे कई बार बेचना पड़ा है, क्योंकि लोग अपने वित्तीय निर्णय दूसरे लोगों की रायों और अपेक्षाओं के आधार पर लेते हैं, इसलिए वे व्यक्तिगत वित्तीय स्थिति पर नियंत्रण गंवा देते हैं। मेरे लिए यह बहुत खतरनाक है। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको अपनी शिक्षा और अपने कैश फ्लो पर नियंत्रण करना चाहिए। यह उम्मीद रखने में कुछ गलत नहीं है कि किसी चीज़ की कीमत भविष्य में ऊपर जाएगी, बशर्ते आप आज अपनी वित्तीय स्थिति पर नियंत्रण न गंवाएँ। वे यह भी कहते थे, अगर आपको इतना ही पक्का यकीन है कि भाव ऊपर जा रहे हैं तो आप ऐसे दस मकान क्यों नहीं खरीद लेते? यह मानसिकता उन लोगों की भी होती है जो कहते हैं, मेरा रिटायरमेंट अकाउंट आज दस लाख डॉलर का है, मेरे रिटायर होने तक इसका मूल्य तीस लाख डॉलर हो जाएगा। एक बार फिर मैं पूछता हूँ, आपको यह कैसे पता? मैंने अपने अमीर डैडी से यह सीखा था कि औसत निवेशक अक्सर मुर्गे निकलने से पहले ही उन्हें गिनने लगता है, या वे एक ही घटना पर हर चीज़ दांव पर लगा देते हैं, जिसका मतलब है कि वे भविष्य में किसी समय अपने जहाज़ के आने का सचमुच इंतज़ार करते हैं। यह सच है कि कई अंडों से मुर्गे निकलते हैं और अधिकतर जहाज़ अंततः लौट कर आते हैं, लेकिन पेशेवर निवेशक यह जोखिम नहीं लेता है। परिष्कृत निवेशक जानता है कि वित्तीय रूप से शिक्षित बनने से आपको आज अधिक नियंत्रण मिलता है और अगर आप अध्ययन करते रहते हैं तो कल भी अधिक वित्तीय नियंत्रण मिलता है। परिष्कृत निवेशक जानता है कि कई बार अंडे फूट जाते हैं और पैरों तले कुचल जाते हैं और लोग जिस जहाज़ का इंतज़ार कर रहे होते हैं, कई बार वह टाइटैनिक होता है। मैं कई निवेशकों से मिलता हूँ जो निवेश के संसार में नए होते हैं। वे 20 से कम वर्षों से निवेश कर रहे हैं। अधिकतर को बाजार लुढ़कने का कोई अनुभव नहीं है या उनके पास जो अचल संपत्ति है उसका मूल्य उनके द्वारा चुकाए मूल्य से कम है। ये नए निवेशक मेरे पास आते हैं और औद्योगिक औसत बताते हैं, जैसे शेयर बाजार उन्नीस सौ चौहत्तर से औसतन आठ प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रहा है, या अचल संपत्ति पिछले 20 साल से हर साल औसतन चार प्रतिशत बढ़ती है। जब अमीर डैडी ने कहा, औसत हमेशा औसत निवेशकों के लिए होती है। पेशेवर निवेशक नियंत्रण चाहता है और वह नियंत्रण आपके, आपकी वित्तीय शिक्षा, आपकी जानकारी के स्रोतों और आपके खुद के कैश फ्लो से शुरू होता है। इसलिए अमीर डैडी औसत निवेशक को यह सलाह देते हैं, औसत मत बने रहो। उनके हिसाब से औसत निवेशक होना ही खतरनाक निवेशक बनना है। लोगों का अपनी वित्तीय स्थिति पर नियंत्रण क्यों नहीं होता? लोग स्कूल से निकलते हैं, लेकिन तब तक वे चेकबुक का मिलान करना तक नहीं जानते हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार करने की बात तो छोड़ ही दें। वे कभी नहीं सीख पाते हैं कि अपनी आर्थिक स्थिति को कैसे नियंत्रित करें। आप लोगों के फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखकर बता सकते हैं कि लोगों का खुद पर नियंत्रण है या नहीं। लोगों के पास ऊँची तनख्वाहों वाली नौकरियाँ, बड़े मकान और अच्छी कारें हैं। इसका यह मतलब नहीं है कि वे आर्थिक दृष्टि से नियंत्रण में है। अगर लोग जानते हैं कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे काम करता है तो वे वित्तीय दृष्टि से अधिक साक्षर होते और अपने पैसे के अधिक नियंत्रण में होते। फाइनेंशियल स्टेटमेंट को समझकर लोग बेहतर तरीके से देख सकते थे कि उनकी नकदी कैसे प्रवाहित हो रही है। मिसाल के तौर पर, यह चेक लिखने का कैश फ्लो पैटर्न है। जब लोग चेक काटते हैं तो वे संपत्ति को खाली कर देते हैं। और यह क्रेडिट कार्ड के इस्तेमाल का कैश फ्लो पैटर्न है। जब लोग अपने क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं तो वे अपने दायित्वों को बढ़ा रहे हैं। दूसरे शब्दों में, क्रेडिट कार्ड कर्ज में गहरे और अधिक गहरे जाने को बहुत ज़्यादा आसान बना देता है। अधिकतर लोग इसे अपने साथ होते नहीं देख पाते, क्योंकि उन्हें व्यक्तिगत फाइनेंशियल स्टेटमेंट भरने और उसका विश्लेषण करने का प्रशिक्षण नहीं दिया गया है। आज कई लोगों के फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऐसे दिखते हैं। जब तक इस आदमी के भीतर कोई चीज़ नहीं बदलती है, तब तक इस बात की संभावना है कि वह ज़िंदगी भर वित्तीय गुलामी में रहेगा। मैं वित्तीय गुलामी क्यों कहता हूँ? क्योंकि यह व्यक्ति जो भी भुगतान करता है, वह किसी अमीर व्यक्ति के संपत्ति वाले कॉलम में जाता है और उसे अमीर बनाता है। कई लोग मुझसे पूछते हैं, वित्तीय स्वतंत्रता का मेरा पहला कदम क्या है? मैं जवाब देता हूँ, अपने पैसे और फाइनेंशियल स्टेटमेंट का नियंत्रण संभालो। मेरी पत्नी किम और मैंने how we got out of bad debt programme बनाया था, जहाँ हम प्रक्रिया बताते हैं कि हम बुरे कर्ज से कैसे बाहर निकलें और आप भी ऐसा ही कैसे कर सकते हैं।
बहरहाल, इससे भी महत्वपूर्ण बात, आप यह सीखेंगे कि आप अपने पैसे का प्रबंधन उसी तरह कैसे करें जिस तरह की अमीर लोग करते हैं। यह महत्वपूर्ण है, क्योंकि अधिकतर लोग सोचते हैं कि ज़्यादा पैसे आने से उनकी पैसे संबंधी समस्याएँ खत्म हो जाएँगी। अधिकतर मामलों में ऐसा नहीं होता है। आपके पास जो भी पैसा है, उसका अमीर व्यक्ति जैसा प्रबंधन करने से ही आप धन संबंधी अल्पकालीन समस्याएँ सुलझा सकते हैं। ऐसा करने से आपको वित्तीय स्वतंत्रता प्राप्त करने का अवसर भी मिल जाता है। आप किसे अमीर बना रहे हैं? साक्षरता सबक दो। पूरी तस्वीर देखने के लिए कम से कम दो फाइनेंशियल स्टेटमेंटों को देखने की ज़रूरत होती है। अमीर डैडी ने कहा था, परिष्कृत निवेशक यदि पूरी तस्वीर देखना चाहते हैं तो उसे कम से कम दो फाइनेंशियल स्टेटमेंटों को एक साथ देखना चाहिए। एक सबक के दौरान अमीर डैडी ने यह रेखा चित्र खींचा। हमेशा याद रखो कि तुम्हारे व्यय किसी दूसरे की आय है। जो लोग अपने कैश फ्लो के नियंत्रण में नहीं होते, वे उन लोगों को अमीर बनाते हैं जो अपने कैश फ्लो के नियंत्रण में होते हैं। निवेशक क्या करता है? फिर उन्होंने यह रेखा चित्र खींचते हुए कहा, मैं तुम्हें मकान मालिक और बैंक के उदाहरण से दिखाता हूँ कि एक निवेशक क्या देखता है। मैं वहाँ बैठकर पल भर तक रेखा चित्र की ओर देखता रहा और फिर बोला, हाउस लोन दो फाइनेंशियल स्टेटमेंटों में नज़र आता है। अंतर यह है कि वही हाउस लोन दो अलग अलग कॉलम में दिखता है, संपत्ति वाले कॉलम में और दायित्व वाले कॉलम में। अमीर डैडी ने सिर हिलाया, अब तुम एक सच्चा फाइनेंशियल स्टेटमेंट देख रहे हो। इसलिए आप कहते हैं कि पूरी तस्वीर देखने के लिए कम से कम दो अलग अलग फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देखने की ज़रूरत होती है। मैंने कहा, आपका हर व्यय किसी दूसरे की आय है और आपका हर दायित्व किसी दूसरे की संपत्ति है। अमीर डैडी ने सिर हिलाकर कहा, इसलिए स्कूल कॉलेज छोड़ने वाले जिन लोगों के पास फाइनेंशियल स्टेटमेंटों के संदर्भ में सोचने का प्रशिक्षण नहीं है, वे अक्सर उन लोगों के शिकार हो जाते हैं जिनके पास यह प्रशिक्षण है। इसलिए हर बार जब लोग अपने क्रेडिट कार्ड का उपयोग करते हैं तो वे दरअसल अपने ही दायित्व वाले कॉलम में वृद्धि करते हैं और साथ ही बैंक के संपत्ति वाले कॉलम को बढ़ाते हैं। मैं अब फाइनेंशियल स्टेटमेंटों के महत्व को ज़्यादा अच्छी तरह समझने लगा था और यह भी कि अधिक सटीक तस्वीर देखने के लिए कम से कम दो स्टेटमेंटों की ज़रूरत क्यों होती है। मैंने कहा, और जब बैंकर आपसे कहता है, आपका मकान एक संपत्ति है तो वह आपसे झूठ नहीं बोल रहा है। वह तो बस यह नहीं बता रहा है कि यह किसकी संपत्ति है। आपका हाउस लोन बैंक की संपत्ति है, लेकिन यह आपका दायित्व है।
अमीर डैडी ने सिर हिलाया और कहा, अब इस तस्वीर में कैश फ्लो भी शामिल कर लो। अब हमें यह दिखने लगता है कि कोई संपत्ति दरअसल कैसे काम करती है। इस उदाहरण में हाउस लोन आपकी जेब से पैसा बाहर निकालता है और इसे बैंक की जेब में डाल देता है। इसलिए हाउस लोन आपके लिए दायित्व है और बैंक के लिए संपत्ति। मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि यह वही कानूनी दस्तावेज़ है। तो बैंक ने एक संपत्ति बना ली है, जो आपके लिए एक दायित्व है। मैंने कहा, निवेशक यही करता है, वह एक संपत्ति हासिल करता है, जिसके लिए कोई दूसरा भुगतान करता है। इसलिए निवेशक अपार्टमेंट हाउसेज के मालिक होते हैं। हर महीने निवेशकों के इनकम स्टेटमेंटों में किराए से कैश फ्लो आता है, जिस तरह हाउस लोन की किस्तों से आमदनी बैंक के इनकम स्टेटमेंट में प्रवाहित होती है। अमीर डैडी ने सिर हिलाया और मुस्कुराए। तुम इसे समझने लगे हो। तुम निश्चित रूप से समीकरण के एक सिरे के बजाय दूसरे सिरे पर रहना चाहते हो। लेकिन यह दो तरफा मार्ग है। उन्होंने यह रेखा चित्र बनाते हुए कहा, ओह, इस बार मेरी बचत मेरी संपत्ति है और बैंक का दायित्व है। एक बार फिर पूरी तस्वीर देखने के लिए कम से कम दो फाइनेंशियल स्टेटमेंटों की ज़रूरत पड़ती है। हाँ, अमीर डैडी ने कहा, और इन रेखा चित्रों को देखते समय क्या तुम्हारा ध्यान किसी और चीज़ की तरफ़ जाता है? मैंने कुछ समय तक रेखा चित्रों को घूरा और हाउस लोन तथा बचत के उदाहरण देखे। मुझे नहीं मालूम, मैंने धीरे से कहा, मैं तो बस वही देख रहा हूँ जो आपने यहाँ पर खींचा है। अमीर डैडी मुस्कुराए और बोले, इसलिए तुम्हें फाइनेंशियल स्टेटमेंटों को पढ़ने का अभ्यास करने की ज़रूरत है। जिस तरह तुम कोई चीज़ पढ़ते समय या किसी को सुनते समय दूसरी तीसरी बार में ज़्यादा सीखते हो, उसी तरह तुम अभ्यास से वित्तीय दृष्टि से ज़्यादा साक्षर बनना सीखते हो। तुम्हारी आँखें अक्सर जिस चीज़ को चूक जाती है, ऐसी अधिक चीज़ें तुम्हारे दिमाग में आने लगती हैं। मैं कौन सी चीज़ चूक गया, मैं क्या नहीं देख पाया, मैंने पूछा। मेरे रेखा चित्रों में यह दिखाई नहीं देता है कि सरकार तुम्हारे दायित्व हासिल करने के लिए कर में प्रोत्साहन देती है, इसलिए यह मकान खरीदने के लिए कर में छूट देती है। इस तरफ़ तो मेरा ध्यान गया ही नहीं, मैंने कहा, और यह तुम्हारी बचत पर कर लगाती है, अमीर डैडी ने कहा। मैंने पूछा, सरकार मुझे दायित्व हासिल करने पर कर में छूट देती है और संपत्ति हासिल करने के लिए कर वसूल करती है। अमीर डैडी ने सिर हिलाकर कहा, अगर इस बारे में सोचो कि इसका किसी इंसान की सोच और आर्थिक भविष्य पर क्या असर होता है। औसत आदमी कर्ज में रहने के बारे में रोमांचित हो जाता है, लेकिन संपत्तियाँ हासिल करने के बारे में रोमांचित नहीं होता।
लोगों को पैसे गंवाने के लिए कर में छूट मिलती है, मैंने हैरानी से पूछा, वे ऐसा क्यों करते हैं? अमीर डैडी हंसे, जैसा मैंने कहा था, पेशेवर निवेशक को इससे आगे सोचना चाहिए कि किसी निवेश का भाव ऊपर जा रहा है या नीचे। परिष्कृत निवेशक सच्ची कहानी का पता लगाने के लिए संख्याओं को पढ़ता है और उन चीज़ों को देखने लगता है जिन्हें आम निवेशक नहीं देख पाता। परिष्कृत निवेशक को सरकारी नियमों, टैक्स संहिताओं, कॉरपोरेट लॉ, बिज़नेस लॉ और अकाउंटिंग लॉ का प्रभाव भी देखना चाहिए। सटीक निवेश जानकारी मिलना मुश्किल है। इसका एक कारण यह है कि पूरी तस्वीर हासिल करने के लिए वित्तीय साक्षरता के अलावा एक अकाउंटेंट और एक वकील की भी ज़रूरत होती है। दूसरे शब्दों में, सच्ची तस्वीर हासिल करने के लिए आपको दो अलग अलग पेशेवर लोगों की ज़रूरत होती है। अच्छी खबर यह है कि अगर तुम समय लगाते हो और पर्दे के पीछे होने वाली घटनाओं की बारीकियाँ समझने के लिए समय का निवेश करते हो तो तुम्हें निवेश अवसर और भारी दौलत मिल जाएगी। ऐसी दौलत जो बहुत कम लोगों को मिल पाती है। तुम्हें इस सच्चाई का पता लग जाएगा कि अमीर लोग ज़्यादा अमीर क्यों बनते जाते हैं और गरीब तथा मध्यम वर्गीय लोग ज़्यादा कड़ी मेहनत क्यों करते हैं, ज़्यादा कर क्यों चुकाते हैं और कर्ज में ज़्यादा गहरे क्यों डूबते हैं। एक बार जब उन्हें सच्चाई का पता चल जाता है तो फिर तुम यह निर्णय ले सकते हो कि तुम कैश फ्लो क्वाड्रेंट के किस सिरे से काम करना चाहते हो। यह मुश्किल नहीं है, बस इसमें समय लगता है। ऐसे समय का निवेश वे लोग नहीं करना चाहते जो बस निवेश की जोरदार टिप चाहते हैं। मुझे यह सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ी कि मैं क्वाड्रेंट के किस सिरे से काम करना चाहता हूँ। मैं जानता था कि मैं कानून की सीमाओं में रहते हुए अंदर से निवेश करना चाहता हूँ, बाहर से नहीं। मैं जानना चाहता था कि सच्चाई क्या है, चाहे मैं अमीर बन पाऊँ या नहीं। मैं बस यह जानना चाहता था कि अमीर कैसे और क्यों ज़्यादा अमीर बनते हैं। वित्तीय शिक्षा की आवश्यकता। 1980 के दशक की शुरुआत में मैं शौकिया तौर पर वयस्कों को उद्यमिता और निवेश के सबक सिखाने लगा। तुरंत ही मेरे सामने एक समस्या यह खड़ी हो गई कि जो लोग ज़्यादा विश्वास से कारोबार शुरू करना चाहते थे या निवेश करना चाहते थे, उनमें से अधिकतर के पास वित्तीय साक्षरता की बुनियादी बातों का अभाव था। मेरा यकीन है कि वित्तीय शिक्षा की इसी कमी की वजह से दस में से नौ नए कारोबार शुरुआती पाँच सालों में डूब जाते हैं और इसलिए अधिकतर निवेशक सोचते हैं कि निवेश खतरनाक है और वे ज़्यादा पैसा या तो बना नहीं पाते या बनाने के बाद सुरक्षित नहीं रख पाते हैं।
जब मैंने सलाह दी कि लोग कारोबार या निवेश शुरू करने से पहले अकाउंटिंग, फाइनेंस और निवेश की कक्षाओं में जाएँ, तो उनमें से अधिकतर ने आह भरकर कहा कि वे स्कूल नहीं जाना चाहते। तब मैंने एक ऐसे तरीके की खोज शुरू की जिससे लोगों को आसान और रोचक तरीके से बुनियादी ज्ञान हासिल हो जाए। उन्नीस सौ छियानवे में मैंने कैश फ्लो गेम बनाए जो वित्तीय साक्षरता, अकाउंटिंग और निवेश की बुनियादी बातें सिखाते हैं। सिखाना बनाम सीखना। मैंने कैश फ्लो को खेल के रूप में इसलिए बनाया क्योंकि निवेश और वित्तीय विश्लेषण ऐसे विषय हैं जिन्हें आप पढ़कर नहीं सीख सकते। मेरे गरीब डैडी, जो स्कूल टीचर थे, अक्सर कहते थे, शिक्षक को इसका फ़र्क मालूम होना चाहिए कि क्या सिखाया जा सकता है और क्या सीखा जाना चाहिए। वे आगे कहते थे, आप किसी बच्चे को साइकिल शब्द याद रखना तो सिखा सकते हैं, लेकिन आप किसी बच्चे को साइकिल चलाना नहीं सिखा सकते। बच्चे को तो करके यह सिखाना होता है कि साइकिल कैसे चलाई जाती है। मैंने हज़ारों लोगों को देखा है जो कैश फ्लो गेम खेलकर निवेशक बनना सीख रहे हैं। वे उन चीज़ों को करके बुनियादी बातें सीखते हैं जिन्हें मैं कभी लेखन या भाषण द्वारा नहीं सिखा सकता था। खेल कुछ ही घंटों में वे बातें सिखा सकते हैं जिन्हें सिखाने में मेरे अमीर डैडी को तीस साल का समय लग गया। इसलिए इस पुस्तक का शीर्षक है rich dad's guide to investing. उन्होंने यही किया था। उन्होंने मुझे मार्गदर्शन दिया क्योंकि यही सबसे अच्छा तरीका था जिससे मैं सामग्री को सीख सकता था। निवेश और अकाउंटिंग ऐसे विषय थे जो वे मुझे सिखा नहीं सकते थे। मुझमें तो सीखने की इच्छा होनी चाहिए थी, यही आपके बारे में भी सच है। अपने परिणामों को बेहतर बनाना। आप जितने ज़्यादा फाइनेंशियल स्टेटमेंट, मैनुअल रिपोर्ट और प्रोस्पेक्टस पढ़ते हैं, आपकी वित्तीय बुद्धि या वित्तीय दृष्टि उतनी ही ज़्यादा बढ़ती है। समय के साथ आप ऐसी चीज़ें देखने लगते हैं जो औसत निवेशक कभी नहीं देख पाता। हम सभी जानते हैं कि दोहराव से ही हम सीखते हैं और सीखी हुई बातों को याद रखते हैं। बरसों तक अमीर डैडी ने मुझसे फाइनेंशियल स्टेटमेंटों की समीक्षा करवाई। आज मैं अपने आप फाइनेंशियल स्टेटमेंटों के संदर्भ में सोचता हूँ। जब हम साइकिल चलाना सीखते हैं तो हम साइकिल चलाने के लिए अपने अवचेतन मन को प्रशिक्षित कर लेते हैं। एक बार जब यह हो जाता है तो हमें यह सोचना या याद नहीं रखना होता कि साइकिल कैसे चलानी है। जब हम कार चलाना सीख जाते हैं, तब भी हम अपने अवचेतन मन को प्रशिक्षित कर लेते हैं। इसलिए जब हम अपने अवचेतन मन को कार चलाने के लिए प्रशिक्षित कर देते हैं तो हम कार चलाते समय किसी दूसरे से बात कर सकते हैं, हैमबर्ग खा सकते हैं, ऑफ़िस की समस्याओं के बारे में सोच सकते हैं या रेडियो सुन सकते हैं और साथ में गा भी सकते हैं। कार चलाने का काम स्वचालित होता है।
फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ने के मामले में भी ऐसा ही हो सकता है। अच्छा निवेश खोजने में जो सबसे लंबा समय लगता है, वह है संख्याओं का विश्लेषण। फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना सीखना एक उबाऊ प्रक्रिया है, खास तौर पर जब आप इसे सीखना शुरू करते हैं। अच्छी खबर यह है कि जब आप अभ्यास करते हैं तो यह ज़्यादा आसान और तीव्र हो जाती है। न सिर्फ़ यह ज़्यादा आसान हो जाती है, बल्कि आप बिना सोचे लगभग अपने आप कई अधिक निवेश अवसरों की समीक्षा कर सकते हैं, साइकिल या कार चलाने की तरह। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। इंसान कई चीज़ें करना अवचेतन तरीके से सीखता है। अगर आप अधिक सफल निवेशक बनने के बारे में गंभीर हैं, एक ऐसा निवेशक जो कम से कम जोखिम में ज़्यादा पैसे बनाता है तो मेरी सलाह है आप अपने मस्तिष्क को फाइनेंशियल स्टेटमेंटों का विश्लेषण करने का प्रशिक्षण दें। फाइनेंशियल स्टेटमेंटों का विश्लेषण वारेन बफे जैसे संसार के सबसे आधारभूत निवेशकों के लिए सबसे बुनियादी बात है। जिस तरह यह किया जाता है, उसे सौदा प्रवाह कहा जाता है। हर पेशेवर निवेशक के पास संभावित व्यवसायों या अचल संपत्ति निवेशों की सतत संख्या होती है, जिन्हें निवेश पूंजी की ज़रूरत होती है। अमीर डैडी ने माइक और मुझसे इन निवेशों को पढ़वाया, अध्ययन कराया और विश्लेषण कराया। भले ही हमारी उनमें रुचि हो या न हो, हालाँकि शुरुआत में यह धीमा और दर्द भरा था, लेकिन बरसों बाद यह प्रक्रिया अधिक तेज, अधिक आसान, अधिक मज़ेदार और अधिक रोमांचक हो गई। इस तरह हमने दोहराव से सीखा और उस दोहराव की वजह से मुनाफा हुआ, क्योंकि मैं जल्दी रिटायर हो गया, आर्थिक दृष्टि से अधिक सुरक्षित हो गया और ज़्यादा पैसे बनाने लगा। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न यह है, क्या आप अपने खुद के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को भरने का अभ्यास करने, इसे अपडेट करने तथा दूसरे व्यवसायों के स्टेटमेंट पढ़ने का अभ्यास करना चाहते हैं? हाँ या नहीं? आप गौर करेंगे कि यह सवाल पिछले अध्याय के अंत में दिए सवाल से काफ़ी मिलता जुलता है। इसे इसलिए दोहराया गया है ताकि वित्तीय साक्षरता के महत्व पर ज़ोर दिया जा सके। यह सवाल बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अमीर निवेशक बनने और अमीरों के निवेशों में निवेश करने की एक लागत अपनी वित्तीय साक्षरता को निरंतर सुधारने में समय के निवेश की कीमत है। अगर इस सवाल का आपका जवाब नहीं है तो अमीर लोग जिन निवेशों में निवेश करते हैं, उनमें से अधिकतर आपके लिए बहुत खतरनाक है। अगर आप वित्तीय दृष्टि से साक्षर हैं तो आप संसार के सर्वश्रेष्ठ निवेश पाने के लिए बेहतर तैयार होंगे। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय सत्रह की तरफ़, जो है गलतियों का जादू। आपका दिन शुभ हो।
अध्याय सत्रह, गलतियों का जादू। मेरे असल डैडी शिक्षा जगत में थे। यह एक ऐसा संसार था जहाँ गलतियों को बुरा माना जाता है और उनसे बचा जाता है। शिक्षा के संसार में जो व्यक्ति ज़्यादा गलतियाँ करता है, उसे उतना ही कम समझदार माना जाता है। मेरे अमीर डैडी सड़कों से आए थे। गलतियों के संदर्भ में उनका दृष्टिकोण अलग था। उनके लिए गलतियाँ कुछ नया सीखने का अवसर थी, कुछ ऐसा जो वे पहले नहीं जानते थे। उनका मानना था कि कोई इंसान जितनी ज़्यादा गलतियाँ करता है, वह उतना ही ज़्यादा सीखता है। वे अक्सर कहते थे, हर गलती में जादू छुपा होता है। मैं जितनी ज़्यादा गलतियाँ करता हूँ और सीखने के लिए समय निकालता हूँ, मेरे जीवन में उतना ही ज़्यादा जादू होता है। अमीर डैडी लगातार साइकिल चलाना सीखने के उदाहरण का इस्तेमाल करते थे, ताकि गलतियों के भीतर छिपे जादू के विचार को पुष्ट किया जा सके। वे कहते थे, बस इतना याद रखो कि साइकिल चलाना सीखने में तुमने कितना संघर्ष किया था और तुम कितने कुंठित हुए थे। तुम्हारे सभी दोस्त साइकिल चला रहे थे, लेकिन तुम जैसे ही साइकिल पर चढ़ते थे, तुरंत ही गिर जाते थे। तुम एक के बाद दूसरी गलतियाँ करते थे, फिर अचानक गिरना बंद हो गया। तुम पैडल मारने लगे, साइकिल लुढ़कने लगी और जादू की तरह एक बिल्कुल नया संसार तुम्हारी आँखों के सामने खुल गया। गलतियों में छिपा जादू यही होता है। वारेन बफे की गलती। अमेरिका के सबसे अमीर निवेशक वारेन बफे अपनी कंपनी बर्कशायर हैथवे के लिए जाने जाते हैं। आज बर्कशायर हैथवे के शेयर संसार के सबसे महँगे शेयरों में शुमार है। हालाँकि बहुत से निवेशक बर्कशायर हैथवे के शेयर को मूल्यवान मानते हैं, लेकिन बहुत कम लोगों को एहसास है कि बर्कशायर हैथवे वारेन बफे की सबसे बड़ी निवेश गलतियों में से एक थी। जब उन्होंने बर्कशायर हैथवे का अधिग्रहण किया, तब यह शर्ट बनाने वाली कंपनी थी, जो धीरे धीरे कारोबार से बाहर जा रही थी। वारेन बफे ने सोचा कि उनकी टीम कंपनी का कायाकल्प कर देगी। देखिए, जैसा हम में से अधिकतर लोग जानते हैं, टेक्सटाइल उत्पादन अमेरिका में धीरे धीरे खत्म हो रहा था और दूसरे देशों की ओर जा रहा था। इस प्रवृत्ति को वारेन बफे भी नहीं रोक सकते थे। बहरहाल, कंपनी की इस असफलता में वारेन बफे को ऐसे मोती मिल गए जिन्होंने उन्हें अंततः काफ़ी अमीर बना दिया।
दूसरी गलतियाँ, एक और कंपनी, डायमंड फील्ड्स को हीरों की खोज के लिए बनाया गया था, लेकिन कंपनी के प्रमुख भूवैज्ञानिक से एक गलती हो गई। हीरों के बजाय वहाँ संसार के सबसे बड़े निकल या गिल्ट भंडारों में से एक निकला। इसके मिलते ही शेयर का भाव उछल गया। लिवाई स्ट्रोस सोना निकालकर अमीर बनने के इरादे से कैलिफ़ोर्निया की सोने की खदानों की ओर चले गए। बहरहाल, लिवाई अच्छे खनिक नहीं थे, इसलिए वे सफल खदानों के लिए कैनवस पेंट छीलने लगे। आज मैं सोचता हूँ कि संसार के अधिकतर लोगों ने लिवाइस जीन्स का नाम सुना है। कहा जाता है कि थॉमस एडिसन ने कभी बिजली के बल्ब का आविष्कार नहीं किया होता, अगर वे उस कंपनी के कर्मचारी होते, जिसे उन्होंने अंततः स्थापित किया, जनरल इलेक्ट्रॉनिक। एडिसन बिजली के बल्ब का आविष्कार करने से पहले दस हज़ार से अधिक बार नाकाम रहे। अगर वे किसी बड़े कॉरपोरेशन के कर्मचारी होते तो इतनी सारी गलतियाँ करने के लिए शायद उन्हें नौकरी से निकाल दिया जाता। क्रिस्टोफर कोलंबस की बड़ी गलती यह थी कि वे चीन तक पहुँचने के व्यापारिक मार्ग की तलाश कर रहे थे और संयोग से अमेरिका पहुँच गए। सड़क की समझदारी बनाम स्कूल की समझदारी। अमीर डैडी कई कारणों से आर्थिक दृष्टि से बहुत सफल थे। सूची में सबसे ऊपर था गलतियाँ करने के प्रति उनका दृष्टिकोण। हम में से अधिकतर लोगों की तरह वे भी गलतियाँ करने से चिढ़ते थे, लेकिन वे उन्हें करने से कभी डरते नहीं थे। वे गलती करने के लिए जोखिम ले लेते थे। वे कहते थे, आप जितना जानते हैं, जब आप उसकी सरहदों तक पहुँच जाते हैं तो यह कुछ गलतियाँ करने का समय है। कई बार ऐसा हुआ कि उनका कोई व्यवसाय ज़मीन से नहीं उठ पाया और उनका पैसा डूब गया। मैंने उन्हें नया उत्पाद उतारते देखा, लेकिन बाज़ार ने उन्हें नकार दिया। लेकिन हर बार जब भी वे कोई गलती करते थे तो निराश होने के बजाय वे अक्सर ज़्यादा खुश, ज़्यादा समझदार, ज़्यादा संकल्पवान और अनुभव से ज़्यादा अमीर भी दिखते थे। वे अपने बेटे और मुझसे कहते थे, हम गलतियाँ करके ही सीखते हैं। हर बार जब मैं कोई गलती करता हूँ तो मैं अपने बारे में कुछ सीखता हूँ। मैं कोई नई चीज़ सीखता हूँ और मैं अक्सर नए लोगों से मिलता हूँ, जिनसे मैं इसके बिना कभी नहीं मिल पाता। प्लम्बिंग यानी नल संबंधी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के एक असफल अभियान में वे अपने भावी कारोबारी साझेदार से मिले। उस असफल प्लम्बिंग कारोबार से उनकी मित्रता और साझेदारी विकसित हुई, जो करोड़ों डॉलर की ओर ले गई। उन्होंने कहा था, अगर मैं उस कारोबार को बनाने का जोखिम नहीं लेता तो मैं कभी जेरी से नहीं मिल पाता और जेरी से मिलना मेरे जीवन की सबसे अहम घटनाओं में से एक थी।
मेरे गरीब डैडी स्कूल में उत्कृष्ट विद्यार्थी थे। वे शायद ही कभी गलतियाँ करते थे, इसलिए उन्हें बहुत ऊँचे ग्रेड मिलते थे। समस्या यह थी कि बावन साल की उम्र में उन्होंने अपने जीवन की एक बहुत बड़ी गलती कर दी और वे इससे कभी नहीं उबर पाए। जब मेरे असल डैडी वित्तीय और पेशेवर क्षेत्रों में जूझ रहे थे तो अमीर डैडी ने कहा, व्यवसाय के असल संसार में सफल होने के लिए आपको स्कूल की समझदारी और सड़क की समझदारी दोनों की ज़रूरत होती है। इसलिए वे स्कूल में ही बने रहे और अंततः शिक्षण तंत्र के शिखर पर पहुँच गए। अब बावन साल की उम्र में वे सड़क पर आ गए और सड़क बहुत कठोर शिक्षिका होती है। स्कूल में आपको पहले सबक सिखाया जाता है, सड़क पर आपको पहले गलती दी जाती है और सबक खोजना आप पर निर्भर करता है। बशर्ते आप उसे कभी खोज पाएँ। चूँकि अधिकतर लोगों को कभी नहीं सिखाया गया है कि गलतियाँ कैसे करनी है और उनसे कैसे सीखना है। इसलिए वे या तो गलतियों से पूरी तरह बचते हैं, जो एक ज़्यादा बड़ी गलती है, या फिर वे गलती तो करते हैं, लेकिन उस गलती में छिपे सबक को नहीं खोज पाते। इसलिए बहुत सारे लोग वही गलती बार बार करते रहते हैं। उन्हें यह कभी सिखाया ही नहीं गया था कि गलतियों से कैसे सीखा जाए। स्कूल में अगर आप गलती नहीं करते हैं तो आपको समझदार समझा जाता है। सड़क पर आप तभी समझदार होते हैं जब आप गलतियाँ करते हैं और उनसे सीखते हैं। सबसे ज़्यादा असफल व्यक्ति। अमीर डैडी ने माइक और मुझे बताया था, मैं इतना अमीर इसलिए हूँ क्योंकि मैंने अधिकतर लोगों से ज़्यादा वित्तीय गलतियाँ की है। हर बार जब मैं कोई गलती करता हूँ तो मैं कुछ न कुछ सीखता हूँ। कारोबार जगत में कुछ नए को अक्सर अनुभव कहा जाता है, लेकिन अनुभव ही कभी नहीं होता। कई लोग कहते हैं कि उन्हें बहुत अनुभव है, क्योंकि वे वही गलती बार बार करते रहते हैं। यदि कोई व्यक्ति किसी गलती से सचमुच सीख जाता है तो उसका जीवन हमेशा के लिए बदल जाता है और वह समझदारी हासिल कर लेता है। उन्होंने आगे कहा, लोग अक्सर वित्तीय गलतियाँ करने से कतराते हैं और यह अपने आप में एक गलती है। वे खुद से कहते रहते हैं, इसे सुरक्षित तरीके से खेलो, जोखिम मत लो। लोग आर्थिक दृष्टि से संघर्ष इसलिए करते रहते हैं क्योंकि उन्होंने गलतियाँ तो कर दी, लेकिन उनसे कोई सीख नहीं ली। वे इस नीति पर चलते हैं, हर दिन उठो, काम पर जाओ, पुरानी गलती को दोहराओ और नई गलतियों से बचो, लेकिन वे कभी सबक नहीं खोजते। ये लोग अक्सर खुद से कहते हैं, मैं हर चीज़ सही कर रहा हूँ, लेकिन किसी कारण मैं वित्तीय दृष्टि से आगे नहीं निकल पा रहा हूँ। इस कथन पर अमीर डैडी की टिप्पणी यह थी, हो सकता है कि वे सभी सही चीज़ें कर रहे हों, लेकिन समस्या यह है कि वे गलत चीज़ों से बच रहे हैं। गलत चीज़ें जैसे ज़्यादा जोखिम। वे अपनी कमजोरियों का सामना करने के बजाय उनसे कतरा रहे हैं। वे उस चीज़ को नहीं कर रहे हैं जिसे करने में उन्हें डर लगता है, और वे चेतन रूप से जोखिम से बचने का चुनाव कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें गलती करने का डर है। उन्होंने यह भी कहा था, मैं जिन लोगों को जानता हूँ, उनमें सबसे ज़्यादा असफल व्यक्ति वही है जो कभी असफल नहीं हुआ। गलती करने की कला। अपने बेटे और मुझे गलतियों से बचने का निर्देश देने के बजाय अमीर डैडी ने हमें गलती करने की कला सिखाई और इससे समझदारी हासिल करना सिखाया। ऐसे ही एक सबक के दौरान अमीर डैडी ने कहा था, जब आप गलती करते हैं तो उसके बाद जो पहली चीज़ होती है वह यह है कि आप गुस्सा हो जाते हैं। मैं जिस भी व्यक्ति को जानता हूँ, वह हर व्यक्ति गुस्सा होता है। यह गलती की पहली निशानी है, अमीर डैडी ने कहा। गुस्सा होने वाले बिंदु पर आपको पता चलता है कि दरअसल आप कौन हैं। माइक ने पूछा, आप दरअसल कौन हैं, यानी? देखो, गुस्से के पल में आप इन पात्रों में से एक बन जाते हैं, अमीर डैडी ने कहा और उन पात्रों का वर्णन किया जो गलतियों की वजह से गुस्सा आने पर केंद्र में आते हैं। पहला, झूठ बोलने वाला ऐसी बातें कहेगा, मैंने यह नहीं किया, या नहीं नहीं नहीं, यह मैं नहीं था, या मैं नहीं जानता कि यह कैसे हुआ, या इसे साबित करो। दूसरा, दोष देने वाला ऐसी बातें कहेगा, यह मेरी नहीं, आपकी गलती है, या अगर मेरी पत्नी इससे ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करती तो मेरी आर्थिक स्थिति बेहतर होती, या अगर मेरे तुम जैसे बच्चे नहीं होते तो मैं अमीर होता, या ग्राहक मेरे उत्पाद की परवाह नहीं करते हैं, या कर्मचारी अब वफादार नहीं रहे हैं, या आपने स्पष्ट निर्देश नहीं दिए थे, या यह मेरे बॉस की गलती है। तीसरा, औचित्य सिद्ध करने वाला इस तरह की बातें करेगा, देखिए, मुझे अच्छी शिक्षा नहीं मिली, इसलिए मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, या अगर मेरे पास अधिक समय होता तो मैं सफल हो जाता, या मैं सचमुच अमीर नहीं बनना चाहता था, या हर कोई यह कर रहा है। चौथा, हार मानने वाला ऐसी बातें कहता है, मैंने आपसे कहा था ना कि यह कारगर नहीं होगा, या यह बहुत मुश्किल है और इस लायक नहीं है, मैं कोई ज़्यादा आसान काम करने जा रहा हूँ, या मैं यह क्यों कर रहा हूँ, मुझे इस झमेले में पड़ने की ज़रूरत नहीं है।
पांचवा, इनकार करने वाला वह है, जिसे अमीर डैडी अक्सर कूड़ेदान में बिल्ली कहते थे, जिसका मतलब है कि इस व्यक्ति में अपनी गलतियों को दफन करने की प्रवृत्ति होती है। जो व्यक्ति इनकार करता है कि उसने कोई गलती नहीं की है, वह अक्सर इस तरह की बातें कहता है। नहीं, कुछ गलत नहीं है, चीज़ें ठीक है, या गलती, कौन सी गलती, या चिंता न करें, सब ठीक हो जाएगा। अमीर डैडी ने कहा था, जब लोग किसी गलती या दुर्घटना के कारण गुस्सा होते हैं तो इनमें से एक या अधिक पात्र उनके दिलो दिमाग को अपनी गिरफ्त में ले लेते हैं। अगर तुम इस अनमोल गलती से सीखना और समझदारी हासिल करना चाहते हो तो तुम्हें जिम्मेदार स्वयं हूँ की सोच को प्रमुख स्थान देना होगा। जिम्मेदार स्वयं हूँ, यह बोलने वाला अक्सर अंततः कहेगा, मैं इस गलती से कौन सा अनमोल सबक सीख सकता हूँ? अमीर डैडी ने आगे कहा था, अगर कोई व्यक्ति कहता है, मैंने तो यह सीखा कि मैं दोबारा यह नहीं करूँगा तो शायद उसने ज़्यादा नहीं सीखा है। बहुत सारे लोग घटते संसार में जीते हैं, क्योंकि वे कहते रहते हैं, मैं यह कभी नहीं करूँगा। जबकि इसके बजाय उन्हें यह कहना चाहिए, मुझे खुशी है कि यह हुआ, क्योंकि मैंने इस अनुभव से यह या वह सीखा। जो लोग गलतियों से बचते हैं या गलतियों को जाया करते हैं, वे कभी सिक्के के दूसरे पहलू को नहीं देख पाते हैं। मिसाल के तौर पर, अपना नायलॉन एंड वेलफ्रो वॉलेट कारोबार खोने के बाद मैं एक साल तक गुस्सा रहा। उस वर्ष मैं किसी शिशु की तरह सोया, यानी मैं हर दो घंटे बाद रोते हुए जागा। मैं अपने दिमाग की आवाज़ सुन सकता था। मुझे यह कारोबार कभी शुरू ही नहीं करना चाहिए था। मैं जानता था कि यह डूब जाएगा। मैं फिर कभी कोई कारोबार शुरू नहीं करूँगा। मैंने बहुत से लोगों को दोष दिया, अपने कार्यों को औचित्यपूर्ण साबित करने की बहुत कोशिश की और इस तरह की बातें कही। यह डैन का दोष था और मैं दरअसल उत्पाद से प्यार नहीं करता था। अपनी गलती से बचने और नौकरी खोजने के बजाय अमीर डैडी ने मुझे उस कचरे का सामना करना सिखाया जो मैंने फैलाया था। मैं उस मलबे के ढेर के नीचे से ऊपर की तरफ़ आने लगा, जो कभी मेरा कारोबार था। आज मैं लोगों से कहता हूँ, मैंने असफल होकर कारोबार के बारे में जितना सीखा, उतना कभी सफल बनने से नहीं सीखा। मलबे से बाहर निकलने के लिए काम करने और कंपनी को दोबारा बनाने ने मुझे काफ़ी बेहतर व्यवसायी बना दिया। मैं इसे दोबारा कभी नहीं करूँगा। यह कहने के बजाय आज मैं कहता हूँ, मुझे खुशी है कि मैं असफल हो गया और मैंने सीखा।
क्योंकि मैं उससे मिली समझदारी के लिए कृतज्ञ हूँ। और फिर मैं कहता हूँ, चलो एक और कारोबार शुरू करते हैं। डर और द्वेष के बजाय रोमांच व आनंद की भावना रहती है। असफल होने से डरने के बजाय अब मैं जान गया हूँ कि गलतियाँ करना ही वह तरीका है जिसे सीखने के लिए हमें बनाया गया है। अगर हम गलतियाँ करने में नाकाम रहते हैं या उन्हें करते तो हैं, लेकिन उनसे कुछ सीखते नहीं हैं तो जीवन से जादू चला जाता है। जीवन पीछे की ओर चला जाता है और छोटा हो जाता है। बजाय इसके कि इसका विस्तार हो और यह जादू भी भर जाए। मैं हाई स्कूल में दो बार इसलिए फेल हुआ क्योंकि मैं लिख नहीं पाता था। आज मेरी पुस्तकों को द न्यूयॉर्क टाइम्स व सिडनी मॉर्निंग हेरल्ड और द वॉल स्ट्रीट जर्नल की बेस्ट सेलिंग सूचियों में देखना जादू की तरह है। विडंबना यह है कि मैं उन विषयों के लिए जाना जाता हूँ जिनसे मैं शुरुआत में असफल हुआ था। लिखना, कारोबार, बेचना, बोलना, अकाउंटिंग और निवेश। मैं उन विषयों के लिए नहीं जाना जाता जो मेरे लिए आसान और आनंददायक थे। सर्फिंग, अर्थशास्त्र, रग्बी और पेंटिंग। सबक क्या है? जब भी मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ, निवेश बहुत खतरनाक है, या मैं अपने पैसों का जोखिम लेना पसंद नहीं करता, या अगर मैं असफल हो गया तो क्या होगा, या अगर मैं अपना पैसा गवा दूँ तो क्या होगा। मुझे अक्सर मेरे गरीब डैडी की याद आ जाती है, क्योंकि वे दरअसल यह कह रहे थे, मैं कोई गलती नहीं करना चाहता। उनके संसार में, यानी शिक्षा जगत में गलतियाँ करने वाले लोगों को मूर्ख माना जाता है। अमीर डैडी के संसार में जोखिम, गलतियाँ और असफलता मानव विकास के अभिन्न अंग है। इसलिए जोखिम और गलतियों से बचने के बजाय उन्होंने उनका प्रबंधन करना सीखा। वे गलती को एक सबक मानते थे, जिसके साथ भावनाएँ जुड़ी होती है। उन्होंने कहा था, जब भी हम कोई गलती करते हैं तो हम गुस्सा हो जाते हैं। गुस्से के ज़रिए हमारा रचयिता हमें यह बताता है कि हमें कुछ सीखने की ज़रूरत है। यह हमारे कंधे पर एक थपकी है जो कह रही है, ध्यान दो, तुम्हें कुछ महत्वपूर्ण सीखना है। अगर तुम झूठ बोलते हो, दोष देते हो, औचित्यपूर्ण साबित करते हो या कहते हो कि तुम गुस्सा ही नहीं हो तो तुमने गुस्से को जाया कर दिया और तुम समझदारी के मूल्यवान मोती को भी बर्बाद कर दोगे। जब मैं नाराज़ होता था तो अमीर डैडी ने मुझे दस तक गिनना सिखाया।
बहुत नाराज़ होने पर सौ तक। गुस्सा ठंडा होने के बाद मैं बस यही कहता था, मैं माफ़ी माँगता हूँ। मैं कभी सामने वाले को दोष नहीं देता था, चाहे मैं कितना भी गुस्सा क्यों न हुआ हूँ। देखिए, अगर मैं दोष देता हूँ तो मैं शक्ति सामने वाले को दे देता हूँ। जो हुआ है, अगर मैं उसकी ज़िम्मेदारी लेता हूँ तो मैं एक मूल्यवान सबक सीखूँगा, जो मुझे सीखने की स्पष्ट ज़रूरत है। अगर मैं झूठ बोलता हूँ, दोष देता हूँ, तर्कसंगत साबित करता हूँ या गुस्सा होने से भी इनकार करता हूँ तो मैं कुछ नहीं सीखता हूँ। अमीर डैडी ने यह भी कहा था, असफल लोग किसी दूसरे व्यक्ति को दोष देते हैं, वे अक्सर चाहते हैं कि दूसरा व्यक्ति बदले, इसलिए वे बहुत लंबे समय तक गुस्सा बने रहते हैं। वे गुस्सा इसलिए रहते हैं क्योंकि उन्होंने अपना व्यक्तिगत सबक नहीं सीखा। गुस्सा होने के बजाय इन लोगों को तो सामने आने का एहसान मानना चाहिए कि वह उन्हें कुछ सिखा रहा था जो उन्हें सीखने की ज़रूरत है। अमीर डैडी कहते थे, लोग एक दूसरे को सबक सिखाने के लिए होते हैं। समस्या यह है कि हम अक्सर यह बात नहीं जानते हैं कि हम कौन सा सबक सिखा रहे हैं। किसी दूसरे व्यक्ति पर गुस्सा होना या उसके प्रति द्वेष रखना तो अपनी साइकिल पर गुस्सा होने जैसा है, क्योंकि तुम कुछ नया सीखने की कोशिश में एक दो बार गिर गए थे। गलतियों से सीखना। जब बाज़ार ऊपर चढ़ता है तो जिन लोगों ने कभी निवेश नहीं किया, वे बाज़ार में जाते हैं और निवेश करने लगते हैं। आप उनके मुँह से इस तरह की बातें सुनेंगे। मैंने बाज़ार में इतना सारा पैसा बना लिया है, या मैं शुरुआत में अंदर आ गया और भाव 20 प्रतिशत बढ़ गया। ये अक्सर नए निवेशकों के उत्साही शब्द होते हैं। ऐसे निवेशक जिन्होंने नीचे आते बाज़ार में कभी पैसा नहीं गवाया। जब बाज़ार नीचे जाता है तो यही नए निवेशक पाएँगे कि बाज़ार में गलती करने पर कैसा महसूस होता है। तभी आपको नज़र आएगा कि असल निवेशक कौन है। जैसा अमीर डैडी ने कहा था, आपका निवेश कितना ऊपर जाता है, यह महत्वपूर्ण नहीं है। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण तो यह है कि यह कितना नीचे गिर सकता है। असल निवेशक को मुनाफा लेने के लिए तो तैयार रहना ही चाहिए, लेकिन अगर शेयर बाज़ार में मनचाहे परिणाम नहीं मिलते तो सबक सीखने के लिए भी तैयार रहना चाहिए। बाज़ार आपको जो सबसे अच्छी चीज़ सिखा सकता है, वह यह है कि आप अपनी गलतियों से कैसे सीखें।
मेरे लिए अपने गुस्से को नियंत्रित करना सीखना एक आजीवन प्रक्रिया रही है। जोखिम लेने, गलतियाँ करने और सामने वाले के लिए कृतज्ञ महसूस करने की प्रक्रिया भी ऐसी ही है। भले ही मैं आगे उस व्यक्ति से बात न करूँ या उसके साथ कारोबार न करूँ, जब मैं अपने जीवन पर पलटकर देखता हूँ तो मैं कहूँगा कि मेरा यही मानसिक नज़रिया है जिसने मेरे लिए सबसे ज़्यादा पैसा कमाया, सबसे ज़्यादा सफलता दिलाई और अंततः मेरे जीवन में सबसे ज़्यादा जादू भरा। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। मैंने दोनों डैडियों से सीखा कि स्कूल की समझदारी और सड़क की समझदारी महत्वपूर्ण होती है। समझदार बनना इन दोनों के फ़र्क को पहचानना है। जैसा अमीर डैडी ने कहा था, स्कूल की समझदारी महत्वपूर्ण है, लेकिन सड़क की समझदारी आपको अमीर बनाती है। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्न ये है। पहला, जोखिम, गलतियाँ करने और सीखने के प्रति आपका क्या नज़रिया है? दूसरा, जोखिम, गलतियाँ करने और सीखने के प्रति आपके आसपास के लोगों में क्या नज़रिया है? तीसरा, क्या कुछ वित्तीय, पेशेवर या कारोबारी गुस्से हैं जो आपके भीतर अब भी अनसुलझे हैं? चौथा, क्या आप पैसे के संदर्भ में अब भी किसी से नाराज़ हैं? पांचवा, अगर आप किसी दूसरे या खुद से नाराज़ हैं तो आप कौन सा सबक सीख सकते हैं और इस बात के लिए कृतज्ञ हो सकते हैं कि आप में इतनी हिम्मत थी जो आपने जोखिम लिया और इतनी समझदारी थी कि आपने सबक सीखा। मुझे अपने अमीर डैडी के ये शब्द याद हैं। मेरे पास इतना ज़्यादा पैसा इसलिए है क्योंकि मैं अधिकतर लोगों से ज़्यादा गलतियाँ करने और उनसे सीखने का इच्छुक था। अधिकतर लोगों ने कभी पर्याप्त गलतियाँ नहीं की है या वे वही गलतियाँ बार बार दोहराते हैं। गलतियाँ करने और सीखने के बिना जीवन में कोई जादू नहीं है। गलतियों के जादू का यह विषय अमीर डैडी का एक बहुत महत्वपूर्ण सबक था, खास तौर पर इस साहसी नए संसार में जिसमें हम दाखिल हो चुके हैं। जब सूचना युग का विस्तार होगा तो गलतियों से डरने वाले लोग वित्तीय और पेशेवर दृष्टि से पीछे छूट जाएँगे। जैसा विंस्टन चर्चिल ने कहा था, सफलता उत्साह गवाए बिना एक असफलता से दूसरी असफलता तक जाने का नाम है। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय 18 की तरफ़, जो है, अमीर बनने की कीमत क्या है? आपका दिन शुभ हो।
अध्याय अठारह, अमीर बनने की कीमत क्या है? अमीर डैडी ने मुझे बताया था कि इंसान कई तरीकों से अमीर बन सकता है और हर तरीके की एक कीमत होती है। पहला, आप पैसे की खातिर किसी से शादी करके अमीर बन सकते हो। अमीर डैडी मुँह बनाकर कहते थे, कई पुरुष और महिलाएँ दोनों ही पैसे की खातिर शादी करते हैं, लेकिन क्या तुम किसी ऐसे जीवन साथी के साथ जीवन गुजारने की कल्पना कर सकते हो जिससे तुम प्रेम नहीं करते हो? वह बहुत ऊँची कीमत है। दूसरा, आप धोखेबाज, धूर्त या अपराधी बनकर अमीर बन सकते हो। वे कहते थे, कानूनन अमीर बनना बहुत आसान है, फिर लोग कानून तोड़कर जेल जाने का जोखिम क्यों लेते हैं? जब तक कि उन्हें इस रोमांच में सचमुच आनंद न आता हो, जेल जाने का जोखिम लेना मेरे हिसाब से बहुत ऊँची कीमत होती है। मैं अपनी स्वतंत्रता की खातिर अमीर बनना चाहता हूँ, इसलिए जेल जाने का जोखिम क्यों लेना? मैं अपना आत्मविश्वास गंवा दूँगा। अगर मैं कोई गैरकानूनी काम करूँ तो मैं अपने परिवार और मित्रों से आँख नहीं मिला सकता। इसके अलावा मैं झूठ बोलने में कच्चा हूँ, मेरी याददाश्त कमज़ोर है और मैं अपने बोले झूठ याद नहीं रख सकता। इसलिए सच बताना ही सबसे अच्छा है। मेरी राय में ईमानदारी ही सर्वश्रेष्ठ नीति है। तीसरा, आप विरासत से अमीर बन सकते हो। अमीर डैडी कहते थे, माइक को अक्सर ऐसा महसूस होता है जैसे उसने यह आमदनी नहीं कमाई है। वह सोचता है कि क्या वह अपने दम पर अमीर बन सकता था, इसलिए मैंने उसे बहुत कम दिया है। मैंने उसका भी मार्गदर्शन किया है जिस तरह मैं तुम्हारा मार्गदर्शन करता हूँ, लेकिन अपनी खुद की दौलत बनाना उस पर है। उसके लिए यह महसूस करना महत्वपूर्ण है कि उसने खुद इसे कमाया है। जिस सौभाग्यशाली व्यक्तियों को विरासत में पैसा मिलता है, उनमें से ज्यादातर ऐसा महसूस नहीं करते। जब माइक और मैं एक साथ खड़े हो रहे थे तो हम दोनों के ही परिवार तुलनात्मक रूप से गरीब थे। जब तक हम वयस्क हुए, माइक के डैडी बहुत अमीर बन गए थे, जबकि मेरे असल डैडी अब भी गरीब ही थे। माइक को उसके डैडी से विरासत में साम्राज्य मिलने वाला था, जिन्हें मैं अपना अमीर डैडी कहता था। मैं शून्य से शुरू कर रहा था। चौथा, आप लॉटरी जीतकर अमीर बन सकते हैं। अमीर डैडी इस बारे में बस यही कहते थे, कभी कभार लॉटरी का टिकट खरीदना चलता है, लेकिन लॉटरी जीतने पर अपनी आर्थिक जिंदगी का दांव लगाना अमीर बनने की मूर्खतापूर्ण योजना है।
दुर्भाग्य से बहुत सारे अमेरिकी लॉटरी जीतकर ही अमीर बनने की योजना बना रहे हैं। करोड़ों में से एक की संभावना के हिसाब से अपना जीवन जीना बहुत भारी कीमत है, जो वे चुका रहे हैं। और अगर आप जीत भी गए, तब भी क्या होगा? अगर आपके पास इस बात की योजना नहीं है कि बहुत ज़्यादा पैसों की समस्या को कैसे संभाला जाए तो आप दोबारा गरीबी में पहुँच जाएँगे। अखबार में एक आदमी की कहानी थी, जिसने लॉटरी जीती। उसका समय बेहतरीन गुजरा, लेकिन जल्द ही वह कर्ज में इतना गहरा चला गया कि वह खुद को दिवालिया घोषित करने के बारे में सोचने लगा। जब तक उसकी लॉटरी नहीं लगी थी, उसकी आर्थिक दृष्टि ठीक थी। इसलिए अपनी समस्या सुलझाने के लिए उसने दोबारा लॉटरी खेली और जीत गया। दूसरी बार उसने कोच और मार्गदर्शकों को रखा ताकि वे इसे सलाह दे सकें कि उसे अपने पैसे का क्या करना है। कहानी का सबक यह है, अगर आप एक बार लॉटरी जीत जाएँ तो उस पैसे के लिए योजना तैयार रखो। बहुत कम लोग दो बार लॉटरी जीतते हैं। पांचवा, आप film star, rock star, sports star या किसी क्षेत्र में असाधारण बनकर अमीर बन सकते हैं। अमीर डैडी कहते थे, मैं प्रतिभाशाली, गुणी, आकर्षक या मनोरंजक नहीं हूँ, इसलिए असाधारण बनकर अमीर बनना मेरे लिए यथार्थवादी नहीं है। हॉलीवुड कड़के अभिनेताओं से भरा हुआ है। क्लब उन रॉक बैंडों से भरे हुए हैं जो गोल्ड रिकॉर्ड निकालने के सपने देख रहे हैं। गोल्फ कोर्स उन गोल्फ खिलाड़ियों से भरे हैं जो टाइगर वुड्स जैसे पेशेवर खिलाड़ी बनने का ख्वाब देख रहे हैं। बहरहाल, अगर आप टाइगर वुड्स की ओर देखें तो आप पाएँगे कि यहाँ तक पहुँचने के लिए उसने भारी कीमत अदा की है। टाइगर ने तीन साल की उम्र से ही गोल्फ खेलना शुरू किया था और वह बीस साल की उम्र तक पेशेवर खिलाड़ी नहीं बना था। उसने जो कीमत चुकाई थी, वह थी सत्रह साल का अभ्यास। छठा, आप लालची बनकर अमीर बन सकते हैं। संसार इस तरह के लोगों से भरा पड़ा है। उनकी प्रिय कहावत है, मुझे मेरा पैसा मिल गया और मैं इसे रखने जा रहा हूँ। अपने पैसे और संपत्तियों के मामले में लोभी होने का आमतौर पर यह मतलब होता है कि दूसरी चीज़ों के मामले में भी उनका हाथ तंग रहता है। जब उनसे दूसरे लोगों की मदद करने या दूसरे लोगों को सिखाने को कहा जाता है तो अक्सर उनके पास समय नहीं होता है। लोभी बनने की कीमत यह है कि आप जो चाहते हैं उसे बनाए रखने के लिए आपको और भी ज़्यादा कड़ी मेहनत करनी होती है। न्यूटन का तीसरा नियम कहता है, हर क्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। अगर आप लोभी हैं तो लोग भी बदले में आप पर वैसी ही प्रतिक्रिया देंगे।
जब मैं उन लोगों से मिलता हूँ जिन्हें पैसे के हिसाब से मुश्किलें आ रही है तो मैं उनसे कहता हूँ कि वे अपना पैसा नियमित रूप से दान करें, अपने चर्च या प्रिय परोपकारी संस्था को। अर्थशास्त्र और भौतिकी के नियमों का अनुसरण करते हुए वह दें जिसे आप चाहते हैं। अगर आप मुस्कान चाहते हैं तो पहले मुस्कान दें। अगर आप मुक्का चाहते हैं तो पहले मुक्का मारें। अगर आप पैसे चाहते हैं तो पहले पैसे दें। लोभी लोगों के लिए मुट्ठी या बटुआ खोलना बहुत मुश्किल हो सकता है। सातवां, आप सस्ते बनकर अमीर बन सकते हैं। इससे अमीर डैडी का खून उबलने लगता था। वे कहते थे, सस्ते बनकर अमीर बनने के साथ समस्या यह होती है कि आप इसके बावजूद सस्ते रहते हैं। संसार ऐसे अमीर लोगों से नफरत करता है जो सस्ते हो। इसलिए लोग चार्ल्स डिकेंस की कहानी ए क्रिसमस केराल में स्क्रूज नामक पात्र से नफरत करते थे। अमीर डैडी कहते थे, जो लोग स्क्रूज की तरह अमीर बनते हैं, वही अमीरों को बदनाम करते हैं। गरीबी में जीना और गरीबी में मरना दुखद है, लेकिन गरीबी में जीना और अमीर मरना तो पागलपन है। शांत होने के बाद उन्होंने कहा था, मैं सोचता हूँ कि पैसे का उद्देश्य उसका आनंद लेना है, इसलिए मैं कड़ी मेहनत करता हूँ। मेरा पैसा कड़ी मेहनत करता है और और मैं हम दोनों के श्रम के आनंद का फल लेता हूँ। अमीर डैडी कहते थे, अमीर बनने के दो तरीके हैं। एक तरीका है ज़्यादा कमाना और दूसरा तरीका है कम की इच्छा करना। समस्या यह है कि अधिकतर लोग दोनों ही तरीकों में अच्छे नहीं होते हैं। एक लेख था, परिवर्तन के युग में अच्छे जीवन का खर्च उठाना। यह मेरे अमीर डैडी के दृष्टिकोण को पुष्ट करता है और समझाता है कि आप कैसे अधिक कमा सकते हैं ताकि आप अधिक की इच्छा कर सकें। यह लेख स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट न्यूज़लेटर में छपा था, जिसे जेम्स डेल डेविडसन और लॉर्ड विलियम रिगमोग ने प्रकाशित किया था। ये दोनों ही कई बेस्ट सेलिंग पुस्तकों के सह लेखक रह चुके हैं। Blood in the streets, the great reckoning और द सावरेन इंडिविजुअल। इन पुस्तकों ने मेरे निवेश करने के तरीके और भविष्य को देखने के मेरे नज़रिए को बहुत प्रभावित किया है। डेविडसन राष्ट्रीय करदाता संघ के संस्थापक हैं। Rees-Mogg the Times of London के पूर्व संस्थापक और द ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के पूर्व वाइस चेयरमैन हैं। परिवर्तन के युग में अच्छे जीवन का खर्च उठाना कहता है कि सस्ता होना दौलतमंद बनने का सच्चा तरीका क्यों नहीं है। डेविडसन का तर्क यह है कि हालाँकि सस्ते बनकर अमीर बनना संभव है, लेकिन चुकाने के लिए यह बहुत भारी कीमत है।
वास्तव में कई कीमतें चुकानी होती है। सस्ते बनने का आवश्यक रूप से यह मतलब नहीं है कि आपके पास अधिक अमीर बनने की सामर्थ्य है। आप तो बस सस्ते बनने का तरीका जानते हैं और यह बहुत महँगा सौदा है। डेविडसन और मैं दोनों ही ऐसे विचारों की लोकप्रियता से असहमत हैं। अपने कार्ड्स कार्ड फाड़ दो और अपने संसाधनों से कम में जियो। यह कुछ लोगों के लिए अच्छा विचार हो सकता है, लेकिन यह अमीर बनने और अच्छे जीवन के आनंद लेने का विचार नहीं है। डेविडसन ने यह भी कहा था कि वित्तीय योग्यता से दौलत हासिल करना सबसे अच्छा रहता है। आज मिलेनियर्स बनने का उतना महत्व नहीं रहा है। आज एक मिलियन डॉलर तो अमीरों की तरह निवेश शुरू करने का शुरुआती बिंदु भर है। इसलिए डेविडसन अमीर बनने के लिए असल चयन रुपए आठ की सलाह दे रहे हैं। वित्तीय रूप से समझदार बनने में यह जानना भी शामिल है कि कब किफायती बने और कब न बने। नंबर आठ, आप वित्तीय रूप से समझदार बनकर अमीर बन सकते हैं। जब मैंने वित्तीय रूप से समझदार बनना सीखा तो मैं निवेश की उसी शक्ति का दोहन करने लगा, जिसे मैंने 12 साल की उम्र में समुद्र तट पर खड़े होकर अपने अमीर डैडी की नई जायदाद को देखते समय महसूस किया था। कई लोग बी और आई क्वाड्रेंट में बहुत ज्ञानी तथा निपुण होकर अमीर बनते हैं। इनमें से कई लोग पर्दे के पीछे रहकर काम करते हैं और संसार के व्यावसायिक व वित्तीय तंत्रों का प्रबंधन करते हैं, नियंत्रण करते हैं और कुशलतापूर्वक इस्तेमाल करते हैं। करोड़ों लोग पूरी निष्ठा से अपने रिटायरमेंट की बचत और बाकी पैसे बाज़ार में लगाते हैं। बहरहाल, व्यक्तिगत निवेशक या रिटायर होने वाला नहीं, बल्कि निहित निवेशों के निर्णयकर्ता ढेर सारे पैसे बनाता है। जैसा अमीर डैडी ने मुझे बरसों पहले सिखाया था। बहुत से लोग मैच के टिकट खरीदते हैं और कुछ लोग मैच के टिकट बेचते हैं। आपको हमेशा उस सिरे पर रहना चाहिए जो टिकट बेच रहा हो। थॉमस एफ़ स्टैनले और विलियम डेंको की पुस्तक द मिलेनियर नेक्स्ट डोर किफ़ायत के बारे में कई बुनियादी बातें बताती है, जैसे किफ़ायती होना ही दौलत बनाने की आधारशिला है। सस्ते बनने और किफ़ायती होने में फ़र्क है। अमीर डैडी सस्ते बनने के बजाय किफ़ायती होने के बारे में अधिक चिंतित थे। उन्होंने कहा था, अगर आप वाकई अमीर बनना चाहते हैं तो आपको यह जानना चाहिए कि कब किफ़ायती हुआ जाए और कब फिजूल खर्च हुआ जाए। समस्या यह है कि बहुत सारे लोग सिर्फ़ यही जानते हैं कि सस्ता कैसे बना जाता है। यह तो वैसा ही है जैसे चलने के लिए सिर्फ़ एक ही पैर हो।
The millionaire next door और मेरे मित्र वाइटल ली द्वारा लिखित getting rich in America, eight simple rules for building a fortune and a satisfying life जैसी पुस्तकें सफलता को नीचे परिभाषित करते हुए सुझाव देती है कि जो भी इंसान किफ़ायती जीवन शैली जीता है और पाई पाई बचाता है, वह अमीर बन सकता है। हाँ, गरीबों जैसा जीवन जीकर आप जितनी दौलत हासिल कर सकते हैं, लेकिन उसकी एक सीमा होती है। हर भोजन में डिब्बाबंद मांस या स्पैगटी खाने से भी आप इतने पैसे नहीं बचा सकते कि मिलेनियर बन पाएँ। इससे यह बात स्पष्ट हो जाती है कि 10 में से सिर्फ़ एक मिलेनियर ही पाँच मिलियन डॉलर की नेटवर्थ तक पहुँच पाता है। पाई पाई बचाना एक शुरुआती कदम है, जो किसी व्यक्ति को विरासत की पूंजी के बिना महत्वपूर्ण कैश फ्लो प्रदान कर देगी, ताकि वह अमीरी की ओर ले जाने वाले निवेश कर सके। अमेरिकियों के लिए मिलेनियर बनना एक आवश्यक कदम है, क्योंकि इसी से आपको मान्यता प्राप्त निवेशक के रूप में निजी, उच्च विकास करने वाली कंपनियों के प्राइवेट प्लेसमेंट में शामिल होने की अनुमति मिलती है। यह अमीरी का मुख्य मार्ग है। मैं 25 के आसपास की उम्र में मिलेनियर बन गया था, लेकिन मुझे जल्दी ही समझ आ गया कि कुछ मिलियन डॉलर ज़्यादा मायने नहीं रखते। इतनी कम दौलत में मैं अपनी पसंदीदा जीवन शैली नहीं जी सकता। मेरा निष्कर्ष यह है कि असल पैसा बनाने का सबसे अच्छा विचार यह है कि निजी कंपनियों में निजी अवस्था में निवेश किया जाए। अमीर लोग ज़्यादा अमीर क्यों बनते हैं? जब मैं छोटा था तो अमीर डैडी ने मुझसे कहा था, अमीर लोग ज़्यादा अमीर बनते हैं। इसका आंशिक कारण यह है कि वे दूसरों से अलग तरीके से निवेश करते हैं। वे उन निवेशों में निवेश करते हैं जिनमें निवेश के अवसर गरीबों और मध्यम वर्गीय लोगों को नहीं दिए जाते। इससे अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि उनकी शैक्षणिक पृष्ठभूमि अलग होती है। अगर तुम्हारे पास शिक्षा है तो तुम्हारे पास हमेशा पर्याप्त पैसा रहेगा। डेविडसन बताते हैं कि डॉलर ने पिछली सदी में अपना 90 प्रतिशत मूल्य खो दिया है। इसलिए एक सस्ता मिलेनियर बनना पर्याप्त नहीं है। अमीरों के निवेशों में निवेश करने योग्य बनने की कीमत कम से कम एक मिलियन डॉलर की नेटवर्थ है। इसके बाद भी हो सकता है कि आप इसके योग्य न हो कि सुरक्षित तौर पर उसमें निवेश कर पाएँ, जिसमें अमीर लोग निवेश करते हैं। अमीर डैडी ने कहा था, अगर तुम उन्हीं निवेशों में निवेश करना चाहते हो जिसमें अमीर लोग निवेश करते हैं तो तुम्हें इन चीज़ों की ज़रूरत है।
पहली शिक्षा, दूसरा अनुभव और तीसरा अत्यधिक पैसा। अमीर डैडी जी से तीन ई कहते थे, उसके हर स्तर पर आप एक अलग प्रकार के निवेशक को पाते हैं, जिसके पास शिक्षा, अनुभव और अत्यधिक पैसे का एक अलग स्तर होता है। वित्तीय दृष्टि से स्वतंत्र बनने की कीमत चुकानी होती है। इन स्तरों पर निवेश करने के लिए शिक्षा, अनुभव और अत्यधिक धन हासिल करने के समय और समर्पण की ज़रूरत होती है। आप जानते हैं कि आप वित्तीय दृष्टि से ज़्यादा चतुर बन रहे हैं या आपकी विशेषज्ञता बढ़ रही है, जब आप निम्न में फ़र्क कर सकते हो। पहला, अच्छा कर्ज और बुरा कर्ज। दूसरा, अच्छे नुकसान और बुरे नुकसान। तीसरा, अच्छे खर्च और बुरे खर्च। चौथा, कर भुगतान बनाम कर प्रोत्साहन। पांचवा, आप जिन कारपोरेशनों के कर्मचारी हैं बनाम आप जिन कारपोरेशनों के मालिक हैं। छठा, कारोबार कैसे बनाया जाए, कारोबार को कैसे दुरुस्त किया जाए और कारोबार को कैसे सार्वजनिक किया जाए। सातवां, शेयरों, बॉन्ड, म्यूचुअल फंड, व्यवसाय, अचल संपत्ति और बीमा उत्पादों के लाभ हानि के साथ साथ यह जानना कि किस कानूनी तंत्र और उत्पाद का इस्तेमाल कब करना है। अधिकतर औसत निवेशक सिर्फ़ यही जानते हैं। पहला, बुरा कर्ज, इसलिए वे इसे चुकाने की कोशिश करते हैं। दूसरा, बुरे नुकसान, इसलिए वे सोचते हैं कि पैसे गंवाना बुरा होता है। तीसरा, बुरे खर्च, इसलिए वे बिल चुकाने से नफरत करते हैं। चौथा, कर जो वे चुकाते हैं, इसलिए वे कहते हैं कि कर अन्यायपूर्ण है। पांचवा, नौकरी की सुरक्षा और कंपनी की सीढ़ी चढ़ना बजाय सीढ़ी का मालिक बनने के। छठा, बाहर से निवेश करना और किसी कंपनी के शेयर खरीदना बजाय अपनी खुद की कंपनी के शेयर बेचने के। सातवां, सिर्फ़ म्यूचुअल फंडों में निवेश करके या सिर्फ़ ब्लू चिप स्टॉक चुनकर आप उदार बनकर अमीर बन सकते हैं। अमीर डैडी इसी तरह अमीर बने थे। वे अक्सर कहते थे, मैं जितने अधिक लोगों की सेवा करता हूँ, उतना ही अधिक अमीर बनता हूँ। वे यह भी कहते थे, ई और एस क्वाड्रेंट में रहने के साथ समस्या यह है कि आप सिर्फ़ मुट्ठी भर लोगों की ही सेवा कर सकते हैं। अगर आप बी और आई क्वाड्रेंट में बड़े संचालन तंत्र बना लेते हैं तो आप जितने चाहें उतने लोगों की सेवा कर सकते हैं। और अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आप इतने अमीर बन जाएँगे जितना कि अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा।
अधिक से अधिक लोगों की सेवा करना। अधिक से अधिक लोगों की सेवा करके अमीर कैसे बने, इस बारे में अमीर डैडी ने यह उदाहरण बताया। अगर मैं डॉक्टर हूँ और यह जानता हूँ कि एक समय में केवल एक मरीज़ के साथ कैसे काम किया जाए तो दो ही तरीके हैं जिससे मैं ज़्यादा पैसे कमा सकता हूँ। एक है ज़्यादा समय तक काम करना और दूसरा है अपनी फ़ीस बढ़ाना। लेकिन अगर मैं अपनी नौकरी करता हूँ और खाली समय में ऐसी दवा की खोज में जुटा रहता हूँ जो कैंसर का इलाज कर दे तो मैं अधिक लोगों की सेवा करके अमीर बन जाऊँगा। अमीर की परिभाषा। फोर्ब्स मैगजीन के अनुसार अमीर का मतलब होता है एक मिलियन डॉलर की आमदनी और दस मिलियन डॉलर की नेटवर्थ। अमीर डैडी की परिभाषा इससे ज़्यादा कठोर थी। लगातार एक मिलियन डॉलर की निष्क्रिय आमदनी, यानी ऐसी आमदनी जो होती रहती है, चाहे आप काम करें या न करें, और पाँच मिलियन डॉलर की संपत्ति। अमीर डैडी को यह भी लगता था, अगर आप निवेशित पूंजी पर 20 प्रतिशत मुनाफा नहीं कमा सकते तो आप दरअसल निवेशक नहीं है। शून्य से शुरू करके अमीर डैडी के लक्ष्य तक पहुँचने की कीमत दरअसल अमीर डैडी के तीन ई में नापी जाती है, शिक्षा, अनुभव और अत्यधिक पैसा। जब मैं उन्नीस सौ तिहत्तर में वियतनाम से लौटा तो मेरे पास इन तीनों ही चीज़ों की भारी कमी थी। मुझे एक विकल्प चुनना था, क्या मैं अपने समय का निवेश इन तीनों ई को हासिल करने में, करने के लिए तैयार था? यह अमीर डैडी ने किया था, उनके बेटे माइक ने भी किया था, और मेरे कई मित्र अब भी अपने समय का निवेश तीनों ई हासिल करने में कर रहे हैं, इसलिए वे अधिक और अधिक अमीर बनते गए। यह एक योजना से शुरू होता है। अमीर निवेशक बनने के लिए आपके पास एक योजना होनी चाहिए। आपको एकाग्रचित होना चाहिए और आपको जीतने के लिए खेलना चाहिए। औसत निवेशक के पास कोई योजना नहीं होती। वह जोरदार टिप्स में निवेश करता है और वह उस समय के गर्मा-गर्म निवेश उत्पादों के पीछे भागता है। टेक्नोलॉजी शेयरों से, कमोडिटी से अचल संपत्ति तक और फिर अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने तक कूदता फांदता रहता है। कभी कभार किसी जोरदार टिप के हिसाब से निवेश करना ठीक है, लेकिन कृपया खुद को इस मुगालते में न रखें कि एक जोरदार टिप आपको हमेशा के लिए अमीर बना देगी। तीन ई के अलावा अमीर डैडी के पास पाँच डी की एक सूची थी, जो बहुत अमीर बनने के लिए आवश्यक थी, खास तौर पर जब आप शून्य से शुरू कर रहे हो। वे है पहला, ड्रीम, सपना। दूसरा, डेडिकेशन, समर्पण। तीसरा, ड्राइव, प्रबल प्रेरणा। चौथा, डाटा, तथ्य संग्रह है। पांचवा, डॉलर, पैसा।
अधिकतर लोग आखिरी दो तथ्य संग्रह और डॉलर पर ध्यान केंद्रित करते हैं। कई लोग स्कूल जाते हैं और सोचते हैं कि वहाँ वे जो शिक्षा या तथ्य संग्रह हासिल करते हैं, उससे उन्हें डॉलर मिलेंगे। अगर उनके पास औपचारिक शिक्षा नहीं है तो वे कहते हैं, मैं अमीर इसलिए नहीं बन सकता क्योंकि मेरे पास कॉलेज की शिक्षा नहीं है, या पैसे बनाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है, या अगर मैं ज़्यादा कड़ी मेहनत करता हूँ और ज़्यादा पैसे कमा लेता हूँ तो मैं अमीर बन जाऊँगा। दूसरे शब्दों में, कई लोग शिक्षा के अभाव या धन के अभाव को निवेशक के रूप में अमीर न बनने के बहाने के रूप में इस्तेमाल करते हैं। अमीर डैडी ने पाँच डी पर अपनी चर्चा यह कहकर समाप्त की। वास्तव में यह पहले तीन डी पर एकाग्रता है, जो अंततः तुम्हें वह तथ्य संग्रह और डॉलर देता है, जिसकी ज़रूरत तुम्हें बहुत बहुत अमीर बनने के लिए है। दूसरे शब्दों में, तथ्य संग्रह और डॉलर तब उत्पन्न होते हैं जब आपके पास एक सपना होता है, जब आप समर्पित होते हैं और जब आप में जीतने की प्रबल प्रेरणा होती है। मेरी कक्षाओं में मुझे अक्सर ऐसे लोग मिलते हैं जो कोई भी चीज़ शुरू करने से पहले अधिक तथ्य संग्रह चाहते हैं या वे सोचते हैं कि ज़्यादा पैसे कमाने से वे अमीर बन जाएँगे। अधिकतर मामलों में अधिक तथ्य संग्रह हासिल करने या अधिक डॉलर कमाने की पूरी कोशिश करने से ही कोई व्यक्ति अमीर नहीं बनता। हालाँकि तथ्य संग्रह और डॉलर महत्वपूर्ण है, लेकिन वहाँ तक पहुँचने और उसे करने के लिए और चीज़ों की भी ज़रूरत होती है, खास तौर पर तब जब आप शून्य से शुरू कर रहे हों। पहले चरण का अंत। यहाँ पहला चरण पूरा होता है, जो मेरी राय में सबसे महत्वपूर्ण चरण है। धन सिर्फ़ एक विचार है। अगर आप सोचते हैं कि पैसे बनाना मुश्किल है और आप कभी अमीर नहीं बन पाएँगे तो यह आपके लिए सच हो जाएगा। अगर आप सोचते हैं कि धन बहुत सारा है तो यह भी सच हो सकता है। बाकी के चार चरण अमीर डैडी की योजना के विशिष्ट विवरण बताएँगे और यह भी कि वे संसार के कुछ खास अमीर लोगों की योजनाओं से मिलते जुलते क्यों हैं। पढ़ते समय यह विचार करें कि अमीर डैडी की योजना किस तरह आपकी व्यक्तिगत वित्तीय योजना के विरोध में है, कम है, ज़्यादा है या समान है। मैं आपको चेतावनी देता हूँ कि यहाँ दी गई जानकारी का इस्तेमाल कठोर आंकड़ों के रूप में नहीं, बल्कि मार्गदर्शक के रूप में करें।
इसमें से ज़्यादातर कानूनी व्याख्या के अधीन है और आपकी व्यक्तिगत परिस्थितियों के आधार पर ही उसका मूल्यांकन किया जाना चाहिए। इसका इस्तेमाल हमेशा श्वेत श्याम नहीं होता है और इसकी सावधानी पूर्वक समीक्षा की जानी चाहिए। हम आपको सलाह देते हैं कि आप अपने कानूनी और वित्तीय सलाहकारों से परामर्श लेकर यह सुनिश्चित कर लें कि आप अपनी आवश्यकताओं और लक्ष्यों के लिहाज से सर्वश्रेष्ठ उचित योजना बनाएँ। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय 19 की तरफ़, जो है नब्बे बाई दस की पहेली। आपका दिन शुभ हो। अध्याय 19 नब्बे बाई दस की पहेली। मैं Thunderbird school of global management के बहुत प्रतिभाशाली स्नातक विद्यार्थियों के समूह के साथ काम कर रहा था। तीन घंटों के सत्र के दौरान मैंने एक युवा विद्यार्थी से पूछा, तुम्हारी निवेश योजना क्या है? बिना झिझके उसने जवाब दिया, पढ़ाई पूरी करने के बाद मैं कोई ऐसी नौकरी खोजूँगा जिसमें मुझे हर साल कम से कम डेढ़ लाख डॉलर मिले और मैं हर साल बीस हज़ार डॉलर निवेश करने के लिए अलग रखूँगा। मैंने उसे योजना बताने के लिए धन्यवाद दिया। फिर मैंने कहा, क्या तुम्हें अमीर डैडी के पैसे के नब्बे बाई दस के सिद्धांत पर मेरी चर्चा याद है? हाँ, युवक ने मुस्कुराते हुए कहा, और वह जानता था कि मैं उसके सोचने के तरीके को चुनौती देने वाला हूँ। वह इस बहुत प्रतिष्ठित स्कूल के उद्यमी कार्यक्रम में शामिल हुआ था, जहाँ मैं अतिथि प्रशिक्षक था। अब तक वह जान गया था कि सिखाने की मेरी शैली विद्यार्थियों को जवाब देना नहीं है। मेरी शैली तो बुनियादी विश्वासों को चुनौती देने की है और मैं विद्यार्थियों से उनकी पुरानी विचार आदतों का आकलन करने को कहता हूँ। उसने सावधानी से पूछा, मेरी निवेश योजना का पैसे के नब्बे बाई दस के सिद्धांत से क्या संबंध है? सब कुछ, मैंने जवाब दिया। क्या तुम सोचते हो कि नौकरी खोजने और हर साल कम से कम बीस हज़ार डॉलर का निवेश करने से तुम निवेशकों के दस प्रतिशत वाले समूह में पहुँच जाओगे जो नब्बे प्रतिशत पैसा बनाते हैं? मुझे नहीं पता, उसने जवाब दिया। मैंने उस पैमाने के हिसाब से अपनी योजना के बारे में दरअसल कभी सोचा ही नहीं है। अधिकतर लोग नहीं सोचते हैं, मैंने जवाब दिया। अधिकतर लोग कोई निवेश योजना खोज लेते हैं और सोचते हैं कि यही इकलौती निवेश योजना है या यही सर्वश्रेष्ठ निवेश योजना है। लेकिन बहुत कम लोग अपनी योजनाओं की तुलना दूसरी योजनाओं से करते हैं और समस्या यह है कि अधिकतर लोगों को यह पता ही नहीं चलता कि उनकी योजना सही है या नहीं, जब तक कि बहुत देर नहीं हो गई होती।
आपका मतलब है कि औसत निवेशक रिटायरमेंट के लिए निवेश कर रहा है और जब तक वह रिटायर नहीं होता, तब तक उसे पता ही नहीं चलेगा कि उसकी योजना कारगर है या नहीं। कक्षा में एक और विद्यार्थी ने पूछा, उन्हें जब तक यह बात पता चलेगी, तब तक तो बहुत देर हो जाएगी। मेरी उम्र के कई लोगों के लिए यह सच होगा, मैंने जवाब दिया। दुखद किंतु सत्य है। लेकिन क्या ऊँची तनख्वाह वाली नौकरी खोजना और हर साल बीस हज़ार डॉलर अलग रखना एक अच्छी योजना नहीं है? विद्यार्थी ने कहा, देखिए, अभी मेरी उम्र सिर्फ़ 26 साल है। बहुत अच्छी योजना है, मैंने जवाब दिया। निश्चित रूप से औसत आदमी से ज़्यादा पैसे बचाने और युवावस्था में ही उसका निवेश शुरू करने से शायद तुम अमीर बन जाओगे, लेकिन मेरा सवाल यह है, क्या तुम्हारी योजना तुम्हें नब्बे बाई दस की श्रेणी के निवेशकों में पहुंचाएगी? मैं नहीं जानता, युवक ने कहा। आप क्या सलाह देते हैं? क्या तुम्हें याद है, मैंने तुम्हें बारह साल की उम्र में अमीर डैडी के साथ समुद्र तट पर घूमने वाली कहानी बताई थी? मैंने पूछा। आपका मतलब है वह कहानी जब आप हैरान हो रहे थे कि वे इतनी महँगी जायदाद का खर्च कैसे उठा सकते थे? एक और विद्यार्थी ने जवाब दिया, अमीर डैडी का पहला बड़ा निवेश और ज़्यादा बड़े निवेशों के संसार में उनका पहला कदम। मैंने अपना सिर हिलाकर कहा, वही कहानी। विद्यार्थी ने पूछा, क्या उस कहानी का नब्बे बाई दस के पैसे के नियम से संबंध है? हाँ है। इसका संबंध इसलिए है क्योंकि मैं हमेशा सोचता था कि मेरे अमीर डैडी इतनी बड़ी संपत्ति कैसे हासिल कर सकते थे जब उनके पास इतना कम पैसा था। जब मैंने उनसे पूछा कि उन्होंने यह कैसे किया तो उन्होंने मुझे वह दिया जिसे वे नब्बे बाई दस की पहेली कहते थे। नब्बे बाई दस की पहेली? विद्यार्थी ने पूछा, यह नब्बे बाई दस की पहेली क्या है और इसका मेरी निवेश योजना से क्या संबंध है? उस सवाल को सुनकर मैं ब्लैक बोर्ड की ओर बढ़ा और मैंने यह वाला रेखा चित्र खींच दिया। मैंने कहा, नब्बे बाई दस की पहेली यह है। यह नब्बे बाई दस की पहेली है? विद्यार्थी ने पूछा। यह तो किसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की तरह दिख रहा है, जिसमें कोई संपत्ति नहीं है। वही तो अब पहेली को पूरा करने वाला सवाल तो सुने। मैंने मुस्कुराकर कहा और विद्यार्थियों के चेहरे को देखकर जानने की कोशिश की कि क्या वे आगे की बातें जानने के लिए उत्सुक हैं।
मेरे काफ़ी देर चुप रहने पर एक विद्यार्थी ने आखिरकार पूछा, हमें सवाल बताएँ। सवाल यह है, मैंने धीरे से कहा कि आप बिना संपत्ति खरीदे अपने संपत्ति वाले कॉलम को कैसे भरें? बिना संपत्ति खरीदे, विद्यार्थी ने पूछा, आपका मतलब है बिना पैसों के? कमोबेश मैंने जवाब दिया, निवेश के लिए हर साल बीस हज़ार डॉलर अलग रखने की आपकी निवेश योजना एक अच्छा विचार है, लेकिन आपको मेरी चुनौती यह है, क्या पैसे से संपत्तियाँ खरीदने का यह विचार नब्बे बाई दस का विचार है या फिर वह औसत निवेशक का विचार है? तो आप पैसों से संपत्तियाँ खरीदने के बजाय जैसा अधिकतर लोग करते हैं, संपत्ति वाले कॉलम में संपत्तियाँ बनाने को कह रहे हैं। मैंने अपना सिर हिलाया। देखो, यह रेखाचित्र जिसे मैं नब्बे बाई दस की पहेली कहता हूँ, वही पहेली है जिसकी चुनौती मेरे अमीर डैडी ने मुझे नियमित रूप से दी थी। वे मुझसे विचार पूछते थे कि पैसों से खरीदे बिना मैं संपत्ति वाले कॉलम में संपत्तियाँ कैसे बना सकता हूँ। विद्यार्थी खामोश थे और ब्लैक बोर्ड पर बनी पहेली को देख रहे थे। आखिरकार एक विद्यार्थी ने मुड़कर कहा, क्या इसलिए आप अक्सर कहते हैं पैसे बनाने के लिए पैसे की ज़रूरत नहीं होती? मैंने अपना सिर हिलाया और कहा, तुम सही समझ रहे हो, नब्बे प्रतिशत में रहने वाले अधिकतर लोग जो दस प्रतिशत पैसे के स्वामी होते हैं, अक्सर कहते हैं, पैसे बनाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। पैसा न होने के कारण ही वे प्राय कई निवेश छोड़ देते हैं। तो आपके अमीर डैडी की नब्बे बाई दस की पहेली यह थी कि वे आपको एक खाली संपत्ति वाला कॉलम दे देते थे और पूछते थे कि संपत्तियों को खरीदे बिना आप इसे संपत्ति से कैसे भर सकते हैं। मैं वियतनाम से लौटा तो वे आमतौर पर मेरे साथ लंच या डिनर करते थे और मुझसे पूछते थे कि क्या इस बारे में मेरे दिमाग में कोई नए विचार आए कि संपत्तियाँ खरीदने के बजाय संपत्तियाँ बनाकर संपत्ति वाले कॉलम को कैसे भरा जाए। वे जानते थे कि बेहद अमीर लोग कैसे अमीर बने थे। बिल गेट्स, माइकल डेल और रिचर्ड ब्रांसन सभी इसी तरह अरबपति बने थे। वे नौकरी की तलाश करके और कुछ डॉलर अलग रखकर अरबपति नहीं बने थे। तो आप उद्यमी बनकर अमीर बनने के बारे में कह रहे हैं। नहीं, मैं यह नहीं कह रहा हूँ। मैं तो इन उदाहरणों का इस्तेमाल इसलिए करता हूँ क्योंकि तुम सभी थंडरबर्ड में उद्यमी योजना में पढ़ रहे हो। बीटल्स अलग तरह की संपत्ति बनाकर बेहद अमीर बन गए, लेकिन उन्होंने ऐसी संपत्तियाँ बनाई जो आज पैसे उत्पन्न करती हैं। मैं तो बस यह कह रहा हूँ कि अमीर डैडी मेरे सामने नियमित रूप से संपत्ति के खाली कॉलम वाला यह फाइनेंशियल स्टेटमेंट रख देते थे और मुझसे पूछते थे, कि संपत्तियों को हासिल करने के लिए पैसे खर्च करने के बजाय मैं संपत्ति वाले कॉलम के भीतर संपत्तियाँ कैसे बनाऊँ। जब मैंने उनसे पूछा कि उन्हें इतनी शक्ति कहाँ से मिली कि उन्होंने बिना पैसे के समुद्र तट की सबसे महँगी जायदाद हासिल कर ली, तब उन्होंने मुझे यह नब्बे बाई दस की पहेली दी। तो उन्होंने बताया था कि उनके व्यवसाय ने ज़मीन खरीदी थी, एक और विद्यार्थी ने कहा। जैसा मैंने कहा था, यह एक तरीका है, लेकिन कई तरीके हैं जिससे आप संपत्तियों को खरीदे बिना ही किसी संपत्ति वाले कॉलम में संपत्तियों को बना सकते हैं। आविष्कारक किसी बहुत बहुमूल्य चीज़ का आविष्कार करके ऐसा करते हैं। चित्रकार ऐसे चित्र बनाते हैं जो अनमोल होते हैं। लेखक ऐसी पुस्तकें लिखते हैं जो बरसों तक उन्हें रॉयल्टी देती रहती है। कारोबार खड़ा करना वह तरीका है जिससे उद्यमी यह काम करता है। लेकिन आपको संपत्ति वाले कॉलम में संपत्ति बनाने के लिए उद्यमी बनने की ज़रूरत नहीं है। मैंने बिना पैसे के इस्तेमाल के अचल संपत्ति में यह काम किया है। आपको तो बस सृजनात्मक बनना है, फिर आप जीवन भर के लिए अमीर हो सकते हैं। आपका मतलब है मैं नई टेक्नोलॉजी के साथ किसी चीज़ का आविष्कार कर और अमीर बन सकता हूँ, एक विद्यार्थी ने पूछा। हाँ, तुम ऐसा कर सकते हो, लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि यह आविष्कार या नई टेक्नोलॉजी ही हो। मैं कुछ समय तक ठहर कर बोला, दरअसल संपत्ति सोचने के तरीके से बनती है। एक बार जब आपके पास सोचने का यह तरीका आ जाता है तो आप इतने ज़्यादा अमीर बन जाएँगे जितना कि आपको सपने में भी संभव नहीं लगा होगा। आपका क्या मतलब है? इसका नया आविष्कार या टेक्नोलॉजी होना ज़रूरी नहीं है। यह और क्या हो सकता है? अपनी बात कहने की सबसे अच्छी कोशिश करते हुए मैंने पूछा, क्या आपको मेरी पुस्तक रिच डैड पुअर डैड में कॉमिक books वाली कहानी याद है? हाँ, एक विद्यार्थी ने कहा। वह कहानी जिसमें आपने अमीर डैडी से तनख्वाह बढ़ाने को कहा था और उस समय आपके अमीर डैडी ने आपसे दस सेंट प्रति घंटे की नौकरी ले ली थी और आपसे मुफ़्त में काम करने को कहा था। उन्होंने दस सेंट इसलिए वापस ले लिए क्योंकि वे नहीं चाहते थे कि आप अपना जीवन पैसे की खातिर काम करने में लगाएँ। हाँ, यही कहानी, मैंने जवाब दिया। यह संपत्ति को खरीदे बिना संपत्ति वाले कॉलम में संपत्ति बनाने की कहानी है। विद्यार्थी शांति से कुछ समय तक मेरी बातों पर सोच विचार करते रहे। आखिरकार एक ने कहा, तो आपने पुरानी कॉमिक्स books लेकर उन्हें संपत्तियों में बदल दिया? मैंने अपना सिर हिलाया। मैंने पूछा, लेकिन क्या कॉमिक्स बुक संपत्तियाँ थी?
तब तक नहीं, जब तक कि आपने उन्हें संपत्ति में नहीं बदला। एक और विद्यार्थी ने कहा, आपने ऐसी चीज़ ली जिसे कचरे में फेंका जा सकता था और उसे एक संपत्ति में बदल दिया। हाँ, लेकिन क्या कॉमिक्स बुक संपत्ति थी या वे कॉमिक्स books उस संपत्ति का हिस्सा थी जिसे आप देख सकते थे? ओह, एक और विद्यार्थी बोला, यह अदृश्य विचार प्रक्रिया थी जिसने कॉमिक्स बुक को लेकर संपत्ति में बदल दिया। विचार प्रक्रिया ही असल संपत्ति थी। मेरे अमीर डैडी ने इसे इसी तरह देखा था। उन्होंने मुझे बताया कि उनकी शक्ति उनके सोचने की प्रक्रिया में थी। यह विचार प्रक्रिया वह थी जिसे वे अक्सर मज़ाक में इस तरह स्पष्ट करते थे, कचरे को पैसे में बदलो। उन्होंने यह भी कहा था, अधिकतर लोग इसका ठीक विपरीत करते हैं और पैसे को कचरे में बदल देते हैं। इसलिए नब्बे बाई दस का नियम सही साबित होता है। वे पुराने जमाने के कीमियागारों जैसे थे, एक विद्यार्थी ने कहा। वे कीमियागार जो शीशे को सोने में बदलने के फार्मूले की तलाश करते थे। बिल्कुल सही, मैंने कहा। जो लोग पैसे के नब्बे बाई दस वाले समूह में रहते हैं, वे आधुनिक युग के कीमियागार हैं। इकलौता फ़र्क यह है कि वे शून्य को संपत्तियों में बदलने में सक्षम होते हैं। उनकी शक्ति, उनकी यह योग्यता है कि वे विचार लेकर उन्हें संपत्तियों में बदल देते हैं। एक विद्यार्थी ने कहा, लेकिन जैसा आप कहते हैं, बेहतरीन विचार बहुत से लोगों के पास होते हैं, वे तो बस उन्हें संपत्तियों में बदल नहीं पाते हैं। मैंने अपना सिर हिलाया और यह मेरे अमीर डैडी की जादुई शक्ति थी, जो मैंने उस दिन समुद्र तट पर देखी थी। यह वह मानसिक शक्ति या वित्तीय बुद्धि थी जिसकी बदौलत उन्होंने इतनी महँगी जायदाद खरीदी, जबकि औसत निवेशक यह कहकर इससे दूर चला जाता है, मैं इसका खर्च नहीं उठा सकता या पैसे बनाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। एक विद्यार्थी ने पूछा, उन्होंने आपको नब्बे बाई दस की पहली कितनी बार दी थी? बहुत बार, मैंने जवाब दिया। यह मेरे दिमाग की कसरत कराने का उनका तरीका था। अमीर डैडी अक्सर कहते थे, हमारा दिमाग हमारी सबसे शक्तिशाली संपत्ति है और अगर इसका अनुचित इस्तेमाल किया जाए तो यह हमारा सबसे शक्तिशाली दायित्व बन सकता है। विद्यार्थी मौन थे। मेरा मानना है कि वे अपने विचारों पर मनन कर रहे थे और उन पर सवाल कर रहे थे। आखिरकार जिस मूल विद्यार्थी ने हर साल बीस हज़ार डॉलर अलग रखने की योजना बनाई थी, वह बोला तो इसलिए आपकी पुस्तक रिच डैड पुअर डैड में अमीर डैडी का एक सबक यह था कि अमीर लोग अपने पैसे का आविष्कार खुद करते हैं। मैंने अपना सिर हिलाया और बोला, और छह सबकों में से पहला सबक था, अमीर लोग पैसों के लिए काम नहीं करते हैं। एक बार फिर युवा विद्यार्थियों में खामोशी छा गई। कुछ समय बाद एक विद्यार्थी बोला, यानी हम नौकरी पाने और संपत्तियाँ खरीदने के लिए पैसे बचाने की योजना बना रहे हैं, जबकि आपको सिखाया गया था कि आपका काम संपत्तियों को बनाना है। बहुत अच्छे तरीके से कहा, मैंने जवाब दिया। देखो, नौकरी औद्योगिक युग में शुरू हुई थी और उन्नीस सौ नवासी से हम लोग सूचना युग में रह रहे हैं। आपका क्या मतलब है? नौकरी का विचार औद्योगिक युग का विचार है? एक विद्यार्थी ने चौंक कर पूछा। इंसानों के पास नौकरियाँ हमेशा रही है है ना? नहीं, कम से कम उस मायने में तो नहीं जिसे हम आज नौकरी के रूप में जानते हैं। देखो, मानवता के शिकारी एकत्रीकरण युग में इंसान कबीलों में रहते थे और हर व्यक्ति का काम कबीले के बचाव में योगदान देना था। दूसरे शब्दों में, सभी एक के लिए थे और एक सब के लिए था। फिर कृषि युग आया, जिसमें राजा रानियाँ थे। उस दौर में किसी व्यक्ति का काम दास या किसान बनना था, जो राजा की भूमि पर काम करने के बदले में उसे पैसे देता था। फिर औद्योगिक युग आया और दासता या गुलामी समाप्त हो गई और इंसान खुले बाज़ार में अपना श्रम बेचने लगा। अधिकतर लोग कर्मचारी या स्वयं रोज़गार वाले बन गए और सबसे ज़्यादा बोली लगाने वाले को अपना श्रम बेचने का सर्वश्रेष्ठ प्रयास करने लगे। यह नौकरी शब्द की आधुनिक अवधारणा है। तो जब मैंने कहा कि मैं नौकरी खोजने जा रहा हूँ और हर साल बीस हज़ार डॉलर अलग रखने जा रहा हूँ तो आपको ऐसा लगा कि यह आधुनिक युग की सोच है। मैंने अपना सिर हामी में हिलाया। आज भी कृषि युग के लोग, जो किसान और पशुपालक के रूप में जाने जाते हैं, आज भी शिकारी एकत्रीकरण करने वाले लोग, जैविक वाणिज्यिक मछुआरे, अधिकतर लोग औद्योगिक युग के विचारों के अनुरूप काम कर रहे हैं। इसलिए इतने सारे लोगों के पास नौकरियाँ हैं। एक विद्यार्थी ने पूछा तो काम के बारे में सूचना युग का विचार क्या होगा? ऐसे लोग जो इसलिए काम नहीं करते हैं क्योंकि उनके विचार काम कर रहे हैं। आज ऐसे विद्यार्थी हैं जो बहुत हद तक मेरे अमीर डैडी की तरह हैं, जो स्कूल छोड़कर बिना नौकरी के अमीर बनने जा रहे हैं। कई इंटरनेट अरबपतियों को देखो, उनमें से कई तो औपचारिक नौकरी किए बिना ही कॉलेज छोड़कर चले गए ताकि वे अरबपति बन सकें।
दूसरे शब्दों में, उन्होंने खाली संपत्ति वाले कॉलम से शुरू किया और इसे एक बहुत बड़ी संपत्ति, सूचना युग की संपत्ति से भर दिया। एक विद्यार्थी ने कहा, कई ने अरबों डॉलर की संपत्ति बना ली, मैंने कहा, वे विद्यार्थी से सीधे अरबपति बन गए। जल्द ही हाई स्कूल के विद्यार्थी सीधे अरबपति बनेंगे और इस बीच में नौकरी के लिए कभी आवेदन नहीं करेंगे। मैं पहले ही एक ऐसे व्यक्ति को जानता हूँ जो नौकरी के बिना ही मिलेनियर बन चुका है। मेरी पुस्तक पढ़ने और मेरे गेम खेलने के बाद उसने अचल संपत्ति का एक बड़ा प्लाट खरीदा, खाली ज़मीन का एक हिस्सा बेच दिया, अपार्टमेंट हाउस रख लिया और अपना कर्ज ज़मीन बेचकर मिले पैसों से पटा दिया। अब उसके पास एक अपार्टमेंट हाउस है जो एक मिलियन डॉलर से अधिक का है। यही नहीं, उसके पास बिना काम किए चार हज़ार डॉलर की मासिक आमदनी का कैश फ्लो है। वह एक साल में हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी करने वाला है। विद्यार्थी खामोश खड़े रहे। वे अभी अभी कहीं मेरी बातों पर सोच रहे थे। कुछ को हाई स्कूल के विद्यार्थियों की कहानी पर यकीन करने में मुश्किल आ रही थी, मगर वे जानते थे कि कॉलेज छोड़कर अरबपति बनने वालों की कहानी सही थी। आखिरकार एक ने कहा तो सूचना युग में लोग जानकारी से अमीर बन रहे हैं। सिर्फ़ सूचना युग में ही नहीं, मैंने जवाब दिया, सदियों से यही होता आया है। जिन लोगों के पास संपत्ति नहीं होती है, वे उन लोगों के लिए काम करते हैं या उनसे नियंत्रित होते हैं जो संपत्तियों को बनाते हैं, हासिल करते हैं या नियंत्रित करते हैं। पहले विद्यार्थी ने कहा तो आप यह कह रहे हैं कि हाई स्कूल का बच्चा मुझे वित्तीय दृष्टि से हरा सकता है। भले ही उसके पास किसी प्रतिष्ठित स्कूल की बेहतरीन शिक्षा या ऊँची तनख्वाह की नौकरी न हो, मैं बिल्कुल यही कह रहा हूँ। आपकी शिक्षा उतनी महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण तो आपके सोचने का तरीका है। बेस्ट सेलिंग लेखक थॉमस स्टेनले अपनी पुस्तक द मिलेनियर माइंड में कहते हैं कि उनके शोध में ऊँचे एस ए टी स्कोर, अच्छे ग्रेड और पैसे के बीच कोई संबंध नहीं पाया गया। बीस हज़ार डॉलर प्रति वर्ष की निवेश योजना वाला विद्यार्थी बोला तो अगर मैं नब्बे बाई दस के क्लब में शामिल होना चाहता हूँ तो बेहतरीन यही रहेगा कि मैं संपत्तियाँ खरीदने के बजाय संपत्ति बनाने का अभ्यास करूँ। हर व्यक्ति जो करता है, वह करके संपत्ति हासिल करने के बजाय मुझे सृजनात्मक बनकर संपत्तियाँ हासिल करना चाहिए।
मैंने जवाब दिया, अरबपति हेनरी फोर्ड ने इसलिए कहा था, सोचना संसार का सबसे मुश्किल काम है, इसलिए बहुत कम लोग इसे करते हैं। इससे यह भी स्पष्ट होता है कि अगर आप वही करते हैं जो 90 प्रतिशत निवेशक करते हैं तो आप उनके साथ मिलकर केवल 10 प्रतिशत दौलत में हिस्सेदारी कर पाएँगे। या जैसा आइंस्टीन ने कहा था, कल्पना ज्ञान से अधिक महत्वपूर्ण होती है, एक और विद्यार्थी ने कहा। जब मैं एक अकाउंटेंट रख रहा था, तब मेरे अमीर डैडी ने मुझे एक सलाह दी थी। उन्होंने कहा था कि जब मैं अकाउंटेंट का इंटरव्यू लूँ तो उससे पूछूँ, एक धन एक कितने होते हैं? अगर अकाउंटेंट जवाब दे तीन तो उसे नौकरी पर मत रखो, वह चतुर नहीं है। अगर वह जवाब दे दो तो उसे भी मत रखो, क्योंकि वह पर्याप्त चतुर नहीं है। लेकिन अगर अकाउंटेंट जवाब देता है, आप एक धन एक कितना कराना चाहते हो तो उसे तुरंत नौकरी पर रख लो। विद्यार्थी हंसने लगे और हम अपनी सामग्री समेटने लगे। एक विद्यार्थी ने पूछा तो आप संपत्तियाँ बनाते हैं जो बाकी संपत्तियाँ और दायित्व खरीदती है, क्या यह सही है? मैंने हामी में सिर हिलाया। उसी विद्यार्थी ने पूछा, क्या आप दूसरी संपत्तियाँ खरीदने के लिए कभी पैसे का इस्तेमाल करते हैं? हाँ, लेकिन मैं दूसरी संपत्ति खरीदने के लिए अपनी बनाई संपत्ति से मिले पैसों का उपयोग करना पसंद करता हूँ, मैंने जवाब दिया और अपना ब्रीफकेस उठा लिया। याद रखो, मैं पैसे के लिए काम करना पसंद नहीं करता, मैं तो ऐसी संपत्तियाँ बनाना चाहता हूँ जो दूसरी संपत्तियाँ और दायित्व खरीदे। चीन के एक युवा विद्यार्थी ने बैग उठाने में मेरी मदद की और बोला, इसलिए आप नेटवर्क मार्केटिंग की इतनी ज़्यादा सलाह देते हैं। बहुत कम पैसों और कम जोखिम में इंसान अपने खाली समय में संपत्ति बना सकता है। मैंने अपना सिर हिलाया। एक ऐसी संपत्ति जिसे वे अपने बच्चों को हस्तांतरित कर सकते हैं, बशर्ते बच्चे ऐसा चाहें। मेरे ख्याल से ऐसी ज़्यादा कंपनियाँ नहीं है जो आपको अपनी नौकरी बच्चों को हस्तांतरित करने का अवसर देती हो। यह संपत्ति की कसौटी है। क्या आप इसे अपने प्रियजनों को हस्तांतरित कर सकते हैं? मेरे डैडी ने कहा। मेरे डैडी ने, जिन्हें मैं अपना गरीब डैडी कहता हूँ, सरकारी सीढ़ी पर चढ़ने के लिए कड़ी मेहनत की थी। अगर उन्हें नौकरी से नहीं निकाला जाता, तब भी वे अपनी बरसों की कड़ी मेहनत वाली नौकरी अपने बच्चों को हस्तांतरित नहीं कर सकते थे। वैसे यह बात नहीं थी कि हम लोग उनकी नौकरी चाहते थे या उस नौकरी के योग्य थे। विद्यार्थियों ने मेरी कार तक मुझे छोड़ा तो कड़ी मेहनत करके और संपत्तियाँ खरीदने के बजाय संपत्तियाँ बनाने के बारे में सोचो, बीस हज़ार डॉलर वाले विद्यार्थी ने कहा।
बसरते आप नब्बे दस क्लब में शामिल होना चाहते हो, मैंने जवाब दिया। इसलिए अमीर डैडी लगातार मेरी सृजनात्मकता को चुनौती देते थे कि मैं संपत्तियाँ खरीदे बिना संपत्ति वाले कॉलम में अलग अलग प्रकार की संपत्तियाँ कैसे बनाऊँ। उन्होंने कहा था कि किसी संपत्ति को बनाने में कई वर्ष लगाना बेहतर है, बजाय इसके कि किसी दूसरे की संपत्ति बनाने के लिए पैसे की खातिर कड़ी मेहनत करने में ज़िंदगी गुजार दी जाए। जब मैं कार में चढ़ा तो बीस हज़ार डॉलर वाला विद्यार्थी बोला तो मुझे बस एक विचार लेना है, एक संपत्ति बनाना है, एक बड़ी संपत्ति जो मुझे अमीर बना दे। अगर मैं ऐसा कर लेता हूँ तो मैं नब्बे बाई दस की पहेली को सुलझा दूँगा और उन दस प्रतिशत निवेशकों में शामिल हो जाऊँगा जो नब्बे प्रतिशत दौलत को नियंत्रित करते हैं। हँसते हुए मैंने दरवाज़ा बंद किया और उसकी आखिरी टिप्पणी का जवाब दिया, अगर तुम असल ज़िंदगी में नब्बे बाई दस की पहेली सुलझा लेते हो तो तुम्हारे पास उन दस प्रतिशत लोगों के समूह में शामिल होने का अच्छा अवसर है जो नब्बे प्रतिशत पैसे को नियंत्रित करते हैं। अगर तुम असल ज़िंदगी में नब्बे बाई दस की पहेली को नहीं सुलझा पाते हो तो तुम शायद उन नब्बे प्रतिशत लोगों के समूह में शामिल हो जाओगे जो सिर्फ़ दस प्रतिशत धन को नियंत्रित करते हैं। मैंने विद्यार्थियों को धन्यवाद दिया और कार आगे बढ़ा दी। मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली। जैसा हेनरी फोर्ड ने कहा था, सोचना संसार का सबसे मुश्किल काम है, इसलिए बहुत कम लोग इसे करते हैं। या जैसे अमीर डैडी ने कहा था, आपका मस्तिष्क आपकी सबसे शक्तिशाली संपत्ति साबित हो सकता है, लेकिन अगर उचित इस्तेमाल न किया जाए तो यह आपका सबसे शक्तिशाली दायित्व भी बन सकता है। मेरे अमीर डैडी ने मुझसे बार बार खाली संपत्ति वाले कॉलम में नई संपत्तियाँ बनाने को कहा। वे अपने बेटे तथा मेरे साथ बैठ जाते थे और हमसे कहते थे कि हम कैसे एक नई संपत्ति बना सकते हैं। उन्हें दरअसल इस बात की परवाह नहीं थी कि विचार कितना मूर्खतापूर्ण लगता हो। वे तो हमसे बस इतना चाहते थे कि हम इस बात को सही साबित करें कि हमारा विचार किस प्रकार संपत्ति में बदल सकता है। वे हमसे कहते थे कि हम अपने विचारों की रक्षा करें और उनकी चुनौतियों को चुनौती दें। लंबे समय में यह काफ़ी बेहतर था, बजाय इसके कि वे हमसे कड़ी मेहनत करने, पैसे बचाने और अपने संसाधनों से कम में जीने को कहें, जैसी मेरे गरीब डैडी की सलाह थी। तो मानसिक दृष्टिकोण प्रश्नावली का प्रश्न यह है, क्या आप संपत्तियाँ खरीदने के बजाय खुद की संपत्तियाँ बनाने के इच्छुक हैं? हाँ या नहीं? संपत्तियाँ समझदारी से कैसे खरीदी जाए, इस बारे में कई पुस्तकें और शैक्षणिक कार्यक्रम हैं। अधिकतर लोगों के लिए संपत्तियाँ खरीदना सबसे अच्छी योजना होती है।
मैं यह सलाह भी दूँगा कि आप अपनी निवेश योजना के सुरक्षित और आरामदेह स्तरों के लिए संपत्तियाँ खरीदें। सुरक्षित और आरामदेह स्तर के लिए ब्लू चिप शेयरों जैसी संपत्तियों में निवेश करें। लेकिन अगर आप बहुत अमीर निवेशक बनने के सपने देखते हैं तो सवाल यह है, क्या आप किसी दूसरे की संपत्तियाँ खरीदने के बजाय अपनी खुद की संपत्तियाँ बनाने के इच्छुक हैं? अगर नहीं है तो जैसा मैंने कहा है, इस बारे में कई पुस्तकें और शैक्षणिक कार्यक्रम है, जो बताते हैं कि संपत्तियों को कैसे खरीदा जाए। यदि आप इस बात पर विचार करना चाहते हैं कि संपत्तियाँ कैसे बनाई जाएँ, तो इस पुस्तक का बाकी का हिस्सा मूल्यवान होगा, शायद अनमोल भी। यह इस बारे में है कि एक विचार को लेकर ऐसी संपत्तियों में कैसे बदला जाए जो अन्य संपत्तियाँ हासिल करें। यह सिर्फ़ इस बारे में ही नहीं है कि संपत्ति वाले कॉलम में बहुत सा पैसा कैसे कमाया जाए। यह तो इस बारे में भी है कि संपत्ति से बनाई पैसे को कैसे कायम रखा जाए और उससे अधिक संपत्तियाँ तथा जीवन की विलासिताएँ हासिल की जाएँ। इससे यह उजागर होता है कि 10 प्रतिशत लोग 90 प्रतिशत धन कैसे हासिल करते हैं। इसलिए अगर इसमें आपकी रुचि है तो कृपया सुनते रहें। एक बार फिर 90 बाई दस की पहेली यह है। पहेली यह है, आप पैसे खर्च किए बिना संपत्ति वाले कॉलम में कोई संपत्ति कैसे बना सकते हैं? अपने पैसे को कायम रखने का बुद्धिमत्तापूर्ण तरीका। मैंने 1977 में nylon and velcro surfer wallet का अपना पहला व्यवसाय बनाया। यह संपत्ति वाले कॉलम में एक बहुत बड़ी संपत्ति के रूप में बनाया गया था। समस्या यह थी कि जो संपत्ति बनी थी, उसका आकार तो बड़ा था, लेकिन मेरी कारोबारी योग्यताएँ छोटी थी। इसलिए हालाँकि मैं तकनीकी दृष्टि से 20 से 30 साल के बीच में मिलेनियर बन गया था, लेकिन मैंने 20 से 30 के बीच में ही यह सब खो भी दिया। मैंने यही प्रक्रिया तीन साल बाद रॉक एंड रोल कारोबार में दोहराई। जब एमटीवी शुरू हुआ तो हमारी छोटी सी कंपनी दीवानगी का लाभ उठाने के लिए आदर्श स्थिति में थी। एक बार फिर जिस संपत्ति को बनाया गया, वह इसे बनाने वालों से ज़्यादा बड़ी थी। हम किसी रॉकेट की तरह ऊपर गए और बिना ईंधन वाले रॉकेट की तरह ही नीचे आए। इसलिए बाकी की पुस्तक बड़ी संपत्तियाँ बनाने के प्रति समर्पित है, जिसमें पेशेवर योग्यता का आकार संपत्ति के आकार से मेल खाता हो। इसमें बताया गया है कि आप जो पैसा बनाते हैं, उसे दूसरी, अक्सर अधिक सुरक्षित संपत्तियों में निवेशित करके अपने पास कैसे रखा जाए। जैसा अमीर डैडी ने कहा था, अगर आप अपने बनाए पैसों को सुरक्षित नहीं रख पाते हैं तो फिर बहुत सा पैसा बनाने का क्या फ़ायदा? निवेश ही वह तरीका है जिससे समझदार लोग अपने पैसे को अपने पास रखते हैं।
धन्यवाद। आइए चलते हैं पुस्तक के दूसरे चरण की ओर, जो है आप किस प्रकार के निवेशक बनना चाहते हैं। और अगला अध्याय है अध्याय बीस, नब्बे बाई दस की पहेली को सुलझाना। आपका दिन शुभ हो।